हेलो गाइस, व्हाट्स अप, क्या हाल चाल है सबके? आई होप कि यार सब लोग अच्छे होंगे। This is your NV sir और आज हम करेंगे बाइनोमियल थ्योरम का वन शॉट, ठीक है। तो डेफिनेटली मतलब आ, सबसे पहले तो एक बार कंफर्म कर दो, है ना, सबको आवाज़ आ रही है, एवरीथिंग इज फाइन, परफेक्ट, है ना। उसके बाद हम चालू करेंगे बाइनोमियल थ्योरम। काफ़ी सिंपल सा चैप्टर है, आपको पता ही है, है ना, छोटा सा सिंपल सा स्वीट सा चैप्टर है। और डेफिनेटली इसके क्वेश्चंस आते हैं, है ना, ढेर सारे क्वेश्चंस आते हैं। इनफैक्ट वो रिमाइंडर निकालने वाले क्वेश्चंस आते हैं, सम ऑफ सीरीज वाले क्वेश्चंस आते हैं काफ़ी सारे, general term, middle term, term independent of x, तो बहुत सारे टॉपिक्स इसके अंदर है, है ना। इवन डबल सिग्मा हो गया, मल्टीनोमियल हो गया, तो ये सारी चीज़ें हम एक एक करके इस वन शॉट में कवर करने वाले हैं, ठीक है। तो डेफिनेटली मतलब एकदम बेसिक से स्टार्ट करेंगे और एडवांस लेवल तक सब कुछ आपको पढ़ाया जाएगा। आपको पता ही है bounceback series की जो खास बात है, है ना, एकदम बेसिक से हम स्टार्ट करते हैं और एकदम एडवांस लेवल तक सारी की सारी चीज़ें जो है वो सब कुछ हम कवर करेंगे, ठीक है। Along with a lot of examples, बहुत सारे यहाँ पे प्रीवियस ईयर क्वेश्चंस भी हम सॉल्व करेंगे बीच बीच में, जेई मेन के भी और जेई एडवांस के भी, है ना। इनफैक्ट प्रीवियस ईयर क्वेश्चन आपसे खुद ही सॉल्व हो जाएंगे। तो बस आपको जो भी कॉन्सेप्ट्स है उसको अच्छे से समझना है, है ना, मतलब उसको दिमाग में घुसाना है। देखो concept is the king, ultimately concept समझ में आया ना तो सारी चीज़ें बहुत आसान है। और वैसे भी ये चैप्टर सिंपल सा चैप्टर है, बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट चैप्टर नहीं है, इंटरेस्टिंग चैप्टर है, मतलब आपको मज़ा आएगा। एंड डेफिनेटली मतलब इसके जो है ना, इसके इसका एक क्वेश्चन तो मिनिमम आता ही आता है, कभी कभी दो क्वेश्चन भी आ जाते हैं। जेई मेन की अगर बात करें तो, है ना, तो वन और two questions you can expect in JEE main, और सिमिलरली वन और two questions you can expect in JEE advance. Advance में आप एक ही क्वेश्चन मान के चलो, है ना। सो दो से तीन क्वेश्चन टोटल आपका, मतलब आठ से लेके बारह नंबर आपके इस वन शॉट में आप सिक्योर कर सकते हो, ठीक है। तो डेफिनेटली मतलब सिंपल सा चैप्टर है। वैसे भी देखो मतलब इसमें बहुत ज़्यादा मेहनत नहीं है। ये जो मार्क्स है ये फ्री के मार्क्स ही समझ लो आप एक तरह से। अगर आपने थोड़ा सा भी कॉन्सेप्ट अच्छे से समझ लिया ना तो इसके क्वेश्चंस आसान होते हैं, जल्दी बन जाते हैं। मतलब ऐसा नहीं कि आपको बहुत फाइट मारना पड़ेगा, बहुत कॉम्प्लेक्स मैथमेटिक्स करना पड़ेगा, ऐसा कुछ भी नहीं है। सिंपल सा चैप्टर है, सिंपली आपको दो तीन सवाल आपके यूं ही निकल जाएंगे, आपको पता भी नहीं चलेगा, है ना। मतलब दिस इज वन चैप्टर जो कि ईजी किल है, आप आराम से इसको किल कर सकते हो, इसके जो नंबर है वो आप अपनी पॉकेट में बटोर सकते हो, ठीक है। तो इसी के साथ मेरे ख्याल से चालू करते हैं। आई होप कि सारे एनवीएंस आ चुके हैं। एक बार अपनी अपनी अटेंडेंस लगा दो, लाइक का बटन दबा दो, है ना, और उसके बाद चालू करेंगे। यस, हाँ, क्लास कितने बजे तक चलेगी? क्लास अप्रॉक्सीमेटली छः सात बजे तक तो चलेगी, ठीक है, सिक्स और सेवन। तो डेफिनेटली आप टेंशन मत लो, आराम से पढ़ेंगे, सब कुछ पढ़ेंगे। देखो आपको फॉर्मेट पता ही है, आराम से करेंगे, सब कुछ करेंगे, बहुत सारे सॉल्ड एग्जाम्पल्स भी करेंगे। इनफैक्ट जो रिसेंट ईयर क्वेश्चन है उस पर ज़्यादा फोकस करेंगे। दो दो हज़ार बाईस के जो सवाल है, इक्कीस, बाईस, बीस, इसके जो क्वेश्चंस है उनके ऊपर ज़्यादा हम फोकस करेंगे, ठीक है। चलो तो चालू करेंगे, एक बार फटाफट बताओ, जल्दी से कंफर्म करो, सब लोग आ चुके हैं क्या? यस, एक बार इसको शेयर भी कर देना, और जिन्होंने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया डेफिनेटली आप चैनल को सब्सक्राइब भी कर लो, है ना। घर में जितने भी फ़ोन है, जितने भी अकाउंट है, हर एक अकाउंट से आप Unacademy Atoms को सब्सक्राइब कर लेना ज़रूर से, ठीक है। <laughs> और इसी के साथ मेरे ख्याल से स्टार्ट करते हैं, ठीक है। तो ये कुछ कुछ मेरे बारे में है, आप अगर नहीं जानते हो तो यहाँ से देख सकते हो। और बाकी अपनी bounceback series चल रही है Unacademy Atoms चैनल के ऊपर, है ना, तो डेफिनेटली उसका प्लेलिस्ट आपको यहाँ पे मिल जाएगा। This is the link, tiny U R L dot com slash Unacademy Atoms. यहाँ पे आपको पूरा प्लेलिस्ट मिलेगा। Entire content is out there. YouTube से आप सब कुछ पढ़ सकते हो, कोई टेंशन नहीं है, आपको free and highest quality education इस चैनल के ऊपर ऑलरेडी मिल रहा है, ठीक है। बहुत सारे अच्छे अच्छे वन शॉट्स है, डिटेल LECTURES भी है, शॉर्ट LECTURES भी है, है ना, JEE फ्लैश की सीरीज भी है, एंड गेम भी है, एडवांस की सीरीज भी है, तो काफ़ी कुछ है। आप एक बार एक्सप्लोर करना, आपको मतलब यहाँ पे मतलब एकदम गोल्डन कंटेंट मिल जाएगा, ठीक है। बाकी टेलीग्राम चैनल आप ज्वाइन कर लो, वहाँ पे आप जो भी रिसेंट अपडेट्स वगैरह है वो आपको मिल जाएगी। बाकी पीडीएफ नोट्स वगैरह मिल जाते हैं। तो जैसे ही लेक्चर खत्म होगा तो उसके तुरंत बाद इसका जो पीडीएफ है वो आपको टेलीग्राम पे मिल जाएगा, ठीक है। बाकी अगर आप Unacademy Subscription पे आना चाहते हो तो ये एक पेड platform है, लेकिन यहाँ पे आपको बहुत सारे फीचर्स मिलते हैं। कौन कौन से फीचर्स है मैं एक बार आपको एक्सप्लेन कर देता हूँ। तो once you come on Unacademy's platform, आपको ये सारी चीज़ें मिलती है, है ना। सारी लाइव क्लासेस होती है, live poll and leader board भी है, तो आपको एग्जैक्टली पता चलेगा कि आप कहाँ पे स्टैंड करते हो। क्लास में भी कॉम्पिटिटिव माहौल होता है, है ना, जहाँ पे आपको एक्चुअली फास्ट फास्ट क्वेश्चंस आपको प्रैक्टिस करवाए जाएंगे। तो डेफिनेटली आपको live poll and leader board का फीचर भी मिलता है, डाउट सॉल्विंग सेशंस होते हैं, है ना, बहुत सारे डाउट डाउट का इंजन भी है, तो वहां से भी आप अपने डाउट्स वगैरह सॉल्व कर सकते हो। लाइव इंटरेक्शन है, रेज अ हैंड का फीचर है, हाथ ऊपर करके आप अपनी आवाज़ में अपना जो डाउट है वो भी पूछ सकते हो, ठीक है। बाकी क्लासेस है, इसमें चैट के थ्रू भी आप इंटरेक्शन कर सकते हो। परफॉर्मेंस एनालिसिस के लिए टेस्ट सीरीज होती है वीकली बेसिस पे, डीपीपीज होती है, क्विजेज होती है, मल्टीपल एजुकेटर्स का आपको एक्सेस मिलता है, है ना। आपको पता ही है कि जितने भी best of the best educators है वो सारे के सारे Unacademy platform पे पढ़ा रहे, ये सारे एजुकेटर्स, ठीक है। बाकी अभी एक इंटरेस्टिंग ऑफर भी चल रहा है जिसमें आपको काफ़ी डिस्काउंट मिल रहा है, लाइक अप्रॉक्सीमेटली सिक्सटी परसेंट का डिस्काउंट है, है ना। तो डेफिनेटली इस ऑफर को आप अवेल कर सकते हो, NVLIVE कोड यूज़ कर सकते हो, इसको यूज़ करके आपको मैक्सिमम डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। चलो अब बाकी जितने भी पुराने स्टूडेंट्स हैं उनको मेरे ख्याल से ज़्यादा बताने की जरूरत नहीं है, उनको पता ही है। ऑल स्टार क्रैश कोर्स अपना चालू हो गया है ना, तो इसमें आपको सारे के सारे जो Unacademy के टॉप एजुकेटर्स है वो पढ़ा रहे हैं। तीन महीने का क्रैश कोर्स है JEE मेन के लिए। तो आप JEE मेन को एकदम स्टार्टिंग से पढ़ना चाहते हो ना, सारे चैप्टर्स फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स एकदम complete revision with mind map, short notes, test series, तो वो सब इसमें है, ठीक है। नाइन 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 का ये इसका प्राइस है, ठीक है। चलो अब चालू करते हैं, है ना, लेट अस बिगिन। सबसे पहले बाइनोमियल थ्योरम का जो बेसिक है वहीं से स्टार्ट करते हैं कि इसका डेवलपमेंट कहाँ से चालू हुआ, है ना। मतलब जो बड़े लोग हैं, बड़े बड़े मैथमेटिशियंस हैं, उन्होंने कैसे सोचा कि यार एक चैप्टर ये भी बना सकते हैं, है ना, जो इलेवेंथ में जो ट्वेल्थ में उनकी लाइफ में एक और कॉम्प्लेक्स चीज़ हम डाल सकते हैं कि बाइनोमियल थ्योरम भी तुम पढ़ो। <laughs> ठीक है, तो इसका डेवलपमेंट कैसे हुआ? तो देखो ये जो टर्म है बाइनोमियल, मेरे ख्याल से इसके नाम से ही आपको समझ में आ रहा है कि बाई और नोमियल, आपने पॉलिनोमियल पढ़ा होगा, नोमियल का मतलब होता है टर्म। ये सब ग्रीक लैंग्वेज है, आपको पता ही है कि मोस्टली जो मैथमेटिक्स डेवलप हुआ है वो सब ग्रीक मैथमेटिशियंस ने, खैर डेवलप तो हिंदुस्तान में ही हुआ है, बट उन्होंने डॉक्यूमेंटेशन कर दिया, मतलब लिख लिख के किताबें छाप दी, तो फिर आगे लोगों को पता चला, है ना। हमारे टाइम भी, भी बहुत एग्जिस्ट करता था बट लोगों को पता ही नहीं था। तो नोमियल का मतलब होता है टर्म और बाई का मतलब टू टर्म्स। तो बाइनोमियल का सिंपल मतलब क्या है? एक ऐसा एक्सप्रेशन जिसमें कितने टर्म्स होंगे, टू टर्म्स होंगे, number of terms are two. और इसका एक थियरम भी होता है, तो वो थियरम पे बाद में आएंगे, बट अभी के लिए आपको ये समझ में आ गया कि यार बाइनोमियल का सिंपल मतलब क्या है, एक ऐसा पॉलिनोमियल जिसमें दो टर्म्स होंगे, ये एक ऐसा एक्सप्रेशन आप बोल सकते हो जिसमें टू टर्म्स आर देयर. अब ये टू टर्म्स वाली जो कहानी है, आप बोलोगे सर ये तो हम बचपन से पढ़ रहे हैं, इसमें कौन सी बड़ी बात है, ये टू टर्म्स तो आपने बचपन से पढ़े ना। जैसे अगर आपने ये पढ़ा ही होगा, अगर आपसे कोई पूछेगा x प्लस वाई की पावर वन है ना, या आपसे कोई पूछेगा x प्लस वाई, ये सब बाइनोमियल है, टू टर्म्स आर देयर, इसकी पावर में आपसे पूछूंगा टू, या फिर आपसे कोई पूछेगा x प्लस वाई की पावर थ्री, तो ये सारी आइडेंटिटीज आप पढ़ चुके हो बचपन में, है ना। दिस इज हैशटैग बचपन। ये सारी की सारी आइडेंटिटीज क्या हम पढ़ चुके हैं, पढ़ चुके हैं ना। इसका एक्सपेंशन क्या होता है, इसका एक्सपेंशन होता है सिंपल x प्लस वाई की पावर वन है तो x प्लस वाई आएगा। इसका एक्सपेंशन क्या होता है, इसका एक्सपेंशन होता है x square plus two x y plus y square, ये होता है, है ना। x प्लस वाई का होल क्यूब, तो इसमें आप लगा दो a प्लस बी का होल क्यूब, तो इसका एक्सपेंशन क्या होता है x cube plus three x square y. तो ये सब हम बचपन से पढ़ चुके हैं, राइट। ये सब बहुत पुरानी बात है, बचपन वाली बात है, नाइन टेंथ स्टैंडर्ड में ये सब हम ऑलरेडी आराम से ये सब कुछ पढ़ चुके हैं। बट अब यहाँ पे क्वेश्चन ये आता है कि ये ठीक है, मतलब x प्लस वाई की पावर थ्री, अगर आपसे कोई पूछेगा x प्लस वाई की पावर फोर तो कैसे निकालोगे, चार बार मल्टीप्लाई करने बैठोगे क्या एक ही ब्रैकेट को? या x प्लस वाई की पावर फाइव, या x प्लस वाई की power six, power seven, power eight, power nine, power twenty, power hundred, power five hundred, तो पांच सौ बार मल्टीप्लाई करना थोड़ी बैठेंगे। तो कोई ना कोई थियरम होना चाहिए ना जिससे कि अपने को डायरेक्टली ये एक्सपेंशन मिल जाए। तो इसीलिए बड़े लोगों ने क्या सोचा कि अगर मुझे x प्लस वाई की पावर n का अगर मुझे एक्सपेंशन चाहिए, यहाँ पे n का वैल्यू कुछ भी हो सकता है, है ना, तो x प्लस वाई की पावर n का एक्सपेंशन हम कैसे निकालेंगे, अगर वो एक्सपेंशन आ गया तो उसी को हम बोलते हैं बाइनोमियल थ्योरम। लेकिन अब ये आएगा कैसे, तो इसको निकालने के लिए जो बड़े लोग थे, है ना, आपको पता ही काफी सारे बड़े लोग होते हैं, उन्होंने क्या करा, उन्होंने कुछ कुछ यहां से ऑब्जर्वेशन लिया। अब ये ऑब्जर्वेशन बहुत सिंपल है, ये आप भी ले सकते हो, बहुत ही मतलब बच्चों वाले ऑब्जर्वेशन है। तो आप मुझे बताओ कि इसमें आपको क्या क्या ऑब्जर्वेशन इसमें आपको क्या क्या नजर आ रहा है, ठीक है, क्या क्या आपको दिख रहा है, आप खुद ही देख लो ऑब्जर्वेशन। अगर आप भी मतलब थोड़ा सा जल्दी आ जाते दुनिया में, आप खुद भी ये बाइनोमियल थ्योरम निकाल सकते थे, कोई बड़ी बात नहीं है। मतलब सिंपल आप देखो, अगर आप ध्यान से देखोगे ना तो यहाँ पे जो x की पावर्स है वो घट रही है, x की पावर टू है, फिर x की पावर वन है, और यहाँ पे तो x की पावर जीरो हो गया ना, तो x की पावर कितनी है टू, फिर x की पावर वन, फिर x की पावर जीरो। सिमिलरली यहाँ पे देखोगे तो, यहाँ पे देखोगे तो x की पावर थ्री, फिर x की पावर टू, x की पावर वन, x की पावर जीरो। तो x की जो पावर है, और x मतलब फर्स्ट टर्म, तो हमारा जो भी फर्स्ट टर्म है, है ना, x is the first term, तो उसकी जो पावर है वो डिक्रीज हो रही है। पहला ऑब्जर्वेशन ये है। और अगर आप ध्यान से देखोगे तो जो हमारा सेकेंड टर्म है, सेकेंड टर्म मतलब y, तो y की पावर इंक्रीज हो रही है। आप यहां पे देखो ना, यहाँ पे y की पावर जीरो है, इसमें y वाला टर्म है ही नहीं, मतलब y की पावर जीरो, फिर y की पावर वन, फिर y की पावर टू। तो आप धीरे धीरे देखोगे तो y की पावर इंक्रीज कर रही है और x की पावर डिक्रीज कर रही है, ठीक है। तो अगर आपसे कोई पूछेगा x प्लस वाई की पावर फोर, तो एटलीस्ट आपको ये तो समझ में आ गया ना कि भाई x की पावर इंक्रीज करनी है, सॉरी x की पावर डिक्रीज करनी है और y की पावर इंक्रीज करनी है, तो आप x की पावर फोर से चालू करोगे ना। अगर आपसे कोई पूछेगा, फॉर एग्जाम्पल मान लो इसको आप हटा दो और इसकी जगह अगर मैं इसको कर दूं x प्लस वाई की पावर फोर, तो आपको इतना तो समझ में आ गया कि भाई ये x की पावर फोर से चालू होगा, x की पावर फोर होगा, फिर अगले वाले टर्म में x क्यूब आएगा, फिर अगले वाले में x स्क्वायर आएगा, फिर x की पावर वन आएगा और फाइनली x की पावर जीरो आ जाएगा। और जो y की पावर है वो इंक्रीज होगी, तो यहाँ पे y की पावर जीरो, फिर y की पावर वन, फिर y की पावर टू, फिर y की पावर थ्री और लास्ट में y की पावर फोर। तो अपने को ये जो वेरिएबल वाला पार्ट है वो तो समझ में आ गया। अब हम फोकस करते हैं कोएफिशिएंट पे। ये जो कोएफिशिएंट वाला गेम है ना, इसी में टाइम लग गया था बड़े लोगों का भी, है ना। तो कोएफिशिएंट को ध्यान से देखो, जैसे यहाँ पे ऊट पटांग कोएफिशिएंट, जैसे इधर थ्री है तो अपने को कैसे सपना आएगा कि इधर थ्री और थ्री लिखना है, इसका कोएफिशिएंट वन है, इसका कोएफिशिएंट वन है, इसका कोएफिशिएंट टू है। तो क्या आपको कोई पैटर्न दिख रहा है क्या? कोएफिशिएंट्स के लिए कोई पैटर्न दिख रहा है? जैसे इसका कोएफिशिएंट क्या है, वन है, इधर भी कोएफिशिएंट क्या है, वन है। यहां पे देखोगे तो कोएफिशिएंट है वन टू और फिर वन, है ना, तो वन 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 टू वन। यहां पे देखोगे तो वन थ्री थ्री वन, ओके। तो ये बेसिकली ये जो कोएफिशिएंट्स है इसमें सिंपल ऑब्जर्वेशन ये है कि इन दोनों को ऐड करते हो तो ये आता है। ये एक पास्कल भाई साहब थे, आपने शायद फिजिक्स में भी उनका नाम सुना होगा। तो पास्कल भाई साहब जो है उन्होंने सबसे पहली बार ये ऑब्जर्वेशन लिया और इसीलिए इसको बोलते हैं पास्कल्स ट्रायंगल। पास्कल्स ट्रायंगल क्या होता है, यहाँ पे कोएफिशिएंट देखो क्या है, इसी को बोलते हैं पास्कल्स ट्रायंगल, है ना। तो पहला x प्लस वाई की पावर वन में कोएफिशिएंट क्या है, यहाँ पे कोएफिशिएंट है वन और वन, ठीक है। फिर अगले वाले में कोएफिशिएंट है वन टू वन, है ना, तो अगले वाले में क्या है वन टू वन, और फिर फिर अगले वाले में क्या है वन थ्री थ्री वन। तो अगले वाले में अगर आप देखोगे तो वन थ्री थ्री वन, मतलब ये वाला जो नंबर है ना वो इन दोनों को ऐड करने पे आता है।
फर्स्ट वाला नंबर हमेशा वन होता है, लास्ट वाला नंबर भी हमेशा वन होता है। ऑब्जर्वेशन देख लो ना यार आप, आपको बस ये सब ऑब्जर्वेशन लेने है ना। इन दोनों को ऐड करने पे ये आएगा, इन दोनों को ऐड करोगे तो थ्री आएगा, इन दोनों को ऐड करोगे तो थ्री आएगा। फर्स्ट वाला नंबर और लास्ट वाला जो नंबर होता है वो हमेशा वन होता है। तो अगर आपको x प्लस वाई की पावर फोर चाहिए तो उसके कोएफिशिएंट्स क्या आएंगे? आपको पता ही है कि भाई जो फर्स्ट वाला होता है वो वन होता है, जो लास्ट वाला होता है वो भी वन होता है। इन दोनों को ऐड करो, इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आएगा? फोर आएगा। इन दोनों को ऐड करोगे तो कितना आएगा? सिक्स आएगा। इन दोनों को ऐड करोगे तो फोर आएगा। मतलब इसके कोएफिशिएंट्स क्या आएंगे? इसके कोएफिशिएंट्स आएंगे one four six four one, है ना। यहाँ पे कोएफिशिएंट्स आ गए वन फोर सिक्स फोर वन। तो ये एक्सपेंशन बन गया। बस बीच में आप प्लस प्लस लगा दो, है ना, बीच में आप क्या करो, प्लस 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 लगा दो। तो ये आपको थ्योरी समझ में आई कि ये बाइनोमियल थ्योरम का डेवलपमेंट किस तरह से हुआ। एक मतलब एक तो ऑब्जर्वेशन ये है कि x की पावर डिक्रीज करा दो, y की पावर इंक्रीज करा दो और कोएफिशिएंट के लिए पास्कल ट्रायंगल बना लो। अगर आपको x प्लस वाई की पावर फाइव चाहिए, है ना, मान लो मुझे x प्लस वाई की पावर फाइव चाहिए, यहाँ पे आप मुझे लिख के बताओ, अगर मुझे चाहिए x प्लस वाई की पावर फाइव, इसका एक्सपेंशन आप लिख सकते हो क्या? तो आपको चालू करना है x की हाईएस्ट पावर, x की पावर फाइव से चालू करो, फिर x की पावर फोर आएगा, फिर x की पावर थ्री आएगा, x की पावर टू आएगा, x की पावर वन आएगा और फाइनली x की पावर जीरो आएगा। और y की पावर इंक्रीज करनी है तो y की पावर जीरो से चालू करो, y की पावर वन, y की पावर टू, y की पावर थ्री, y की पावर फोर और y की पावर फाइव। तो ये जो वेरिएबल वाला पार्ट है वो तो सॉर्टेड है। अब इनके कोएफिशिएंट, इनके कोएफिशिएंट यहां से निकालोगे आप। पहला वाला जो होता है वो वन होता है, जो लास्ट वाला होता है वो भी वन होता है। इन दोनों को ऐड कर दो बस, तो फाइव आएगा, इधर टेन आएगा, इधर टेन आएगा और इधर फाइव आएगा। तो बेसिकली one five ten ten five one ये आ गया ना। तो वन, इधर फाइव, टेन, टेन और फाइव वन। तो बस ये एक्सपेंशन आ गया। मतलब पांच बार मल्टीप्लाई करने की जरूरत नहीं है, ये बेवकूफ़ी हम बार बार नहीं करेंगे, समझ गए ना यार, है ना। इसी ब्रैकेट को पांच बार मल्टीप्लाई करने बैठोगे तो बहुत टाइम लग जाएगा ना यार। मैं आपको बोलूँ कि x plus y, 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 पांच बार मल्टीप्लाई करके ये निकालो, तो इतना टाइम कंज्यूमिंग है। इसीलिए बाइनोमियल थ्योरम की जरूरत पड़ी है ना। आपको ये समझ में आ रहा है कि जरूरत क्यों पड़ी। तो इसी तरह से आप x प्लस वाई की पावर सिक्स भी निकाल सकते हो, x प्लस वाई की पावर सेवन भी निकाल सकते हो। यही जो पैटर्न है वो कंटिन्यू होगा, ठीक है। अब इसमें दो चार ऑब्जर्वेशन और लेते हैं। तो हमने हमारे जो ऑब्जर्वेशन है वो कौन कौन सा ऑब्जर्वेशन है? पहला ऑब्जर्वेशन तो ये कि जो x की पावर है वो डिक्रीज कर रही है। दूसरा ऑब्जर्वेशन हमने ये लिया था कि जो y की पावर है वो इंक्रीज कर रही है। इसमें तीसरा ऑब्जर्वेशन ये भी है कि जो x और y की पावर का सम है वो हमेशा n के बराबर आता है। जैसे यहाँ पे देखो फाइव प्लस जीरो तो फाइव आएगा, फोर प्लस वन, जो पावर का सम है वो हमेशा इसके बराबर ही आता है। तो always the sum of the powers है ना, sum of the powers of x and y, वो हमेशा किसके बराबर आता है, वो हमेशा n के बराबर आता है। n मतलब जिसका भी एक्सपेंशन है, x plus y की पावर n, तो इसको हम n बोल रहे हैं, ठीक है। आप यहाँ पे भी देख लो थ्री प्लस टू, तो जो सम ऑफ द पावर होता है वो हमेशा, यहाँ पे भी अगर आप इनफैक्ट देखोगे है ना, तो फोर, थ्री प्लस वन कितना है, फोर है। यहाँ पे भी देखो टू प्लस टू कितना है, फोर है। तो सम ऑफ द पावर कितना होता है, हमेशा इसी के बराबर होता है। ये भी एक ऑब्जर्वेशन है। और एक और ऑब्जर्वेशन है कि नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे। जैसे अगर मैं इसका एक्सपेंशन लिखूंगा तो कितने टर्म है, ये पहला एक दो तीन चार पांच टर्म है। तो अगर पावर फोर है तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, पांच। अगर पावर थ्री है तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं, एक दो तीन चार। तो पावर अगर थ्री है तो नंबर ऑफ टर्म्स आर फोर, इसका मतलब हमेशा एक ज्यादा होता है। तो जितनी भी पावर है, अगर मान लो कि x प्लस वाई की पावर n है तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने होंगे इसमें, इसका जो भी एक्सपेंशन आएगा उसमें नंबर ऑफ टर्म्स, अगला ऑब्जर्वेशन ये है कि भाई जो नंबर ऑफ टर्म्स है वो हमेशा n प्लस वन होते हैं, है ना। Number of terms are always n plus one. तो अगर आप कोई भी बाइनोमियल एक्सपेंशन लिखोगे, जितनी भी पावर है उससे एक ज्यादा नंबर ऑफ टर्म्स आएंगे, ठीक है। तो यहां तक तो मेरे ख्याल से सिंपल सिंपल चीजें चल रही है, और थोड़ा डिटेल में जाते हैं। अब आप बोलोगे कि सर ये सब तो ठीक है, x प्लस वाई की पावर फाइव लिख के आप मतलब ये सब समझा रहे हो, कौन सी बड़ी बात है, ये हमें भी आता है, ये सब बच्चों वाली चीज़ें आप मत बताओ। सीधा ये बताओ कि x प्लस वाई की पावर ट्वेंटी या हंड्रेड पावर है तो उसके कोएफिशिएंट के लिए ये पास्कल ट्रायंगल की आप हंड्रेड तक लेके जाओगे। एक प्रॉब्लम ये आ गई सामने कि भाई अगर कल को मान लो क्वेश्चन आ गया कि x प्लस वाई की पावर ट्वेंटी, तो यही ये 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 पावर वन के लिए है, ये पावर टू के लिए है, फिर पावर थ्री के लिए, फिर पावर फोर के लिए, फिर पावर फाइव के लिए, तो यही पास्कल ट्रायंगल बनाते जाएंगे क्या पावर ट्वेंटी के लिए, पावर हंड्रेड के लिए? पास्कल ट्रायंगल बनाना भी अपने आप में कितना मुश्किल है। अगर पावर हंड्रेड आ गया तो एक बोर्ड में फिट नहीं होगा, <laughs> इतना बड़ा पास्कल ट्रायंगल बनाना पड़ेगा। तो इस प्रॉब्लम का सॉल्यूशन निकालने के लिए आपको पढ़ना पड़ेगा फैक्टोरियल, फैक्टोरियल, बाइनोमियल कोएफिशिएंट, है ना, ये सारी चीजें आपको पढ़नी पड़ेगी। तो सबसे पहले तो ये बताओ फैक्टोरियल आपको पता है क्या? किसी भी नंबर का, जैसे थ्री का फैक्टोरियल निकालना है, किसी भी नंबर का फैक्टोरियल कैसे निकालते हैं? फैक्टोरियल का रिप्रेजेंटेशन ये है थ्री फैक्टोरियल। और निकालते कैसे? निकालने के लिए कुछ नहीं होता, उस नंबर को आप मल्टीप्लाई करते जाओ जब तक वन नहीं, नहीं आ जाता है, ठीक है। तो three into two into one, जब तक वन नहीं आता है आप उसको मल्टीप्लाई, तो मतलब इसका वैल्यू कितना आएगा, इसका वैल्यू सिक्स आएगा। अगर मैं आपसे पूछूंगा फोर फैक्टोरियल, तो इसको आप मल्टीप्लाई करते जाओ four into three into two into one, मतलब इसका वैल्यू आएगा ट्वेंटी फोर।
अगर मैं आपसे पूछूँगा फाइव फैक्टोरियल तो five into four into three into two into one, ठीक है, इसका वैल्यू आएगा वन ट्वेंटी। तो सिमिलरली अगर आपको किसी भी नंबर का फैक्टोरियल निकालना है तो आसान है, आप सिंपल उसको मल्टीप्लाई करते जाओ जब तक वन नहीं आ जाता है तब तक, ठीक है। अच्छा, जो फैक्टोरियल होता है, अगर मैं एन फैक्टोरियल की बात करूँ तो ये डिफाइंड कब होता है? ये डिफाइंड तभी होता है जब एन का वैल्यू होल नंबर होना चाहिए। अगर आप किसी भी होल नंबर का फैक्टोरियल करोगे ना तो वही डिफाइंड होता है। अगर आपसे कोई पूछेगा कि माइनस वन का फैक्टोरियल बताओ या माइनस टू का फैक्टोरियल बताओ या वन बाई टू का फैक्टोरियल बताओ, तो फ्रैक्शन का कोई फैक्टोरियल नहीं होता है, नेगेटिव नंबर का कोई फैक्टोरियल नहीं होता है। खाली zero one two three four five जो होल नंबर्स होते हैं, होल नंबर का फैक्टोरियल होता है, then only it will be defined, otherwise वो डिफाइंड ही नहीं होगा। तो अगर होल नंबर का फैक्टोरियल होता है तो जीरो फैक्टोरियल का वैल्यू कितना होता है? जीरो फैक्टोरियल का वैल्यू वन होता है। इवन वन फैक्टोरियल का वैल्यू भी वन होता है, ठीक है। जीरो फैक्टोरियल का वैल्यू वन। अब आप बोलोगे सर कैसे जीरो फैक्टोरियल वन कैसे आ गया? इनफैक्ट आपने वो है ना फेसबुक इंस्टाग्राम पे वो मीम्स भी देखे होंगे, ऐसे करता है ना कि जीरो फैक्टोरियल इसका वैल्यू वन है और वन फैक्टोरियल का वैल्यू भी वन है, तो ऐसे करते हैं zero factorial is equal to one factorial, factorial factorial cancel, zero equal to one, <laughs> है ना। ऐसी चीजें आपने देखी होगी, बट इन सब चीजों में कोई मैथमेटिक्स नहीं है, <laughs> ये सब मीम्स है, ये मैथमेटिक्स नहीं है। तो जीरो फैक्टोरियल का वैल्यू वन होता है, वन फैक्टोरियल का वैल्यू भी वन होता है, टू फैक्टोरियल का वैल्यू होगा two into one. Two factorial कितना आएगा? अगर आपको टू फैक्टोरियल चाहिए तो वो आएगा टू इंटू वन, है ना, तो इसका वैल्यू टू आएगा। थ्री फैक्टोरियल आपको पता ही है कि three into two into one, तो वो सिक्स आएगा। इसी तरह से ये चलता जाएगा। अब आप बोलोगे सर जीरो फैक्टोरियल का वैल्यू वैल्यू वन क्यों है, तो उसका डेरिवेशन भी आप कर सकते हो। आप ये बताओ, देखो इसका प्रूफ है ना, प्रूफ आप जान लो कि जीरो फैक्टोरियल का वैल्यू वन क्यों होता है। हालाँकि प्रूफ उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट नहीं है, बट फिर भी जस्ट फॉर फन, ठीक है। एन फैक्टोरियल को हम क्या लिख सकते हैं? तो किसी भी नंबर का अगर आपको फैक्टोरियल डिफाइन करना है तो बस आप उसको मल्टीप्लाई करते जाओ, n, n minus one, n minus two, ऐसे ये चलता जाएगा जब तक वन नहीं आ जाता है, है ना। जब तक वन नहीं आ जाएगा ये चलता जाएगा। अगर आप इस पोर्शन को ध्यान से देखोगे, ये वाला जो पोर्शन है, ठीक है, इसको अगर आप ध्यान से देखोगे तो this is nothing but this is n minus one factorial ना। तो एन फैक्टोरियल को क्या हम ऐसे लिख सकते हैं कि n into n minus one का फैक्टोरियल, मतलब किसी भी नंबर का, जैसे फॉर एग्जांपल यहाँ पे फाइव फैक्टोरियल है तो फाइव फैक्टोरियल को आप ऐसे भी तो लिख सकते हो ना, this is nothing but this is four factorial. आप ध्यान से देखो, है ना, फाइव फैक्टोरियल को मैं ऐसे लिख सकता हूँ फाइव इंटू फोर फैक्टोरियल लिख सकते हैं, कोई दिक्कत नहीं है, है ना। सिमिलरली अगर फोर फैक्टोरियल है तो फोर फैक्टोरियल को हम लिख सकते हैं फोर इंटू थ्री फैक्टोरियल। भाई this is nothing but three factorial, this is nothing but four factorial. तो एन फैक्टोरियल को ऐसे लिख सकते हैं एन फैक्टोरियल को हम लिख सकते हैं n into n minus one. अब इस एन को नीचे भेज दो तो n factorial divided by n, ये आ जाएगा एन माइनस वन का फैक्टोरियल। अब ये जो इक्वेशन आपके पास आ गई ना, इस इक्वेशन में आप एन का वैल्यू पुट कर दो वन, है ना, put n equal to one. तो जैसे ही एन का वैल्यू वन पुट करेंगे तो देखो ये क्या आ गया, one factorial divided by one, this is equal to zero factorial. बस आ गया ना, हेंस प्रूव्ड। वन फैक्टोरियल कितना होता है, वन फैक्टोरियल वन होता है, तो ये one upon one, zero factorial equal to one आ गया, हेंस प्रूव्ड। तो ये चमका, इसका डेरिवेशन कैसे होता है, तो जीरो फैक्टोरियल का वैल्यू कितना है, <laughs> जीरो फैक्टोरियल का वैल्यू वन ही आता है। तो ये फैक्टोरियल के बारे में ये आपको समझ में आ गया कि भाई फैक्टोरियल को डिफाइन कैसे करते हैं। सबसे पहली बात, होल नंबर का फैक्टोरियल ही डिफाइंड होता है। अगर कोई फ्रैक्शन का फैक्टोरियल आपसे कोई पूछेगा वन बाई टू का फैक्टोरियल, तो ये सब कुछ नहीं होता है, है ना। माइनस वन का फैक्टोरियल, तो ये सब आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे नॉट डिफाइंड। हालांकि जब आप आगे जाओगे, जब आप कॉलेज में जाओगे, तो ये इनका जो फैक्टोरियल होता है वो भी निकालना आपको सिखाया जाएगा, बट वो कॉम्प्लेक्स नंबर आते हैं अभी, लेकिन उसमें आपको दिमाग नहीं लगाना है, ठीक है। वो जो भी होता है, अभी अगर ऐसा कुछ आएगा तो आप क्या बोलोगे, आप बोलोगे नॉट डिफाइंड, ठीक है। नॉट डिफाइंड होता है, नेगेटिव या फ्रैक्शन का फैक्टोरियल डिफाइंड नहीं है, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं बाइनोमियल कोएफिशिएंट के बारे में। जो बाइनोमियल के ये जो कोएफिशिएंट थे ना, वन फाइव टेन टेन फाइव वन, ये कोएफिशिएंट्स कैसे निकालेंगे, तो इसके लिए भी एक डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, वो होता है एन सी आर। आप देखो ऐसे डिफाइन कर सकते हो एन सी आर। ये हम परम्यूटेशन कॉम्बिनेशन पढ़ेंगे तो वहां पर इसको डिटेल में पढ़ेंगे कि ये कॉम्बिनेशन इसको बोलते हैं, बट अभी के लिए फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए। ये है एन फैक्टोरियल, है ना, ऊपर वाले का फैक्टोरियल, फिर नीचे नीचे वाले का फैक्टोरियल आएगा, और फिर इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस। तो ये ये एनसीआर है, है ना। एनसीआर इज ऊपर वाले का फैक्टोरियल ऊपर, नीचे वाले का फैक्टोरियल नीचे, और फिर दोनों का डिफरेंस। तो ये होता है, इसी को हम बोलते हैं बाइनोमियल कोएफिशिएंट। इसको क्या बोलते हैं, इसी को हम बोलते हैं बाइनोमियल कोएफिशिएंट, ठीक है। तो ये भी आप जैसे फॉर एग्जांपल, एग्जांपल अगर आपसे कोई पूछेगा फोर सी थ्री, इसका वैल्यू बताओ, तो ऊपर वाले का फैक्टोरियल ऊपर, नीचे वाले का फैक्टोरियल नीचे, और फिर दोनों का डिफरेंस, तो वन फैक्टोरियल। ये कितना वैल्यू आ जाएगा, ये है फोर थ्री टू वन, नीचे वाला जो है वो है थ्री टू वन, और वन फैक्टोरियल का वैल्यू भी वन। तो आप सॉल्व कर लो, है ना, ये सब कैंसिल हो जाएगा, अल्टीमेटली वैल्यू इसका फोर आएगा। समझ गए? तो ये कैसे निकालते हैं value, that is clear. Four C three, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैं आपसे पूछूंगा एट सी सिक्स, इसका वैल्यू बताओ, eight C six, तो ऊपर वाले का फैक्टोरियल ऊपर, नीचे वाले का फैक्टोरियल नीचे, और फिर दोनों का डिफरेंस। अब इसको आप लिख सकते हो eight into seven into six factorial ही लिख सकते हो आप, ऐसे कर लिया करो, है ना। और नीचे क्या आएगा, नीचे है सिक्स फैक्टोरियल इंटू टू, तो six factorial six factorial cancel हो जाएगा, अल्टीमेटली ये ट्वेंटी एट आ जाएगा ना, इसका वैल्यू कितना आएगा ट्वेंटी एट, इसका वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। अच्छा, इसमें आप एक चीज और समझ लो, इसमें एक इंपॉर्टेंट नोट, ठीक है, अगर आपके पास कभी भी, अगर आपके पास कभी भी एन सी जीरो या फिर एन सी एन आ जाए तो इसका वैल्यू हमेशा कितना होता है, इसका वैल्यू हमेशा वन ही आएगा, एन सी जीरो और एन सी एन, क्योंकि जो पहला टर्म है वो हमेशा वन होता है ना, फर्स्ट वाला term is N C zero और जो लास्ट वाला टर्म है वो है एन सी एन, तो फर्स्ट और लास्ट वाले का वैल्यू हमेशा वन ही होता है, ठीक है। सिमिलरली एक और चीज, अगर आपके पास कभी भी आ जाए एन सी वन या फिर N C N minus one, मतलब सेकेंड टर्म या सेकेंड लास्ट टर्म, तो उसका वैल्यू हमेशा एन होता है, उसका वैल्यू हमेशा, ये आप निकाल भी सकते हो। ये कैसे निकालेंगे, आप ऐसे कर सकते हो ना, अगर इसका वैल्यू आपको निकालना है तो ऊपर वाले का फैक्टोरियल, नीचे वाले का फैक्टोरियल और दोनों का डिफरेंस, ठीक है। अब ऊपर वाला जो एन फैक्टोरियल है उसको आप लिख दो n into n minus one का फैक्टोरियल, तो ऊपर नीचे कैंसिल हो जाएगा ना, वन फैक्टोरियल तो वन ही है, और यहाँ पे एन माइनस वन का फैक्टोरियल, तो ये कैंसिल हो गया, वैल्यू इसका कितना आएगा, एन ही तो आएगा, तो इसका वैल्यू हमेशा एन ही आएगा। अंडरस्टूड? इसमें किसी को कोई दिक्कत है क्या? कोई दिक्कत नहीं है। तो ये सिंपल है, right. N factorial divided by divided by r factorial n minus r factorial, simple सी बात। यस, ये भी क्लियर है क्या? इसमें कोई दिक्कत नहीं है। अब और आगे बढ़ते हैं, अब हम बात करते हैं स्टेटमेंट ऑफ बाइनोमियल थ्योरम। तो बेसिकली अगर आपको x प्लस वाई की पावर n लिखना है, ठीक है, x प्लस वाई की पावर n, इसका एक्सपेंशन अगर मुझे लिखना है तो कैसे लिखेंगे? अब यहां तक देखो, जो जो ऑब्जर्वेशन हमने लिए वो आपको पता होना चाहिए। हम चालू करेंगे x की पावर n से, और जो x की पावर्स है उनको डिक्रीज कराएंगे ना, n माइनस वन आएगा, फिर n माइनस टू आएगा, ऐसे करते करते ये चलता जाएगा। लास्ट वाला जो आएगा वो आएगा x की पावर जीरो, है ना। x की पावर को डिक्रीज कराएंगे, जो y की पावर है उसको इंक्रीज कराएंगे, तो y की पावर जीरो से चालू होगा, y की पावर वन आएगा, फिर फिर y की पावर टू आएगा, लास्ट में y की पावर n आएगा। और जो कोएफिशिएंट्स है वो बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स होते हैं, है ना। तो इसका कोएफिशिएंट अगर आपको चाहिए तो इसका कोएफिशिएंट आएगा एन सी जीरो, इसका कोएफिशिएंट आएगा एन सी वन, फिर अगले वाले का एन सी टू और लास्ट वाले का एन सी एन, ठीक है। तो बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स आप चिपका दो, तो ये जो स्टेटमेंट बन गया है ना, ये जो स्टेटमेंट बन गया इसी को हम बोलते हैं स्टेटमेंट ऑफ बाइनोमियल थ्योरम। तो अगर आपको x प्लस वाई की पावर n का एक्सपेंशन चाहिए है ना। तो आप इस तरह से निकाल सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपको फॉर एग्जाम्पल अगर आपको x प्लस वाई की पावर फोर का एक्सपेंशन चाहिए तो आप कैसे करोगे, x की पावर फोर से चालू करेंगे ना, फिर x की पावर थ्री आएगा, x की पावर टू आएगा, x की पावर वन आएगा, x की पावर जीरो भी आएगा, फिर y की पावर वन, y की पावर टू, y की पावर थ्री और y की पावर फोर। और कोएफिशिएंट्स क्या होते हैं, कोएफिशिएंट्स होते हैं four C zero, four C one, four C two, four C three, four C three और इधर फोर सी फोर। अब इन सब का वैल्यू निकालोगे तो वही आएगा, आप निकाल के देखो ना, फोर सी जीरो का वैल्यू कितना आएगा, अगर आप इसका वैल्यू कैलकुलेट करोगे ना तो फोर सी जीरो का वैल्यू कितना आता है, ये जो कोएफिशिएंट्स है उनका वैल्यू बता दो आप, तो ये वही है जो हमने पास्कल ट्रायंगल से निकाला था, ठीक है। पास्कल ट्रायंगल से करो या इससे करो, आंसर आपका सेम ही आएगा। बेसिकली अगर छोटे मोटे नंबर्स है तो पास्कल से कर लिया करो, बट अगर बड़े बड़े नंबर है जैसे x प्लस वाई की पावर ट्वेंटी आ गया तो उसमें फिर आपको यही वाला मेथड आपको करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि पास्कल ट्रायंगल ट्वेंटी तक नहीं बना सकते। तो इसका वैल्यू कितना आएगा, इसका वैल्यू वन आएगा, जो लास्ट वाला होता है उसका वैल्यू भी वन आएगा, जो सेकंड और सेकंड लास्ट होता है उसका वैल्यू हमेशा एन के बराबर आता है, जो भी पावर है उसके बराबर आता है हमेशा। और इसका वैल्यू कितना आएगा, four C two, four C two का वैल्यू आएगा सिक्स। अब निकाल के देख लो, ऊपर वाले का फैक्टोरियल, नीचे वाले का फैक्टोरियल, दोनों का डिफरेंस, फोर सी टू का वैल्यू ये आ जाएगा। तो ये है वही वन फोर सिक्स फोर वन। तो ये समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से कि बाइनोमियल थ्योरम का स्टेटमेंट क्या है। आपको x की पावर डिक्रीज करनी है, y की पावर इंक्रीज करनी है, बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स आएंगे, number of terms are n plus one, और x और y की जो पावर्स है उनका सम, आप यहाँ पे भी देख लो, x और y की जो पावर है उनका सम करो, हमेशा वो n के बराबर ही आएगा, ठीक है। तो ये सारी चीजें मेरे ख्याल से आपको क्लियर है। नंबर ऑफ टर्म्स कितना होता है, कोई भी बाइनोमियल एक्सपेंशन है उसमें नंबर ऑफ टर्म्स होता है n प्लस वन। कोई भी बाइनोमियल एक्सपेंशन है तो उसमें number of terms will be n plus one. अच्छा, अब ये तो बाइनोमियल एक्सपेंशन हो गया, ये तो x प्लस वाई की पावर n का एक्सपेंशन हो गया, लेकिन एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से वन प्लस x की पावर n का जो एक्सपेंशन है वो बहुत इंपॉर्टेंट है। तो इसका एक्सपेंशन आप एक तो बता दो मुझे कि इसका एक्सपेंशन क्या आएगा। तो आपको सिंपल कुछ नहीं करना है, जो x है x को रिप्लेस कर दो वन के साथ और y को रिप्लेस कर दो x के साथ। भाई ये जो अपना एक्सपेंशन है ये x प्लस वाई की पावर n का है। अगर मुझे चाहिए वन प्लस एक्स की पावर n का एक्सपेंशन, तो जहां जहां पे x है हम वन पुट कर देंगे और जहां जहां पे y है हम x पुट कर देंगे, क्योंकि ये एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से बहुत इंपॉर्टेंट है। तो आप x का वैल्यू पुट कर दो वन और y का वैल्यू पुट कर दो x, तो पहला टर्म ये आएगा, है ना, दूसरा टर्म ये आएगा, तीसरा टर्म ये आएगा। आप रिप्लेस करके देखो ना, y की जगह x पुट करना और x की जगह वन पुट करना, तो ये जो भी एक्सपेंशन लिखा हुआ है उसमें आप पुट करते जाओ। लास्ट में क्या आएगा, लास्ट में आएगा n C n अब x को हमने रिप्लेस किया वन के साथ, तो वन की पावर जीरो, वो तो कुछ नहीं होगा, तो बस खाली x की पावर n आएगा। तो this is the binomial expansion of one plus x की पावर n। ये आपको डायरेक्टली पता होना चाहिए क्योंकि बार बार हम यूज करेंगे, बहुत फ्रीक्वेंटली हम यूज करेंगे। और इनफैक्ट इसका जो सिग्मा फॉर्मेट होता है, है ना, इसी को अगर मैं सिग्मा फॉर्म में लिखूंगा तो, अगर मुझे इसी को सिग्मा फॉर्मेट में लिखना है तो क्या बनेगा, तो इसका जनरल टर्म बनेगा एन सी आर और x की पावर r, यही तो बनेगा। देखो जो नंबर इधर है वही नंबर इधर है, टू में टू, वन में वन, जीरो में जीरो है ना, x की पावर जीरो और n में n है, तो यहाँ पे r का जो वैल्यू है वो जीरो से लेके n तक वेरी कर रहे हैं। तो सिग्मा फॉर्मेट में अगर आपको लिखना है तो आप ऐसे लिख सकते हो। अब ये सिग्मा फॉर्मेट मैंने आपको क्यों बताया, क्योंकि क्वेश्चन उल्टे आते हैं, आपको सिग्मा फॉर्मेट दे देंगे, आपको समझना पड़ेगा कि अच्छा हाँ ये तो वन प्लस एक्स की पावर एन का एक्सपेंशन है। मतलब जैसे मान लो फॉर एग्जाम्पल एग्जाम में क्या करेंगे ना, मान लो ये क्वेश्चन आ गया, आपको दे देंगे sigma r equal to zero से लेके एन और यहाँ पर लिख देंगे एन सी आर और थ्री की पावर आर, ठीक है। एन का भी वैल्यू ले लो आप, एन का वैल्यू आप ले लो ट्वेंटी, अगर मैं एन का वैल्यू ले लेता हूँ ट्वेंटी, अब इसका आंसर बताओ चलो, ठीक है। तो आपको दिख जाना चाहिए कि ये किसका एक्सपेंशन लिखा हुआ है। अगर आप इसको ओपन करोगे तो ये किसका एक्सपेंशन बनेगा, this is nothing but this is one plus three की पावर ट्वेंटी का एक्सपेंशन है, मतलब इसका आंसर आएगा फोर की पावर ट्वेंटी आएगा इसका आंसर। ये समझ में आया? देखो ना, जहां पे x है तो x की जगह थ्री आ गया और n की जगह ट्वेंटी आ गया, तो n का वैल्यू कितना है, ये जो n है, n का वैल्यू आपको ट्वेंटी गिवन है और x का वैल्यू आपको थ्री गिवन है। तो क्वेश्चन ऐसा आएगा, आपको खुद से ये समझ में आना चाहिए कि ये अच्छा ये तो एक्सपेंशन है वन प्लस थ्री की पावर ट्वेंटी का, तो यहां से ये आपको चमक जाना चाहिए। उल्टे सवाल आएंगे, आपको सिग्मा फॉर्मेट में कुछ कुछ ना कुछ दे देंगे, आपको खुद से आइडेंटिफाई करना है कि ये किसका एक्सपेंशन है, तो कर लोगे। और सिमिलरली अगर ये आपको समझ में आ गया तो एक और चीज बता दो, वन माइनस एक्स की पावर एन का एक्सपेंशन क्या आएगा, है ना। तो ये वाला जो एक्सपेंशन है वन प्लस एक्स का है, तो इसमें आप खाली x को रिप्लेस कर दो माइनस एक्स के साथ, जहां जहां पे x है वहां पे माइनस एक्स से रिप्लेस कर दो तो इसका एक्सपेंशन आ जाएगा। तो इसका एक्सपेंशन देखो ये आएगा, इसका एक्सपेंशन आएगा N C zero, alternate plus minus आएगा ना, क्योंकि यहाँ पे आप x को रिप्लेस करोगे माइनस एक्स के साथ, तो यहाँ पे माइनस एक्स के साथ रिप्लेस कर दिया। अब इसमें अगर आप रिप्लेस करोगे तो कोई फर्क नहीं पड़ेगा ना, क्योंकि x का स्क्वायर करो या माइनस एक्स का स्क्वायर करो एक ही बात है, ठीक है। तो अगला टर्म पॉजिटिव ही आएगा, N C two into x square, और इसी तरह से चलता जाएगा। लास्ट में एन सी एन एक्स की पावर एन, लेकिन यहाँ पे माइनस वन की पावर एन आपको करना पड़ेगा क्योंकि हमें नहीं पता एन पॉजिटिव है कि नेगेटिव है, ठीक है। तो इसको सिग्मा फॉर्म में लिखेंगे तो अगर इसको सिग्मा फॉर्म में रिप्रेजेंट करना है तो ऐसे करेंगे, देखो r इक्वल टू जीरो से लेके n, फिर से ये वही है n C r into x की पावर r, लेकिन यहाँ पे एक माइनस वन वाला टर्म भी आएगा, ठीक है, आप यहीं पे लिख लो, इनफैक्ट एक माइनस वन की पावर are भी आएगा, राइट, माइनस वन की पावर are और x की power r. So this will be the expansion of, मतलब अगर सिग्मा फॉर्मेट में लिखना है तो इधर आपको माइनस वन की पावर are भी करना पड़ेगा। क्यों? क्योंकि ऑल्टरनेट प्लस माइनस है, तो जब जब r का वैल्यू इवन होगा तो ऑटोमेटिकली प्लस आ जाएगा, और अगर r का वैल्यू ऑड होगा तो ऑटोमेटिकली माइनस आ जाएगा, ठीक है, ऑल्टरनेट प्लस माइनस है। आप यहाँ पे देखो ना, minus plus minus plus minus plus, तो इसीलिए एक माइनस वन की पावर are वाला जो टर्म है वो भी आता है। अंडरस्टूड? यहाँ तक मेरे ख्याल से सबको सब कुछ समझ में आ गया। अब आगे बढ़ते हैं, अब फाइनली आते हैं क्वेश्चंस पे। तो ये क्वेश्चन आया था JEE मेन 2022 का, बहुत ही सिंपल सा सवाल है ये, ठीक है। एक इक्वेशन अपने को यहाँ पे ये गिवन है। अगर आपको बेसिक बाइनोमियल एक्सपेंशन अगर आपको लिखना आता है ना खाली, तो भी आपका ये क्वेश्चन हो गया। बहुत ही मतलब बेसिक सवाल है, थोड़ा लेंदी जरूर है लेकिन है बेसिक। तो ये दो इक्वेशन गिवन है, एक इक्वेशन अपने को ये गिवन है, एक इक्वेशन अपने को ये गिवन है, और अल्फा माइनस बीटा निकालना है। तो वहां से अल्फा निकाल लो, यहाँ से बीटा निकाल लो, दोनों को माइनस कर दो, है ना। तो जो पहली वाली इक्वेशन है वहां से अल्फा कितना आएगा बताओ। अगर मुझे अल्फा की वैल्यू चाहिए तो अल्फा की वैल्यू ये है ना, नाइन की power n minus eight n minus one divided by sixty four, यही तो आएगा। यस, वो जो सिक्सटी फोर है उसको नीचे भेज दिया, तो this is the value of alpha. और अगर ये निकालना है तो आप सिंपल नाइन को क्या करो, क्योंकि यहाँ पे एट एन और माइनस वन है, तो ये देख के आपको हिंट मिल गया, ये एट एन और वन ये कैंसिल कब होगा? ये कैंसिल तभी होगा जब आप नाइन को लिख दोगे वन प्लस एट। तो सिंपल आपको इस क्वेश्चन में कुछ नहीं करना था, वन प्लस एट करना था ताकि वो बाइनोमियल एक्सपेंशन बन जाए। जैसे ही उसका एक्सपेंशन आप लिखोगे तो ये दोनों कैंसिल हो जाएंगे टर्म्स। आप इसका बाइनोमियल एक्सपेंशन लिखो, है ना, तो जैसे ही मैं बाइनोमियल एक्सपेंशन लिखूंगा, ये वन प्लस एक्स की पावर एन, तो यही वाला आएगा ना, वन प्लस एक्स की पावर एन, ये वन प्लस एक्स, एक्स की जगह क्या है, एट है, तो बस आप एक्स को एट से रिप्लेस कर देना, कुछ नहीं है। तो इसका एक्सपेंशन लिखेंगे तो ऐसा आएगा, N C zero plus N C one into eight, N C two into eight का स्क्वायर, और इसी तरह से ये चलता जाएगा। लास्ट में N C N into eight की पावर एन, ये उसका बाइनोमियल एक्सपेंशन आ गया। अब इसमें से minus eight n minus one और होल डिवाइडेड बाई कितना है, होल डिवाइडेड बाई सिक्सटी फोर है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो एन सी जीरो का वैल्यू कितना होता है, एन सी जीरो का वैल्यू वन होता है, तो कैंसिल हो गया ना, N C zero is always one, और ये लिखा हुआ है एट एन, तो ये एट एन और ये भी एट एन कैंसिल हो जाएगा। और अभी ये सिक्सटी फोर, सिक्सटी फोर मतलब एट का स्क्वायर, तो एट के स्क्वायर से डिवाइड कर दो, इसको आप कर दो एट का स्क्वायर, तो अल्फा का वैल्यू आ गया। जैसे ही आप एट स्क्वायर से डिवाइड करोगे, ये देखो eight square eight square cancel हो जाएगा, है ना। अगले वाले में एट क्यूब होगा तो एक एट बचेगा ना, तो अल्टीमेटली अल्फा का वैल्यू कितना आ रहा है यहाँ से, तो जैसे ही आप डिवाइड करोगे तो ये आएगा N C two, N C three के साथ एक बचेगा, एन सी फोर के साथ एट की पावर टू बचेगा, और इसी तरह से लास्ट में एन सी एन और एट की पावर एन माइनस टू हो जाएगा, ठीक है। तो ये अल्फा का वैल्यू आ गया, यस और no, this is the value of alpha. हमने कुछ नहीं किया, बस सिंप्लीफाई कर लिया, ये अल्फा आ गया। सिमिलरली आप बीटा निकालो तो बीटा कितना है, बीटा ये जो सिक्स है इसको लिख देना वन प्लस फाइव, तो सिक्स को लिख देंगे वन प्लस फाइव की power n minus five n minus one, same to same चीज दोबारा कर रहे हैं, बस ये है। तो इधर आ जाएगा n C zero n C one into five, अब यहाँ पे एक्स का वैल्यू फाइव है, ओके, फाइव की पावर वन, फिर n C two into five की पावर टू, और ऐसे करते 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 लास्ट में एन सी एन फाइव की पावर एन, ये उसका एक्सपेंशन आ गया, minus five n minus one और होल डिवाइडेड बाई फाइव का स्क्वायर, ठीक है, ये फाइव का स्क्वायर। तो देखो कौन कौन कैंसिल हो रहा है, ये एन सी जीरो और वन ये कैंसिल हो जाएगा, और ये फाइव एन, ये भी फाइव एन, ठीक है। हमेशा मैंने आपको बोला था ना एन सी वन का वैल्यू एन ही होता है, तो ये एन है और ये फाइव है, फाइव एन, उधर भी फाइव एन, तो कैंसिल। और जैसे ही आप डिवाइड करोगे तो क्या आएगा, डिवाइड करेंगे तो एन सी टू बचेगा, अगले वाले में n C three into five, फिर n C four into five square, और ऐसे करते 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 लास्ट में एन सी एन फाइव की पावर एन माइनस टू। तो ये बीटा का वैल्यू आ गया। अब आपको चाहिए अल्फा माइनस बीटा, तो दोनों को सब्ट्रैक्ट कर दो, इधर भी एन सी टू और इधर भी एन सी टू, तो वो तो कैंसिल हो जाएगा, है ना। जैसे ही आप अल्फा माइनस बीटा करोगे, आपको चाहिए अल्फा माइनस बीटा, तो कौन सा ऑप्शन, अब तो आप खुद ही बता दो कौन सा ऑप्शन आएगा, अल्फा माइनस बीटा बताओ। अल्फा माइनस बीटा करेंगे तो N C two N C two तो कैंसिल हो जाएगा, एन सी थ्री के साथ क्या आ जाएगा, एन सी थ्री इधर भी है, एन सी थ्री इधर भी है, तो वो कॉमन ले लो, बचेगा एट माइनस फाइव बचेगा, इधर आ जाएगा एट माइनस फाइव, फिर N C four eight square minus five square, और ऐसे चलता जाएगा। लास्ट में एन सी एन कॉमन ले लेना, तो बचेगा एट की power n minus two minus five की पावर एन माइनस टू। तो ये आ गया ना, कौन सा ऑप्शन है, option C is the answer, ठीक है, ऑप्शन सी, सी फॉर चमका या नहीं चमका, तो सिंपल है यार, कुछ नहीं होता, बाइनोमियल एक्सपेंशन लिखना आना चाहिए, ठीक है। अगर बाइनोमियल एक्सपेंशन लिखना आता है तो सिंपल है। यस, ये वाला एक्सपेंशन एक तो आप याद कर ही लो, वन प्लस एक्स की पावर एन, है ना। फिर से यहाँ पे लिख देते हैं, क्या होता है वन प्लस एक्स की पावर एन, ये बहुत इंपॉर्टेंट वाला एक्सपेंशन है, ये होता है n C zero N C one into x की power one, N C two into x की पावर टू, और ये चलता जाएगा लास्ट में एन सी एन एक्स की power n. So this is the expansion, ठीक है। ये अपने क्वेश्चन में यूज किया है और तो कुछ यूज ही नहीं किया, सिंपल, यस। और आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं कुछ इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज की। तो चार इंपॉर्टेंट फॉर्मूलाज होते हैं, है ना। सबसे पहला जो फॉर्मूला है, जो बेसिकली आपको बाइनोमियल कोएफिशिएंट के ऊपर चार फॉर्मूलाज है, और फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चंस भी बहुत आते हैं, तो क्वेश्चन बाद में करेंगे, पहले फॉर्मूलाज आप लिख लो और समझ लो। तो पहला फॉर्मूला ये होता है कि N C R is always equal to N C N minus R, ठीक है। ये दोनों हमेशा बराबर होते हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल, है ना, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर मैं बात करूं एट सी थ्री की, तो एट सी थ्री किसके बराबर होगा? आप सिंपल ऊपर वाला तो सेम रहेगा, नीचे इन दोनों का डिफरेंस ले लो, तो एट माइनस थ्री कितना होता है, फाइव। ये दोनों बराबर ही होंगे हमेशा। अच्छा, अब आप बोलोगे सर ये दोनों बराबर क्यों होंगे? क्योंकि ऑब्वियस ही बात है ना, आप इसका इसको ओपन करके देखो, ऊपर वाले का फैक्टोरियल, नीचे वाले का फैक्टोरियल, एनसीआर का बेसिक डेफिनेशन यही होता है ना, और फिर दोनों का डिफरेंस, तो ये आएगा, दिस इज एलएचएस। और अगर आप इसको ओपन करोगे तो ऊपर वाले का फैक्टोरियल, नीचे वाले का फैक्टोरियल और दोनों का डिफरेंस, तो दोनों सेम ही तो है। अगर आप ध्यान से देखोगे तो बोथ आर इक्वल, तो NCR is always equal to N C N minus R. समझ गए ना। जैसे एक और एग्जांपल ले लो आप, लाइक फॉर एग्जांपल अगर आपको बोला है टेन सी फोर, ये किसके बराबर होगा, तो टेन सी और दोनों का डिफरेंस, तो दोनों का डिफरेंस कितना है, सिक्स है। तो बस ये दोनों हमेशा बराबर ही होंगे, ये दोनों हमेशा बराबर ही होंगे, ठीक है। अच्छा, अब इसमें क्वेश्चन कैसे बनते हैं, देखो JEE में अगर क्वेश्चन आएगा ना तो मतलब एक बड़ा सा क्वेश्चन होगा, उसमें क्या होगा, लास्ट में मान लो आपके पास ऐसा कुछ आ गया कि एन सी एक्स, ये टेन सी एक्स है ना, मान लो यही क्वेश्चन है, एक और क्वेश्चन बना देते हैं, ten C x equal to यहाँ पे लिखा हुआ है टेन सी थ्री, फिर आपसे पूछेंगे एक्स का वैल्यू बताओ, है ना, तो आप आंसर बताओ, चलो क्या एक्स का वैल्यू कितना आएगा। तो अगर ऐसा क्वेश्चन है तो हमेशा हमेशा x की दो वैल्यू आएगी, है ना, क्योंकि टेन सी थ्री है तो एक तो ये पॉसिबिलिटी कि x का वैल्यू थ्री हो जाए, एक आंसर तो ये है, लेकिन दूसरा ये भी है ना कि जो टेन सी थ्री है वो टेन सी सेवन के बराबर है, इन दोनों का डिफरेंस भी तो ले सकते हो, तो x का वैल्यू सेवन भी आ सकता है, राइट। अगर आप इसमें x का वैल्यू थ्री पुट करोगे तो भी दोनों बराबर है, और अगर आप x का वैल्यू सेवन ले लोगे तो ten C seven equal to ten C three होता है, वो भी सही है। तो इसीलिए हमेशा दो आंसर आते हैं।
ठीक है, एक और ऑब्जर्वेशन आप ये ले सकते हो कि अगर आपने जैसे ये लिखा ना, तो इन दोनों का जो सम होता है, अगर कभी भी ऐसा लिखा हुआ है कि tan c x is equal to tan c y, तो इसका और इसका जो सम होता है इन दोनों को ऐड करने पे हमेशा टेन आएगा। जैसे यहाँ पे आप देखो फोर प्लस सिक्स तो टेन ही आएगा। इसका जो आंसर है वो कितना, वो थ्री है, तो थ्री प्लस सेवन है ना, थ्री प्लस सेवन तो कितना आएगा, वो टेन ही तो आएगा। तो हमेशा x प्लस वाई का जो वैल्यू होता है वो n के बराबर होता है। तो ये फर्स्ट प्रॉपर्टी क्लियर है क्या? ठीक है, फर्स्ट प्रॉपर्टी क्लियर है। x की दो वैल्यू आएगी, वो सेवन वाला मिस मत कर देना, क्योंकि जनरली हमारी आदत होती है ना, जैसे ही हम ऐसा देखते हैं तो अपने को लगता है कि हाँ दोनों तरफ कंपेयर कर लो, कंपेयर कर लो x इक्वल टू थ्री, और वैसे भी हम एक्साइटेड तो होते ही एग्जाम में, तो जल्दबाजी में गलती करके आ जाते हैं। इसका एक सॉल्यूशन नहीं, दो सॉल्यूशन आएंगे, थ्री तो आएगा ही, सेवन भी आएगा, तो ये गलती मत करना। ठीक है, तो पहली प्रॉपर्टी या पहला फॉर्मूला क्लियर है। अब दूसरा फॉर्मूला, एक और फॉर्मूला होता है, दूसरा फॉर्मूला ये है एन सी आर, इसको आप लिख सकते हो ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, आप याद ऐसे करना, ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, और दोनों में एक एक कम, ये ये भी एक फॉर्मूला होता है। जैसे फॉर एग्जाम्पल फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास है नाइन सी फोर, ठीक है, तो नाइन सी फोर को आप क्या लिख सकते हो, नाइन सी फोर को आप लिख सकते हो ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, और दोनों में एक एक कम, तो ये लिख सकते हो आप। आप कभी भी नाइन सी फोर को ऐसे लिख सकते हो ऑलवेज। अब इसका डेरिवेशन क्या है, इसका डेरिवेशन भी सिंपल है। जैसे अगर आपको इसको डिराइव करना है तो ये होता है एन, जो हमारा एल एच एस है वो क्या है, n factorial r factorial n minus r का फैक्टोरियल, यही तो है, राइट, ये हमारा एल एच एस है। अब इसको आप क्या करो ना, ये एन फैक्टोरियल को आप लिख दो n into n minus one factorial, ठीक है, और जो आर फैक्टोरियल है उसको लिख दो r into r minus one का फैक्टोरियल, और यहां पे है एन माइनस आर का फैक्टोरियल। अब अगर आप इस चीज को ध्यान से देखोगे तो ये वही तो बन गया। इस चीज को अगर ध्यान से देखोगे तो एन बाई आर और ये बन गया n minus one C r minus one. अब ध्यान से देखो, ऊपर वाला ऊपर है, नीचे वाले का फैक्टोरियल नीचे है, और इन दोनों का जो डिफरेंस आएगा वो अभी भी एन माइनस आर ही आएगा। तो हेंस प्रूव्ड, क्लियर है क्या, है ना। तो ये वाला भी ध्यान रखना, आपको बेसिकली फॉर्मूला पता होना चाहिए, derivations are not important but formula is, ठीक है, क्लियर। तो ये भी आप कर सकते हो। जैसे फॉर एग्जाम्पल कहीं पे लिखा हुआ है टेन सी फाइव, तो इसको आप लिख सकते हो ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे और दोनों में एक एक कम।
इसको आप फर्दर भी कर सकते हो, है ना, फर्दर आप कर सकते हो, ऊपर वाला ऊपर, नीचे वाला नीचे, और दोनों में एक एक कम। फिर आप चाहो तो ये चलता ही जाएगा, तो अल्टीमेटली ये वही आ जाएगा ना। ऊपर आप ध्यान से देखोगे तो टेन फैक्टोरियल बनता हुआ दिख रहा है, नीचे फाइव फैक्टोरियल बनता हुआ दिख रहा है, तो वो वही तो है, ऊपर टेन फैक्टोरियल नीचे फाइव फैक्टोरियल, घुमा फिरा के सब एक ही बात है, ठीक है। तो मेरे ख्याल से समझ गए। यस, ये भी एक फॉर्मूला होता है। थर्ड फॉर्मूला, तीसरा, तीसरा काफी इंपॉर्टेंट है, है ना। इसी को हम आगे चल के पैकमैन बोलेंगे। वो जो पैकमैन आएगा तो मैं आपको समझाऊंगा कि इसका मतलब क्या है। एक गेम आता है ना पैकमैन, आपने शायद खेला होगा, इस तरह का एक पैकमैन होता है, है ना। कैसा बनाते हैं ये, ऐसा एक पैकमैन होता है जो बाकी सबको खा जाता है, ये सारे कॉइन्स होते हैं। तो पैकमैन क्या करता है, ऐसे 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 करके सारे कॉइन्स को खा जाता है ना। तो बस इस फॉर्मूला का नाम भी हमने पैकमैन रखा है। अब वो क्यों रखा है वो आपको बाद में समझ में आएगा। पहले फॉर्मूला मैं आपको लिखवा देता हूँ, N C R plus N C R plus one, अगर ऐसा है तो इसको आप लिख सकते हो N plus one C R plus one, ठीक है। इन दोनों में से जो भी बड़ा होता है ना, जैसे आर है आर प्लस वन है, तो दोनों में से कौन बड़ा, एक आर है और एक आर प्लस वन है, तो जो भी बड़ा है वो इधर आएगा, दोनों में से जो ग्रेटर है वो नीचे आएगा और ऊपर जो भी है उसमें प्लस वन करना है, है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल इसमें नाइन सी थ्री और नाइन सी फोर, इन दोनों को ऐड करेंगे तो क्या आएगा, तो ऊपर प्लस वन करना है तो टेन आ जाएगा, और नीचे इन दोनों में से कौन बड़ा है, थ्री और फोर में से फोर बड़ा है तो नीचे फोर आएगा। तो ये इसका आंसर है, ठीक है। अगर आप दिस प्लस दिस करोगे हमेशा इसके बराबर ही आएगा ऑलवेज, है ना। एक और एग्जाम्पल, जैसे फॉर एग्जाम्पल अगर आपके पास है एट सी फाइव और एट सी फोर, इसका बताओ तो eight eight, eight plus one nine आ जाएगा, और नीचे दोनों में से कौन बड़ा है, दोनों में से जो भी बड़ा है वो आएगा नाइन सी फाइव, समझ गए। तो ये फॉर्मूला किस तरह से लगाना है दैट इज क्लियर, फॉर्मूला किस तरह से लगाना है that is clear. N plus one C R plus one, हमेशा यही फॉर्मूला होता है। ओके, तो इसको पैकमैन बोलते हैं, उसके क्वेश्चन करेंगे तो आपको समझ में आएगा क्यों। अब चौथा वाला, फोर्थ वाला फॉर्मूला, लास्ट फॉर्मूला, फोर्थ वाला फॉर्मूला, इसका नाम है अमीर गरीब। ओके, इसका नाम हमने रखा है अमीर गरीब। ये नाम इसलिए रखे ताकि आपको बेसिकली फॉर्मूला याद हो जाए और आपको ये भी समझ में आ जाए कि कब कौन सा फॉर्मूला लगाना है। इसका नाम क्या रखा है, <laughs> इसका नाम रखा है अमीर और गरीब। तो ऊपर हमेशा अमीर आएगा, ये याद करने का तरीका है, ज़्यादा इसमें इमोशनल मत होना, ये मत बोलना कि सर अमीर ऊपर क्यों आएगा गरीब नीचे क्यों आएगा, तो उस एंगल में मत चले जाना। याद करने का तरीका है, ऊपर अमीर आता है नीचे गरीब आता है। मतलब ऊपर ये आर आर माइनस वन में से कौन बड़ा होता है, एक आर है और एक आर माइनस वन है, है ना। तो जो बड़ा है वो अमीर है और जो छोटा है वो गरीब है। तो ऊपर अमीर आएगा, नीचे गरीब आएगा, ऊपर बड़ा आएगा, नीचे छोटा आएगा। तो बड़ा अपॉन छोटा हमेशा याद करने का तरीका है। इसका वैल्यू हमेशा होता है n minus r plus one by r. तो डायरेक्टली आप इसको याद कर सकते हो, ठीक है। तो एक तो आपको ये याद करना है अमीर अपॉन गरीब, ओके। और इसी का एक ऑल्टरनेट फॉर्मूला भी होता है, इसका दूसरा वर्जन होता है, आ, इसी का दूसरा वर्जन होता है बेसिकली, ठीक है। तो वो होता है कि अगर आप ऊपर लेते हो आर प्लस वन और नीचे लेते हो आर, अभी भी आप ध्यान से देखो ऊपर अमीर है नीचे गरीब है, ऊपर अमीर ही आएगा नीचे गरीब आएगा। लेकिन यहां पे आपको क्या करना पड़ेगा, इस फॉर्मूला में जो आर है उसको रिप्लेस कर दो आर प्लस वन के साथ। तो अगर इस फॉर्मूला में जो आर है उसको रिप्लेस करेंगे आर प्लस वन के साथ तो क्या फॉर्मूला बनेगा, तो ये देखो minus one plus one cancel हो जाएगा ना, दिस विल गेट कैंसल्ड, ये माइनस वन ये प्लस वन, तो अल्टीमेटली जो फॉर्मूला बनेगा वो ये बनेगा n minus r upon r plus one. तो ये भी आपको याद करना है। तो ये दो चीजें आपको याद करनी है। अगर ये दो चीजें याद कर ली ना तो मतलब काफी सारे क्वेश्चंस बहुत जल्दी बन जाएंगे, है ना। ये दोनों चीजें आपको, यस, अमीर गरीब इसका नाम है। ये कह रहा अमीर गरीब की जगह बाप बेटा नाम रख दो इसका। नहीं, बाप बेटा थोड़ी है, मतलब इतना भी डिफरेंस आर और टू आर नहीं है, ठीक है, कि एक एकदम बाप और एक बेटा, थोड़ा सा ही डिफरेंस है आर और आर माइनस वन, कॉन्जिक्यूटिव है ये बेसिकली, ठीक है। तो ये समझ में आया क्या? एक तो ये फॉर्मूला याद करना है n minus r plus one by r, ये अभी के अभी याद कर लो, नहीं तो आगे मतलब एक तो खटाखट लगाएंगे तो आपको समझ ही नहीं आएगा कहाँ से लगा दिया। तो अमीर अपॉन गरीब, इसका डेरिवेशन भी आप कर सकते हो, बट अभी डेरिवेशन में नहीं जा रहे। डेरिवेशन करना है तो बेसिक फॉर्मूला लगा दो बस, ऊपर वाले का फैक्टोरियल नीचे वाले का फैक्टोरियल, दोनों का डिफरेंस, फिर कैंसिल हो जाएगा सब कुछ, यही आएगा, है ना। तो वो भरोसा रखो, डेरिवेशन इंपॉर्टेंट नहीं है, बाकी आप फॉर्मूला याद करो सीधा सीधा, ताकि टाइम वेस्ट बिल्कुल नहीं होगा, ठीक है। तो अमीर अपॉन गरीब ये, और अमीर अपॉन गरीब n minus r upon r plus one, ये सीधा सीधा आपको हंड्रेड एंड टेन परसेंट डायरेक्टली कभी भी याद होना चाहिए, एग्जाम में काम आएगा, ठीक है। यस, तो एक बार रिवाइज करते हैं। पहला formula N C R equal to N C N minus r, दूसरा है ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, दोनों में एक एक कम। तीसरा वाला जो है उसका नाम है पैकमैन, चौथा वाला जो है उसका नाम है अमीर और गरीब, ठीक है। तो ये चार फॉर्मूलाज हम यूज करेंगे बहुत सारे क्वेश्चंस में। अब देखो, खाली अगर आपको फॉर्मूलाज पता है तो बहुत सारे फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन आते हैं jee में, जो कि आप डायरेक्टली हो जाएंगे। जैसे ये क्वेश्चन आया था jee मेन में, इसको ट्राई करो। यहाँ पे एक इक्वेशन आपको गिवन है six into thirty five C R This is equal to k square minus three, ठीक है, ये है, और इधर लिखा है thirty six C R plus one. तो बताओ कौन सा फॉर्मूला यूज करना चाहिए, इसको सिंप्लीफाई करना है बस आपको, बेसिकली ऑर्डर्ड पेयर निकालना है, number of ordered pair R comma K, मतलब आर और के की कितनी वैल्यू के लिए ये इक्वेशन सेटिस्फाई होगी। तो वैसे तो अच्छा क्वेश्चन है, लेकिन वैसे चिंदी सवाल है। आप इसमें क्या कर सकते हो बताओ, यहाँ पे सिंस लिखा हुआ है thirty five C R, okay, और यहाँ पे ये सब तो सेम टू सेम है, यहाँ पे लिखा हुआ है थर्टी सिक्स। आप ध्यान से देखोगे तो ये फील आ रही है कि थर्टी सिक्स इधर थर्टी फाइव, तो एक एक कम वाला फॉर्मूला लगा दो, उधर आर प्लस वन इधर आर। तो अगर मैं ये वाला फॉर्मूला यूज कर लूंगा कि ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे और दोनों में एक एक कम, तो ये थर्टी फाइव हो जाएगा और आर हो जाएगा, तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा। ठीक है, चालाकी समझ में आई। बेसिकली अपने को तो कैंसिल करना था, तो इसीलिए हमने ये वाला फॉर्मूला यूज कर लिया कि भाई ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, दोनों में एक एक कम, तो thirty five C R thirty five C R cancel. ठीक है, इवन ये भी कैंसिल हो जाएगा सिक्स और ये सिक्स इंटू सिक्स, तो अल्टीमेटली क्या बचा है ना। अब आप क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो तो आर प्लस वन इधर आएगा, ये जो सिक्स है वो नीचे आएगा और ये जो थ्री है वो इधर जाएगा, this is equal to k square. तो ये इक्वेशन अपने पास आ गई। अब इसमें आप ध्यान से देखो जो आर का वैल्यू है वो कहां से कहां तक वेरी करेगा। जो आर का वैल्यू होता है ना वो मैक्सिमम एन तक ही जा सकता है, ये मैक्सिमम थर्टी फाइव तक ही जा सकता है आर का वैल्यू, क्योंकि कभी भी ये डिफाइंड नहीं होता है। ठीक है, अगर आपने ऐसा लिख दिया तो क्या ये डिफाइंड होता है? अगर आपने एन सी आर होता है ना ये, तो आर का वैल्यू अगर आपने एन से ज्यादा ले लिया तो दैट इज नॉट पॉसिबल, वो डिफाइंड होता ही नहीं है। एन सी आर डिफाइंड तभी होता है जब आर का value less than equal to n होता है। ठीक है, तो थर्टी फाइव से कम होगा आर का वैल्यू और जीरो से बड़ा होगा, होल नंबर होता है ना, greater than equal to zero, तो ये है। तो अब आप इसमें वैल्यूज पुट कर करके चेक करो कि आर की वैल्यू क्या पुट करने पे k की वैल्यू इंटीजर आएगी। हम बेसिकली चाहते हैं कि दोनों इंटीजर हो जाए, राइट। यहाँ पे यही बोला है कि where k is also integer, तो हम चाहते हैं कि k का वैल्यू भी इंटीजर आए और जो r है वो तो होता ही इंटीजर, ठीक है, positive integer, N C R negative तो हो नहीं सकता। ठीक है, तो ये भी इंटीजर है, ये भी इंटीजर है, आपको ये बताना है कि कितने ऑर्डर्ड पेयर आएंगे। अब लॉजिकली सोचो ना, ये ये बेसिकली इंटीजर तभी आएगा जब आर प्लस वन क्या होगा, वो सिक्स का मल्टीपल होगा। भाई आर प्लस वन जो है अगर वो सिक्स का मल्टीपल होगा, जैसे इसका वैल्यू आप सिक्स ले लो, ट्वेल्व ले लो, एटीन ले लो, ट्वेंटी फोर ले लो, ठीक है, थर्टी ले लो, थर्टी सिक्स ले लो, ये सारी वैल्यूज हम ले सकते हैं, तभी तो इंटीजर आएगा, है ना। आप इन दोनों को डिवाइड करना है तो सिक्स का मल्टीपल आपको लेना पड़ेगा, सिक्स का मल्टीपल लेंगे तभी बात बनेगी, अदरवाइज बात बनेगी नहीं। तो अगर आर प्लस वन का वैल्यू सिक्स है तो के का वैल्यू कितना आएगा, आप पुट करके देखो ना। अगर मैंने, आप सिंपल इस इक्वेशन को यहाँ पर लिख लो और फिर आप बताओ कि आर का वैल्यू आर प्लस वन, ये इक्वेशन है right, divided by six plus three equal to k square. अगर मैंने इसमें आर प्लस वन का वैल्यू पुट कर दिया सिक्स, तो के स्क्वायर कितना आ जाएगा, के स्क्वायर आ जाएगा six by six, one plus three, मतलब के स्क्वायर आ गया फोर, तो के का वैल्यू आ जाएगा प्लस माइनस टू, और आर का वैल्यू है फाइव, है ना। तो दो ऑर्डर पर आ गया ना। अगर आप आर का वैल्यू फाइव लोगे तो के का वैल्यू प्लस टू आएगा और एक माइनस टू भी आएगा, तो दो ऑर्डर्ड पेयर यहाँ से आ गए, ठीक है। तो यहाँ से अपने को जो के का वैल्यू है वो प्लस माइनस टू मिल रहा है। अब आप ये ले लो, आर प्लस वन का वैल्यू ट्वेल्व ले लो, तो अगर आर प्लस वन को पुट करेंगे ट्वेल्व तो के स्क्वायर कितना आएगा, ये आएगा twelve by six plus three, तो ये तो फाइव आएगा ना। और ये यहाँ पे के का वैल्यू इंटीजर आएगा क्या, के का वैल्यू तो रूट फाइव आएगा, विच इज नॉट इंटीजर, तो यहाँ पे बात नहीं बनेगी। सिमिलरली एटीन लेने पे बात बनेगी क्या, एटीन बाई सिक्स तो थ्री, थ्री प्लस थ्री सिक्स, जो कि एक परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, तो बात नहीं बनेगी। इधर बनेगा ये, ये ट्वेंटी फोर ले लोगे तो फोर प्लस थ्री सेवन, बात नहीं बनेगी। थर्टी बाई सिक्स तो five, five plus three eight, eight भी कोई परफेक्ट स्क्वायर नहीं है, बात नहीं बनेगी। और थर्टी सिक्स ले लेंगे अगर आर प्लस वन का वैल्यू, आर प्लस वन अगर थर्टी सिक्स है तो ये बन जाएगा six, six plus three nine, nine का रूट तो प्लस माइनस थ्री आ जाएगा। इसमें आपका जो के का वैल्यू आएगा वो प्लस माइनस थ्री आएगा। मतलब ये आर प्लस वन का वैल्यू थर्टी सिक्स है, अगर आर प्लस वन का वैल्यू थर्टी सिक्स है तो आर का वैल्यू थर्टी फाइव है, तो आर का वैल्यू थर्टी फाइव पुट करोगे तो के का वैल्यू थ्री आएगा या फिर के का वैल्यू माइनस थ्री भी आएगा। तो कितने ऑर्डर्ड पेयर कितना है, दो ये और दो ये, है ना, ये दो, तो टोटल कितने ऑर्डर्ड पेयर आएंगे, चार आएंगे। Total how many ordered pair will be there, चार, सिंपल। तो ये लॉजिकली आपको सोचना था कि भाई आर का, आर प्लस वन का जो वैल्यू है वो सिक्स का मल्टीपल होगा तभी इंटीजर आएगा, और उसमें भी अपने को चाहिए परफेक्ट स्क्वायर क्योंकि के स्क्वायर है, तो फोर और नाइन पे बात बनेगी, बाकी कहीं पे भी बात नहीं बनेगी। सिंपल फॉर्मूला बेस्ड क्वेश्चन। अच्छा अगला वाला सवाल ट्राई करो, ये वाला क्वेश्चन ये कैसे करेंगे, ये है पैकमैन, है ना, दिस क्वेश्चन इज पैकमैन। तो इसमें वो जो पैकमैन वाला फॉर्मूला है वो लगाना पड़ेगा। कैसे, देखो मैं आपको समझाता हूँ। अच्छा, पैकमैन वाले सवालों में दो चीजें आपको समझनी होती है कि सर पहले तो आप ये बताओ कि आपको कैसे पता, आपने क्वेश्चन देखते ही बोल दिया पैकमैन है, हमें तो समझ ही नहीं आया था कि ये पैकमैन है। तो पहले तो ये समझ में ये समझाओ कि कब लगाएंगे पैकमैन, और फिर ये समझाओ कि कैसे लगाएंगे पैकमैन। ये दो चीजें समझा दो। तो ये दो चीजें मैं आपको समझा देता हूँ एकदम बड़े प्यार से, बड़े आराम से। सबसे पहले तो ये क्वेश्चन अपने को गिवन है, इसमें सिग्मा को ओपन करो आप। पहले तो सिग्मा को ओपन करेंगे तो आर का वैल्यू जीरो पुट करो, आर का वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो ये आएगा। फिर आर का वैल्यू वन पुट करो तो फोर्टी नाइन सी सिक्स, फिर आर का वैल्यू टू पुट करो forty eight C six C six, ठीक है, फोर्टी एट सी सिक्स, और इसी तरह से चलता जाएगा। आर का वैल्यू जीरो से हमने चालू किया, zero one two three four five, ऐसे करते करते लास्ट में आर का वैल्यू पुट करो ट्वेंटी, तो आर का वैल्यू ट्वेंटी पुट करेंगे तो ये आएगा। अब देखो कभी भी अगर पैकमैन का सवाल होगा ना तो नीचे वाला जो नंबर होता है वो कांस्टेंट होता है। यही बेसिकली आपको हिंट दे रहा है कि इसमें पैकमैन लगाना। तो ये आपको समझ में आ गया कि पैकमैन कब लगाते हैं। अगर नीचे वाला कांस्टेंट है मतलब भाई साहब वो पैकमैन का सवाल है। नीचे six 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 है और ऊपर वाला वेरी कर रहा है फिफ्टी, फोर्टी नाइन, फोर्टी एट, इस तरह से जा रहा है ना, तो ऊपर वाला चेंज हो रहा है और नीचे वाला कांस्टेंट है। तो कभी भी नीचे वाला कांस्टेंट होता है ना और ऊपर वाला वेरी करता है, मतलब उसमें एक ही चीज़ है दुनिया में जो आप लगा सकते हो, दैट इज पैकमैन। तो आपको ये यहाँ पे मतलब चमक जाना चाहिए कि हाँ पैकमैन का सवाल है। तो कैसे चमकेगा, क्लियर है क्या? अगर नीचे वाला कांस्टेंट है मतलब पैकमैन है। अगर पैकमैन है तो सबसे पहले तो आप क्या किया करो कि आप इसको पहले रिवर्स कर लो, हमेशा इंक्रीजिंग ऑर्डर में लगाना है, ठीक है। तो सबसे छोटा वाला नंबर ये है ना थर्टी, और सबसे बड़ा है फिफ्टी, तो आप इस सीरीज को रिवर्स कर लो, जो लास्ट वाला टर्म है उसको पहले लिख लो थर्टी, फिर लास्ट सेकंड यहाँ पे थर्टी वन होगा ना, थर्टी वन, थर्टी टू, ऐसे करते करते लास्ट में ये फिफ्टी तक जा रहा होगा, फिफ्टी सी सिक्स। मतलब बेसिकली हमने कुछ नहीं किया, इसको बस रिवर्स कर दिया। जो लास्ट वाला टर्म है वो फर्स्ट में लिख लिया और जो फर्स्ट वाला टर्म है वो लास्ट में लिख दिया। तो थर्टी से लेके फिफ्टी तक जाना था, तो थर्टी से लेके हम फिफ्टी तक जा रहे हैं वैसे भी, तो ये हो गया। अब इसमें क्या करना पड़ेगा, अब इसमें आपको एक पैकमैन रिलीज करना पड़ेगा। ये पैकमैन आपको खुद ही क्रिएट करना पड़ेगा। तो यही मैं दोबारा छाप रहा हूँ, तो पहले तो इसको आप दोबारा छाप लो, और लास्ट में है fifty C six, right. Last में क्या है, फिफ्टी सी सिक्स ये है। अब इसमें आप क्या करो, यहाँ पे आपको करनी पड़ेगी एक चालाकी। तो चालाकी वाला स्टेप जो है उसको ध्यान से समझना। चालाकी वाला स्टेप यही होता है कि आप यहाँ पे इधर थर्टी है तो इधर भी थर्टी आएगा और यहाँ पे एक अगला आएगा सेवन, तो थर्टी सी सेवन है ना, ऊपर सेम नीचे एक अगला, तो ये ऐड कर दो और ये सब्ट्रैक्ट कर दो। अब ऐसा क्यों किया? ऐसा इसीलिए किया क्योंकि अब आपका ये वाला जो टर्म है ना वो सबको खा जाएगा। यही आपका पैकमैन है भाई, ये पैकमैन का ऐसा ही तो काम होता है ना, ये पैकमैन होता है, वो जैसे ही आता है तो जितने भी ब्लू वाले टर्म्स होते हैं, जो कॉइन्स होते हैं उनको खा जाता है। ये लाल वाले भाई साहब ब्लू वाले को खा जाएंगे ना, तो ये लाल वाले भाई साहब ये जितने भी ब्लू वाले हैं उनको खा जाएंगे। अब कैसे खा जाएंगे, तो जैसे ही आप यहाँ पे फॉर्मूला लगाओगे, इन दोनों के ऊपर आप पैकमैन वाला फॉर्मूला लगाओ, तो मैंने आपको सिखाया था कि ऊपर क्या हो जाएगा, एक प्लस हो जाएगा, तो ये बन जाएगा थर्टी वन, और नीचे दोनों में से कौन बड़ा है, तो दोनों में से बड़ा है सेवन, तो ये आएगा। ये दोनों जब कंबाइन हो जाएंगे तो ये बनेगा, मतलब बेसिकली ये टर्म जब इसको खा जाएगा तो ये बनाएगा, फिर ये वाला टर्म अगले वाले को खा जाएगा, ये इसके साथ कंबाइन हो जाएगा, तो फिर बनेगा थर्टी टू सी सेवन, वो फिर इसके साथ कंबाइन हो जाएगा, तो फिर बनेगा थर्टी थ्री सी सेवन, वो फिर अगले वाले को खा जाएगा, और इसी तरह से चलता जाएगा, और लास्ट में इस वाले टर्म को भी खा जाएगा। लास्ट में हमेशा आप देखो प्लस वन प्लस वन करना होता है, है ना। यहाँ पे भी हमने क्या किया, जैसे थर्टी था तो थर्टी वन कर दिया, और लास्ट में सेवन आ रहा है नीचे, तो यहाँ पे जब सारे टर्म्स को खा जाएगा, ये जो पैकमैन है वो जब सबको खा जाएगा तो लास्ट में क्या बनाएगा, लास्ट में बेसिकली आपका जो ए का वैल्यू आएगा उसका एक डायरेक्ट शॉर्टकट भी आप प्लस वन प्लस वन कर सकते हो, तो फिफ्टी प्लस वन फिफ्टी वन आ जाएगा और नीचे सिक्स प्लस वन सेवन आ जाएगा, तो लास्ट में ये आएगा और एक ये वाला टर्म तो है। So this will be your answer, fifty one C seven thirty C seven, option A is the answer. समझ में आया? भाई बेसिकली फर्स्ट वाला टर्म ये इसको खा जाएगा, जो बनेगा वो ये बनेगा थर्टी वन सी सेवन, वो अगले वाले के साथ कंबाइन करेगा इसके साथ, फिर जो बनेगा वो थर्टी टू सी सेवन बनेगा, वो इसके साथ कंबाइन होगा, फिर थर्टी थ्री सी सेवन, ऐसे करते करते लास्ट में फिफ्टी वन सी सेवन आएगा। दोनों में प्लस वन प्लस वन कर लो बस, सिंपल। तो ये आ गया बस, this is the answer. Pacman समझ में आ गया ना, कब लगाते हैं, जब नीचे वाला कांस्टेंट होता है, और कैसे लगाते हैं, एक पैकमैन रिलीज कर दो बस, सबको खा जाएगा वो, ठीक है। तो इंटरेस्टिंग पैटर्न है ये। इसी तरह का क्वेश्चन दो हज़ार बाईस में भी था, है ना। दो हज़ार बाईस में भी अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये सवाल आया था।
अब इस सवाल को देख के आप ये बोलोगे सर इसमें नीचे वाला कांस्टेंट तो है ही नहीं, इसमें देखो ना जीरो है नीचे, फिर वन है, फिर टू है, तो नीचे वाला कांस्टेंट तो है ही नहीं। तो सर आप कैसे कह रहे हो कि पैकमैन का सवाल आया था? क्या ये पैकमैन का सवाल है? यस, ये पैकमैन का सवाल है, क्योंकि आप उसमें पहले तो ये ये यूज कर लो कि N C R is equal to N C N minus R, तो इसको हम लिख सकते हैं फोर्टी सी फोर्टी, है ना, इन दोनों का डिफरेंस। फिर जो अगला वाला टर्म है वो है फोर्टी वन सी, इन दोनों का डिफरेंस, तो डिफरेंस आएगा फोर्टी। फिर फोर्टी टू सी, इन दोनों का डिफरेंस, तो अगेन फोर्टी। अब मेरे ख्याल से आंखों में चमक आ ही गई होगी, ठीक है, ये भी फोर्टी हो जाएगा, इन दोनों का डिफरेंस। तो सबसे पहले तो हमने क्या किया, जितने भी एनसीआर थे उसको N C N minus R में कन्वर्ट कर दिया। जैसे ही कन्वर्ट किया तो आंखों में चमक ही चमक आ रही है, मतलब है ना, इतनी चमक गई आंखें कि समझ में आ ही गया, बड़ी बड़ी स्माइल। अरे अब तो समझ गए, नीचे वाला कांस्टेंट हो गया ना। अगर नीचे वाला कांस्टेंट हो गया मतलब ये क्या है, मतलब ये पैकमैन है। और अगर ये पैकमैन है तो मुझे इन दोनों नंबर को सेम बनाना पड़ेगा। देखो ना यहाँ पे भी तो थर्टी थर्टी था, नीचे ऑल्टरनेट होना चाहिए सिक्स सेवन, बट ऊपर वाला सेम होना चाहिए ना, तभी तो पैकमैन बनेगा। ऊपर वाला सेम होना चाहिए, नीचे वाले में ऑल्टरनेट होना चाहिए, तभी फॉर्मूला लगा पाएंगे। बेसिकली फॉर्मूला ही यही होता है, यहाँ पे लिख लेते हैं, फॉर्मूला होता है N C R N C R plus one, है ना, this is equal to N plus one C R plus one. तो ये बनाना पड़ेगा ना आपको, ऊपर ऊपर एन एन सेम, नीचे ऑल्टरनेट। तो उसको करने के लिए आप क्या करो, ये जो फोर्टी सी फोर्टी है ना, उसको आप चालाकी से लिख लो फोर्टी वन सी फोर्टी वन, लिख सकते हैं क्या, है ना, दोनों का वैल्यू वन ही होता है। Forty C forty N C N, N C N one होता है, ये भी एन सी एन है, ये भी वन ही होगा। तो मैंने क्या किया, ये जो पहला वाला टर्म है उसको बस चेंज कर दिया, बाकी सब सेम है, बाकी किसी को मैंने टच ही नहीं किया। देखो किया क्या मैंने, टच नहीं किया। तो अब ये क्या होगा, ये इसको खा जाएगा ना, फोर्टी वन फोर्टी वन। तो ये दोनों जब कंबाइन हो जाएंगे तो क्या बनाएगा, ये दोनों जब कंबाइन हो जाएंगे तो ये बन जाएगा फोर्टी टू सी फोर्टी वन बनेगा, और वो फिर अगले वाले को खा जाएगा ना, वो अगले वाले के साथ कंबाइन हो जाएगा, फोर्टी टू सी फोर्टी, और ऐसे करते करते सिक्सटी सी फोर्टी, तो ये फिर इसको खा जाएगा। फिर ये बनाएगा फोर्टी थ्री सी फोर्टी वन, अगले वाले में क्या बनेगा, फोर्टी थ्री सी फोर्टी वन बनेगा, वो फिर अगले वाले को खा जाएगा यहाँ पे जो भी होगा, और इसी तरह से चलता जाएगा। लास्ट में क्या बनेगा, आपको मैंने लास्ट वाला शॉर्टकट भी बताया कि लास्ट में जो भी होता है ना, दोनों में प्लस वन प्लस वन कर लिया करो, तो लास्ट में ये बनेगा, मतलब फाइनल आंसर ये आ गया, फाइनल आंसर अपना ये आ गया भाई sixty one C forty one, last में ये बनेगा। और इसमें क्योंकि अपने को ये वाला फॉर्मेट चाहिए एम बाई एन वाला, तो क्या करेंगे, तो ये वाला फॉर्मेट लाने के लिए एक एक ये फॉर्मूला होता है ना कि भाई ऊपर वाला ऊपर, नीचे वाला नीचे, और दोनों में एक एक कम। और अगर आपके पास है सिक्सटी सी फोर्टी, तो इसको मैं सिक्सटी सी ट्वेंटी भी तो लिख सकता हूँ ना, क्योंकि वहां पे क्वेश्चन में ट्वेंटी है, तो इसीलिए फोर्टी को ट्वेंटी में कन्वर्ट कर लिया, N C R N C N minus R. तो बस आप जैसे ही कंपेयर करोगे तो एम और एन का वैल्यू आपको दिख गया, दिख गया होगा। एम का वैल्यू है सिक्सटी वन और एन का वैल्यू है फोर्टी वन, तो एम प्लस एन आ जाएगा वन जीरो टू। ठीक है, one zero two is the answer. तो option B, B for bounce back. तो हमेशा आपने ये सीखा है ना, कॉन्सेप्ट सीखना। कॉन्सेप्ट यही होता है कि अगर नीचे वाला कांस्टेंट होता है, इसका शॉर्टकट बना दे क्या, अगर नीचे वाला कांस्टेंट होता है तो आपको पैकमैन लगाना है, और जो लास्ट वाला टर्म होता है उसमें प्लस वन प्लस वन कर दिया करो, बाकी सब कहानी है, आंसर यही आएगा। ठीक है, लास्ट वाला जो टर्म होता है उसमें प्लस वन प्लस वन कर दिया करो। तो कॉन्सेप्ट भी समझ में आ गया, आंसर भी आ गया, पैकमैन क्लियर है एकदम। और आगे बढ़ते हैं। अब एक और कैटेगरी ऑफ क्वेश्चन जो बहुत आता है, जेईई मेन में भी आता है, इनफैक्ट ये तो जेईई एडवांस में भी आता है। इसमें आपको क्या करेंगे ना, ये बहुत फेमस है, देखो जेईई मेन में आया था ट्वेंटी ट्वेंटी में, एडवांस टू थाउजेंड थर्टीन में भी है, और ये आते रहते हैं। ठीक है, और भी इसमें आपको क्वेश्चंस मिल जाएंगे। तो ये सिमिलर टाइप के क्वेश्चन होते हैं। इसमें आपको क्या करेंगे, कोई भी तीन कॉन्जिक्यूटिव टर्म के कोएफिशिएंट्स के रेशियो आपको दे देंगे, है ना, कुछ ज्यादा बोल दिया। बेसिकली कॉन्जिक्यूटिव कोएफिशिएंट का रेशियो आपको गिवन होगा, ये रेशियो गिवन है। तो बाइनोमियल एक्सपेंशन आपका जो भी है उसमें बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स होंगे, उन कोएफिशिएंट का रेशियो गिवन है, लेकिन ये कॉन्जिक्यूटिव कोएफिशिएंट का रेशियो है। तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आ जाए ना कि तीन कॉन्जिक्यूटिव कोएफिशिएंट, थ्री कॉन्जिक्यूटिव कोएफिशिएंट का रेशियो आपको गिवन है, तो आप हमेशा उन कॉन्जिक्यूटिव कोएफिशिएंट को ऐसे मान लिया करो, एक ले लिया करो आर माइनस वन, एक ले लिया करो आर वाला, और एक ले लिया करो आर प्लस वन वाला। ये कॉन्जिक्यूटिव है, देखो है ना, अगर ये थ्री होगा तो ये फोर है, ये फाइव है, कॉन्जिक्यूटिव मतलब लगातार, ठीक है, R minus one R, R plus one, और ये रेशियो आपको क्वेश्चन में गिवन है, ठीक है, दिस इज गिवन. तो ये रेशियो आपको क्वेश्चन में गिवन है। तो सबसे पहली बात, जब भी तीन कॉन्जिक्यूटिव कोएफिशिएंट का रेशियो गिवन होता है तो कॉन्जिक्यूटिव कोएफिशिएंट को ये लिया करो, ये मत लिया करो। कुछ लोग क्या करते हैं, ऐसे ले लेते हैं, आर ले लेते हैं, आर प्लस वन ले लेते हैं और आर प्लस टू ले लेते हैं। ये भी आप ले सकते हो, मतलब कॉन्सेप्चुअली कुछ गलत नहीं है, लेकिन कैलकुलेशन इसमें थोड़ा टफ पड़ेगा, तो ये मत लिया करो। For the sake of calculation ये लिया करो, सिमेट्री है इसमें, R minus one R, R plus one, और इसका रेशियो आपको गिवन है। अब आप क्या किया करो, अब आप इन दोनों को डिवाइड किया करो, second divided by first, second divide, तो एक इक्वेशन यहां से आ जाएगी, है ना, एक इक्वेशन यहां से आ जाएगी। आप इसको डिवाइड किया करो, N C R और ये अब हमने सेकंड डिवाइडेड बाय फर्स्ट क्यों किया, इसीलिए क्योंकि अमीर गरीब वाला फॉर्मूला बनेगा इसमें, दिस अपॉन दिस, इसका वैल्यू आपको क्वेश्चन में कितना गिवन है, फाइव अपॉन टू, तो एक इक्वेशन ये बन गई और सिमिलरली दूसरी इक्वेशन यहां से बनेगी, है ना, दिस डिवाइडेड बाय दिस करो, है ना, ट्वेल्व बाई फाइव आएगा उसका वैल्यू। मतलब बेसिकली क्वेश्चन में आपको दूसरी इक्वेशन ये गिवन है कि this upon this, this is equal to twelve by five. ये समझ में आया? तो दूसरी इक्वेशन यहां से आ जाएगी। तो बेसिकली इसका वैल्यू कितना होता है, अमीर गरीब, है ना, इसका वैल्यू होता है n minus r plus one by r, इसका वैल्यू आपका आ गया फाइव बाई टू, और इसका वैल्यू होता है n minus r upon r plus one. ये मैंने आपको याद करने के लिए इसीलिए तो बोला, क्योंकि अगर आपको ये याद नहीं होगा तो ये निकालना पड़ेगा, निकालने में लगभग दो मिनट तीन मिनट तो जाएंगे ही, और अगर वो गए तो उतने में तीन क्वेश्चन हो जाएंगे केमिस्ट्री के, इसीलिए याद करना इंपॉर्टेंट है, ठीक है। तो एक इक्वेशन ये आ गई, दूसरी इक्वेशन ये आ गई, अब दो इक्वेशन दो वेरिएबल एन और आर, तो आपको क्वेश्चन में या तो एन पूछेंगे या आर पूछेंगे, तो निकाल लोगे, अभी हो गया, ठीक है। ये दो इक्वेशन मैंने आपको दे दी, सॉल्व कर लो एन। अब सॉल्व कैसे करेंगे, क्रॉस मल्टीप्लाई कर दो इसको, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो कितना, two n okay minus two r plus two equal to five r, तो ये पहली इक्वेशन है। तो दूसरी equation five n minus five r equal to twelve r और प्लस ट्वेल्व, और अपने को निकालना है एन, तो आर को एलिमिनेट कर देना, ठीक है। तो two n plus two upon seven, ये आर का वैल्यू है। यहाँ से five n minus twelve divided by seventeen, ये आर का वैल्यू है। अब आर का वैल्यू आ गया तो इक्वेट कर दो और क्या, एन का वैल्यू आ जाएगा। तो basically two n plus two divided by seven और इधर है five n minus twelve divided by seventeen, तो ये आ गया thirty four n plus thirty four और thirty five n minus eighty four. तो एन का वैल्यू कितना आ रहा है, वन वन एट आ गया। तो this is the final answer, ठीक है। एन का वैल्यू आप सॉल्व कर लो, कितना आ जाएगा, वन वन एट। तो ये सब कैलकुलेशन है, आपको एक कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। और इनफैक्ट एग्जाम में ये सब भी करने की जरूरत नहीं, सीधा ये इक्वेशन आपको लिखनी है। एग्जाम में जब भी ऐसा रेशियो गिवन होता है ना, देखो अब अब आप एग्जाम में कैसे करोगे, ये तो मैंने समझाने के लिए किया, बट एग्जाम में जब आप करोगे तो सीधा आप यही लिखोगे n minus r plus one by r, इसका वैल्यू हमेशा ये होता है, तो फाइव बाई टू है ना, सीधा सीधा फाइव बाई टू। तो एक इक्वेशन ये और दूसरी equation n minus r upon r plus one, ये तो रट्टा मारना है, और इसका वैल्यू सीधा सीधा होता है ट्वेल्व बाई फाइव, तो सीधा फटाफट आंसर आएगा, ठीक है। हाँ, रट्टा मारने का फायदा तो होगा ही, आप जल्दी कर पाओगे बेसिकली, और इस तरह के क्वेश्चन आते रहते हैं। अब जैसे एडवांस में भी आया था, लेकिन जब एडवांस में आया था तो यहाँ पे ध्यान से देखो, एन का वैल्यू एक्चुअली एन प्लस फाइव है, तो इसका एक्सपेंशन आपको देखना है।
एन की जगह एन प्लस फाइव है और रेशियो आपको ये गिवन है five is to ten is to fourteen, ये रेशियो गिवन है। तो सिंपल वो जो एन है, एन की जगह हम क्या ले लेंगे, instead of n we will take n plus five, simple. तो यहाँ पे आ जाएगा n plus five n minus r plus one upon r, इसका वैल्यू होगा टेन बाई फाइव, तो टू है ना, पहली इक्वेशन ये। और दूसरी इक्वेशन, दूसरी equation n minus r upon r plus one, इसका वैल्यू होगा फोर्टीन बाई टेन, और फोर्टीन बाई टेन मतलब सेवन बाई फाइव आ जाएगा, ठीक है, फोर्टीन बाई टेन। तो ये आ गया डायरेक्टली। अब इसको सॉल्व कर लो, दो इक्वेशन दो वेरिएबल, एन आएगा यहाँ से, तो कैलकुलेशन कर लोगे क्या, इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, n plus six equal to three r, ये आ रहा है। और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो five n plus twenty five equal to twelve r और प्लस सेवन, ठीक है, मतलब बेसिकली यहाँ से five n plus eighteen equal to twelve r, ये आ रहा है, ठीक है। तो ये ट्वेल्व, एक काम करो इसको मल्टीप्लाई कर दो फोर से, ताकि यहाँ से भी ट्वेल्व आर का वैल्यू कितना आ जाएगा, तो ट्वेल्व आर हो जाएगा ये, और ये हो जाएगा four n plus twenty four, ठीक है। तो अब ये भी ट्वेल्व आर वो भी ट्वेल्व आर इक्वेट कर दो, तो जैसे ही इक्वेट करेंगे तो यहाँ से basically four n plus twenty four और यहाँ से कितना है फाइव एन प्लस एटीन, तो अल्टीमेटली एन का वैल्यू सिक्स आ रहा है, ठीक है। इसका आंसर क्या है, सिक्स। इसका फाइनल आंसर समझ में आ गया। तो ये देखो कितना फास्ट है, ये समझ में आया फास्ट तरीका क्या है। तो ये डायरेक्ट रिजल्ट अगर आपको पता होगा, अमीर गरीब अमीर गरीब दो बार लगाना है, directly you will get the answer. इस तरह के क्वेश्चन काफी फेमस है, आता रहता है, ठीक है, बार बार। तो अगर कॉन्जिक्यूटिव कोएफिशिएंट का रेशियो गिवन है तो कर लोगे, कॉन्जिक्यूटिव कोएफिशिएंट का रेशियो, यहाँ पे भी देखो coefficient of three consecutive terms, तो कॉन्जिक्यूटिव कोएफिशिएंट का रेशियो अगर गिवन है तो आप ये वाला यूज कर लो, directly you will get the answer, ठीक है, शॉर्ट में करने का तरीका। अब हम पढ़ेंगे इंपॉर्टेंट टर्म्स। इंपॉर्टेंट टर्म्स मतलब general term, middle term, term independent of x, numerically greatest term, term he term है, इसमें बहुत सारे टर्म है, ठीक है। ये तो अभी तीन चार लिखे हुए और भी चार पांच है, तो बहुत सारे टर्म्स अपने को पढ़ने, एक एक करके पढ़ेंगे। सबसे पहले और जो सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट है वो है जनरल टर्म। बेसिकली अगर आपको बाइनोमियल का जनरल टर्म लिखना आ गया ना तो ये चैप्टर खत्म हो जाएगा, उतना ज्यादा इंपॉर्टेंट है। अगर आपको जनरल टर्म लिखना नहीं आता है तो बाइनोमियल में कुछ नहीं आता है, एज सिंपल एज दैट। तो जनरल टर्म आना चाहिए, है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल ये एक्सपेंशन है, इस एक्सपेंशन में ये वाला जो टर्म है इसी को हम बोलते हैं फर्स्ट टर्म टी वन, है ना। ये जो टर्म है दिस इज सेकेंड टर्म, ये थर्ड टर्म है, ठीक है, दिस इज टी थ्री, third term. Total कितने टर्म्स होते हैं? जो लास्ट वाला टर्म है वो basically n plus one term है ना, total n plus one terms are there. तो जनरल टर्म में आप ध्यान से देखोगे तो टी टू में वन आ रहा है, इधर एन सी वन है ना, टू में क्या आ रहा है वन आ रहा है, थ्री में क्या आ रहा है थ्री में टू आ रहा है, तो एक कम आता है हमेशा। तो जनरल टर्म बेसिकली ऐसे लिखेंगे टी आर प्लस वन, ये बनेगा एन सी आर, आप इधर देखो ना एन सी वन, फिर एक्स की पावर क्या आएगा एन माइनस आर, और वाई की पावर आएगा आर। आप ध्यान से देखो इधर जो भी नंबर होता है वही इधर होता है और वही इधर होता है। जैसे यहाँ पे वन है तो देखो माइनस वन और इधर भी वन, इधर टू है तो माइनस टू और इधर भी टू, समझ रहे हो ना। तो जनरल टर्म कुछ नहीं, ऑब्जर्वेशन से बस हमने इसको जनरलाइज कर दिया। बट अगर इधर आर होता है तो इधर आर प्लस वन होता है। जैसे यहाँ पे जीरो है तो इधर वन है, इधर वन है तो इधर टू है, एक ज्यादा होता है, ठीक है। तो this is the basically formula, formula या जो भी कहो ऑब्जर्वेशनल है ये। जनरल टर्म ऐसे निकालेंगे, ठीक है। आर प्लस वनथ टर्म है ये, this is to find out r plus oneth term. तो जैसे अगर आपको कोई पूछेगा find out the fourth term, तो आर का वैल्यू कितना पुट करेंगे हम? अगर मुझे टी फोर चाहिए तो मैं आर का वैल्यू थ्री पुट करूंगा ना। आर का वैल्यू हमेशा एक कम होता है। अगर आपको फोर्थ टर्म चाहिए तो आप इसमें आर का वैल्यू थ्री पुट करोगे। अगर आपको सेवेंथ टर्म चाहिए तो आपको आर का वैल्यू पुट करना पड़ेगा सिक्स, ठीक है। तो जो भी आपको टर्म चाहिए आर का वैल्यू उससे एक कम होता है, पुट करना होता है, ठीक है। और यहाँ पे x क्या है, x ये वाला नंबर है, इधर जो भी होगा वो x है, इधर जो भी होगा वो y है, और ऊपर जो भी होगा वो n है। तो सिंपल है, यस। ये भी शायद सर चैट नहीं देखते, तुम्हारा तो मैं जरूर देखूंगा। चलो <laughs> आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन करते हैं। सिंपल होता है, जनरल टर्म कुछ बहुत बड़ी बात नहीं है। जैसे इसमें पूछा है फोर्थ टर्म बताओ, तो सबसे पहले आप क्या क्या करो ना, ये जनरल टर्म लिख लिया करो आप, ऐसे जो फॉर्मूला है उसको लिख लिया करो चुपचाप। तो इधर n का वैल्यू कितना है सेवन, तो ये आएगा सेवन सी आर। ध्यान से देखो, मैं आपको एक बार में समझा देता हूँ। सेवन सी आर है ना, फिर यहाँ पे पहला वाला जो टर्म है वो है टू एक्स, और जो दूसरा वाला टर्म है वो है minus y by two. Minus के साथ लेना होता है हमेशा। First term is this, second term is this, it is binomial, तो दो टर्म होंगे, एक दूसरा। अब इसकी जो पावर आती है ना वो हमेशा आती है इन दोनों का डिफरेंस, इन दोनों का डिफरेंस, और जो दूसरा वाला होता है उसकी पावर आती है आर, तो इधर आएगा आर। ये समझ में आ गया। जो पहला वाला टर्म होता है उसको इधर लिख लो, दूसरे वाले को इधर लिख लो, इन दोनों का जो भी डिफरेंस है वो इधर जाएगा पावर में, और ये जो नीचे वाला नंबर है वो इधर जाएगा। सिंपल। अब अपने को चाहिए फोर्थ टर्म, तो फोर्थ टर्म चाहिए तो आर का वैल्यू थ्री पुट कर दो इसमें। तो जैसे ही आप आर का वैल्यू थ्री पुट करोगे, three plus one four, fourth term आ जाएगा। आर का वैल्यू थ्री पुट करना है, है ना, आर का वैल्यू थ्री पुट करेंगे तो ये फोर और माइनस वाई बाई टू की पावर थ्री हमेशा, तो ये आ गया बस, this is the fourth term.
फोर्थ टर्म हमने निकाल दिया। ये समझ में आया कि नहीं? फोर्थ टर्म कैसे निकालेंगे? यस, हम्म, अगला सवाल ट्राई करो, ये JEE मेन का, ये आप खुद ही कर लोगे। इसमें आपको again fourth term in the expansion of this is given, है ना, फोर्थ टर्म आपको गिवन है। मतलब क्वेश्चन ये है कि टी फोर आपको गिवन है फोर फोर एट जीरो, तो बेसिकली आपको x का वैल्यू निकालना है। दिस इज द क्वेश्चन, इसका फोर्थ टर्म गिवन है। तो सबसे पहले मैंने आपको क्या सिखाया भाई, मैंने आपको यही सिखाया कि अगर आपको फोर्थ टर्म चाहिए, आप सबसे पहले तो ये लिख लिया करो, चलो ठीक है, शांति से ऐसे लिख लेंगे। इधर आएगा सेवन सी आर, पहला वाला जो टर्म है वो है x और दूसरा वाला जो है वो है x की पावर ये, ठीक है। अब इसकी पावर में क्या आएगा, इसकी पावर में आएगा इन दोनों का डिफरेंस, तो सेवन माइनस आर आएगा और इसकी पावर में आर आएगा, और हम इसमें आर का वैल्यू थ्री पुट करेंगे, तो ये बन जाएगा टी फोर। ओके, यहाँ पे आ जाएगा सेवन सी थ्री एक्स की पावर इन दोनों का डिफरेंस, और इधर है x की power log x base two, इस पूरे की पावर, इस पूरे की पावर थ्री आ जाएगा, ठीक है, इस पूरे की पावर थ्री, और ये आपको क्वेश्चन में गिवन है फोर फोर एट जीरो। ये चमका फोर्थ टर्म हमने निकाला और इक्वेट कर दिया, ठीक है। अब सेवन सी थ्री कितना होता है वो निकाल लो। जो सेवन सी थ्री होता है ना, seven factorial by three factorial four factorial, तो ये आ जाएगा सेवन सिक्स फाइव और फोर फैक्टोरियल कैंसिल हो जाएगा, नीचे थ्री फैक्टोरियल सिक्स होता है तो ये थर्टी फाइव आ रहा है, राइट, ये थर्टी फाइव आ जाएगा। आप इसका वैल्यू निकालोगे ना सेवन सी थ्री वो थर्टी फाइव है, तो ये जो थर्टी फाइव है उसको नीचे भेज देना यहाँ पे, ठीक है, सेवन सी थ्री इधर, क्योंकि अल्टीमेटली अपने को एक्स निकालना है, तो एक्स कैसे निकालेंगे, यहाँ पे जो एक्स की पावर है वो फोर है और यहाँ पे जो एक्स की पावर है ना वो देखो ये पावर की पावर है तो मल्टीप्लाई हो जाएगा ना, वो आपने बचपन में ये पढ़ा होगा ना, ए की पावर एम की पावर एन, तो ये होता है ए की पावर एम एन, ठीक है ना, ये तो एकदम बचपन है, तो ये दोनों मल्टीप्लाई कर लो, तो x की पावर बेसिकली आ जाएगा three into log x base two, ये है, और इसका वैल्यू हो जाएगा four four eight zero divided by thirty five, है ना, ये जो है इसको नीचे भेज दिया तो ये आ गया। अब यहाँ पे पावर की पावर है तो ऐड हो जाएगा ना, ये फोर प्लस थ्री ये आ गया, ठीक है, दिस इज इक्वल टू, और इसका वैल्यू कितना आएगा, इसको एक बार आप कैलकुलेट करो, four four eight zero divided by thirty five, one twenty eight आ रहा है क्या ये? अच्छा ये वन ट्वेंटी एट आ रहा है, ठीक है, एक बच्चे ने बताया ये वन ट्वेंटी एट आ रहा है, आप खुद कैलकुलेट करके देख लो। वन ट्वेंटी एट मतलब टू की पावर सेवन, तो x की power four plus three log x base two, इसका वैल्यू मेरे पास आ रहा है टू रेस टू सेवन। अब इसको सॉल्व करने का तरीका यही है कि दोनों तरफ log x base टू ले लो, log base टू और इधर भी log base टू। अब ऐसा करने से फायदा ये होगा कि ये पूरा आ जाएगा आगे, ठीक है, log की प्रॉपर्टी होती है ना, तो अब ये सब कैलकुलेशन है, बाकी आप x निकाल लो बस, ठीक है। तो कैलकुलेशन मैं मन ही मन में करता हूँ, तो ये आ गया और इधर सेवन आ जाएगा, फिर इसको ले लेना t, ओके, इसको t ले लेना, तो ये भी t है, ठीक है। तो ये बन गया three t square plus four t minus seven, ठीक है। तो three t square plus seven t minus three t minus seven equal to zero, तो टी माइनस वन और थ्री टी प्लस सेवन ये आ गया, तो टी का वैल्यू आएगा वन या माइनस सेवन बाई थ्री। और टी एक्चुअली है क्या? तो टी एक्चुअली है log x base टू, इसका वैल्यू या तो वन होगा या फिर माइनस सेवन बाई थ्री, मतलब x का वैल्यू या तो टू की पावर वन होगा या फिर टू की power minus seven by three, या तो ये आएगा या ये आएगा। अपने को ऑप्शन में टू ही गिवन है, नेचुरल नंबर बोला है, है ना, नेचुरल नंबर बोला है तो ये हो जाएगा रिजेक्ट और ये एक्सेप्ट, तो आंसर इज टू, x का वैल्यू आएगा ऑप्शन ए। समझ गए ना, बाकी सब कैलकुलेशन है। बट ये आपको क्लियर है कि फोर्थ टर्म लिखा कैसे, फोर्थ टर्म लिखना है तो आर का वैल्यू थ्री, जो पहला वाला होता है ना, इधर x है और दूसरा ये है, तो पहले वाले की पावर इन दोनों का डिफरेंस और दूसरे वाले की पावर नीचे वाला जो भी होता है वो चिपका दिया करो, फिर बाकी सब कैलकुलेशन है, ठीक है। एक और सवाल करेंगे, ये वाला सवाल ट्राई करो, ये कैसे करेंगे, ये अच्छा क्वेश्चन है, JEE मेन 2022 का है। कोएफिशिएंट ऑफ x की पावर माइनस वन निकालना है और x की पावर माइनस थ्री, इनके कोएफिशिएंट्स निकालना है। तो इस तरह के क्वेश्चन भी जब भी आएंगे आप सिंपल क्या जनरल टर्म लिख लिया करो पहले तो, है ना। तो जनरल टर्म क्या आएगा, फिफ्टीन सी आर, है ना, इधर फिफ्टीन है तो फिफ्टीन सी आर पहला टर्म ये है, ठीक है, ये पहला टर्म है, इसकी पावर आएगा दोनों का डिफरेंस और दूसरा टर्म ये है माइनस वन अपॉन एक्स की पावर वन बाई फाइव, ये है ना दूसरा टर्म, इसकी पावर आएगा आर। तो ये जनरल टर्म है, यस और नो भाई, this is the general term, this is T R plus one, ये हमारा जनरल टर्म है, ठीक है। जनरल टर्म लिख दिया ना, फिफ्टीन सी आर, पहले वाले की पावर फिफ्टीन माइनस आर, दूसरे वाले की पावर आर। अब जितनी भी एक्स की पावर है उनको क्लब कर लो, तो एक्स की पावर्स को क्लब करेंगे तो फिफ्टीन सी आर, ओके, टू की पावर एक तो आ जाएगा फिफ्टीन माइनस आर, ये है टू की पावर, ओके। इधर से आप देखोगे तो माइनस वन की पावर आर भी है अपने पास, और x की जितनी भी पावर्स है सबको क्लब कर लो, तो यहां से देखोगे तो x की पावर है fifteen minus r divided by five, fifteen minus r divided by five, और ये बेसिकली ये भी माइनस आर बाई फाइव ये बनेगा। तो x की पावर कितनी आ रही है, समझ गए ना, इसको यहाँ पे लिख देता हूं मैं, मतलब अल्टीमेटली कैलकुलेशन या सिंप्लीफिकेशन करने के बाद we are getting this as the general term. Two की पावर है fifteen minus r, minus one की पावर है आर, और x की पावर आएगी fifteen minus two r divided by five, ये आएगी सिंप्लीफाई करने के बाद। x की जितनी भी पावर है उनको, अब अपने को चाहिए x की पावर माइनस वन चाहिए, तो आप सोचो ना कि r का वैल्यू क्या लेना पड़ेगा। We want the coefficient of x की power minus one, the coefficient of x की पावर माइनस वन, तो कुछ r का वैल्यू ऐसा लो कि ये माइनस वन बन जाए, ये पूरा पावर। तो कितना लेना पड़ेगा आप सोचो, साइड में कर लो कैलकुलेशन कि भाई fifteen minus two r divided by five, मैं चाहता हूं कि माइनस वन आ जाए, तो ये कब आएगा, आर का वैल्यू कितना, यहां से कैलकुलेशन करेंगे तो आर का वैल्यू टेन, तो बस आर का वैल्यू टेन पुट कर दो। तो जैसे ही आर का वैल्यू पुट करेंगे टेन, तो ये बन गया फिफ्टीन सी टेन, टू की पावर फाइव माइनस वन की पावर टेन और x की पावर माइनस वन, यही तो आएगा, ठीक है। तो x की पावर माइनस वन का कोएफिशिएंट, इसी को बोलते हैं कोएफिशिएंट। तो अपने को खाली कोएफिशिएंट से मतलब है, इसको हटा दो भाई, अपने को तो कोएफिशिएंट चाहिए ना, तो कोएफिशिएंट आ गया, ठीक है, तो ये आ गया। सिमिलरली आपको निकालना है कोएफिशिएंट ऑफ x की पावर माइनस थ्री का कोएफिशिएंट भी आपको चाहिए। तो अगेन आप साइड में कैलकुलेशन कर लो कि भाई इसका वैल्यू हम कितना चाहते हैं, हम चाहते हैं कि माइनस थ्री आ जाए, करेक्ट। माइनस थ्री कब आएगा, तो आर का वैल्यू फिफ्टीन आ रहा है यहाँ से, इसको सॉल्व करेंगे तो आर का वैल्यू फिफ्टीन दिख गया। अब इसमें फिफ्टीन पुट कर दो, तो फिफ्टीन सी फिफ्टीन, टू की पावर जीरो माइनस वन की पावर फिफ्टीन, ठीक है, तो ये आ गया। और क्वेश्चन में आपको बोला है कि जो भी कोएफिशिएंट है they are m and n respectively, तो ये वाला जो कोएफिशिएंट है this is m and this is n, ठीक है, तो एम और एन का वैल्यू आ गया।
अरे चमका, एम और एन का वैल्यू आ गया, एम और एन का वैल्यू आ गया। अब इसको एक काम करो, थोड़ा सिंप्लीफाई भी कर लो। इस पूरे को सिंप्लीफाई करोगे तो इसका वैल्यू वन है, ये भी वन है और ये माइनस वन है, तो one into one into minus one, मतलब बेसिकली एन का वैल्यू कितना आ रहा है, एन का वैल्यू तो माइनस वन दिख रहा है आपको। अगर अगर आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो एम का वैल्यू कितना है, एम का वैल्यू है fifteen C ten into two की पावर फाइव, ये तो वन ही होगा ना, उसको लिखने की जरूरत नहीं है। तो ये एम का वैल्यू आ गया। आपको निकालना है ये, आपको निकालना है m into n square. Okay, तो m इंटू एन स्क्वायर बता दो, m इंटू एन स्क्वायर, तो m का वैल्यू है fifteen C ten into two की पावर फाइव और इसका वैल्यू है माइनस वन का स्क्वायर। तो अल्टीमेटली ये आ गया फिफ्टीन सी, और इसको आप कर लो फिफ्टीन सी फाइव। ओके, इसको fifteen C five into two raise to five ये आ रहा है। ये फिफ्टीन सी फाइव इसलिए क्या, क्योंकि इसके साथ कंपेयर कर लोगे ना अभी आप, तो फाइनल आंसर कितना है, r into two raise to r. तो कितना दिख रहा है, आर का वैल्यू कितना, आर का वैल्यू फाइव, खत्म हो गया ना सवाल। फाइनल आंसर आ गया इसका फाइव है। अंडरस्टूड। ये आर और इधर भी आर, आप देखो कंपेयर करोगे तो आर का वैल्यू कितना आ रहा है, फाइव आ रहा है। तो that is the answer, simple. Yes, तो आप सिंपल जनरल टर्म लिखना सीख जाओ। जनरल टर्म आ गया ना तो खत्म हो गया चैप्टर, ठीक है। जनरल टर्म लिखना आना चाहिए, चैप्टर वहीं पे खत्म हो जाएगा। नेक्स्ट चैप्टर पीएनसी करेंगे। ओके, ये समझ में आया कि नहीं? मेरे ख्याल से समझ में आ गया, ठीक है। ये इनफ है क्या JEE एडवांस के लिए? नहीं, बिल्कुल इनफ नहीं है। आप वन शॉट को छोड़ के जा सकते हो, अगर इतना भी भरोसा नहीं है तो पढ़ने का कोई फ़ायदा भी नहीं है, ठीक है। तो जिनको भरोसा नहीं है वो जा सकते हैं। इतनी इतनी मेहनत करने के बाद और गला ख़राब करने के बाद भी अगर आपको ये लगता है कि इनफ नहीं है तो फिर आप जाओ, ऐश करो, ठीक है। बिल्कुल इनफ नहीं है, मेहनत करनी नहीं है किसी को, इनफ है क्या, इनफ है क्या, करते रहो यही सब, इससे रैंक नहीं आएगी, ठीक है। तो अगर मेहनत करने वाले बनो, रिजल्ट अच्छा ही आएगा। तो पहले कुछ तो करो, कुछ भी नहीं करोगे और फिर बोलते रहो इनफ है क्या, इनफ है क्या, इनफ है क्या, ऐसे इनफ तो कुछ भी नहीं है। पीएचडी कर लो ऐसे तो मैथमेटिक्स में, वो भी इनफ नहीं है। उसके बाद भी पोस्ट पीएचडी भी होता है, पोस्ट डॉक जिसको बोलते हैं, वो भी कर सकते हो आप। तो कुछ भी इनफ नहीं है, कर सकते हो, और जितना कर सकते हो उतना करो, कैपेसिटी के हिसाब से चलना चाहिए मेरे हिसाब से, ठीक है। तो अभी के लिए ये करना सही है, इनफ है या नहीं पता नहीं, बट ये डेफिनेटली आपको करना चाहिए। This is the right thing to do. Is it enough? पता नहीं, टाइम विल टेल, वक्त बताएगा ना वो तो, हम थोड़ी बताएंगे। चलो हाँ, अगला सवाल। अगला सवाल पढ़ाने से पहले एक कॉन्सेप्ट है ना, एक कॉन्सेप्ट मैं आपको सिखा देता हूँ, यहीं पे सिखा देता हूँ। तो आप लिखो एक कॉन्सेप्ट, एक कॉन्सेप्ट होता है और ये कॉन्सेप्ट भी बहुत बार क्वेश्चन में यूज हो जाता है, ठीक है। तो कॉन्सेप्ट को ध्यान से समझो। कॉन्सेप्ट बहुत सिंपल है। अगर आपको चाहिए, अगर आपको चाहिए आरथ टर्म, पहले आप ये लिख लो, ठीक है, फिर बाद में समझाऊंगा। अगर आपको चाहिए rth term from the end, कभी कभी क्या करता है ना, आपको पूछेंगे कि भाई आप सेवेंथ टर्म निकालो फ्रॉम द एंड, स्टार्टिंग से पूछेंगे नहीं। भाई हमने जो जनरल टर्म पढ़ा उसमें आप जैसे कोई पूछता है कि फोर्थ टर्म निकालो तो तुरंत आप आर का वैल्यू थ्री पुट करते हो। कोई पूछेगा सेवेंथ टर्म निकालो तो आप तुरंत क्या करते हो, आर का वैल्यू सिक्स पुट करते हो, एक कम पुट करना होता है। बट अगर आपको कोई पूछेगा कि इतना लंबा सा बाइनोमियल एक्सपेंशन है उसमें आप फिफ्थ टर्म निकालो लास्ट से, लास्ट से पांचवा टर्म कौन सा होगा, है ना। तो rth term from the end is always equal to n minus r plus twoth term, ये डायरेक्टली याद रखो तो एग्जाम में काम आ जाएगा, ठीक है। Term from the beginning, from the start या फ्रॉम द बिगिनिंग, तो ये क्लियर है क्या? जैसे फॉर एग्जांपल मान लो कि इसका एक्सपेंशन है, right. For example let's say आपके पास x प्लस वाई की पावर ट्वेंटी का एक्सपेंशन है, ठीक है, इसका एक्सपेंशन है, तो इसमें कितने टर्म्स आएंगे? फर्स्ट टर्म आएगा, सेकंड टर्म आएगा, थर्ड टर्म आएगा, twenty one terms will be there. कितने टर्म्स होंगे? ट्वेंटी वन। या एक काम करो, छोटा एग्जांपल ले लो ताकि आपको इसका जो है ना, इसका जो डेरिवेशन है वो भी आपको समझ में आ जाए। छोटा एक्सपेंशन ले लो आप, x प्लस वाई की पावर सेवन का ले लो, तो कितने टर्म्स आएंगे? फोर्थ आएगा, फिफ्थ आएगा, सिक्स्थ वाला टर्म आएगा, सेवेंथ वाला टर्म भी आएगा और एथ वाला टर्म भी आएगा ना, क्योंकि अगर पावर सेवन है तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने आएंगे? अगर पावर सेवन है तो नंबर ऑफ टर्म्स होते हैं एन प्लस वन। अब इसमें अगर आपसे कोई पूछेगा कि tell me the third term from the end, third term from the end, है ना, तो एंड में से जो तीसरा टर्म है, तो एंड में से अगर आप कैलकुलेशन करोगे तो ये फर्स्ट, ये सेकंड, ये थर्ड, तो third term from the end will be equal to sixth term from the starting ना, sixth term from starting, from the start, है ना। अगर आप यहां से गिनोगे तो सिक्स्थ वाला टर्म है, यहां से गिनोगे तो थर्ड वाला टर्म है। तो अब ये देखो फॉर्मूला में फिट बैठ रहा है कि नहीं, ये थर्ड टर्म आपको चाहिए ना, तो हमेशा फॉर्मूला ये होता है, अगर आपको थर्ड टर्म चाहिए लास्ट से, third term from the last is equal to n, n का वैल्यू सेवन है, तो seven minus three plus two कितना आएगा ये, ये है ना, ये कितना आएगा, ये सिक्स ही तो आएगा। दिस फ्रॉम द स्टार्ट, ये हमेशा आप ध्यान रखो। तो डायरेक्टली आ गया ना भाई, ये सिक्स्थ टर्म आ गया, sixth term from the start, समझ में आ गया कि नहीं? तो अगर आपको कभी भी लास्ट में से कोई भी टर्म पूछा जाए तो आप हमेशा ये फॉर्मूला यूज कर लिया करो।
n minus r plus twoth term होगा फ्रॉम द स्टार्टिंग, है ना। जैसे इसी में आप बोलो, जैसे फॉर एग्जांपल अगर मैंने आपसे पूछा कि फोर्थ टर्म बताओ या फिफ्थ टर्म बताओ फ्रॉम द लास्ट, है ना, tell me what will be the fifth term from the last, this will be equal to fifth term कौन सा है, एक दो तीन चार पांच, तो फोर्थ टर्म आना चाहिए ना, बिगिनिंग से, अगर स्टार्टिंग से गिनेंगे तो फोर्थ वाला आना चाहिए। अब यहां पे तो चलो आपने लिख के आप मतलब गिनती कर ली, बट एग्जाम में गिनती थोड़ी कर पाओगे, क्योंकि उसमें x प्लस वाई की पावर ट्वेंटी, पावर हंड्रेड, बड़े बड़े पावर होंगे। इधर तो छोटा पावर है तो आप गिनती कर रहे हो, बट अल्टीमेटली फॉर्मूला पे भरोसा रखो। फॉर्मूला क्या आएगा, तो इधर सेवन है, n seven minus five plus two, तो ये देखो कितना आ गया, ऑटोमेटिकली वही आएगा, fourth term from the fourth term from the starting आ जाएगा, वही आएगा ना, fourth term from the starting निकाल लिया करो, सिंपल, अंडरस्टूड। <laughs> तो अब ये क्वेश्चन करो, ये सवाल भी है JEE मेन 2022 का। Okay, this is JEE 2022 का ही सवाल है, इसको ट्राई करो। इसमें आपको रेशियो गिवन है, ratio of the fifth term from the beginning to the fifth term from the end, है ना। तो सबसे पहले तो ये बता दो कि fifth term from the end वो कौन सा टर्म होगा फ्रॉम द बिगिनिंग, है ना, ये कौन सा टर्म होगा फ्रॉम द स्टार्ट, तो ये बता दो पहले तो आप मुझे। अगर आपको क्वेश्चन में बोला है fifth term from the end, so that will be which term from the starting, तो which term from the starting, तो हमेशा फॉर्मूला देखो यहाँ पे n का वैल्यू n ही है, n minus r plus two ये होगा, ठीक है। मतलब ये अगर आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो n माइनस थ्री आ रहा है, n माइनस थ्री टर्म होगा, मतलब ये होगा टी एन माइनस थ्री। कौन सा टर्म होगा स्टार्टिंग से? स्टार्टिंग से n माइनस थ्री अथ टर्म होगा, ठीक है। तो ये होगा n माइनस थ्री आएगा आंसर डायरेक्टली। तो ये कितने लोगों को समझ में आ गया भाई? अगर आपको एंड से फिफ्थ टर्म निकालना है तो directly use the formula n minus five plus two term from the starting, है ना। तो आपको बेसिकली रेशियो गिवन है fifth term from the beginning. अच्छा तो अब करेंगे कहाँ, जगह ही नहीं बची, यहीं पे कर लेते हैं। Fifth term from the starting और fifth term from the end, है ना, इसका रेशियो। तो fifth term from the end is actually equal to this from the starting. इन दोनों का रेशियो गिवन है, इन दोनों का रेशियो कितना गिवन है, ये गिवन है देखो, है ना, इन दोनों का रेशियो गिवन है सिक्स की पावर वन बाई फोर, ये रेशियो गिवन है।
ये रेशियो गिवन है, ठीक है। तो यहाँ से आपको n का वैल्यू निकालना पड़ेगा पहले तो। तो अब अब ये वाला टर्म कैसे आएगा, अगर मुझे टी फाइव चाहिए, अगर मुझे चाहिए टी फाइव तो r का वैल्यू फोर पुट करना पड़ेगा आपको, सही बात है। R का वैल्यू पुट करो फोर, r का वैल्यू फोर पुट करेंगे तो एन सी फोर है ना, जो पहला वाला टर्म है वो है टू की पावर वन बाई फोर और जो दूसरा वाला टर्म है वो है थ्री की power minus one by four, ठीक है। पहले वाले की पावर क्या आती है, पहले वाले की पावर आती है इन दोनों का डिफरेंस, तो n माइनस फोर, और दूसरे वाले की पावर फोर आएगा, ठीक है। तो ये आ गया, नीचे नीचे ये है, तो अगर आपको ये वाला टर्म चाहिए तो इससे एक कम, तो r का वैल्यू क्या पुट करना पड़ेगा, ये जो भी लिखा हुआ है उससे एक कम, तो r का वैल्यू पुट करना पड़ेगा n माइनस फोर, सही बात है, तभी तो ये वाला टर्म आएगा भाई। जैसे फिफ्थ टर्म निकालना तो r का वैल्यू फोर पुट करता है ना, वैसे ही अगर ये निकालना तो इससे एक कम n माइनस फोर पुट करना पड़ेगा, ठीक है। तो n C n minus four, two की पावर वन बाई फोर, इसकी पावर दोनों का डिफरेंस तो फोर आएगा, थ्री की power minus one by four, इसकी पावर n माइनस फोर, और ये आपको गिवन है सिक्स की पावर वन बाई फोर। अब इसको सॉल्व कर लो, n का वैल्यू आ जाएगा, ठीक है। तो ये पूरी इक्वेशन को सॉल्व करो आप। अब इसके बाद कैलकुलेशन है पूरा, और उसमें भी ध्यान से देखोगे तो एन सी फोर और N C N minus four cancel हो जाएगा, because N C R is equal to N C N minus R, तो वो तो सीधा सीधा कैंसिल, ठीक है, ये तो सीधा सीधा कैंसिल हो गया। इसको सॉल्व करके आप मुझे एन का वैल्यू बताओ, है ना, जो बचा हुआ है उसको सॉल्व करके एन का वैल्यू बता दो, ठीक है। रेशियो गिवन है, अगर रेशियो गिवन है तो बेसिकली वहां से आ जाएगा, यस और नो। तो एक बार बताओ फटाफट एन का वैल्यू, एन का वैल्यू सॉल्व कर लो ना इसको, सिंपल है इक्वेशन, एक बार बताना आया कुछ एन का वैल्यू।
नाइन आ गया ना, एन का वैल्यू आ गया नाइन, ठीक है, एन का वैल्यू आ गया नाइन। अगर एन का वैल्यू नाइन आ गया, ठीक है, यहां तक तो कैलकुलेशन हो गया। अब आगे आगे बोल रहा है कि if the sixth term from the beginning is alpha upon this, तो आप sixth term from the beginning निकाल दो बस। Okay, sixth term from the beginning यहीं पे कर लेते हैं साइड में। आप बताओ अगर मुझे निकालना है सिक्स्थ टर्म तो आपको लेना पड़ेगा एन का वैल्यू कितना है, एन का वैल्यू नाइन आ गया, नाइन सी फाइव लेना पड़ेगा ना, आर का वैल्यू फाइव ले लो भाई। अगर मुझे चाहिए sixth term from the beginning, तो मतलब सिक्स्थ टर्म पूछा है, तो आर का वैल्यू फाइव, यहां पे पहला वाला टर्म क्या है, टू की पावर वन बाई फोर, उसकी पावर आएगी इन दोनों का डिफरेंस विच इज फोर, और थ्री की power minus one by four है, उसकी पावर आएगी फाइव, ठीक है, उसकी पावर फाइव। तो यहां से निकाल लो आप, है ना, ये कितना आएगा, तो ये बेसिकली आएगा nine C five, nine C five तो है ही, टू की पावर हो जाएगा वन, और ये जो थ्री की पावर है ना उसको ऐसे कर लो, देखो थ्री की power minus one by four है, इसकी पावर फाइव है ना, तो सिंस इसकी पावर फाइव है तो आप एक बार फोर कर दो और एक बार वन कर दो, ऐसा अलग अलग कर लो, ठीक है, एक बार फोर एक बार वन। अब इससे फायदा ये होगा कि इधर फोर फोर कैंसिल हो जाएगा, तो ये आ जाएगा nine C five into two into ये आ जाएगा वन बाई थ्री, सही बात है, और ये हो गया वन अपॉन ये आ गया ना थ्री, फोर्थ पावर इसकी आ गई। और अपने को क्वेश्चन में गिवन है कि this is equal to alpha upon alpha upon three का फोर्थ रूट। तो ये देखो नीचे वाला कैंसिल हो जाएगा दोनों में, अल्फा का वैल्यू यहां से आया, ये और ये कैंसिल, तो बेसिकली जो अल्फा आएगा वो आएगा two by three into nine C five. अब ये कैलकुलेट कर लोगे क्या, है ना, two by three eighty four आ रहा है क्या, हाँ, तो बस ये आ जाएगा एट्टी फोर। तो कैलकुलेशन है बस, बाकी कुछ नहीं है। तो सिंपल समझ में आया कि नहीं, कितने लोगों को समझ में आया? अगर आपको कभी भी एंड से कोई भी ये कॉन्सेप्ट आपका ये है, ठीक है, n minus r plus two term from the beginning, तो अगर कोई भी एक्सपेंशन है उसमें लास्ट से कोई टर्म पूछा है तो आप आराम से निकाल सकते हो, ठीक है। और आगे बढ़ते हैं, एक एडवांस का क्वेश्चन करते हैं। चलो ये क्वेश्चन बहुत अच्छा है, this is again a good question, ठीक है। इसमें आपको बोल रहा है कि m is the smallest positive integer, m is the smallest positive integer such that the coefficient of x square, अपने को x square का कोएफिशिएंट चाहिए, किसमें से, इसमें से, वन प्लस एक्स की पावर टू, वन प्लस एक्स की पावर थ्री, वन प्लस एक्स की पावर फोर, ऐसे चलता जाएगा। लास्ट में है ये वन प्लस एक्स की पावर फोर्टी नाइन और फिर वन प्लस एम एक्स की पावर फिफ्टी। इसमें से अपने को निकालना है एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट। तो आप बताओ क्या आएगा, अपने को एक्स स्क्वायर चाहिए ना, तो इसमें एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट आएगा टू सी टू। भाई आप सिंपल है ना, एक्स स्क्वायर चाहिए तो टू सी टू। इसमें एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट क्या आएगा, इसमें एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट आएगा थ्री सी टू। अगर आपको नहीं समझ आ रहा आप जनरल टर्म लिख सकते हो, जैसे इसमें से अपने को एक्स की पावर टू चाहिए, जिनको नहीं समझ आ रहा वो जनरल टर्म लिखेंगे। जनरल टर्म क्या होता है, थ्री सी आर वन की पावर थ्री माइनस आर और एक्स की पावर आर। अब मुझे, मैं ये चाहता हूं कि यार एक्स की पावर टू आ जाए, तो आर का वैल्यू कितना लेना पड़ेगा, आर का वैल्यू टू पुट कर दो। तो जैसे ही आप आर का वैल्यू टू पुट करोगे तो क्या आ रहा है, यही आ रहा है ना, थ्री सी टू आएगा बेसिकली। भाई ये तो वन ही है, वन की power anything that is one only, तो इसको तो आप हटा सकते हो। कितना आएगा, थ्री सी टू, तो वही तो लिखा है। सिमिलरली अगले वाले में निकालो, अगले वाले में फोर सी टू आएगा। तो आपको दिख गया कैसे एक्स स्क्वायर का कोएफिशिएंट निकाला जाएगा। तो इधर एक्स स्क्वायर का जो कोएफिशिएंट होगा वो फोर सी टू आएगा, और सिमिलरली लास्ट वाले में आएगा फोर्टी नाइन सी टू, और उसके अगले वाले में वन प्लस एम एक्स है, उधर एम भी है, है ना। इसका जनरल टर्म लिखेंगे तो फिफ्टी सी आर वन की पावर कुछ भी करो मतलब नहीं है, तो खाली एम एक्स की पावर आर कर लो। और अपने को चाहिए एक्स स्क्वायर, तो आर का वैल्यू पुट करना पड़ेगा टू, लेकिन यहां पे आप आर का वैल्यू टू पुट करोगे तो क्या आएगा, इधर टू इधर टू, तो बेसिकली आएगा fifty C two into M square. M square भी आएगा ना कोएफिशिएंट पे, है ना, तो लास्ट वाले टर्म में एम भी है, तो ये आएगा basically this is the coefficient of x square. ये आ गया भाई। जिनको जहां पे नहीं समझ आ रहा जनरल टर्म लिख के आप देख लिया करो, हमेशा जनरल टर्म आना चाहिए बस, <laughs> उतना आता है तो सब आता है। और, और क्वेश्चन में आपको गिवन भी है कि भाई इज, है ना, coefficient of x square in the expansion of this is given. तो ये, ये जो है ये किसके बराबर होगा, आपको coefficient of x square question में गिवन भी है कि भाई वो इसके बराबर होगा। तो ये इक्वेशन आ गई आपके पास, ये पूरी इक्वेशन आ गई कि हमने कोएफिशिएंट ऑफ एक्स स्क्वायर निकाला और coefficient of x square question में भी गिवन है, तो दोनों को इक्वेट कर दिया, एक क्वेश्चन में गिवन है एक हमने निकाला। अब अगर आप यहाँ पे ध्यान से देखोगे तो ये क्या दिख रहा है आपको, यहां से लेके यहां तक आपको दिख गया होगा कि ये पैकमैन है, क्योंकि नीचे टू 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 है, है ना। नीचे वाला आप देखो ना, इधर टू टू टू, तो ये पैकमैन है। This is nothing but this is, कितने लोगों को आंखों में चमक आ गई, आंखों में चमक आई कि नहीं? This is Pacman. और अगर ये पैकमैन है तो ऊपर वाला नंबर सेम करना पड़ेगा, तो ये टू सी टू का वैल्यू वन होता है, instead of two C two make it three C three, एक ही बात है, दोनों का वैल्यू वन ही होता है। तो ऐसा कर सकते हैं, ये थ्री थ्री सेम हो गया, अब ये दोनों कंबाइन हो जाएंगे तो ये बन जाएगा फोर सी थ्री, वो जो फोर सी थ्री आएगा वो अगले वाले को खा जाएगा, और इसी तरह से चलता जाएगा। आपको डायरेक्ट शॉर्टकट भी पता ही है, डायरेक्टली अगर शॉर्टकट लगाए तो जो भी लास्ट वाला टर्म होता है उसमें प्लस वन प्लस वन तो ये आ जाएगा। ये सारे टर्म्स जब कंबाइन हो जाएंगे तो ये बनेगा, है ना। तो स्टार्टिंग से ये सारे टर्म्स कंबाइन हो गए, इन सब का समेशन ये आ गया। यहाँ पे है fifty C two into M square और यहाँ पे है three N plus one into, अब यहाँ पे आप क्या करो ना, ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, दोनों में एक एक कम, ये वाला फॉर्मूला लगा दिया। अब ऐसा इसीलिए किया क्योंकि इसको नीचे भेज देंगे हम, ये जो फिफ्टी सी टू है सिंप्लीफाई करना अपने को, ठीक है, तो उसको नीचे भेज देंगे यहाँ पे, इधर फिफ्टी सी टू और इधर भी फिफ्टी सी टू, तो ये तो कैंसिल हो जाएगा। इधर देखो अमीर गरीब है ना, ऊपर वाला थ्री है नीचे वाला टू है, तो ऊपर वाला बड़ा है, तो अमीर गरीब, इसका वैल्यू कितना आएगा, इसका वैल्यू आएगा n minus r plus one divided by r, तो ये आ जाएगा, प्लस यहाँ पे कितना है एम स्क्वायर और यहाँ पे है three n plus one into fifty one by three, मतलब सेवनटीन आ गया। और आगे सिंप्लीफाई करो, आगे सिंप्लीफाई करेंगे तो ये फोर्टी एट बाई थ्री, तो ये हो गया सिक्सटीन, ठीक है, sixteen plus m square this is equal to कितना आ जाएगा फिफ्टी वन एन और प्लस सेवनटीन आ गया, तो यहाँ से एम स्क्वायर का वैल्यू आ गया fifty one n plus one, ये आ गया, ये एम स्क्वायर का वैल्यू आ गया। और यहाँ पे अपने को क्वेश्चन में बोला है कि m is the smallest positive integer, है ना, यहाँ पे भी लिखा है for some positive integer n, तो m और n दोनों ही पॉजिटिव इंटीजर है, जो m है और जो n है वो दोनों ही पॉजिटिव इंटीजर्स है। तो आप बताओ कि मतलब n का वैल्यू, अब अगेन आपको लॉजिकली सोचना पड़ेगा, जैसे हमने एक क्वेश्चन में किया था ना वो r plus one वाले में, वैसे ही आप इसमें n का वैल्यू पुट करना चालू करो तो m का जो वैल्यू है वो भी पॉजिटिव इंटीजर आना चाहिए, मतलब ये ये होल स्क्वायर आना चाहिए ना, तभी बात बनेगी, क्योंकि इधर होल स्क्वायर है। तो n का वैल्यू वन पुट करके देखो बात बनेगी क्या, तो ये फिफ्टी टू आएगा, fifty two is not a perfect square, बात नहीं बनेगी। n का वैल्यू टू पुट करो, n का वैल्यू टू पुट करेंगे तो वन जीरो थ्री, ये भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। n का वैल्यू थ्री पुट करो, परफेक्ट स्क्वायर आएगा क्या, इसमें भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं आएगा, वन फिफ्टी फोर टाइप का आएगा ना, वो भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। इधर इधर बेसिकली टू ज़ीरो फाइव, वो भी परफेक्ट स्क्वायर नहीं है। और इसमें कितना आएगा, ये आएगा टू फिफ्टी सिक्स, हाँ ये परफेक्ट स्क्वायर, ठीक है। ये पहली बार परफेक्ट स्क्वायर आएगा जब आप n का वैल्यू पुट करोगे फाइव। तो इसमें अगर n का वैल्यू फाइव पुट करेंगे तो m स्क्वायर का वैल्यू कितना आ रहा है, तो m स्क्वायर का वैल्यू आ रहा है टू फिफ्टी सिक्स, मतलब m का वैल्यू होगा सिक्सटीन ना, सिक्सटीन का स्क्वायर होता है two fifty six, two fifty six is nothing but sixteen का स्क्वायर, परफेक्ट स्क्वायर है ना ये, चमका। तो मिनिमम मिनिमम वैल्यूज आपको n का वैल्यू फाइव लेना पड़ेगा, m का वैल्यू सिक्सटीन लेना पड़ेगा, तभी बात बनेगी, अदरवाइज दोनों इंटीजर नहीं आएंगे। मतलब what is the value of n, तो इसका जो आंसर है वो है फाइव। n का वैल्यू पूछा इसीलिए फाइव है, अगर ये पूछा होता तो सिक्सटीन होता, ठीक है। आंसर क्या है, final answer is five. Yes और नो, ये समझ में आ गया? ये कितने लोगों को क्लियर है? क्लियर? तो ये ये सिंपल ना, मतलब लॉजिकली आपको लास्ट में कभी कभी सोचना पड़ सकता है कि भाई पॉजिटिव इंटीजर बोला है तो वन से चालू करो, one two three four five six seven eight nine, जब तक वो परफेक्ट स्क्वायर नहीं आएगा तब तक करना पड़ेगा, और कभी ना कभी तो आ ही जाएगा परफेक्ट स्क्वायर, है ना, आएगा नहीं तो जाएगा कहाँ। <laughs> तो ये भी क्लियर है, यस ये भी क्लियर है। अब अगला है टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स, तो वो भी पढ़ ही लेते हैं मेरे ख्याल से, अभी टाइम है थोड़ा, है ना। एक टॉपिक और पढ़ लिया जाए क्या, यस और नो? <clears throat> भूख वाली ब्रेक चाहिए सर जी, एक टॉपिक, अच्छा ब्रेक ठीक है चलो ब्रेक ले लेते हैं फिर, अभी लंच ब्रेक कर लेते हैं एक, तो आप ब्रेक ले लो। ओके कितना ट्वेंटी टू मिनट्स अपना स्टैंडर्ड ब्रेक लगा देते हैं, ठीक है, बाईस का, तो एक ब्रेक ले लो फटाफट और फिर ब्रेक के बाद मिलेंगे, ठीक है। तो यहाँ से हम स्टार्ट करेंगे टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स, अभी तो काफ़ी कुछ है, ठीक है, काफ़ी सारे JEE मेन के सवाल करना है अपने को, ये सब JEE मेन के सवाल है, रैशनल इररैशनल रिमाइंडर वो सब पढ़ना है, ठीक है। तो अभी यहाँ से हम चालू करेंगे ब्रेक के बाद, ओके ठीक है। तो एक ब्रेक ले लो, जिन्होंने लंच नहीं किया लंच कर लो, लंच के बाद हम मिलेंगे, छोटा सा एक लंच ब्रेक ले लेते हैं, तो फटाफट लंच करके वापस आ जाना टाइम से, तो पूरा बाइनोमियल हम कंप्लीट करेंगे, ठीक है। चलो तो अब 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 मतलब ब्रेक में ज़्यादा चैट मत करना, थोड़ा सा रिलैक्स करो। <laughs> मैं देखता रहता हूँ ब्रेक में भी लोग बातें करते रहते हैं, तो बातें मत करो, थोड़ा रिलैक्स करो और फिर मिलेंगे फिर बीस मिनट के बाद, ओके ओके।
हेलो हेलो हेलो, यस, आगे क्या सब लोग, है ना? एक बार फटाफट कंफर्म करो सब लोग आ चुके हैं कि नहीं, है ना? फिर रिज्यूम करेंगे।
तो बेसिकली यहाँ तक अगर कोई डाउट है तो पूछ लो, नहीं तो फिर आगे बढ़ते हैं, ठीक है। नेक्स्ट टॉपिक जो हम स्टार्ट करने वाले हैं that is term independent of x, ठीक है। टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स मतलब कांस्टेंट टर्म, है ना। Basically term independent of x का क्या मतलब है? इसका मतलब है कांस्टेंट टर्म। तो अगर कोई भी बाइनोमियल एक्सपेंशन अगर आपको गिवन है उसमें से कांस्टेंट टर्म निकालना है, एंड कांस्टेंट टर्म मतलब this is nothing but this is the coefficient, this is the coefficient of x की पावर जीरो। भाई अपने को चाहिए टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स, तो कौन सा टर्म होगा? एक्स की पावर जीरो का कोएफिशिएंट, उसी को बोलेंगे ना। तो अगर आपको कभी भी पूछा जाए कि find out the constant term या find out the term which is independent of x, इसका मतलब घुमा फिरा के वो आपसे पूछ रहे हैं find out the coefficient of x की पावर जीरो, एक्स की पावर जीरो का कोएफिशिएंट आपको निकालना है। तो इसका मेथड बहुत सिंपल है, आप जनरल टर्म लिख लो। देखो हर जगह जनरल टर्म काम आएगा ही एवरीवेयर, तो जनरल टर्म लिख लो, फिर जो भी x की पावर है उसको आप जीरो कर दो, तो वहां से r का वैल्यू आ जाएगा, और r का जो भी वैल्यू आएगा वो वापस आप उसी में सब्सटीट्यूट कर दो। एक क्वेश्चन से देखते हैं, जैसे फॉर एग्जांपल ये क्वेश्चन आ गया है ना। अब आपको इधर लग रहा होगा कि सर ये तो बाइनोमियल है ही नहीं, ये तो ट्राइनोमियल है, तीन तीन टर्म है, लेकिन एक्चुअली आप इसको बाइनोमियल में कन्वर्ट कर सकते हो। अगर आप ध्यान से देखोगे ना, थोड़ा सा आंखें खोल के एकदम ध्यान से देखना पड़ेगा, तो आपको दिख जाएगा कि ये x minus one by x का होल स्क्वायर लिखा हुआ है। कितने लोगों को दिख गया? X minus one by x का होल स्क्वायर है और फिर पूरे की पावर टेन है। मतलब ओवरऑल अगर आप इसको ध्यान से देखोगे तो ये x minus one by x की पावर ट्वेंटी बन गया, यस और नो। तो ये बेसिकली ट्राइनोमियल का सवाल नहीं है, इसमें तीन तीन टर्म नहीं है, उसको आप क्लब कर सकते हो। तो now this is the question of binomial, मतलब बेसिकली ये एक्सपेंशन है, इसका एक्सपेंशन है, और इसके एक्सपेंशन में से आपको निकालना है टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स। अब टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स का मतलब है कांस्टेंट टर्म, कांस्टेंट टर्म मतलब x की पावर जीरो का कोएफिशिएंट, मतलब इसका जनरल टर्म लिख लो। जनरल टर्म क्या आएगा? इसका जनरल टर्म आएगा ट्वेंटी सी आर। यस, पहला वाला जो टर्म है वो है x और दूसरा वाला जो टर्म है वो है minus one by x. Minus के साथ लेते हमेशा, आपको पता ही है। इसकी पावर आएगा इन दोनों का डिफरेंस, तो ट्वेंटी माइनस आर, और इसका पावर आता है आर, तो ये जनरल टर्म आ गया, ठीक है। This is the general term. तो हमेशा आप जनरल टर्म लिख लिया करो, है ना, जनरल टर्म लिख लिया। और जनरल टर्म मतलब आप इसको ऐसे भी लिख सकते हो, this is T R plus one, ठीक है, this is T R plus one. तो ये आ गया जनरल टर्म, हमने लिख लिया। अब अगर यहाँ, यहाँ पे जितने भी x है ना, x की पावर देखो आप, x की पावर को क्लब करो, x की पावर को क्लब करेंगे तो ट्वेंटी सी आर, x की पावर कितना आ जाएगा, यहां से देखोगे तो ट्वेंटी माइनस आर, और इधर x की पावर माइनस आर आएगा ना, तो ट्वेंटी माइनस टू आर कर देंगे, ट्वेंटी माइनस टू आर और माइनस वन की पावर आर है आपके पास। ये समझ में आया? बेसिकली इधर भी x है, इधर भी x है, तो x की जो पावर्स है उनको हमने क्लब कर लिया। यस, तो अब आप मुझे बताओ कि मुझे चाहिए x की पावर जीरो, x की पावर को जीरो कर दो, इसको जीरो कर दो आप, तो r का वैल्यू कितना आ गया, twenty minus two r equal to zero, तो r का वैल्यू टेन आ गया। तो सिंपली आप r का वैल्यू टेन पुट कर दो, तो जैसे ही हम r का वैल्यू टेन पुट करेंगे, ये टी आर प्लस वन है, आपको r का वैल्यू पुट करना है टेन, मतलब ये आएगा टी इलेवन और r का वैल्यू है टेन, ओके, ये बन जाएगा x की पावर जीरो और यहाँ पे आएगा माइनस वन की पावर टेन। मतलब बेसिकली फाइनल आंसर क्या है, फाइनल आंसर ये है कि जो इलेवेंथ टर्म होगा ना वो होगा टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ x। मतलब इसमें दो टाइप के सवाल बनते हैं, है ना, एग्जाम में, या तो आपसे ये पूछेंगे कि विच टर्म, है ना, या तो फाइंड आएगा या विच आएगा, दो में से कोई एक सवाल आएगा, आप समझ गए ना, दो में से कोई एक सवाल आपसे पूछा जाएगा। या तो आपसे पूछेंगे कि which is the term which is independent, तो आपका आंसर होना चाहिए इलेवेंथ टर्म, मतलब टर्म का नंबर पूछेंगे, या तो या तो पूछेंगे कि फाइंड आउट द टर्म। तो अगर ये पूछा है कि टर्म क्या है, so what is that term, that term is twenty C ten, है ना, ये तो वन ही आ जाएगा। तो फाइनल आंसर इसका क्या है, ट्वेंटी सी टेन। तो अगर आपसे टर्म पूछा है तो आप ये आंसर बता दो, और अगर आपको टर्म का नंबर पूछा है कि which is the term which is independent of x, then eleventh term is the term which is independent of x. दो में से कोई एक पूछा जाएगा, कंफ्यूज मत होना। या तो आपसे पूछेंगे which is the term which is independent of x, तो आप बोलोगे eleventh term is the term which is independent of x. अगर आर का वैल्यू टेन आ गया, मतलब एक ज्यादा, eleventh term will be the term independent of x. और कभी कभी पूछेंगे find the term independent of x, तो अगर फाइंड मतलब पूरा टर्म निकालना भी है, इलेवेंथ टर्म आएगा बट वो इलेवेंथ टर्म क्या आएगा, तो ट्वेंटी सी टेन आएगा। अंडरस्टूड? तो दो में से कोई एक आपसे पूछा जाएगा, आप कर लोगे, ठीक है। इसका इसको सॉल्व करो। चलो इसमें बोला है कि टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स, तो जब भी ये टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स वाले क्वेश्चन आएंगे सबसे पहले आप जनरल टर्म लिख लिया करो। तो इसका जनरल टर्म बनेगा नाइन सी आर, ओके, पहला वाला जो टर्म है वो है three x square by two और दूसरा वाला जो टर्म है वो है minus one by three x.
इसकी पावर आएगा नाइन माइनस आर और इसकी पावर आएगा आर। तो x की पावर कितना हो गया देखो, है ना, x की पावर आ जाएगा, इधर आप मल्टीप्लाई करोगे तो 18 माइनस टू आर एक्स की पावर, और यहां से एक और माइनस आर आएगा, और हम चाहते हैं कि ये जीरो हो जाए। भाई अपने को चाहिए कि x की पावर को जीरो कर दो, तो x की पावर इधर भी है इधर भी है, क्लब कर दो, जीरो कर दो। तो यहां से बेसिकली r का वैल्यू सिक्स आ गया, तो आप r का वैल्यू सिक्स पुट कर दो, मतलब जो भी सेवेंथ टर्म आएगा that will be the term independent of x, और वो कितना आएगा तो nine C six three by two, है ना। अब x की पावर तो जीरो ही आएगी, तो आपको x का टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। थ्री बाई टू की पावर नाइन माइनस सिक्स, तो इधर थ्री आ जाएगा, और माइनस वन बाई थ्री की पावर सिक्स, ठीक है। तो आपको क्वेश्चन में बोला है कि the term independent of x is k, तो इसका नाम है k। ओके, क्वेश्चन में यही बोला है कि आप टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ x निकाल लो और जो भी आएगा दैट इज k। तो आपको निकालना है एटीन के, तो आप एटीन से मल्टीप्लाई कर दो बोथ साइड्स। फाइनली अपने को ये फाइंड आउट करना है, मतलब इधर भी आप एटीन से मल्टीप्लाई कर दो, तो ये आप सॉल्व करो। इसको सॉल्व करेंगे तो nine into eight into seven, six factorial तो कैंसिल हो जाएगा, नीचे आएगा three into two into one, और इधर अगर आप करोगे तो नीचे आ जाएगा टू का क्यूब, और नीचे ही नीचे आएगा आपके पास थ्री का भी क्यूब, है ना, three into three into three, और ये एटीन है, एटीन मतलब three into three into two. अब देखो क्या क्या कैंसिल हो रहा है, तो एक तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, एक ये भी कैंसिल हो जाएगा three into three three into three, एक ये भी कैंसिल हो जाएगा थ्री इंटू थ्री नाइन, और ये भी नाइन, ठीक है, और एक ये टू और एक ये भी कैंसिल हो जाएगा, मतलब बचा क्या, सेवन बचा। फाइनल आंसर कितना है, फाइनल आंसर सेवन आएगा, ठीक है। तो एटीन के का जो वैल्यू है दैट इज ऑप्शन डी। तो सिंपल ना, ये समझ में आया। जब भी आपको पूछेंगे find the term independent of x, just write down the general term, x की जो पावर है उसको जीरो कर दो, आर का वैल्यू आ जाएगा, आर का वैल्यू पुट कर दो, आ गया, खत्म। और अगर इसी में पूछा होता कि which is the term, which is it, तो seventh term is the term which is independent, तो उसमें भी सेवन ही आता, ठीक है, seventh term is the term which is independent of x. चलो अगला सवाल ट्राई करो। अगले सवाल में बोला है कि maximum value of the term independent of t. अब की बार टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ x नहीं है, it is the term independent of t, तो t की पावर को जीरो करेंगे भाई, जिससे भी आप छुटकारा चाहते हो उसकी पावर को जीरो कर दो, है ना, तो it is independent of t। तो इसका जनरल टर्म लिखो पहले तो, तो जनरल टर्म आएगा फिफ्टीन सी आर, ठीक है, फिफ्टीन सी आर, इधर है टी स्क्वायर एक्स की पावर वन बाई फाइव, इस पूरे की पावर आएगा फिफ्टीन माइनस आर, और ये जो दूसरा वाला टर्म है वो है वन माइनस एक्स की power one by ten divided by t, और इस पूरे की पावर आएगा आर।
अब आप मुझे ये बताओ कि t की पावर कितनी है, ये तो जनरल टर्म आ गया, जनरल टर्म आ गया। अब t की पावर, तो अगर आप t की पावर देखोगे तो t की पावर हो जाएगा थर्टी माइनस टू आर, और यहां से एक और माइनस आर आएगा, इसको जीरो कर दो, तो r का वैल्यू आ रहा है टेन, है ना, तो r का वैल्यू टेन पुट कर दो। तो जैसे ही हम इसमें r का वैल्यू टेन पुट करेंगे, फिफ्टीन सी टेन, ये बन गया टी स्क्वायर एक्स की पावर वन बाई फाइव। वैसे ये टी लिखने की जरूरत नहीं क्योंकि आपको पता है टी की पावर जीरो ही आएगा, तो ये मैं ना लिखूँ तो चलेगा। अल्टीमेटली टी की पावर कितना आएगा, जीरो ही आएगा। We need the term independent of t, है ना, तो टी की पावर को ही तो हमने जीरो किया है। ये फिफ्टीन माइनस टेन तो ये फाइव आएगा। आर का वैल्यू टेन पुट कर दो, आर का वैल्यू टेन, ठीक है, इधर वन बाई टेन और होल टू द पावर टेन, ठीक है। तो अल्टीमेटली अगर आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो क्या बनेगा, ये बनेगा फिफ्टीन सी टेन, यहां से आ जाएगा x और यहां से आ जाएगा वन माइनस एक्स। तो ये आ गया, this is the term independent of t. अब उसका मैक्सिमम वैल्यू चाहिए मुझे, इसको मैक्सिमाइज करना है, है ना। तो अपने पास टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ टी आ गया, like the term which is independent of t, वो अपने पास आ गया fifteen C ten x into one minus x. अब इसको मैक्सिमाइज करो, मैक्सिमाइज करने के लिए आपको पता ही है ना कैसे मैक्सिमाइज कैसे करते हैं, वही डिफरेंशिएट करके जीरो कर लो, आपने पढ़ा ही होगा मैक्सिमा मिनिमा, है ना। मैक्सिमाइज करने के लिए ये जो फंक्शन लिखा हुआ है, ये लिखा हुआ है, इसको आप y बोल दो, तो y equal to x minus x square, इसको डिफरेंशिएट करके जीरो कर दो, ठीक है। इसका डिफरेंशिएशन आएगा वन माइनस टू एक्स, तो x equal to one by two put करना पड़ेगा, है ना। तो इसका मैक्सिमम वैल्यू कब आएगा, मैक्सिमम वैल्यू तभी आएगा जब आप x का वैल्यू ले लोगे वन बाई टू। तो आप इसमें x का वैल्यू पुट कर दो वन बाई टू, तो ये आ जाएगा वन बाई टू, और ये one minus one by two वो भी वन बाई टू ही है। So this is the maximum value, है ना, this is the maximum value of term independent of t. Maximum value भी आ गया और मैक्सिमम वैल्यू k है, तो ये बेसिकली आपका k है। तो आपको निकालना है एट के निकालना, तो एट से मल्टीप्लाई कर लो, है ना, बोथ साइड्स, यहाँ पे भी एट से मल्टीप्लाई कर लो और इधर भी एट से मल्टीप्लाई कर लो, तो ultimately eight into fifteen C ten divided by four, this is equal to eight k. मतलब फाइनली जो आंसर आएगा वो आएगा two into fifteen C ten आएगा। अब ये कैलकुलेशन अपने को करना पड़ेगा, है ना, इसका वैल्यू जो भी होगा this will be the answer, ठीक है। तो ये वैल्यू निकाल लोगे क्या, फिफ्टीन सी टेन निकालो, टू से मल्टीप्लाई कर लो तो कुछ ना कुछ आ जाएगा। ये किसी ने निकाला क्या, जो भी है मतलब आ जाएगा, ठीक है ना। ये क्लियर है कि नहीं? कितने लोगों को क्लियर? फिफ्टीन सी टेन तो निकाल लोगे ना। Fifteen C ten is fifteen factorial upon ten factorial five factorial. इसका वैल्यू आप निकाल लो, जो भी आएगा टू से मल्टीप्लाई करके, that is the answer. Numerical में आया था ये JEE मेन 2022, ठीक है, क्लियर एकदम। यस, वन टू जीरो थ्री टू ऐसा कुछ आ रहा है, ठीक है, वो तो जो भी है मतलब, है ना। तो बेसिकली कैलकुलेशन करना पड़ेगा, है ना, कैलकुलेशन करके आ जाएगा यहाँ से जो भी आएगा। चलो अगला सवाल ट्राई करो, इस इसमें इसको कैसे करेंगे? इसमें आपको निकालना है टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स, ये पूरा है इस पूरे में से। तो बेसिकली अगर आप ध्यान से देखोगे तो एक काम करो, इसका जनरल टर्म लिख लो, क्योंकि ये बाइनोमियल एक्सपेंशन है, होल टू द पावर इलेवन है, इस ब्रैकेट की कोई पावर नहीं है, देखो इधर कोई पावर है क्या? तो ये बाइनोमियल एक्सपेंशन नहीं है, ये तो सिंपली तीन टर्म है बस, है ना, दिस दिस एंड दिस। तो ये कोई बाइनोमियल नहीं है, ये बाइनोमियल है क्योंकि इसकी होल टू द पावर इलेवन है। तो इसका जनरल टर्म लिख लेते हैं, इसका जनरल टर्म आएगा इलेवन सी आर, ठीक है, eleven C R five x cube divided by two, इसकी पावर आएगा इलेवन माइनस आर और minus one by five x square, ठीक है, इसकी पावर आएगा आर। तो बेसिकली इसमें आप एक काम करो, x की पावर्स को क्लब कर लो, x की पावर कितनी आएगी eleven C R, five by two को अलग निकाल लो, five by two eleven minus R, यहाँ पे माइनस वन बाई फाइव को अलग निकाल लो, उसकी पावर आर है, और x की पावर बता दो, तो x की पावर यहां से करोगे तो thirty three minus three R और माइनस टू आर, तो thirty three minus five R आ रहा है, है ना, ये x की पावर है। तो ये जनरल टर्म आ गया। अब देखो ध्यान से, है ना, ये जो एक्सपेंशन है इसको यहाँ पे लिखते हैं one minus x square plus three x cube, और इसको मल्टीप्लाई करना है इसके साथ, five x cube by two minus ये, ठीक है, इसकी पावर इलेवन। अपने को चाहिए टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ एक्स, मतलब कांस्टेंट टर्म चाहिए, राइट। अपने को क्या चाहिए? अपने को चाहिए कांस्टेंट टर्म। तो कांस्टेंट टर्म कब कब आएगा आपको सोचना पड़ेगा यहाँ पे थोड़ा सा। तो कांस्टेंट टर्म तब आएगा जब ये किसके साथ मल्टीप्लाई हो जाए। यहां से आप ले लो वन, यहां से कांस्टेंट ले लो, और इसके एक्सपेंशन में भी आप कांस्टेंट टर्म निकाल लो, उन दोनों को जब मल्टीप्लाई करेंगे तो कांस्टेंट टर्म आएगा। तो पहला केस तो ये है कि जब ये मल्टीप्लाई हो जाएगा, यहां से आपको निकालना पड़ेगा x की पावर जीरो, कांस्टेंट टर्म निकालना पड़ेगा ना, इधर से कांस्टेंट इधर से कांस्टेंट, वो जब मल्टीप्लाई होंगे तो कांस्टेंट आएगा, ठीक है। दूसरा केस ये बनेगा कि इसको आप मल्टीप्लाई कर लो, यहां से एक्स स्क्वायर वाला कोएफिशिएंट ले लो, ये टर्म ले लो, और इसमें से आप निकाल लो x की पावर माइनस टू, है ना, इसके एक्सपेंशन में से x की पावर माइनस टू वाला निकाल लो। यहाँ पे x स्क्वायर है, जब दोनों मल्टीप्लाई होंगे तो क्या बनेगा, x की पावर जीरो बनेगा। तो एक पॉसिबिलिटी ये भी है, और एक पॉसिबिलिटी ये है कि जब x क्यूब मल्टीप्लाई होगा x की पावर माइनस थ्री के साथ तब भी अपने को कांस्टेंट है, मतलब तीन केसेस पॉसिबल है, राइट, तीन केसेस पॉसिबल है। पहला केस ये है कि अगर आप यहां से वन लेते हो तो यहां से आपको x की पावर जीरो का कोएफिशिएंट लेना पड़ेगा। यहां पे अगर आप ये माइनस एक्स स्क्वायर लेते हो तो यहाँ पे आपको x की पावर माइनस टू का जो भी कोएफिशिएंट है वो लेना पड़ेगा। यहां से अगर आप थ्री एक्स क्यूब लेते हो तो यहाँ पे x की पावर माइनस थ्री का जो भी कोएफिशिएंट है वो भी आपको लेना पड़ेगा। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे हमारी जो x की पावर है वो कितनी है, हमारी x की पावर है thirty three minus five r. क्या इसका वैल्यू जीरो हो सकता है क्या कभी भी? इसका वैल्यू जीरो तो हो ही नहीं पाएगा ना। अगर आप जीरो करोगे तो आर का वैल्यू डेसिमल में आ जाएगा, राइट। मतलब x की पावर जीरो वाला टर्म इसके अंदर है ही नहीं, तो ये वाला केस तो खत्म हो गया ना, पहला वाला जो केस था वो खत्म हो गया। इस समझ में आया, x की पावर जीरो इसके एक्सपेंशन में आएगा ही नहीं। इसके एक्सपेंशन में टोटल बारह टर्म है, right, n plus one, eleven plus one, twelve. तो वो जो बारह के बारह टर्म्स है अगर आप वो लिखोगे तो उनमें से एक भी कांस्टेंट टर्म नहीं आएगा। x की पावर जीरो आएगा ही नहीं, x की पावर कभी जीरो हो ही नहीं पाएगा, आर डेसिमल में लेना पड़ेगा और विच इज नॉट पॉसिबल, ठीक है। तो x की पावर जीरो पॉसिबल ही नहीं है। x की पावर माइनस टू पॉसिबल है क्या? अगर मैं चाहता हूं कि यार ये जो पावर है वो माइनस टू बन जाए तो ये पॉसिबल है, राइट। यहां से r का वैल्यू सेवन आ जाएगा, तो आप r का वैल्यू सेवन पुट कर दो तो x की पावर माइनस, मतलब बेसिकली यहाँ पे कोएफिशिएंट कितना है, इसका जो कोएफिशिएंट है वो माइनस वन है और इसका कोएफिशिएंट निकाल दो, कोएफिशिएंट्स को मल्टीप्लाई कर रहे हैं बेसिकली हम, ठीक है। इधर माइनस वन, इसका कोएफिशिएंट निकालने के लिए आप r का वैल्यू पुट कर दो सेवन, तो r का वैल्यू सेवन पुट करेंगे तो इलेवन सी सेवन और फाइव बाई टू, ठीक है, इधर फाइव बाई टू है और इधर माइनस वन बाई फाइव है, यहाँ पे आएगा इन दोनों का डिफरेंस और इधर आएगा सेवन, तो ये आ गया, ठीक है। इसका कोएफिशिएंट, इसका कोएफिशिएंट मल्टीप्लाई कर दिया। आप सिमिलरली इसमें बताओ क्या x की पावर माइनस थ्री आएगा कभी भी? क्या इसका वैल्यू माइनस थ्री हो सकता है क्या? माइनस थ्री भी पॉसिबल नहीं है। अगेन r का जो वैल्यू आएगा वो डेसिमल में आएगा, मतलब this is also not possible. तो बस एक ही पॉसिबिलिटी है, है ना, ये वाली। तो बस this will be the answer. इसको आप सॉल्व कर लो, इसको सॉल्व करेंगे तो कितना आएगा, माइनस माइनस प्लस हो जाएगा। इसको सॉल्व कर लो ना, इसको सॉल्व करने से जो भी आ गया दैट इज द आंसर. तो ये क्लियर है कि नहीं? बेसिकली एक ही पॉसिबिलिटी है, यहाँ ये वाला टर्म जब x की पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई होगा, है ना, यहाँ से x स्क्वायर वाला टर्म ले लो, यहाँ से x की पावर माइनस टू वाला, जब दोनों मल्टीप्लाई होंगे तो क्या बनेगा, वो बनेगा कांस्टेंट, वही तो बनेगा टर्म इंडिपेंडेंट ऑफ x। तो अपने को बेसिकली यहाँ पे मल्टीप्लाई कर करके चेक करना है, ठीक है। इसका वैल्यू कभी जीरो हो नहीं पाएगा और इसका वैल्यू कभी माइनस थ्री हो नहीं पाएगा। तो एक ही पॉसिबिलिटी है कि जब ये वाला टर्म x की पावर माइनस टू से मल्टीप्लाई हो जाए तो यहाँ से हमने x स्क्वायर का कोएफिशिएंट लिया विच इज माइनस वन, ठीक है, ये माइनस वन समझ में आया, और फिर इसका कोएफिशिएंट लिया और दोनों को मल्टीप्लाई कर दिया, मल्टीप्लाई करके x की पावर जीरो बन जाएगा वो बेसिकली, ठीक है ना। So this will be the answer. इसको सॉल्व करने पे कितना आ रहा है ऑप्शन, कौन सा ऑप्शन आ रहा है, A B C D, option B आ रहा है क्या, thirty three divided by two hundred, तो option B is the answer, ठीक है। सिंपल, मतलब term independent of x, easy है। आगे बढ़ते हैं, अब नेक्स्ट टॉपिक पे आते हैं। ये देखो, ये भी बहुत आते हैं क्वेश्चन, ये again one of the most important topic है, रैशनल और इररैशनल टर्म्स आपसे पूछे जाएंगे कि भाई कितने रैशनल है कितने इररैशनल है। आपको कोई भी एक बाइनोमियल एक्सपेंशन दे देंगे, फिर पूछेंगे कि how many rational terms are there, count करके बताओ, how many irrational terms are there, वो भी काउंट करके बताओ। तो ये सब क्वेश्चन बन सकते हैं। अब सीधा मैं आपको एक्सप्लेन करता हूँ क्वेश्चन से, इसमें एक शॉर्टकट भी होता है तो वो भी मैं आपको बता दूंगा, ठीक है। तो बेसिकली क्वेश्चन आप पढ़ लो, ये एक्सपेंशन गिवन है और इसके एक्सपेंशन में n is the number of irrational terms. तो अपने को n क्या है, n is the number of irrational terms, वो अपने को गिनने हैं, ठीक है। तो इस तरह के क्वेश्चन जब भी आएंगे जहां पे आपसे पूछा जाएगा नंबर ऑफ इररैशनल टर्म्स, सबसे पहले तो आप ये बता दो टोटल कितने टर्म्स होंगे। तो यहाँ पे n का वैल्यू 60 है तो टोटल विल बी 61 टर्म्स, है ना। टोटल कितने टर्म्स आएंगे, 61 आएंगे। ये n प्लस वन होता है, इतना अपने को पता है। आप रैशनल वाले गिन लिया करो, रैशनल वाले गिन लो जितने भी आएंगे, इररैशनल के लिए माइनस कर देंगे हम, ओके। अगर आपको चाहिए नंबर ऑफ इररैशनल टर्म्स तो सिंपल आप रैशनल वाले गिन लिया करो और फिर माइनस कर दिया करो। 61 में से जितने भी रैशनल आएंगे वो माइनस कर देंगे। अब देखो इस तरह के क्वेश्चन को करने का पहला स्टेप क्या होता है, पहला स्टेप होता है जनरल टर्म। जनरल टर्म तो हर जगह होता ही, आपको पता ही है। तो पहले जनरल टर्म लिखो चुपचाप, पहले दिमाग नहीं लगाना है। तो ये इसकी पावर आएगा 60 माइनस आर और 5 की पावर है वन बाई एट, इसकी पावर है आर, ठीक है। मतलब स्टेप वन जनरल टर्म, ये जनरल टर्म समझ में आ गया होगा मेरे ख्याल से। थ्री की पावर आ गया 60 माइनस आर बाई फोर और फाइव की पावर आ गया आर बाई एट, ठीक है। तो ये बेसिकली अपना जनरल टर्म आ गया। अब हम ये चाहते हैं कि यार ये रैशनल बने। रैशनल का क्या मतलब है? रैशनल का मतलब ये जो थ्री की पावर है और जो फाइव की पावर है वो इंटीजर्स बनने चाहिए। भाई अगर मैं आपको ऐसा बोलूंगा कि थ्री की पावर है वन बाई टू, है ना, अगर मैंने थ्री की पावर वन बाई टू दी तो रूट थ्री हो गया, तो ये रैशनल होगा कि इररैशनल होगा? ये इररैशनल आएगा ना। सिमिलरली अगर मैंने थ्री की पावर वन बाई थ्री ले ली या वन बाई फोर ले ली, तो कुछ भी अगर आप इसका वैल्यू फ्रैक्शन बनेगा ना, तो ये वाला टर्म हमेशा इररैशनल ही बनेगा। अगर हम चाहते हैं कि ये रैशनल बन जाए, रैशनल कब बनेगा आप सोचो, रैशनल तभी बनेगा जब इसकी पावर क्या हो जाए, इंटीजर हो जाए। अगर थ्री की पावर कुछ भी इंटीजर है, so this is how much, this is one by twenty seven, तो ये आ गया ना पी बाई क्यू फॉर्म में आ गया, पी बाई क्यू फॉर्म मतलब इसी को बोलते हैं रैशनल, है ना। तो थ्री और फाइव की पावर्स क्या होनी चाहिए? अगर मैं चाहता हूं कि भाई ये पूरा है ना, ये तो हमेशा, ये तो बेसिकली नेचुरल नंबर ही आएगा, एनसीआर का जो भी वैल्यू होता है that will be always a natural, तो इससे इससे कोई मतलब नहीं है, ये अपने को डिस्टर्ब नहीं करेगा। बस आप ये इंश्योर कर लो कि थ्री की जो पावर है और फाइव की जो पावर है वो इंटीजर आनी चाहिए, है ना, तभी अपना जो टर्म आएगा वो रैशनल आएगा, है ना। तो रैशनल तभी आएगा जब ये पावर और ये पावर ये दोनों क्या हो जाए, ये दोनों इंटीग्रल हो जाए। अगर पावर इंटीग्रल हो गई तो जो भी आपके टर्म्स आएंगे वो रैशनल आएंगे, पी बाई क्यू फॉर्म के आएंगे, नेगेटिव पॉजिटिव कुछ भी हो सकता है बट इंटीजर, ठीक है। तो आप आर का अब, अब आर का वैल्यू कहां से कहां तक वेरी करेगा? मैक्सिमम से मैक्सिमम आर का वैल्यू सिक्सटी तक जा सकता है और मिनिमम से मिनिमम जीरो जा सकता है। तो जीरो और सिक्सटी के बीच में आपको काउंट करना है कि आर की कितनी वैल्यूज आएगी जिस, जिसके लिए ये पावर और ये पावर दोनों इंटीजर बन जाए। तो इस इस तरह के क्वेश्चन जब भी आते हैं, सिंपल आप क्या कर लिया करो, जो पहला वैल्यू है ना आर का, वो आपको निकालना पड़ेगा बाय हिट एंड ट्रायल। देखो मेथड मैं आपको समझा रहा हूं, first value of r you need to figure out by using hit and trial. तो आप चालू करोगे जीरो से, आर का वैल्यू जीरो पुट करो। अगर आर का वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो सिक्सटी बाई फोर जो कि एक इंटीजर है, और इसमें भी अगर आप आर का वैल्यू जीरो पुट करोगे तो जीरो बाई एट वो भी एक इंटीजर है। तो आर इक्वल टू जीरो पे ही बात बन गई। तो इस क्वेश्चन में ये थोड़ा और आसान है क्योंकि जीरो पे ही बात बन गई। बट अगर जीरो पे बात नहीं बनती तो आप वन पे चेक करो, वन पे नहीं बना तो टू पे चेक करो, फिर थ्री पे चेक करो, फिर फोर पे चेक करो, फाइव पे, सिक्स सेवन एट, ऐसे करते करते पहला नंबर आपको निकालना पड़ेगा। हिट एंड ट्रायल से निकाल लिया करो, वही बेस्ट मेथड होता है। पुट करके चेक कर लो कि भाई इंटीजर आ रहा है कि नहीं आ रहा है। तो जैसे ही मैंने आर का वैल्यू जीरो पुट किया, दोनों की दोनों जो पावर है क्या वो इंटीग्रल आ गई, दोनों पावर इंटीग्रल आ गई। अब अब आगे ये होता है आगे अगला वाला नंबर आपको हिट एंड ट्रायल से नहीं करना है, अगला नंबर निकालने के लिए जो डिनोमिनेटर है उनका एलसीएम, तो इधर फोर है डिनोमिनेटर में और इधर एट है, तो फोर और एट का एलसीएम ले लिया करो आप, एलसीएम ऑफ फोर कॉमा एट, तो वो कितना आएगा, वो एट ही आएगा, ठीक है। तो एलसीएम एट आ गया। अब एलसीएम अगर एट आ गया तो यहां पे बेसिकली एक एपी बनेगी, एरिथमेटिक प्रोग्रेशन बनेगा, जिसका कॉमन डिफरेंस होगा एट, कॉमन डिफरेंस होगा एट, तो अगला टर्म आएगा एट, फिर अगला टर्म कौन सा आएगा सिक्सटीन, फिर अगला आएगा ट्वेंटी फोर, अगला कितना आएगा, अगला आएगा थर्टी टू, अगला आएगा फोर्टी, अगला आएगा फोर्टी एट, फिर और अगला आएगा फिफ्टी सिक्स, और और अगला जो भी आएगा वो सिक्सटी से बड़ा हो जाएगा, राइट। तो बस ये आएंगी। आर की कितनी वैल्यू आएगी, अपने को सिक्सटी तक ही जाना है, सिक्सटी के आगे आप नहीं जा सकते, अदरवाइज तो ये डिफाइंड ही नहीं होगा ना। अगला सिक्सटी फोर आएगा तो सिक्सटी सी सिक्सटी फोर डिफाइंड थोड़ी होता है। तो आर की कितनी वैल्यू आ रही है, आर की एक दो तीन चार पांच छह सात आठ, तो आठ रैशनल टर्म्स आएंगे। और अगर आठ रैशनल है, दोनों को माइनस कर लो तो कितने इररैशनल कितने हो गए, फिफ्टी थ्री हो गए, है ना। माइनस कर लो ना आप, सिक्सटी वन माइनस एट, रैशनल वाले होते हैं ये आठ, माइनस करोगे कितना आ गया, फिफ्टी थ्री आ गया। और fifty three is the value of n, n is the number of irrational terms, so this is n। अब आपको क्वेश्चन में ये बोला था कि n माइनस वन, अगर n का वैल्यू फिफ्टी थ्री है तो n माइनस वन का वैल्यू फिफ्टी टू होगा, और n minus one is divisible by, तो fifty two is divisible by twenty six, option A is the answer. Fifty two किससे डिवाइड हो जाएगा, ट्वेंटी सिक्स से। तो ये कॉन्सेप्ट समझ में आया। कॉन्सेप्ट इतना ही है कि पहले जनरल टर्म लिख लो। देखो एक बार सुपर फास्ट बताता हूँ, सुपर फास्ट तरीका यही है कि जनरल टर्म लिख लो, दोनों का एलसीएम ले लो, वो कॉमन डिफरेंस आ गया, एपी आएगी इधर, और पहला टर्म आपको निकालना हिट एंड ट्रायल से, खत्म, काउंट कर लो, है ना। रैशनल आ गए तो इररैशनल भी आ गए। एक और एग्जाम्पल करेंगे जो कि टू थाउजेंड नाइनटीन का है, इसमें भी आपको निकालना है total number of irrational terms. तो इसको ट्राई करो, इसको ट्राई करेंगे, इसका जनरल टर्म लिखो आप, जनरल टर्म, इसका जनरल टर्म आएगा सिक्सटी सी आर, है ना, इधर सिक्सटी है, पहला वाला जो टर्म है वो है सेवन की पावर, सेवन की पावर वन बाई फाइव, सेवन की पावर वन बाई फाइव, इस पूरे की पावर है सिक्सटी माइनस आर, और माइनस थ्री की पावर वन बाई टेन, इस पूरे की पावर है आर, ठीक है। तो ultimately sixty C R सेवन की पावर हो जाएगा sixty minus R by five, और ये माइनस वन को तो अलग ही निकाल लो आप, माइनस वन की पावर आर, और थ्री की पावर हो जाएगी आर बाई टेन, ठीक है। माइनस वन से कोई मतलब नहीं है, आप उसको अलग निकाल लो। तो ये जनरल टर्म आ गया। अब जनरल टर्म आ गया तो आर का जो वैल्यू है वो बताओ कहां से कहां तक जाएगा। आर का वैल्यू जीरो से ही चालू होता है हमेशा और जाएगा यहां तक, सिक्सटी तक जाएगा, जो भी एन का वैल्यू है वहां तक वो जाएगा। तो ये है, ठीक है। अब पहला वैल्यू आपको निकालना पड़ेगा हिट एंड ट्रायल से, तो आर का वैल्यू जीरो पुट करो। आर का वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो ये भी इंटीजर और ये भी इंटीजर, हाँ, तो पहला वैल्यू आ गया आर इक्वल टू जीरो। अब अगला वैल्यू अगर आपको चाहिए तो आपको चाहिए कॉमन डिफरेंस फाइव और टेन का एलसीएम, तो फाइव और टेन का एलसीएम कितना आएगा, टेन आएगा। तो ये कॉमन डिफरेंस आ गया ना, जीरो प्लस टेन तो ten, ten plus ten twenty, twenty के बाद थर्टी, थर्टी के बाद फोर्टी, फोर्टी के बाद फिफ्टी, फिफ्टी के बाद सिक्सटी। आप सिक्सटी तक जा सकते हो, सिक्सटी इज इंक्लूडेड। तो कितने आ गए रैशनल, कितने आएंगे काउंट कर लो, एक दो तीन चार पाँच छः सात, है ना। तो सात रैशनल वाला है, रैशनल वाले सात है। टोटल कितने, टोटल एन प्लस वन होता है सिक्सटी वन। तो इररैशनल वाले कितने आएंगे, इररैशनल वाले आएंगे फिफ्टी फोर आएंगे। Answer is fifty four, option D is the answer. तो ये समझ में आया कि नहीं, कैसे करते हैं इस टाइप के सवाल, वो क्लियर है? कुछ नहीं, जनरल टर्म लिख लो, नीचे वालों का एलसीएम ले लो, कॉमन डिफरेंस आ गया, फर्स्ट टर्म निकाल लो, काउंट कर लो, रैशनल इररैशनल, <laughs> ठीक है। तो बस यही मेथड है। आगे बढ़ते हैं, मिडिल टर्म की बात करते हैं। मिडिल टर्म कैसे निकालते हैं, देखो इसका एक छोटा सा एग्जांपल ले लो तो आपको समझ में आ जाएगा। जैसे फॉर एग्जांपल अगर आपके पास है x प्लस वाई की पावर फोर, है ना, x प्लस वाई की पावर फोर, इसमें कितने टर्म्स आएंगे, टोटल कितने टर्म्स होंगे, पांच होंगे ना। T one first term, second term, third term, fourth term, fifth term, number of terms will be five. अगर पावर फोर है तो टर्म्स कितने आएंगे, पांच आएंगे। तो मिडिल टर्म कौन सा है, यहां पे अगर आप देखोगे तो third term is the middle term. तो अगर पावर फोर है तो थर्ड टर्म आता है मिडिल टर्म, है ना। This is the middle term, third term is the middle term actually, दो इधर दो उधर, ये सबसे बीच में है मिडिल टर्म। तो इसका एक फॉर्मूला बना सकते हैं क्या, इस चीज को आप जनरलाइज कर सकते हो। अपने को कैसे पता, जैसे यहाँ पे तो पावर फोर है तो हमने लिख के देख लिया और पता कर लिया कि कौन सा जनरल टर्म है। लेकिन अगर पावर हंड्रेड होगा, पावर टू हंड्रेड होगा, तो सारे टर्म्स ऐसे लिखने थोड़ी बैठेंगे, तो कोई फॉर्मूला अपने को बनाना पड़ेगा ना। वो फॉर्मूला बनाने के लिए सिंपल होता है कि जो भी आपका पावर है अगर वो इवन है, इफ एन इज इवन, जैसे यहाँ पे एन का वैल्यू फोर है, ठीक है, this is the value of n, तो अगर एन का वैल्यू इवन है तो जो भी आपका मिडिल टर्म आता है वो हमेशा आता है n by two plus one term, ये आता है, this will be the middle term. आप यहाँ पे भी करके देखो ना, इधर फोर है पावर, तो जो अगर इवन नंबर है मतलब वो टू से डिविजिबल है, तो टू से डिवाइड कर दो और फिर प्लस वन कर दो, कितना आएगा, थर्ड टर्म आएगा, this will be the middle term. समझिए। सिमिलरली अगर मान लो कि पावर, पावर सिक्स होता तो अगर पावर सिक्स है, x प्लस वाई की पावर लेट से सिक्स है, तो कितने टर्म आएंगे, T one, T two, T three, सात आएंगे ना, T four, T five, T six और टी सेवन। अब मिडिल टर्म निकालने का फॉर्मूला क्या है, जो भी पावर है उसको डिवाइड बाई टू करके प्लस वन कर दो, तो फोर्थ टर्म आएगा, this will be the middle term. समझ गए। तो जो भी n का वैल्यू अगर इवन है तो ऐसे कर लो, और अगर n का वैल्यू ऑड है तो मान लो कि मैंने x प्लस वाई की पावर फाइव कर दिया, अगर पावर फाइव करोगे तो नंबर ऑफ टर्म्स कितने आएंगे, छह आएंगे, है ना। नंबर ऑफ टर्म्स कितने आएंगे, नंबर ऑफ टर्म्स आएंगे छह, मतलब इवन नंबर ऑफ टर्म्स है। तो जब भी n का वैल्यू ऑड होता है, नंबर ऑफ टर्म्स आएंगे इवन, तो दो मिडिल टर्म होंगे हमेशा, है ना। इसमें जो मिडिल टर्म है वो टी थ्री भी है, टी फोर भी है। Middle term is T three also and T four also, ये दोनों ही मिडिल टर्म है। तो यहां पे फॉर्मूला क्या बनेगा, फॉर्मूला ये बनेगा कि इफ एन इज ऑड तो आप क्या कर सकते हो। तो जैसे यहाँ पे फाइव है और हमारा थ्री और फोर आ रहा है ना, तो इसमें आप सिंपल ये करो कि जो भी एन है उसमें प्लस वन करके डिवाइड बाई टू कर दो, डिवाइड बाई टू, ठीक है, प्लस वन करके डिवाइड बाई टू, तो सिक्स बाई टू थ्री आ गया, और एक बार प्लस थ्री करके डिवाइड बाई टू कर दो, ठीक है। मतलब ये वाला निकाल लिया करो, ये वाला तो अगला ही होगा ना, अगर ये थ्री आ गया तो अगला फोर ही आएगा, तो आपको ये याद करने की जरूरत नहीं है, आप सिंपल इसको याद कर लो। मतलब इफ एन इज ऑड तो आपका जो मिडिल टर्म आएगा वो हमेशा आएगा n plus one by two term and अगला वाला, अगला वाला कौन सा होगा, तो n plus three by two term, ये दोनों मिडिल टर्म आएंगे। अंडरस्टूड? तो आप इसको याद कर लो बस डायरेक्टली। ये समझ में आया कि नहीं? इसमें दो आएंगे, एक आएगा five plus one by two, तो सिक्स बाई टू थ्री, और एक अगला ना इसी में प्लस वन कर दिया करो, मतलब अगर एक ये है n plus one by two, अगला वाला प्लस वन, तो ये बेसिकली बन जाएगा n plus three by two, इसीलिए वो अगला वाला जो है वो n plus three by two है, क्योंकि n का वैल्यू ऑड है। क्लियर? तो ये भी आपको समझ में आ गया। तो निकाल लोगे मिडिल टर्म निकाल लोगे क्या?
मिडिल टर्म भी आ जाएगा, कोई बड़ी बात। जैसे अब ये JEE मेन का सवाल है, इस ये मिडिल टर्म के ऊपर ही क्वेश्चन आया था और ये सिंपल सवाल है, बहुत इजी क्वेश्चन। इसमें आपको बोला है कि coefficient of middle terms of this expansion, this expansion, this expansion respectively from the first three terms of AP, है ना। तो इसका मिडिल टर्म, इसका मिडिल टर्म और इसका मिडिल टर्म जो है वो एपी में है, ये क्वेश्चन में गिवन है। अब इसका मिडिल टर्म क्या आएगा, एन का वैल्यू इवन है। इसको याद करने का तरीका बताऊं क्या, देखो अगर एन का वैल्यू इवन है मतलब वो टू से डिविजिबल है, तो कर ना, एक वो मीम आता है ना, टू से डिविजिबल है तो कर ना, पहले डिवाइड करो फिर प्लस वन करो, क्योंकि टू से डिविजिबल है तो कर ना, तो टू से डिवाइड कर फिर प्लस वन कर। लेकिन अगर एन का वैल्यू ऑड है मतलब वो टू से डिविजिबल नहीं है, तो पहले प्लस वन कर फिर डिवाइड बाई टू कर। <laughs> समझ गए? अगर इवन है तो टू से डिविजिबल है तो पहले डिवाइड करो फिर प्लस वन करो, इसमें पहले प्लस वन करो एन में फिर डिवाइड बाई टू करो, और अगर ये आ गया तो अगला वाला तो आ ही जाएगा, इसमें प्लस वन करना होता है, तो अगला वाला याद भी करने की जरूरत नहीं है। याद करने का तरीका समझ में आ गया। जैसे यहाँ पे पावर फोर है, तो अगर पावर फोर है मतलब इवन है, इसको पहले डिवाइड बाई टू करेंगे फिर तो मिडिल टर्म जो आएगा वो थर्ड टर्म आएगा, ठीक है। तो इस वाले में जो मिडिल टर्म आएगा that will be third term, बाद में निकालेंगे। इसमें बताओ, इसमें आएगा two by two plus one, तो मतलब सेकेंड टर्म आएगा जो मिडिल टर्म होगा। और इसमें पावर सिक्स है तो अगेन इवन ही है, सब इवन है। अगर सारे इवन है तो पहले टू से डिवाइड करेंगे, इसमें फोर्थ टर्म होगा वो मिडिल टर्म होगा, ठीक है। Fourth term is the middle term. अब निकालो इसका थर्ड टर्म निकालो। थर्ड टर्म कैसे निकालेंगे? थर्ड टर्म निकालना तो आर का वैल्यू टू, आर का वैल्यू टू पुट करेंगे, वन बाई रूट सिक्स, इसकी जो पावर है वो इन दोनों का डिफरेंस, और बीटा एक्स इसकी जो पावर है वो कितनी आएगी, वो बेसिकली आएगी ये टू, ठीक है। तो ये आ गया। और अपने को कोएफिशिएंट चाहिए, तो सिंस कोएफिशिएंट चाहिए तो वेरिएबल को हटा सकते हो, we just need the coefficient. अब इसमें टी टू निकालो, तो टी टू के लिए आर का वैल्यू लेना पड़ेगा वन, वन की पावर कुछ भी करो वन ही आएगा, है ना, वन की पावर वन आएगा, इन दोनों का डिफरेंस, और minus three beta x. Again x लेने की जरूरत नहीं है क्योंकि वो तो वेरिएबल है, आपको खाली कोएफिशिएंट चाहिए, हटा दो, और इसकी पावर भी आएगा वन, ठीक है। फिर इसमें इसमें एन का वैल्यू सिक्स है तो सिक्स सी थ्री, आर का वैल्यू थ्री लेना पड़ेगा, अगेन वन की पावर इन दोनों का डिफरेंस और माइनस बीटा बाई टू, इसकी पावर थ्री, ठीक है। तो ये तीनों आ गए, तीनों कैलकुलेट कर लो आप, इन तीनों को सिंप्लीफाई कर लो, कैलकुलेट कर लो। फोर सी टू और सिक्स ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, मतलब ये बीटा स्क्वायर आएगा, आप सिंप्लीफाई खुद से कर लेना। ओके, इसका वैल्यू आप निकालोगे तो टू इंटू ये माइनस सिक्स बीटा आ रहा है, ठीक है, और इसका वैल्यू कितना होता है, इसका वैल्यू होता है ट्वेंटी, ट्वेंटी बाई एट, तो minus five by two beta cube ये आ रहा है, देखो इसका वैल्यू, ठीक है। अब ये तीनों एपी में है, ये तीनों जो है ना वो एपी में गिवन है, तो अपने को गिवन है कि बीटा स्क्वायर, अगला वाला है माइनस सिक्स बीटा और अगला वाला है minus five beta cube divided by two, ये तीनों एपी में है। अगर तीन नंबर एपी में होते हैं तो two times the middle term है ना, इसका double, this is equal to first term plus last term, ये कर लो। तो यहां से बीटा को कैंसिल कर दो, ओके, बीटा को कैंसिल करेंगे तो ये आ रहा है। अब ये क्वाड्रेटिक आ गया ना, क्वाड्रेटिक को सॉल्व करके बीटा निकाल लो, तो minus twenty four this is equal to two beta minus five beta square, तो ultimately five beta square minus two beta minus twenty four, तो ये स्प्लिट हो जाएगा ट्वेल्व और टेन में, ठीक है, मिडिल टर्म स्प्लिट होगा ट्वेल्व और टेन, तो यहाँ से बीटा कितना आएगा, तो ये आ जाएगा बीटा प्लस टू और फाइव बीटा माइनस ट्वेल्व। बीटा की दो वैल्यू आ रही है, एक माइनस टू और एक ट्वेल्व बाई फाइव, ठीक है, ये दो वैल्यू आई, बीटा की दो वैल्यू आ रही है क्या, अरे बोलो, दो वैल्यू आ रही है क्या बीटा की। अब क्वेश्चन में बोला है कि beta is greater than zero, तो ये रिजेक्ट, ये एक्सेप्ट, तो बीटा का वैल्यू एक्चुअली कितना है, बीटा का वैल्यू है twelve by five, if d is the common difference, तो कॉमन डिफरेंस होता है second term minus first term, तो डी निकालो, तो डी क्या होता है, डी होता है T two second term minus first term, ये होता है। और बीटा का वैल्यू आई गया है तो सब्सटीट्यूट कर दो, कॉमन डिफरेंस आ जाएगा। तो यहां से पहले एक काम करो, बीटा ले लो common, minus six minus beta, और बीटा है ट्वेल्व बाई फाइव, और इधर भी पुट कर दो ट्वेल्व बाई फाइव, ठीक है। सो दिस, एक काम करो ना, पुट मत करो, अपने को क्या चाहिए, अपने को बेसिकली चाहिए डी बाई बीटा स्क्वायर चाहिए ना, जो चाहिए वही निकालते हैं सीधा सीधा, तो ये सब कैलकुलेशन में नहीं फंसते। एक काम करो, अपने को क्या चाहिए, अपने को चाहिए डी बाई बीटा स्क्वायर, तो सीधा एक काम करो बीटा स्क्वायर से डिवाइड कर दो, बीटा स्क्वायर से डिवाइड करेंगे तो ये आएगा, है ना। जो चाहिए उस पर फोकस करते हैं भाई, अपने को ये चाहिए, डी अपॉन ये चाहिए। अगर इसका वैल्यू आ गया तो सब्सटीट्यूट कर देंगे ना हम। तो ये निकालते हैं डी बाई बीटा स्क्वायर, ये आएगा माइनस सिक्स, बीटा का वैल्यू है ट्वेल्व बाई फाइव और माइनस वन, तो कितना आएगा डी बाई बीटा स्क्वायर, ये बता दो। तो ये आ जाएगा माइनस सेवन बाई टू आ रहा है, ये टू को भी इधर ले आओ तो two D by beta square ये माइनस सेवन आ रहा है, ठीक है। तो इसका वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो यहाँ पे, तो बेसिकली आंसर आएगा फिफ्टी माइनस और माइनस सेवन, ओके। तो fifty seven is the answer, final answer fifty seven. मतलब ये सब कैलकुलेशन है, आपको मिडिल टर्म वाला कॉन्सेप्ट समझ में आएगी नहीं। मिडिल टर्म कैसे निकाला, मिडिल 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 टर्म निकाल लिया और फिर वो तीनों एपी में है। Fifty seven is the final answer for this question. बाकी सब आसान है, मिडिल टर्म आप समझ लो बस। अगर n का वैल्यू इवन है मतलब वो टू से डिविजिबल है तो करना, ये है मेथड, ठीक है। तो पहले टू से डिवाइड कर फिर प्लस वन कर, और उसमें टू से डिविजिबल नहीं होगा तो पहले प्लस वन करो फिर डिवाइड बाई टू करो। यस, अब ऑड वाला क्वेश्चन, जैसे ऑड वाले में आप ये समझ लो कि अगर मैं आपको बोलूंगा x प्लस वाई, इसमें बताओ चलो x प्लस वाई की पावर है वन जीरो वन, इसका मिडिल टर्म क्या क्या आएगा बताओ, what will be the middle term. अगर पावर है वन जीरो वन तो पहले प्लस वन करना पड़ेगा और फिर डिवाइड बाई टू करना पड़ेगा, मतलब ये one zero two divided by two fifty one आएगा ना, तो एक आएगा फिफ्टी फर्स्ट टर्म, तो अगला वाला तो आ ही जाता ना ऑटोमेटिकली फिफ्टी सेकेंड नेक्स्ट। तो नेक्स्ट वाले के लिए फॉर्मूला यूज करने की जरूरत नहीं है, ये मैं आपको समझा रहा हूँ, बस पहला वाला निकाल लिया करो और अगला वाला जो अगला होगा वही। तो fifty first term and fifty second term both are middle term, दोनों ही मिडिल टर्म है, ठीक है। क्लियर क्लियर क्लियर, ओके। फिर आगे बढ़ते हैं, अब बात करते हैं आ, अच्छा ये ये भी काफी लोगों को कंफ्यूजन होता है कि सर बाइनोमियल कोएफिशिएंट क्या है, कोएफिशिएंट क्या है और टर्म क्या है, ये तीनों अलग अलग होते हैं। बाइनोमियल को जैसे फॉर एग्जांपल ये एक्सपेंशन है, इसका जनरल टर्म लिखो आप, इसका जनरल टर्म क्या आएगा, N C R A X की पावर एन माइनस आर और बी वाई की पावर बी वाई की पावर आर. यहाँ पे जो ए और बी है वो कांस्टेंट है, एक्स और वाई वेरिएबल है, ठीक है। तो ए की पावर आ गया एन माइनस आर, बी की पावर आ गया आर, एक्स की पावर है एन माइनस आर, वाई की पावर है आर, ये वेरिएबल है, ये कांस्टेंट है। तो ये जो एनसीआर वाला टर्म होता है ना, इसको हम बोलते हैं binomial coefficient. This is binomial coefficient NCR. ये जो पूरा आ गया इसको हम बोलते हैं कोएफिशिएंट, मतलब ये भी तो कांस्टेंट है, ये कांस्टेंट कांस्टेंट, ये बाइनोमियल कोएफिशिएंट, ये पूरा ये वेरिएबल है ना, वेरिएबल का कोएफिशिएंट, इस पूरे को हम बोलते हैं कोएफिशिएंट।
ठीक है, इसको बोलते हैं कोएफिशिएंट। और उसमें अगर वेरिएबल को भी इंक्लूड कर लिया तो ये जो पूरा है इसको हम बोलते हैं टर्म। तो समझ में आ गया? कभी कभी आपको बोलते हैं कि रेशियो ऑफ टू टर्म्स, तो फिर उसमें वेरिएबल भी लेने हैं। कभी कभी बोलते हैं रेशियो ऑफ बाइनोमियल कोएफिशिएंट, तो खाली एनसीआर से मतलब है आपको, इससे भी मतलब नहीं है। और कभी कभी बोलते हैं रेशियो ऑफ द कोएफिशिएंट, तो coefficient is including the constants, तो फिर कांस्टेंट से मतलब है। तो ध्यान मतलब ध्यान रखना कि क्या पूछा है, बाइनोमियल कोएफिशिएंट पूछा है कि खाली कोएफिशिएंट पूछा है कि टर्म पूछा है पूरा का पूरा, तो जो भी पूछा है उसके अकॉर्डिंग आपको लेना है। और कभी कभी पूछते भी नहीं है, बस रेशियो दे देंगे कि ratio of two terms, ratio of two coefficients, ratio of the binomial coefficient. हमने वो जो कॉन्जिक्यूटिव वाला क्वेश्चन किया था उसमें रेशियो ऑफ बाइनोमियल कोएफिशिएंट आपको गिवन था, बाइनोमियल कोएफिशिएंट का रेशियो गिवन था। कल को कोएफिशिएंट का रेशियो दे देंगे तो इट विल चेंज, तो थोड़ा ध्यान से, है ना। यस, सब अलग अलग है, तो लैंग्वेज बहुत इंपॉर्टेंट है। आगे बढ़ते हैं, एक और टॉपिक होता है, ये ये भी बहुत सिंपल है। आप सिंपल मुझे ये बताओ, ग्रेटेस्ट बाइनोमियल कोएफिशिएंट कौन सा होगा? जैसे अगर मैं x प्लस वाई की पावर फोर की बात करता हूं तो इसके कोएफिशिएंट्स क्या क्या आते हैं? इसके कोएफिशिएंट आते हैं, बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स क्या क्या आते हैं? ये फोर सी जीरो आता है, फोर सी वन आएगा, फोर सी टू आएगा, फोर सी थ्री आएगा और फोर सी फोर आएगा। सही बात है। अब इसमें से ग्रेटेस्ट कौन सा वाला है? इसका वैल्यू तो वन होता है, इसका वैल्यू भी वन होता है, इसका वैल्यू फोर है, इसका वैल्यू भी फोर है, इसका वैल्यू सिक्स, तो ग्रेटेस्ट यही हुआ ना। तो जो भी मिडिल टर्म होगा क्या उसी का बाइनोमियल कोएफिशिएंट ग्रेटेस्ट होता है? तो घुमा फिरा के एक ही बात है, जो भी मिडिल टर्म होगा उसी का बाइनोमियल कोएफिशिएंट ग्रेटेस्ट होता है। क्लियर? जो भी मिडिल टर्म होता है उसी का बाइनोमियल, मिडिल टर्म का बाइनोमियल कोएफिशिएंट ग्रेटेस्ट होता है। तो अगर मैं जैसे फॉर एग्जांपल ऐसा क्वेश्चन पूछूंगा कि इधर है twelve C K, okay, so tell me the value of K for which this will be maximum, ये ग्रेटेस्ट हो जाए, है ना, ये मैक्सिमम कब होगा? तो अगर यहाँ पे n का, इसमें भी दो केस आएंगे ना मिडिल टर्म के जैसे ही है, तो अगर n का वैल्यू इवन है तो आपको k का वैल्यू क्या लेना है? तो आपको k का वैल्यू लेना है सीधा सीधा n बाई टू, ये लेना है। और अगर अगर n का वैल्यू ऑड है, इफ n इज ऑड, तो फिर k का वैल्यू आपको लेना पड़ेगा या तो n minus one by two या फिर n plus one by two, दो में से कोई भी एक ले सकते हो। तो ये आपको याद रखना है। जैसे इसमें आप आंसर बताओ, अगर ट्वेल्व सी के है तो ट्वेल्व सी सिक्स, यही तो मैक्सिमम होगा ना, n बाई टू, इधर जो भी है उसका हाफ, अबे ऊपर जो भी है, अगर इवन है तो उसका ट्वेल्व सी सिक्स ही तो आएगा, मिडल मिडल टर्म यही आएगा ना, ट्वेल्व सी सिक्स। आप लिख के देख लो अगर आपको यकीन नहीं हो रहा तो, twelve C zero, twelve C one, twelve C two, twelve C five आएगा, ट्वेल्व सी सिक्स आएगा, फिर ट्वेल्व सी सेवन आएगा, फिर लास्ट में ट्वेल्व सी ट्वेल्व आएगा। तो यही है ना मिडल टर्म, है ना। आप देखो छः इधर है और छः इधर है, दोनों तरफ छः छः है। यस, ये total thirteen terms are there, इधर छः इधर छः, बीच वाला जो है वो ट्वेल्व सी सिक्स आएगा, ठीक है। ये तो तब आएगा जब n का वैल्यू इवन है। अगर n का वैल्यू ऑड हो गया तो, अगर मैं आपको बोलूं सेवन सी के, इसमें बताओ, अगर मैंने इसको हटा के, है ना, ये ट्वेल्व को हटा के सेवन कर दिया, अब बताओ अब मैक्सिमम कब होगा, दिस इज सेवन। तो उसमें आपको करना पड़ेगा n minus one by two ले लो या n plus one by two ले लो, मतलब seven minus one by two ले लो या फिर k का वैल्यू, ठीक है, या फिर seven plus one by two ले लो, दोनों में से कोई भी एक ले लो, आंसर आपका सेम ही आएगा। तो ये कितना है, ये थ्री है और ये अगर आप करोगे तो ये फोर है, है ना। तो k का वैल्यू आप या तो थ्री ले सकते हो या फोर ले सकते हो, ये दोनों बराबर ही होंगे ना हमेशा भाई, थ्री लो फोर लो एक ही बात है, you can take any one. जो मिडिल टर्म वो दोनों सेम ही होंगे। आपने वैसे भी देखा ना बीच में जैसे टेन टेन आता है, यस हमने वो किया था ना one five ten ten five one, तो दोनों बराबर ही आएंगे बीच वाले, ठीक है, ये दोनों बराबर है, तो कोई भी एक ले लो, either you can take three और यू कैन टेक फोर। तो सिंपल एक और क्वेश्चन करो, अगर ऐसा लिखा है नाइनटीन सी के, तो बताओ के का वैल्यू कितना। अब ऑड है तो nineteen minus one by two कर सकते हो या फिर nineteen plus one by two आप कर सकते हो। So either you can take k equal to nine और you can take k equal to ten, बात बराबर ही है, इसका वैल्यू निकालो या इसका वैल्यू निकालो, दोनों इक्वल ही है, तो दोनों ही ग्रेटेस्ट है, ये भी ग्रेटेस्ट ये भी ग्रेटेस्ट, दोनों ही महान है, कोई ज्यादा महान नहीं है, ठीक है, दोनों इक्वली महान है। ये दोनों के बीच में कंपटीशन होगा, दोनों जीतेंगे, <laughs> दोनों ग्रेटेस्ट है, ठीक है, both are greatest, both are same only basically. अब जैसे क्वेश्चन आया था JEE मेन में, है ना, दो, दो हजार बीस का सवाल है ये, तो इसमें basically A B C are the greatest value of this, this and this. तो A is the greatest value of nineteen C P, तो P कितना लेना चाहिए, नाइनटीन सी पी, तो P का वैल्यू होगा या तो nineteen minus one by two ले लो या nineteen plus one by two ले लो, कोई भी एक ले लो। तो मैं नाइन ले लेता हूँ, ठीक है, नाइनटीन सी नाइन, ये आ गया ए का वैल्यू। सिमिलरली बी का वैल्यू कितना आएगा, तो यहाँ पे ट्वेंटी सी टेन आएगा, है ना, इसका हाफ होता है, अगर बेसिकली इवन है तो ट्वेंटी बाई टू आ जाएगा सीधा सीधा, ठीक है ना। और सी का वैल्यू कितना आएगा, ट्वेंटी वन सी आर लिखा हुआ, तो आर का वैल्यू कितना लेना चाहिए, तो अगेन ऑड है तो twenty one minus one by two करो या फिर twenty one plus one by two करो, है ना, प्लस वन बाई टू।
तो ये कितना आएगा, ये टेन आएगा या इलेवन आएगा, तो टेन या इलेवन में से कोई भी एक ले लो, इलेवन ले लेता हूं मैं, you can take any one, twenty one C ten करो या ट्वेंटी वन सी इलेवन करो, एक ही बात है। और इनका रेशियो निकालना, देखो हर एक ऑप्शन में क्या है रेशियो, तो आपको चाहिए A is to B is to C, तो ए का वैल्यू है नाइनटीन सी नाइन, बी का वैल्यू है, इसको आप एक काम करो, इसमें आप वो फॉर्मूला लगा लो ना, ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, दोनों में एक एक कम, तो इधर इधर सेम आ गया ना, तो रेशियो निकालना आसान हो जाता है। और बेसिकली इसमें भी वही कर लो, ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे और दोनों में एक एक कम। अब इसमें फिर से लगा देना एक बार और, इसमें एक बार और लगाएंगे तो क्या आएगा ट्वेंटी बाई टेन, अगला आएगा ट्वेंटी बाई टेन और नाइनटीन सी नाइन। अब nineteen C nine, nineteen C nine, nineteen C nine cancel हो जाएगा तीनों में से। अब रेशियो कितना है, तो इधर वन बचा, इसको सिंप्लीफाई करोगे तो ये टू है और इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो ये फोर्टी टू बाई इलेवन है। तो इस पूरे को मल्टीप्लाई कर दो इलेवन के साथ ताकि सिंप्लीफाई हो जाए। तो सिंप्लीफाई करने के बाद eleven is to twenty two is to forty two, ये आएगा रेशियो, ठीक है, तीनों का रेशियो। तो तीनों का रेशियो निकालेंगे तो इलेवन ट्वेंटी टू फोर्टी टू, तो सब कुछ कैंसिल आपको करना पड़ेगा, प्रॉपर्टी यूज कर लो और कुछ नहीं है, सिंपल। ये समझ में आया, ऊपर नीचे आगे पीछे कैंसिल करके रेशियो निकाल दोगे। Maximum greatest binomial coefficient, greatest value कौन सा होता है, मिडिल टर्म का। क्लियर। तो ये अभी अभी हमने जो पढ़ा that is greatest binomial coefficient. Binomial coefficient को हम ग्रेटेस्ट कर रहे हैं, ठीक है, ये क्लियर है ना, मिक्स मत करना। और अगला जो हम पढ़ने जा रहे हैं that is numerically greatest term, तो ये टर्म को ग्रेटेस्ट करेंगे, है ना, न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म, या कभी कभी क्वेश्चन में खाली ग्रेटेस्ट टर्म भी बोलते हैं, एक ही बात है, ग्रेटेस्ट टर्म मतलब वही न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म, ठीक है। तो ग्रेटेस्ट टर्म का जो कॉन्सेप्ट होता है वो कैसे निकालेंगे, तो मान लो एक बाइनोमियल एक्सपेंशन है, उसमें बहुत सारे टर्म्स है, आपको ये फिगर आउट करना है कि ग्रेटेस्ट टर्म, अब टर्म के अंदर बाइनोमियल कोएफिशिएंट भी होता है, कॉन्स्टेंट्स भी होते हैं, वेरिएबल्स भी होता है, सब कुछ होता है, तो सबको लेके अगर चले तो कौन सा ग्रेटेस्ट होगा, तो उसमें ग्रेटेस्ट कोई सा भी हो सकता है, फर्स्ट वाला भी ग्रेटेस्ट हो सकता है, लास्ट वाला भी हो सकता है, बीच में कहीं भी हो सकता है। तो वो निकालने का एक फिक्स मेथड है, न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म निकालने का सिंपल सा और फिक्स मेथड है। देखो मैं आपको मेथड बता देता हूं। Step number one, step number one ये होता है कि आप m का वैल्यू निकालो। अब ये m क्या है, तो m है n प्लस वन और वन प्लस जो भी एक्सपेंड, जैसे इसका एक्सपेंशन है तो फर्स्ट टर्म इधर आएगा, फर्स्ट टर्म, ये फर्स्ट टर्म है, डिवाइडेड बाय सेकेंड टर्म, है ना, नीचे आएगा सेकेंड टर्म, इसका मॉड, ठीक है। तो हमेशा ये आप याद ऐसे करो, A X by B Y याद मत करो, आप याद करो n plus one, one plus mod of first term divided by second term. तो यहां से एम का वैल्यू निकाल लो, तो स्टेप नंबर वन आपका कंप्लीट हो गया। और step number two, step number two ये होता है कि जो आर है, आर का वैल्यू हमेशा एम और एम माइनस वन के बीच में ही होता है। तो यहां से आपको आर का वैल्यू, आर का इंटीग्रल वैल्यू आप ले लो, जो भी इंटीजर आएगा वो ले लो, तो यहां से आर का वैल्यू आ जाएगा। लेट से कि आपका आर का वैल्यू सेवन आया, तो कौन सा टर्म न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट होगा, एथ वाला। आर का जो भी वैल्यू होता है उससे प्लस वन होता है ना टर्म। आर का वैल्यू सेवन आया तो eighth term will be numerically greatest. अगर आर का वैल्यू टेन आया तो eleventh term will be numerically greatest. अगर आर का वैल्यू फोर आया तो fifth term will be the numerically greatest term. तो ये दो स्टेप का मेथड है, ठीक है। अब इसका डेरिवेशन और इन सब में मत जाना, है ना, इसका नो प्रूफ रिक्वायर्ड, आपको सीधा ये मेथड फॉलो करना है, आपका न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म आ जाएगा, क्योंकि डेरिवेशन और वो सब काम का है नहीं, मैं बताऊंगा आधा घंटा वेस्ट करेंगे, अल्टीमेटली एग्जाम में आएगा नहीं। तो जो एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से इंपॉर्टेंट है वही करते हैं। जैसे आप क्वेश्चन ट्राई करो, चलो क्वेश्चन आपके बनने चाहिए, तो डेरिवेशन में नहीं जा रहे, ठीक है, सीधा सीधा क्वेश्चन पे आ जाओ। इसका एक्सपेंशन गिवन है, एक्स का वैल्यू गिवन है, आपको ग्रेटेस्ट टर्म निकालना है। तो step number one, step number one, m का वैल्यू निकालेंगे, which is n plus one, one plus mod of the first term divided by second term, ठीक है। अब एन का वैल्यू कितना है, eleven, eleven plus one divided by one plus first term कितना है सेवन, सेकेंड टर्म है माइनस फाइव एक्स, और एक्स का वैल्यू भी पुट कर दो टू बाई थ्री, ठीक है। तो टू बाई थ्री, थ्री ऊपर जाएगा इसका मॉड, तो ये कितना आएगा, इसको कैलकुलेट करेंगे तो ऊपर वाला जो है वो ट्वेल्व है और नीचे वाला जो है वो है वन प्लस टू पॉइंट वन आ गया ये, ठीक है। तो ट्वेल्व अपॉन थ्री पॉइंट वन आ गया, तो बेसिकली ये फोर से थोड़ा कम होगा ना, थ्री पॉइंट नाइन नाइन टाइप का होगा, यस और नो अप्रोक्सीमेटली, है ना। ट्वेल्व को डिवाइड करेंगे थ्री पॉइंट वन से तो फोर से थोड़ा कम आएगा, थ्री पॉइंट नाइन नाइन टाइप का आएगा। स्टेप नंबर टू क्या होता है कि आर का जो वैल्यू है वो एम माइनस वन और एम के बीच में ही रहेगा, तो एम माइनस वन हो जाएगा टू पॉइंट नाइन नाइन और ये है थ्री पॉइंट नाइन नाइन। तो बताओ आर का वैल्यू कितना, यहां से आप बता दो आर का वैल्यू थ्री आएगा फिर, है ना, एक ही तो इंटीजर है इन दोनों के बीच में, एक ही मतलब कौन सा टर्म होगा जो ग्रेटेस्ट टर्म होगा, ग्रेटेस्ट टर्म होगा फोर्थ टर्म। तो बस अब इसमें से आप फोर्थ टर्म निकाल लोगे तो आंसर आ गया, है ना। फोर्थ टर्म निकाल लोगे क्या, फोर्थ टर्म निकाल के बता दो उनको, उनको अपना आंसर मिल गया, ठीक है, clear. Fourth term will be the numerically greatest term, easy. अब देखो एक और क्वेश्चन ट्राई करो, ये वाला सवाल है, इसमें अगेन एक्सपेंशन गिवन है, ठीक है, एक्सपेंशन गिवन है, एक्स का वैल्यू गिवन है, न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म पूछा है, तो न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट टर्म कैसे निकालेंगे, तो इसमें basically again step number one, m का वैल्यू निकालेंगे, वो होता है n plus one upon one plus first term divided by second term, x का वैल्यू है वन बाई फाइव और इस पूरे का मॉड भी होता है तो सिक्सटीन और नीचे आ गया फोर, ठीक है, तो इसका वैल्यू आ गया फोर। अगर इसका वैल्यू फोर आ गया तो जो आर होता है वो m माइनस वन और m के बीच में होता है, तो m का वैल्यू फोर है तो ये थ्री से लेके फोर तक होगा, तो r की कितनी वैल्यू आएगी, r की दो वैल्यू आएगी, कोई दिक्कत नहीं है, r का वैल्यू थ्री भी है और फोर भी है, इसका मतलब फोर्थ टर्म भी न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट है एंड फिफ्थ टर्म भी न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट है। एक्चुअली अगर आप ये दोनों निकालोगे ना, दोनों बराबर ही आएंगे, है ना, ये दोनों बराबर ही आएंगे, ये निकाल लो या ये निकाल लो, कोई भी एक निकाल लो, बोथ विल बी इक्वल, क्योंकि दोनों ग्रेटेस्ट नहीं हो सकते ना। आप सोचो दोनों ग्रेटेस्ट कब हो सकते हैं, एक सोसाइटी है, उस सोसाइटी के अंदर ये भी रिच है, ये भी रिच है, दोनों अमीर है और दोनों इक्वली अमीर है, तभी पॉसिबल है ना भाई। एक एक की वेल्थ है मान लो 400 करोड़ समथिंग, तो दूसरा वाला भी 400 करोड़ पे होगा, तभी तो दोनों ग्रेटेस्ट हो पाएंगे। अगर एक, एक, एक 400 करोड़ है और दूसरा वाला जो है वो 399 करोड़ है, तो फिर 400 वाला ही होगा ना ग्रेटेस्ट। तो अगर हम ये बोल रहे हैं कि यार ये दोनों ग्रेटेस्ट है, मतलब दोनों को इक्वल होना पड़ेगा। तो इस तरह के केसेस में आपको ज्यादा टेंशन नहीं लेना है। आर की दो वैल्यू आ रही है तो दोनों न्यूमेरिक, ये भी न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट है, ये भी न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट है, आप दोनों में से कोई भी एक निकाल लो, दूसरे का वैल्यू भी वही होगा, सेम टू सेम, दूसरा निकालने की जरूरत नहीं है, टाइम वेस्ट मत करना, बोथ विल बी इक्वल, कोई भी एक निकाल लो। आप एक्चुअली निकाल के चेक भी कर लेना, है ना, होमवर्क में टी फोर निकालो, टी फाइव निकालो, सेम आएगा, एक्स का वैल्यू पुट कर देना वन बाई फाइव, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं। अच्छा इसमें कभी कभी ना, जैसे यहां पे तो x का वैल्यू गिवन है, कभी कभी क्वेश्चन में क्या करेंगे, instead of asking numerically greatest term they will ask numerically greatest coefficient. तो अगर न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट कोएफिशिएंट पूछा है, इसका मतलब आपको ऑटोमेटिकली समझना है कि x का वैल्यू वन है। तो या तो x का वैल्यू स्पेसिफाइड होगा सवाल में, और अगर स्पेसिफाइड नहीं है मतलब आपको न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट कोएफिशिएंट पूछा होगा, फिर तो आपको खुद से समझना है कि भाई हाँ x का वैल्यू वन या तो स्पेसिफाइड होगा या फिर आप x का वैल्यू वन पुट कर देना, ठीक है। अगर गिवन नहीं है तो फिर न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट कोएफिशिएंट पूछेंगे, तो वो उसमें ऑटोमेटिक होता है कि x का वैल्यू वन पुट करो, क्योंकि आपको कोएफिशिएंट चाहिए ना, आपको वेरिएबल नहीं चाहिए, तो x का वैल्यू वन पुट कर दोगे x गायब हो जाएगा ऑटोमेटिकली, ठीक है ना। तो x का वैल्यू वन ले लिया करो अगर न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट कोएफिशिएंट पूछा है तो। फाइन, चलो आगे बढ़ते हैं, एक क्वेश्चन करते हैं। ये वाला सवाल आया था JEE मेन 2022 में, इसका एक्सपेंशन है, है ना, in the increasing powers of six x. ये इंक्रीजिंग पावर ही होता है, जो सेकंड टर्म होता है वो y होता है ना, तो y की पावर इंक्रीज करती है, आपको पता ही है, x की पावर डिक्रीज करती है, मतलब इसका एक्सपेंशन है। उसके एक्सपेंशन में x equal to three by two given है, और ये बोला है कि ninth term is the ninth term, ninth term of the binomial expansion is the greatest. Okay, तो नाइन्थ, इसका जो नाइन्थ टर्म है ना, है ना, ओहो इधर, हाँ इधर कर लेंगे, चलो ठीक है। तो ninth term, ninth term is the numerically greatest term, ये आपको क्वेश्चन में बोला है। अगर नाइन्थ टर्म ग्रेटेस्ट है मतलब आर का वैल्यू, ये रिवर्स क्वेश्चन है, ठीक है, इसमें आपको आंसर गिवन है और क्वेश्चन पूछा है, <laughs> ठीक है, मतलब उल्टा सवाल हो गया ना। अभी तक हमने जो सवाल करे उसमें क्या था, उसमें हम बताते थे कि यार fourth term is the greatest, है ना, या फिर ये ग्रेटेस्ट है। अब उल्टा हो गया, ग्रेटेस्ट वाला टर्म आपको गिवन है, आपको एन का वैल्यू निकालना है। तो इसमें बोला है कि ninth term in the expansion of this is greatest, x का वैल्यू भी स्पेसिफाइड है। तो एक काम करते हैं, यहाँ पे एक्सपेंशन लिख लेते हैं, थ्री प्लस सिक्स एक्स की पावर एन, इसका एक्सपेंशन है, एक्स का वैल्यू थ्री बाई टू है, और नाइन्थ टर्म अगर न्यूमेरिक, न्यूमेरिकली ग्रेटेस्ट है मतलब आर का वैल्यू एट होगा। अब आप वही अपना स्टेप बाय स्टेप करो। Step number one, step number one होता है एम का वैल्यू, तो एम का वैल्यू आएगा n plus one, one plus first term है थ्री और सिक्स एक्स, एक्स का वैल्यू है थ्री बाई टू, तो यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो, इसको सॉल्व कर लो, एन प्लस वन, ये सिक्स और सिक्स कैंसिल हो जाएगा, ये सिक्स ये सिक्स कैंसिल, तो अल्टीमेटली ये आ जाएगा फोर बाई थ्री, तो फोर और इधर थ्री, ये आ गया, ठीक है, ये m का वैल्यू आ गया। स्टेप नंबर टू क्या होता है, स्टेप नंबर टू होता है कि m माइनस वन और m के बीच में होगा r, तो सारी वैल्यू सब्सटीट्यूट कर दो। m का वैल्यू ये है, ठीक है, this is the value of m, m minus one, और आर का वैल्यू क्वेश्चन में गिवन है eight, this is given eight, और इधर से आ जाएगा three into n plus one divided by four. ठीक है, तो अब ये इनइक्वालिटी सॉल्व करनी पड़ेगी, एक बार ये वाली सॉल्व कर लो और एक बार ये वाली सॉल्व कर लो, तो वहां से एन का वैल्यू आ जाएगा। तो पहले ये वाली इनइक्वालिटी सॉल्व करते हैं, three into n plus one divided by four, ये वन को इधर भेजेंगे, less than equal to nine आ रहा है, तो n plus one less than equal to twelve आ जाएगा, तो एन आ गया less than equal to eleven, ये आ गया। ठीक है, अब ये ये वाली इनइक्वालिटी सॉल्व कर लो, तो eight into four, eight into four divided by three, this is less than equal to n plus one, तो ये आएगा थर्टी टू बाई थ्री, मतलब टेन पॉइंट समथिंग आएगा, ten point something minus one, तो यहां से आ गया n is greater than equal to nine point something आ जाएगा। ठीक है, तो n का जो वैल्यू है वो greater than equal to nine point something है और इलेवन से कम है, तो n की दो वैल्यू पॉसिबल है, या तो n का वैल्यू टेन होगा या इलेवन होगा। लेकिन आपको क्वेश्चन में बोला है कि लीस्ट वैल्यू लेना है, right, least value of n is n naught, तो लीस्ट कौन सा है इनमें से, लीस्ट है टेन, तो दिस इज एन नॉट. ये समझ में आया? क्वेश्चन में यही तो बोला है कि जो भी लीस्ट है दैट इज एन नॉट, तो आप लीस्ट वाले ले लो, दो वैल्यू आ रही है। समझ में आया कि नहीं? कुछ नहीं, फॉर्मूला ही तो लगाया, इनइक्वालिटी सॉल्व करी, तो एन का वैल्यू, दो वैल्यू आ रही है, दो में से आपको लीस्ट वाली लेनी थी, तो लीस्ट, तो ये इसका वैल्यू आ गया टेन। अब उसके बाद बोल रहा है कि if k is the ratio of the coefficient of x की पावर, तो मतलब बेसिकली एन का वैल्यू आ गया ना, एन का वैल्यू कितना आ गया हमारा, जो एन है उसका वैल्यू टेन आ गया। तो अब इसमें आपको बोल रहा है कि जो k है that is the coefficient of x की power six divided by ratio है वो, ठीक है, divided by coefficient of x की पावर थ्री। तो आप x की पावर सिक्स का कोएफिशिएंट निकाल लो इसमें से, इसमें से x की पावर सिक्स, तो टेन सी सिक्स, पहला वाला जो टर्म है वो है थ्री और दूसरा वाला जो टर्म है वो है सिक्स। आपको खाली कोएफिशिएंट से मतलब है, x से मतलब नहीं है, है ना। तो इसकी पावर इन दोनों का डिफरेंस और यहाँ पे सिक्स आएगा, नीचे आपको x क्यूब का कोएफिशिएंट कितना आएगा, तो वो आएगा टेन सी थ्री, थ्री की पावर सेवन और सिक्स की पावर थ्री। ठीक है, तो ये k आ जाएगा, इसको सिंप्लीफाई कर लो, ten C six, ten C six को आप लिख दो टेन सी फोर कर दो। ऐसा करने से फायदा ये होगा कि वो अमीर गरीब बन गया, ये ऊपर अमीर है नीचे गरीब है, तो इसका वैल्यू कितना आ जाएगा, इसका वैल्यू आ जाएगा n minus r plus one by r, इसका वैल्यू तो ये आ गया, और थ्री की पावर थ्री आ जाएगा, सिक्स की पावर थ्री आ जाएगा, सिक्स की पावर थ्री, थ्री की पावर थ्री, तो अल्टीमेटली कितना आ रहा है ये आ रहा है सेवन बाई फोर और टू की पावर थ्री, तो ट्वेंटी एट आ रहा है, नहीं ट्वेंटी एट नहीं, फोर्टीन आ रहा है, फोर्टीन आ गया ना, सेवन इंटू टू फोर्टीन, तो के का वैल्यू आ गया। तो k plus n naught, final answer क्या है, के का value k plus n naught, तो ये फोर्टीन है और ये टेन है, तो ट्वेंटी फोर आ जाएगा बस, सिंपल। तो बाकी सब कैलकुलेशन है, आपको ये कॉन्सेप्ट समझ में आएगी नहीं, ये वाला जो आ, ये है ना, step number one, step number two, दो स्टेप, बाकी सब कैलकुलेशन। ये कोएफिशिएंट का रेशियो तो आप निकाल ही लोगे यार, ठीक है। एक बार एन का वैल्यू आ गया तो कोएफिशिएंट का रेशियो ही तो निकालना था, तो वो एक एक्स्ट्रा थोड़ा सा इन्होंने डाल दिया कैलकुलेशन इंक्रीज करने के लिए, ठीक है, और कुछ नहीं है इसमें। यस और नो, ये भी क्लियर है क्या? तो इजी, ये सब फॉर्मूलाज एकदम फटाफट लगने चाहिए आपके। अगर इसमें टाइम लग रहा है मतलब टाइम वेस्ट होगा एग्जाम में, तो कैलकुलेशन फास्ट, फॉर्मूला फटाफट, डेरिवेशन बिल्कुल काम के नहीं है, ठीक है। फॉर्मूला की प्रैक्टिस करो ना कि डेरिवेशन की। आगे बढ़ते हैं। अब ये एक टॉपिक ऐसा है जिसके ऊपर 2022 में भर भर के सवाल आए थे, ओके। अब ज़रूरी नहीं है कि 22 में आए तो 23 में भी आएंगे, 23 में कुछ और आ सकता है, बट 22 में बहुत सारे क्वेश्चन आए थे, 21 में भी थे बट थोड़े कम थे, बट 22 में तो मतलब स्पैम कर दिया इन्होंने <laughs> एकदम, जिसको बोलते हैं ना स्पैम करना, वही फाइंडिंग रिमाइंडर्स। इसका एक शॉर्टकट होता है, इसका एक एनवी स्टाइल होता है, वो आपको पता ही है। तो ये आता है कि नहीं आता है, कितने लोगों को आता है? I think जो ड्रॉपर्स होंगे उनको तो बहुत अच्छे से पढ़ाया था, है ना, तो जिनको आता है वेरी गुड, जिनको नहीं आता है थोड़ा सा मैं एक्सप्लेन करता हूँ, हालांकि इसके ऊपर एक डिटेल्ड वीडियो है, तो ये वीडियो आप देख लेना, है ना, अगर आपके पास थोड़ा सा बाद में टाइम होगा तो इसको डिटेल में देखना, बट अभी के लिए मैं आपको शॉर्ट में शॉर्टकट बताता हूँ, ठीक है, एकदम शॉर्ट में। तो जैसे मान लो ये क्वेश्चन आ जाए पहला वाला कि 51 की पावर 51 की पावर 25 को 13 से डिवाइड करना है, राइट, 13 से डिवाइड करना है, और फिर आपसे पूछेंगे कि रिमाइंडर निकालो, how to find out remainder in seconds, crack in seconds, है ना। इसका डिटेल वीडियो आप देख सकते हो बाद में, बट मेथड ये होता है, देखो 51 इंटू 51 ऐसा 25 बार है, अगर आप न्यूमरेटर को ध्यान से देखोगे तो ऐसा 25 बार है क्या, है ना। 51 की पावर 25 का क्या मतलब है, ऐसा 25 बार लिख दो, करेक्ट। अब एक कॉन्सेप्ट होता है नेगेटिव रिमाइंडर का, जैसे आप सिंपल क्या करो, आप 51 को 13 से डिवाइड कर लो, है ना, पूरे को डिवाइड मत करो, खाली 51 को 13 से डिवाइड करके बताओ। 51 को जब 13 से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर कितना आएगा, तो आप यहाँ पे ले लो फोर टाइम्स ले लो सीधा, 52 आएगा, रिमाइंडर नेगेटिव ले लिया करो, मतलब कोशिश करो कि जो भी रिमाइंडर आपका आए वो या तो प्लस वन माइनस वन, जितना छोटा आ सकता है उतना बेटर है। अब आप यहाँ पे रिमाइंडर ट्वेल्व लिखोगे तो उसका कोई पॉइंट नहीं है, तो नेगेटिव रिमाइंडर का कॉन्सेप्ट यूज कर लिया करो, है ना। फिफ्टी टू, फिफ्टी टू मतलब माइनस वन आ गया रिमाइंडर, करेक्ट। तो फिफ्टी वन को जब थर्टीन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर माइनस वन आएगा। सिमिलरली इस वाले फिफ्टी वन को थर्टीन से डिवाइड करेंगे फिर से माइनस वन आएगा, इस वाले को थर्टी, इंडिविजुअली डिवाइड कर लो तो इन सबका रिमाइंडर माइनस वन माइनस वन, तो ये माइनस वन इन सबको मल्टीप्लाई कर लो, इन सबको क्या करना होता है मल्टीप्लाई, तो ये कितनी बार आएगा minus one minus one minus one, ऐसा कितनी बार आएगा? ये जो minus one minus one minus one वाली कहानी है ये पच्चीस बार आएगी, माइनस वन आएगा पच्चीस बार, तो अल्टीमेटली इसका वैल्यू है माइनस वन। लेकिन अब आपको पता है कि फाइनल आंसर कभी नेगेटिव नहीं हो सकता, तो अगर कभी भी आपका आंसर नेगेटिव आ रहा है तो उसमें आपने किससे डिवाइड, आपने थर्टीन से डिवाइड किया ना, उसको प्लस कर दिया करो, तो फाइनली आपका जो आंसर होगा वो ट्वेल्व होगा। तो जब आप फिफ्टी वन की पावर ट्वेंटी फाइव को थर्टीन से डिवाइड करोगे आपका जो आंसर होगा वो ट्वेल्व आएगा। ये तो शॉर्टकट मेथड है, अगर आपको लॉन्ग कट चाहिए तो लॉन्ग कट भी मैं आपको बता सकता हूँ। लॉन्ग कट इसका सिंपल होता है, सिंपल इसलिए बोल रहा हूँ क्योंकि कभी करना मत, <laughs> ज़्यादा ही सिंपल है। फिफ्टी टू माइनस वन की पावर, ऐसा बाइनोमियल एक्सपेंशन लिख लिया करो ये, है ना। फिर इसका बाइनोमियल एक्सपेंशन लिखेंगे पूरा ऐसा, twenty five C zero into fifty two की पावर ट्वेंटी फाइव, है ना, minus twenty five C one fifty two की पावर ट्वेंटी फोर और प्लस, ऐसे करते करते पूरा बाइनोमियल एक्सपेंशन आपको लिखना पड़ेगा, ट्वेंटी फाइव सी ट्वेंटी फाइव और फिफ्टी टू की पावर ज़ीरो, ऐसा कुछ आ जाएगा, ठीक है ना। मतलब बाइनोमियल एक्सपेंशन लिखना पड़ेगा, फिर उसको थर्टीन से डिवाइड करना पड़ेगा, फिर आपको देखना पड़ेगा कि कौन कौन से टर्म्स है। तो मतलब बेसिकली बेकार मेथड है, मत करना, <laughs> ठीक है। It is not at all simple, बिल्कुल भी सिंपल नहीं है ये, तो ये फालतू मेथड मत करना। रिमाइंडर के लिए सीधा सीधा यार इंडिविजुअली डिवाइड कर करके रिमाइंडर निकाल लो, उन सबको मल्टीप्लाई कर दो। कॉन्सेप्ट समझ में आया? इंडिविजुअल नंबर्स को डिवाइड कर करके रिमाइंडर निकाल सकते हो, उनको मल्टीप्लाई कर सकते हो, that will be your final answer. Negative आया तो प्लस थर्टीन कर देना। अब जैसे ये है थर्टी नाइन की पावर फोर्टी टू, इसको करना थर्टी नाइन की power forty two divided by ten, तो क्या आंसर आएगा? ये आएगा ना thirty nine thirty nine thirty nine, ऐसा फोर्टी टू टाइम्स है।
ये डिवाइडेड बाई टेन, तो थर्टी नाइन को टेन से डिवाइड कर दो, बस थर्टी नाइन को डिवाइड कर दो टेन से, तो फोर्टी होता है ना उसमें। अगेन क्वोशंट से भी कोई मतलब, इससे कोई मतलब है नहीं, रिमाइंडर से मतलब है, माइनस वन आ रहा है तो हर एक बार minus one minus one minus one ऐसा आएगा, है ना। तो ये माइनस वन कितनी बार आएगा, माइनस वन आएगा फोर्टी टू टाइम्स, जिसका वैल्यू वन होता है, तो बस वन इज द आंसर। तो इसका जो फाइनल आंसर है दैट इज वन। अरे चमका, मेरे ख्याल से चमक गया होगा, राइट। और आगे बढ़ते हैं, अब क्वेश्चन पे आ जाओ सीधा, ठीक है। तो ये क्वेश्चन आया था एग्जाम में, थ्री की पावर, तो ये जो थ्री की पावर होती है ना, इसको आप कन्वर्ट करो, ऐसा कुछ करो कि मतलब रिमाइंडर प्लस वन या माइनस वन आ जाए। तो आपको पता है थ्री का स्क्वायर होता है नाइन, और नाइन को जब फाइव से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर माइनस वन आएगा। आंखों में चमक आ गई। तो इसको सिंपल आप ऐसे लिख लो, इसको लिख लो थ्री स्क्वायर की पावर वन जीरो वन वन, और ये थ्री स्क्वायर मतलब नाइन है, nine into nine into nine into nine ऐसा, ठीक है। ये वन जीरो वन वन टाइम्स है। और जब नाइन को डिवाइड करोगे फाइव से तो फाइव के टेबल में आता है टेन, तो टेन से एक कम है ना, minus one minus one minus one और इधर भी माइनस वन, तो ये माइनस वन आएगा वन जीरो वन वन, मतलब बेसिकली माइनस वन ही है। अगर नेगेटिव आए तो जो भी आपका डिनोमिनेटर है वो प्लस कर दिया करो, तो फोर इज द आंसर डी, ठीक है। क्रैक इन सेकेंड्स, आराम से आप जल्दी जल्दी आंसर निकाल सकते हो। अगला सवाल ये रहा, टू जीरो टू वन की power two zero two three divide by seven, तो टू जीरो टू वन को सेवन से डिवाइड करो, ये जो टू जीरो टू वन है उसको सेवन से डिवाइड करोगे ना, तो मेरे ख्याल से टू जीरो टू थ्री जो होता है वो सेवन से डिविजिबल है, तो रिमाइंडर माइनस टू आएगा। करके देखो, रिमाइंडर माइनस टू आ रहा है क्या? इसका रिमाइंडर मतलब ये माइनस टू की पावर टू जीरो टू थ्री हो जाएगा, ठीक है, क्योंकि सबका माइनस टू आएगा, minus two minus two minus two minus two, हर जगह minus two divided by seven. अब माइनस को बाहर निकाल लो, तो टू की पावर टू जीरो टू थ्री, इसको भी आप ऐसे कर लो two zero two two into two, एक टू निकाल लो। क्यों ये एक टू बाहर क्यों निकाला? क्योंकि अब आप इसको टू की पावर थ्री में कन्वर्ट कर दो ना, टू जीरो टू टू जो होता है वो थ्री का मल्टीपल है, तो उसको टू की पावर थ्री में कन्वर्ट कर दो, ये हो जाएगा टू की पावर थ्री की पावर, इसको थ्री से डिवाइड करो तो सिक्स, ओके, तो बेसिकली एटीन हो गया, फिर सेवन और फिर फोर, ठीक है, मतलब ये एट की पावर, इसको एट ही कर दो आप सीधा सीधा, this is nothing but this is eight और मल्टीप्लाइड बाई टू है और नीचे अपने पास सेवन है, समझ गए। अब देखो ये एट की पावर है ना, तो ये एट इंटू एट ऐसा लिखा हुआ है, माइनस, ये तो बेसिकली माइनस वन हो गया, ठीक है, ये जो माइनस है, और बाकी सब एट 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 है, एट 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 ऐसा, ठीक है, ये सारे eight into two divided by seven.
तो जब इसको डिवाइड करोगे सेवन से तो रिमाइंडर वही आएगा माइनस वन। जब इसको सेवन से डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर वन, इसमें वन, तो ये बीच वाले सारे वन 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 वन, इसको जब डिवाइड करेंगे तो रिमाइंडर टू। तो अल्टीमेटली सब मल्टीप्लाई करो, minus one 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 then two, तो माइनस टू हो गया ना। अल्टीमेटली इन सबको मल्टीप्लाई करेंगे तो माइनस टू, अब नेगेटिव आ रहा है तो प्लस सेवन करना पड़ेगा, है ना, नीचे सेवन है, तो आंसर इज फाइव। ठीक है, अब डिटेल वीडियो देख लेना, मतलब थोड़ा और कॉन्फिडेंस आएगा। तो अगर थोड़ा फटाफट में नहीं समझ आ रहा तो डिटेल में देख लेना एक बार। यस, अब जैसे ये सवाल है तो 11 की पावर 1011 प्लस 1011 की पावर 11 डिवाइड करना है 9 से। आप इंडिविजुअल निकाल सकते हो, इसका रिमाइंडर निकाल लो, इसका रिमाइंडर निकाल लो, बाद में प्लस कर लेंगे। एक सवाल में दो सवाल है, इसका रिमाइंडर निकालो, इसका निकालो, बीच में प्लस है तो प्लस कर देना, रिमाइंडर को प्लस कर सकते हो, दैट इज अलाउड। ओके, तो 11 इंटू इलेवन इंटू इलेवन ऐसा है, ठीक है, डिवाइड बाय 9। तो 11 को जब 9 से डिवाइड करोगे तो रिमाइंडर क्या आएगा, 2 आएगा ना, है ना। 11 डिवाइडेड बाय 9 करो ना आप, डिवाइड करके देखो तो 9 इंटू वन रिमाइंडर 2 आएगा, तो 2 2 2 2 2 होगा, तो 2 की पावर कितना हो गया ये, तो, तो 2 की पावर 1011 हो गया डिवाइडेड बाय 9, ये आ गया है ना। 2 कितनी बार आएगा, इसको फिर से डिवाइड बाय 9 कर दो, तो फिर से डिवाइड बाय 9 करेंगे तो अब ये 2 की पावर 3 में कन्वर्ट कर लो आप इसको आगे, मतलब इसको आप कन्वर्ट कर लो टू रेस टू थ्री में, 8 हो जाएगा ना, और 8 और 9 आसपास होते हैं, तो ये बेसिकली 3 से डिवाइड करेंगे, 3 इंटू थ्री नाइन, फिर फिर से 3 इंटू थ्री नाइन और फिर 7, ये आ गया, और नीचे ये, तो ये 2 क्यूब को लिख दो 8, this is nothing but this is 8। अब जब आप 8 को 8 8 8 8 आ गया ना, 8 8 8 8 8, उसको डिवाइड करोगे 9 से तो रिमाइंडर माइनस वन है, मतलब माइनस वन की पावर थ्री थ्री सेवन आ गया, which will be minus one, है ना। तो इसका जो रिमाइंडर आ रहा है वो माइनस वन आ रहा है, पहला वाला जो पोर्शन है इसका रिमाइंडर है माइनस वन। आप चाहो तो प्लस में भी कन्वर्ट कर सकते हो, प्लस नाइन कर लो, मतलब minus one you can write और you can write eight also, एक ही बात है। अब इसका रिमाइंडर निकालो, ठीक है, इसका रिमाइंडर निकालने बैठेंगे तो one zero one one into one zero one one into one zero one one ऐसा है, लास्ट में भी one zero one one divided by nine है, ठीक है। अब आप 1011 को डिवाइड कर लो 9 से, कितना आएगा, 1011 को डिवाइड कर लो 9 से, तो 9 इंटू वन, वन वन बचा, फिर से 9, फिर 21 बचेगा तो 18, तो 3 आएगा, ठीक है। रिमाइंडर कितना आ रहा है, 3, तो ये बेसिकली इसका रिमाइंडर 3 3 3, सबका 3 3 3 आएगा, तो 3 की पावर 11 आ गया ना, ये 11 बार है, ये कितनी बार है, 11 डिवाइडेड बाय 9। अब ये 3 की पावर 11 तो 9 से डिविजिबल होगा ना, क्योंकि वो 3 की पावर 2 है, तो रिमाइंडर कितना, जीरो। इसका रिमाइंडर जीरो है, इसका रिमाइंडर माइनस वन है, दोनों को ऐड कर दो, ऐड करेंगे तो माइनस वन आएगा, अब नेगेटिव आ रहा है तो प्लस नाइन कर दो, eight will be the answer. ठीक है, तो D is the answer, option D is the answer. अरे चमका, रिमाइंडर नेगेटिव तो हो ही नहीं सकता ना, तो लास्ट में प्लस नाइन कर देना, एक का माइनस वन आ रहा है, एक का प्लस, इसका तो जीरो आ रहा है, डिविजिबल है ये, ठीक है ना। चलो अब ये होमवर्क में करना, ठीक है। ये भी एक सवाल है जो आया था और ये भी एक सवाल है जो आया था, तो काफ़ी सारे क्वेश्चन आप देख रहे हो 2022 में ही इतने सारे आ गए, ये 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 सब 2022 है, तो काफ़ी सारे क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, सिंपल। अब मेरे ख्याल से वैसे तो सिंपल ही है। अब और आगे बढ़ते हैं, एक अगला सेगमेंट जिसका नाम है जीपी वाले सवाल। जीपी वाले सवाल भी कभी-कभी आ जाते हैं, ठीक है। इसमें कुछ नहीं होगा, एक आपको जीपी दे देंगे, आप देखो क्वेश्चन देखते ही आपको समझ में आ जाएगा ये जीपी है। इसको ध्यान से देखो, ये पूरा, ये first term, second term, third वाला टर्म और ये लास्ट वाला टर्म है ना। तो ये जीपी दिख रहा है क्या आपको? अगर मुझे यहां से यहां जाना है तो कितना मल्टीप्लाई करना पड़ेगा आपका, मतलब बेसिकली जो कॉमन रेशियो है वो आएगा x upon x plus five, ये आएगा, ठीक है, कॉमन रेशियो ये आएगा। एक सेकेंड रुको रुको रुको, इसको ना सेव कर लेते हैं। हाँ, तो ये कॉमन रेशियो आएगा। अगर फर्स्ट टर्म से सेकंड टर्म आपको जाना है तो ये मल्टीप्लाई करना पड़ेगा। तो this is the common ratio. हमारा जीपी का फर्स्ट टर्म क्या है? What is the first term of GP? First term, अरे ये क्या हो रहा है भाई, फर्स्ट टर्म क्या है जीपी का? पहला टर्म, पहला टर्म है ये, राइट, फाइव प्लस एक्स की पावर फाइव जीरो, ये आ गया ना, मतलब this is the first term. और नंबर ऑफ टर्म्स कितने हैं? जीपी का सम करना पड़ेगा ना इसमें, this is nothing but it is a GP, ये पूरा जीपी है। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो यहाँ पे x की पावर वन है, फिर x की पावर टू है, इसमें x की पावर जीरो है, तो x की पावर जीरो, x की पावर वन, x की पावर टू, x की पावर फाइव हंड्रेड, तो number of terms are five zero one, क्योंकि जीरो से चालू हो रहा है, राइट, जीरो से स्टार्ट करके फाइव हंड्रेड तक हम जा रहे हैं, तो number of terms are five zero one. तो बस जीपी का सम लगा दो आप। जीपी का सम क्या होता है? जीपी का फॉर्मूला ये होता है ना, वन माइनस आर की power n upon one minus r, तो ये फॉर्मूला यूज कर लो। तो ए का वैल्यू है फाइव प्लस एक्स की पावर फाइव हंड्रेड है, ये first term, one minus x upon five plus x, ठीक है, ये इसकी पावर नंबर ऑफ टर्म्स, और नीचे आ जाएगा one minus x upon five plus x. अब इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो क्या आ जाएगा, ये ऊपर चला जाएगा, तो फाइव प्लस एक्स की पावर फाइव जीरो वन ठीक है, और नीचे बेसिकली बचेगा फाइव, नीचे फाइव बचेगा, और इधर अगर आप सिंप्लीफाई करोगे तो फाइव प्लस एक्स की power five zero one minus x की power five zero one upon five plus x की, ये सिंप्लीफाई कर लो, ठीक है ना, ये सब सिंप्लीफिकेशन कर लोगे तो ये और ये कैंसिल हो गया, तो अल्टीमेटली अपने पास आ गया one by five five plus x की पावर फाइव जीरो वन और माइनस एक्स की पावर फाइव जीरो वन, और इसमें से आपको निकालना है कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर वन जीरो वन, तो कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर वन जीरो वन निकालो। तो अब देखो x की पावर वन जीरो वन इसमें तो आएगा नहीं, ये तो खाली एक ही टर्म है, इंडिविजुअल टर्म है, इसका बाइनोमियल एक्सपेंशन होगा, उसमें कहीं ना कहीं x की पावर वन जीरो वन भी आ रहा होगा, तो कितना आएगा आंसर? आप चाहो तो इसका जनरल टर्म लिख सकते हो, है ना, जनरल टर्म लिख के कर सकते हो, मतलब लेंदी तरीका, बट आपको डायरेक्टली चमक रहा है क्या, इसका जो x की पावर वन जीरो वन आएगा तो r का वैल्यू आपको वन जीरो वन ही लेना पड़ेगा, और फाइव की पावर हो जाएगा इन दोनों का डिफरेंस विच इज फोर हंड्रेड, और नीचे ये वन बाई फाइव भी है अपने पास, ठीक है, तो अल्टीमेटली ये आएगा आंसर। तो ये है five zero one C one zero one और फाइव की पावर थ्री नाइन नाइन, ये है ना, this is the final answer, five zero one option A, ठीक है, वो थ्री नाइन नाइन वाला, दैट इज द आंसर. ये समझ में आया कि नहीं? x की पावर वन जीरो वन चाहिए ना, आप चाहो तो जनरल टर्म लिख लो, दे, देखो ऐसे, ये r फाइव की पावर इन दोनों का डिफरेंस, ठीक है, दोनों का डिफरेंस, और x की पावर, x की पावर r, तो अपने को चाहिए x की पावर वन जीरो वन, तो r का वैल्यू क्या लेना पड़ेगा, इसमें सब्सटीट्यूट कर दो r का वैल्यू वन जीरो वन, तो क्या बनेगा, यही तो बनेगा, है ना, five hundred and one C one zero one, यहाँ वन जीरो वन पुट कर दो, इधर आएगा डिफरेंस, तो डिफरेंस कितना है, चार सौ का डिफरेंस है, और x की पावर, तो ये इसका कोएफिशिएंट अपने को चाहिए, और वन बाई फाइव है, चमक गया। <laughs> यस, चलो तो ये भी क्लियर है। आगे बढ़ते हैं, अगला टॉपिक है मल्टीनोमियल। ये भी इजी है, देखो मतलब इससे डरने वाली कोई बात नहीं है। मल्टीनोमियल मतलब वो बाइनोमियल का ही एक्सटेंशन है, है ना। बाइनोमियल अगर आपको आता है तो मल्टीनोमियल कुछ भी नहीं है, it is very very easy. तो पहले तो उसका जो डर है वो भगा दो, एक्चुअली आसान है, बस मैं आपको शॉर्ट में समझाऊंगा, मतलब वैसे तो डिटेल में ही समझाऊंगा, बट आप ध्यान से समझना, ठीक है, जितना इंपॉर्टेंट है वो मैं सब कुछ आपको बता दूंगा। तो मल्टीनोमियल इज वेरी इजी। अगर मान लो कि बाइनोमियल की बजाय ऐसा मल्टीनोमियल टाइप का सवाल आ गया जिसमें लेट से कि दो से ज़्यादा टर्म्स गिवन है, अब दो से ज़्यादा मतलब तीन चार पाँच कितने भी टर्म्स गिवन है, आप मल्टीनोमियल का कॉन्सेप्ट लगा सकते हो। तो मान लो जैसे तीन टर्म का सवाल, मैक्सिमम जो अपने JEE मेन एडवांस में आते हैं वो तीन या चार टर्म वाले ही आते हैं, तीन के ही आते हैं मैक्सिमम तो, ठीक है। बाइनोमियल के बाद ट्राइनोमियल, तो ट्राइनोमियल वाले क्वेश्चन थोड़े पूछे जाते हैं। तो मल्टीनोमियल में बस आप ये समझ लो कि इसका जनरल टर्म कैसे लिखते हैं। अगर आपको जनरल टर्म लिखना आ गया ना तो बाकी सारी चीजें आप आराम से कर लोगे। बस ये सीख जाओ कि जनरल टर्म कैसे लिखते हैं। जनरल टर्म लिखना भी बहुत आसान है, है ना। जब भी इसका एक्सपेंशन आप करोगे तो जनरल टर्म क्या आएगा, इसका एक्सपेंशन होगा जिसमें बहुत सारे टर्म्स आएंगे, उसका जनरल टर्म मैं यहाँ पे लिखने जा रहा हूँ। जनरल टर्म देखो ऐसे लिखते हैं, एन है ना तो एन फैक्टोरियल आएगा, और कितने टर्म है, तीन है ना, तो यहाँ पे आप ले लो R one factorial, R two factorial, R three. जैसे वहां पे खाली एक ही था ना आर, एन सी आर, लेकिन यहाँ पे बहुत सारे होंगे, R one, R two, R three, ठीक है। फिर पहला वाला जो टर्म है वो एक्स वन है, जो दूसरा वाला टर्म है वो एक्स टू है, और जो तीसरा वाला टर्म है वो एक्स थ्री है। तो एक्स वन की पावर आएगा आर वन, इसकी पावर आर टू, इसकी पावर आर थ्री, और हमेशा तो ये जनरल टर्म आ गया। और हमेशा आपको ये भी पता होना चाहिए where where R one plus R two plus R three, where R one plus R two plus R three, इसका वैल्यू हमेशा एन के बराबर होगा, ठीक है। तो ये इक्वेशन हमेशा, मतलब इसकी पावर पावर पावर, इन सब का सम, ये तो हमने बाइनोमियल में भी देखा था ना, बाइनोमियल में भी तो हमने यही देखा था। बेसिकली बाइनोमियल का जनरल टर्म क्या होता है, देखो मैं आपको एक चीज सिखाता हूँ। बाइनोमियल का जनरल टर्म होता है एन सी आर, एक्स की पावर एन माइनस आर और वाई की पावर आर, ये होता है बाइनोमियल का जनरल टर्म है। और इस जनरल टर्म में इसको आप ओपन कर दो, इसको ओपन करेंगे तो ये है n factorial upon r factorial n minus r factorial. अब ये किसका जनरल टर्म है, ये जनरल टर्म है x प्लस वाई की पावर एन का, इसका जनरल टर्म ये है, ये पूरा। अब इसको अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैं आपको ये कह रहा हूं कि ये जो आर है उसको रिप्लेस कर दो आर वन से, मतलब बेसिकली इधर जो आर है ना उसको आप आर वन बोल दो थोड़ी देर के लिए, और जो एन माइनस आर है उसको आप थोड़ी देर के लिए आर टू बोल दो। तो ये बन जाएगा एन फैक्टोरियल, नीचे R one factorial, R two factorial, x की power n minus r is basically R two और आर इज आर वन, तो ये वही तो है। और एक्स, एक्स और वाई के जो कोई पावर होते हैं उनका सम कितना होता है, R one plus R two. आप यहाँ पे करके देखो ना, इन दोनों को ऐड करेंगे तो कितना आएगा, एन आएगा। तो ये वही है, अगर दो टर्म है तो आर वन आर टू आएगा। इसी थ्योरी को हमने एक्सटेंड कर दिया, अब R one R two R three आएगा। अगर चार टर्म है तो R one R two R three R four आएगा। बट जो चारों का सम आएगा या तीनों का जो सम आएगा वो एन के बराबर ही होगा। तो जैसा बाइनोमियल में था उसी को हमने एक्सटेंड किया है, ये कोई नई चीज नहीं है। समझ में आ गया, ये कोई नई चीज नहीं है, it is one and the same thing.
अंडरस्टूड? उधर आर वन आर टू है, इधर R one R two R three आ जाएगा। क्लियर? जैसे फॉर एग्जाम एक एग्जाम्पल से समझो, अगेन आपको इसमें मतलब पीएचडी नहीं करना है, बट एक एग्जाम्पल लाइक फॉर एग्जाम्पल आपको ऐसा कुछ दे देंगे three x minus four y plus seven, इसकी पावर है टेन। इसका जनरल टर्म लिख के बताओ, इसका जनरल टर्म ऐसे लिखेंगे ना, ten factorial upon R one factorial R two factorial R three factorial. अब ये जो तीनों टर्म्स है उसको लिख दिया करो, थ्री एक्स, फिर अगला है माइनस फोर वाई और अगला है सेवन। इनकी पावर आएगी आर वन आर टू और आर थ्री। तो बस ये जनरल टर्म लिखना आ गया क्या आपको? अगर जनरल टर्म लिखना आ गया तो मल्टीनोमियल के सारे सवाल हो जाएंगे। जनरल टर्म लिखना आना चाहिए, अगर ये आ गया तो फिर खत्म है, ठीक है। मल्टीनोमियल, अब देखो जैसे क्वेश्चन मान लो ये क्वेश्चन आ गया है ना, यू नीड टू, ये बेसिकली jee का ही पीवाईक्यू है, है ना। कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर फोर इसमें से निकालना है। अब ये बाइनोमियल तो है नहीं, तीन तीन टर्म है, तो अपने को मल्टीनोमियल यूज करना पड़ेगा। तो सबसे पहले इसका जनरल टर्म लिख लो, इसका जनरल टर्म लिख लिया करो सबसे पहले। तो टेन फैक्टोरियल, नीचे आएगा R one factorial R two factorial R three factorial, इधर है वन, अगला वाला जो टर्म है वो है एक्स और अगला जो टर्म है वो है एक्स स्क्वायर। इसकी पावर आर वन, इसकी पावर आर टू, इसकी पावर आर थ्री। तो बेसिकली जनरल टर्म ये आ गया ten factorial upon R one factorial R two factorial R three factorial. One की पावर कुछ भी हो तो वन ही होता है। एक्स की पावर को क्लब कर लो तो R two plus two times R three. अब हम चाहते हैं कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर फोर, मतलब हम ये चाहते हैं कि ये कितना बन जाए, हम ये चाहते हैं कि ये फोर बन जाए। भाई हम यही तो चाहते हैं ना, हम चाहते हैं निकालना कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर फोर, मतलब हम चाहते हैं कि ये जो एक्स की पावर है वो कितनी हो जाए, वो फोर हो जाए। तो एक इक्वेशन यहां से आ गई आपके पास, दूसरी इक्वेशन पॉकेट वाली, एक इक्वेशन तो हम जेब में ही रख के घूमते हैं ना, R one plus R two plus R three वो एन के बराबर होता है, तो ये टेन के बराबर आएगा, ठीक है। तो दूसरी इक्वेशन ये R one plus R two plus R three, इन तीनों का जो सम होता है वो हमेशा टेन एन के बराबर होता है, ठीक है। तो ये दो इक्वेशन आ गई। अब ये दो इक्वेशन को देख के आपको केसेस बनाने पड़ेंगे, है ना, कि मतलब R one R two R three का वैल्यू हम क्या क्या ले ले ताकि ये दोनों इक्वेशन सेटिस्फाई हो जाए। तो कितने केसेस बनेंगे आप खुद बताओ, सोचो। यहाँ पे आर वन है, आर टू है, और आर थ्री है। हम आर वन आर टू, तो इसमें बेसिकली तरीका ये होता है कि किसी एक को फिक्स कर दिया करो, भाई ये सब R one R two R three है ना, तो इन तीनों का वैल्यू जो आर वन है वो मिनिमम जीरो से चालू होगा, मैक्सिमम वो टेन तक ही जाएगा, है ना, टेन तक ही जा सकता है वो। Similarly R two, similarly R three, सबका वैल्यू जीरो और टेन के बीच में ही रहेगा, अदरवाइज तो डिफाइंड ही नहीं होगा, है ना। जीरो से लेके एन तक जा सकता है मैक्सिमम। तो आप जीरो से स्टार्ट कर दिया करो ताकि आपका कोई केस मिस नहीं होगा। यहाँ पे बहुत सारे लोग बोलते हैं ना सर मेरा तो केस मिस हो गया, तो आपका कोई केस मिस होगा ही नहीं। आप किसी एक को इन तीन में से किसी एक को फिक्स कर दिया करो। तो मैं आर थ्री को फिक्स करने जा रहा हूं, है ना। आर थ्री का वैल्यू हम सबसे मिनिमम से चालू करेंगे, सबसे पहले मैं जीरो लेता हूं। तो अगर आर थ्री जीरो है तो are to को फोर होना ही पड़ेगा, इसको फोर होना ही पड़ेगा ना, तभी तो ये इक्वेशन आर थ्री का वैल्यू पुट कर दो जीरो, तो ये फोर आ गया। और तीनों का जो टोटल है वो टेन है, तो इसको सिक्स होना पड़ेगा, है ना, क्योंकि तीनों का जो टोटल है वो टेन है। तो एक पॉसिबिलिटी ये है। अब आप आर थ्री का वैल्यू अगला ले लो, आर थ्री का वैल्यू वन ले लो, पहले जीरो वन टू थ्री ऐसे धीरे धीरे आगे बढ़ेंगे ताकि कोई केस मिस ना हो। अगर मैंने आर थ्री को वन लिया, इसको वन लिया, तो इसका वैल्यू टू आएगा और तीनों का टोटल टेन है तो ये सेवन लेना पड़ेगा आपको, ठीक है। तो ये दूसरा केस आ गया। तीसरा ये है कि आप आर थ्री को टू लो, आर थ्री को टू लेंगे तो are to का वैल्यू जीरो आ गया, तो इसको एट लेना पड़ेगा। अगर आप आर थ्री को थ्री ले लोगे, आर थ्री का वैल्यू थ्री पॉसिबल है क्या? आर थ्री को थ्री ले लोगे तो ये नेगेटिव आ जाएगा, तो आर थ्री बस इतने ही केस आएंगे। अब इसके बाद अगर आप आगे बढ़ोगे तो are to का वैल्यू नेगेटिव आ जाएगा ना, विच इज नॉट पॉसिबल. तो बस तीन केस आएंगे, ये तीन केस आ गए। अगर तीन केस आ गए तो बस अब R one R two R three का वैल्यू पुट कर दो, तो इसमें वैल्यू पुट कर दो, कोएफिशिएंट्स आ जाएंगे ना। तो ये पहला वाला जो कोएफिशिएंट आएगा वो आएगा ten factorial upon six factorial four factorial zero factorial, है ना, इनका वैल्यू पुट कर दो। अगला वाला जो आएगा वो आएगा ten factorial upon seven factorial two factorial one factorial, और अगला वाला जो आएगा वो आएगा ten factorial upon eight factorial zero factorial two factorial, और इन तीनों को ऐड कर लो। इन तीनों को ऐड करके आपका फाइनल आंसर आ जाएगा, ठीक है। कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर फोर, तो इसमें भी एक्स की पावर फोर बनेगा, इसमें भी फोर, इसमें भी फोर, तो तीनों को ऐड करके you will get the final answer. Clear कि नहीं ये बताओ, ठीक है, ये सही है। एक्स की बड़ी पावर, हाँ एक्स की मैक्सिमम तो टेन ही हो सकता है ना, पावर टेन है, उससे ज़्यादा पूछेंगे तो फिर वो पॉसिबल नहीं हो पाएगा, ठीक है। तो आपको केसेस बनाने पड़ेंगे। यस, हम्म, अगला क्वेश्चन ट्राई करो, ये दो हज़ार बाईस का है, इसको ट्राई करो।
किसी भी एक को फिक्स कर दो यार, ठीक है, अल्टीमेटली वही आएंगे केसेस। अब इसमें जैसे अगेन ट्राइनोमियल है ना, तो पहले जनरल टर्म बताओ। इसका जनरल टर्म आएगा ten factorial upon R one factorial, R two factorial, R three factorial, इधर है थ्री एक्स क्यूब है ना, फिर माइनस टू एक्स स्क्वायर और फाइव अपॉन एक्स की पावर फाइव, ठीक है, इनकी power R one, R two, R three. तो x की पावर कितनी आ गई? x की पावर बताओ, पहली इक्वेशन x की पावर है थ्री आर वन, ओके, यहां से two R two, two R two और माइनस फाइव आर थ्री, ये x की पावर है और इसको जीरो करेंगे ना क्योंकि अपने को चाहिए कांस्टेंट टर्म। भाई they are asking constant term, constant term मतलब x की पावर जीरो। तो एक इक्वेशन ये आ गई और दूसरी इक्वेशन पॉकेट वाली R one plus R two plus R three, ये टेन होता है। ये दो इक्वेशन आ गई। अब आपको बनाने पड़ेंगे cases, R one, R two, R three के केसेस बना लो। तो how many cases are possible, ठीक है। अब केसेस कैसे बनाएंगे? केसेस बनाने के लिए किसी एक को फिक्स करो, आर थ्री को ही फिक्स कर दो। अगर आर थ्री को जीरो ले लोगे तो आर वन आर टू दो इक्वेशन दो वेरिएबल ना, सॉल्व कर लो। आर थ्री को जीरो पुट कर दो दोनों में, तो दो इक्वेशन दो वेरिएबल है ना, आर वन आर टू आ जाएगा। सिमिलरली आर थ्री का वैल्यू वन पुट करो, फिर टू पुट करो, फिर थ्री पुट करो, फिर फोर पुट करो, ऐसे पुट कर करके चेक करना पड़ेगा, ठीक है। आर थ्री का वैल्यू जीरो पुट करने पे आर वन आर टू कितना आ रहा है, किसी ने सॉल्व किया क्या? कैलकुलेशन करना पड़ेगा। और अगर ऐसा नहीं करना है तो आप एक और चीज कर सकते हो, किसी एक वेरिएबल को एलिमिनेट कर दो, वो भी चलेगा, है ना। मतलब दूसरा तरीका, दूसरा तरीका आप ऐसे कर लो, जैसे फॉर एग्जांपल आर टू का वैल्यू निकाल के इसमें सब्सटीट्यूट कर दो, किसी एक को एलिमिनेट कर दो, मतलब है ना, किसी एक को एलिमिनेट करेंगे तो three R one plus two times R two है ना, आर टू, तो आर टू का वैल्यू है ten minus R one minus R three, ये वैल्यू पुट कर दिया, और minus five R three equal to zero, तो ये आ जाएगा यहाँ से कितना है ये ट्वेंटी, और ये हो गया three R one minus two R one तो प्लस आर वन, और ये कितना हो जाएगा equal to seven R three. ये आ गया ना, आर वन आर थ्री में रिलेशन आ गया बेसिकली। तो दूसरा तरीका भी समझ में आ रहा है, आर आर टू को हटा दिया, अगर आर टू को हटा दिया तो उससे बेनिफिट ये है कि आर वन आर थ्री में रिलेशन आ गया ना सीधा सीधा। अब आप ये देख लो कि आर वन का वैल्यू कितना लेने पे आर थ्री इंटीजर आएगा, भाई इंटीजर आना चाहिए, इंटीजर तभी आएगा जब ये सेवन का मल्टीपल बनेगा। सेवन का मल्टीपल तभी बनेगा जब आर वन का वैल्यू एक तो वन ले लो, अगर आप आर वन का वैल्यू वन लोगे तो ये हो जाएगा twenty one, twenty one divided by seven तो थ्री आएगा ये, और तीनों का जो टोटल है वो टेन है, अगर तीनों का टोटल टेन है तो ये सिक्स आएगा। तो एक पॉसिबिलिटी तो ये है। दूसरी पॉसिबिलिटी है आप इसको ट्वेंटी एट बना सकते हो ना, ट्वेंटी वन के बाद क्या होगा ट्वेंटी एट, तो अगर मैं आर वन का वैल्यू ले लूं एट तो ट्वेंटी एट बाई सेवन ये आ जाएगा फोर, लेकिन ये पॉसिबल नहीं है राइट, आठ और चार तो बारह हो जाएगा, आठ और चार बारह, लेकिन हमें पता है कि तीनों का सम होना चाहिए टेन, तो ये नेगेटिव आएगा ना बीच वाला, तो ये पॉसिबल। तो इसमें एक ही केस आएगा, देखो this is the only case, और कोई केस आएगा ही नहीं। आप करके देख लो, वन सिक्स और थ्री, एक ही पॉसिबिलिटी है, वन सिक्स और three, there is only one possibility, और कोई नहीं आएगा। आप अगला करने जाओगे तो ट्वेंटी एट बनाना पड़ेगा ना, सेवन का मल्टीपल ट्वेंटी वन फिर ट्वेंटी एट, तो वो ट्वेंटी एट पॉसिबल है नहीं, तो यही पॉसिबिलिटी है बस। तो अब इसमें आपको पता चल गया ना, R one R two R three का वैल्यू पता चल गया, तो इसमें सब्सटीट्यूट कर दो इस वाली इक्वेशन में पूरे में, ठीक है। तो R one R two R three को सब्सटीट्यूट करेंगे तो टेन फैक्टोरियल, ये है one factorial, six factorial, three factorial, है ना, इधर क्या है थ्री। अब अगेन कोएफिशिएंट पे फोकस करो, क्योंकि अपने को पता है कि x की पावर तो जीरो ही आएगी। अगर आप R one R two R three का वैल्यू पुट करोगे तो वो हमने इसी तरह से एडजस्ट किया है कि x की वैल्यू तो जीरो ही आएगी, तो खाली थ्री की पावर आर वन कर लो, तो थ्री की पावर वन माइनस टू है ना, इधर माइनस टू है, उसकी power R two, R two is six, और फाइव की power R three, R three का वैल्यू है थ्री, तो ये आएगा कोएफिशिएंट, मतलब ये आएगा कांस्टेंट टर्म, x की पावर जीरो का कोएफिशिएंट है ये, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करके इसमें से आपको ये पता लगाना था कि टू की पावर कितनी आएगी, where L is an odd number, है ना। सो टू की power something into L, L क्या है वो ऑड है, मतलब जितनी भी टू की पावर है मैक्सिमम वो बता दो। तो इसको सिंप्लीफाई करेंगे, ten into nine into eight into seven, six factorial cancel हो जाएगा, नीचे थ्री फैक्टोरियल है, इसका वैल्यू थ्री है, इसका वैल्यू टू की पावर सिक्स है, इसका वैल्यू फाइव की पावर थ्री है, ठीक है। तो बेसिकली ये कैंसिल हो जाएगा फाइव टाइम्स, तो टू की पावर कितनी आ रही है ये देख लो ना, यहां से टू की पावर थ्री, ये टू की पावर सिक्स, मतलब टू की पावर नाइन आएगा, और बाकी जो भी बच गया ये सब कचरा जो है ये सब ऑड ही होगा ना, समझ गए ना। टू की पावर निकाल लो आप, टू की पावर नाइन और बचा क्या गया, बचा five into nine into seven, ये थ्री से थ्री भी कैंसिल हो जाएगा, इंटू फाइव का क्यूब, ये सब कचरा बचा। तो बस ये आ गया ना, this is two raise to k into L, ये ऑड ही होगा है ना, इसमें कोई टू तो है नहीं भाई, ये जो भाई साहब है इनके पास टू तो है नहीं, तो इवन तो बन नहीं सकते, ये ऑड है, तो टू की पावर कितना आएगा, नाइन आएगा। What is the value of k, the value of k is nine, option D. तो सिंपल सवाल था, आपको ये पता लगाना था कि टू की पावर कितनी आएगी मैक्सिमम, तो नाइन आएगी, टू की power nine. Lengthy plus confusing a little bit, confusing तो नहीं है, मल्टीनोमियल मतलब जनरल टर्म लिख लो, आपको ये एक पॉकेट वाली इक्वेशन और x की पावर जो भी निकालनी है, अपने को कांस्टेंट टर्म बोला था मतलब x की पावर जीरो, एक ही केस आएगा, तो जो भी आपका R one R two R three आ जाए उसको वापस पुट कर दिया करो, कोएफिशिएंट आ जाएगा। ये इधर भी तो हमने यही किया था, R one R two R three के तीन सेट है, तो पहली बार इसमें पुट कर दिया बस, है ना, तो ये आ गया और सबको ऐड कर देंगे। अगर बहुत सारे केसेस आएंगे तो ऐड कर लो, अगर एक ही केस है तो अच्छी बात है, हमारा कैलकुलेशन कम होगा, ठीक है। चलो और आगे बढ़ते हैं। अब अगला कॉन्सेप्ट, अगला कॉन्सेप्ट कौन सा है? अगला कॉन्सेप्ट है sum of the binomial coefficient, ठीक है, sum of the binomial coefficient, एक second, sum of the binomial coefficient, ठीक है, <clears throat> ये भी सिंपल है। बाइनोमियल कोएफिशिएंट का सम, ये तो आई थिंक काफी लोगों को पता भी होगा। जो बाइनोमियल कोएफिशिएंट का सम होता है ना, N C zero plus N C one, इसका वैल्यू कितना होता है आपको पता है क्या? कितने लोगों को ये पता है? कुछ कुछ लोगों को पता होगा, है ना। टू रेस टू एन होता है, इसका वैल्यू होता है two raise to n. Sum of the binomial coefficient is two raise to, ये कैसे आया? ये देखो, ये ऐसा है, कुछ नहीं, वन प्लस एक्स की पावर एन का एक्सपेंशन लिख के उसमें एक्स का वैल्यू वन पुट कर देंगे। तो पहले एक्सपेंशन लिख लो, ये आएगा n C two into x square, ऐसे करते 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 n C n into x की पावर एन, ये आ गया। अपने को चाहिए sum of the binomial coefficient, तो एक्स का वैल्यू वन पुट कर दो, तो ये बन जाएगा one plus one two raise to n, और यहाँ पे आ जाएगा n C zero n C one, x का वैल्यू तो वन है, समझ गए। तो बस ये sum of the binomial coefficient आ गया। तो कभी भी अगर आपको sum of the binomial coefficient निकालना है तो x का वैल्यू वन पुट करके आ जाएगा। तो मेथड भी ध्यान में रखो और रिजल्ट भी ध्यान में रखो। Sum of the binomial coefficient two raise to n होता है, बट मेथड भी इंपॉर्टेंट है।
x का वैल्यू वन पुट करके हम निकालते हैं, ठीक है। और अगर हाँ, अगर अपने को पूछा है कि जो इवन वाले बाइनोमियल कोएफिशिएंट है, जैसे n C zero, n C two, खाली इवन वालों को ऐड करना है तो इसका वैल्यू कितना आएगा, और अगर खाली ऑड वालों को ऐड करना है तो इसका भी वैल्यू कितना आएगा, है ना। अगर आप खाली इवन वालों को ऐड करोगे बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स या फिर केवल ऑड वाले बाइनोमियल कोएफिशिएंट को ऐड करोगे तो इसका वैल्यू होता है, इसका आधा होता है, इधर टू रेस टू एन होता है ना, तो उसका हाफ मतलब two raise to n minus one आ जाएगा ये, ठीक है। टू रेस टू एन इसका हाफ हाफ होता है, मतलब ये भी हाफ और ये भी हाफ, ठीक है। तो टोटल जो सम होता है वो टू रेस टू एन होता है। अगर खाली इवन वाले आपको चाहिए तो two raise to n minus one which is basically two raise to n का हाफ, और ये भी two raise to n minus one. अब ये कैसे आया, ये भी वैसे ही आया, देखो ये भी वैसे ही आया। आप वन प्लस एक्स की पावर एन का एक्सपेंशन लिख सकते हो, यही आएगा ना, n C zero n C one x n C two x square, और ऐसे करते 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 लास्ट में एन सी एन एक्स की पावर एन। इसमें एक बार आप पुट कर दो एक्स का वैल्यू वन, है ना, एक बार एक्स का वैल्यू वन पुट करो तो ये आएगा एन सी थ्री, और ऐसे करते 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 एन सी एन। और एक बार आप x का वैल्यू पुट कर दो माइनस वन, एक बार वन और एक बार माइनस वन, तो x का वैल्यू माइनस वन पुट करेंगे तो ये जीरो, और x का वैल्यू माइनस वन पुट करेंगे तो माइनस एन सी वन आएगा, तो ऑल्टरनेट प्लस माइनस आएगा ना, ये समझ में आया। और इसी तरह से ये चलता जाएगा एन सी एन माइनस वन की पावर एन, ठीक है। लास्ट वाला अपने को नहीं पता पॉजिटिव या नेगेटिव, इसलिए माइनस वन की पावर एन। अब ऐड कर दो, तो ऐड करेंगे तो ये कैंसिल हो जाएगा ना, ऐड करेंगे तो खाली इवन वाले आएंगे, वो भी दो टू टाइम्स आएगा, two times n C zero, two times n C two, n C four, ये सारे आएंगे, ठीक है। और इसका वैल्यू कितना है, यहाँ पे अगर आप ऐड करोगे तो टू रेस टू एन। अब इसको नीचे भेज दो, तो ये वाला जो टू है उसको भेज दो नीचे, तो आ गया ना hence proved two raise to n minus one, दिख गया। और अगर ये आ गया तो फिर इस वाली इक्वेशन में पुट कर दो, दूसरा वाला भी आ जाएगा, ठीक है। तो दोनों का वैल्यू आता है two raise to n minus one, two raise to n minus one. ये क्लियर? यस, सिंपल है ना, ये भी आसान है। अब क्वेश्चन पे आओ, चलो ये वाला ट्राई करो, ये क्वेश्चन आसान है। इसमें अगर आप ध्यान से देखोगे ना, ये लिखा हुआ है देखो वन प्लस वन प्लस, ये जो टू है ना, ये टू को आप कर लो one plus one, one plus और जो दूसरा वाला वन है उसको लिख देना forty nine C zero, forty nine C zero, फिर अगला वाला है forty nine C one, forty nine C two, तो ये क्या चमका, लास्ट में है forty nine C forty nine, तो ये तो basically sum of the binomial coefficient हो गया ना, तो ये है। और अगला वाला जो ब्रैकेट है उसमें लिखा हुआ है fifty C two, fifty C two, fifty C four, fifty C six, even वाले हैं मतलब खाली, ठीक है। लास्ट में है फिफ्टी सी फिफ्टी। तो इसका वैल्यू कितना आएगा बताओ, इसको सिंप्लीफाई करना है तो दिस इज वन प्लस, ये यहाँ पे आएगा वन प्लस, और ये sum of the binomial coefficient है two raise to n, two raise to forty nine आ जाएगा इसका वैल्यू, सही बात है, है ना। This is nothing but forty nine C zero, N C zero, N C one, N C two, तो टू रेस टू एन ना, टू रेस टू एन। और यहां पे अगर आप ध्यान से देखोगे तो फिफ्टी सी जीरो वाला मिसिंग है, अगर जीरो वाला होता तो सारे के सारे इवन आ जाते, बट ये जीरो वाला नहीं है, तो इसीलिए आप क्या करो कि फिफ्टी सी जीरो ऐड करो, सब्ट्रैक्ट करो, इसको ऐड करना पड़ेगा और लास्ट में सब्ट्रैक्ट भी कर देना यहाँ पे, ठीक है ना। तो सब्ट्रैक्ट भी कर दो, माइनस फिफ्टी सी जीरो, ठीक है। तो ऐड कर दिया, सब्ट्रैक्ट कर दिया। अब बताओ इसका वैल्यू कितना आएगा, ये ये पूरा, ठीक है। तो खाली इवन वाले टर्म्स है, अगर खाली इवन वाले टर्म्स है तो टू की power n minus one, fifty minus one तो फोर्टी नाइन है ना, टू की पावर एन माइनस वन होता है। सो दिस, और इसका वैल्यू कितना है, इसका वैल्यू तो वन होता है, तो ये आ गया। अब ये बन गया a plus b a minus b, है ना। तो इसमें आप फॉर्मूला लगा दो तो ये कितना बनेगा, वन प्लस टू की पावर फोर्टी नाइन इसका square a square minus b square, तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, अल्टीमेटली टू की पावर नाइनटी एट आ गया, टू की पावर नाइनटी एट इंटू कुछ नहीं लिखा मतलब इंटू वन। अब ये इंटू वन क्यों लिखा, क्योंकि आपको कंपेयर करना है ना, तो कंपेयर कर लो two raise to n into m, तो कितना कितना वैल्यू है, इसका वैल्यू 98 है और इसका वैल्यू वन है, है ना। तो एन का वैल्यू 98 और एम का वैल्यू वन। आपको पूछा क्या है, आपको पूछा है n plus m, n plus m कितना आएगा, n प्लस एम आएगा 99 आएगा ये, ठीक है। दिस विल बी 99। ये सिंपल कुछ भी नहीं है, sum of the binomial coefficient समझ में आ गया, two raise to n, two raise to n minus one. ये दो चीजें अगर आपको पता है तो काफी क्वेश्चन हो जाएंगे वैसे भी, ठीक है। तो ये भी सिंपल है, है ना, एकदम ही सिंपल है। आगे बढ़ते हैं। अब सिग्मा मेथड, सिग्मा मेथड ये भी इजी है सिग्मा मेथड। इसमें देखो क्या करना है, सिग्मा मेथड जो है ये भी आसान है, ठीक है। हाँ 99 आ जाएगा। सिग्मा मेथड में बेसिकली दो टाइप के क्वेश्चन है जो बहुत फेमस है, ठीक है, तो उसका ध्यान रखना। एक तो बेसिकली आपको ये तो पता ही होगा कि सिग्मा वन का वैल्यू कितना होता है, let's say r is going from one to hundred, है ना, तो इसका वैल्यू हंड्रेड आएगा। तो सिग्मा वन होता है n, sigma one you know right, ये तो सिंपल है। बट एक टाइप का क्वेश्चन जो बहुत फेमस है बाइनोमियल में वो ये है r into N C R, ये दे देंगे, है ना, r into N C R, r is going from zero to n. इसका वैल्यू एक तो आप निकाल के बताओ, है ना। This is question number one, question number two, question number three. एक ये भी फेमस है, r इक्वल टू जीरो से लेके एन, खाली एन सी आर लिख देंगे यहाँ पे, है ना, तो ये भी इजी वाला है। और एक और फेमस है, जीरो से लेके n r square into N C R, ठीक है, इसका वैल्यू भी आप बताओ। तो मतलब मोस्टली ये वाला क्वेश्चन और ये वाला क्वेश्चन तो बहुत ज्यादा फेमस है, ये हर साल आते ही आते हैं, ठीक है। सेकंड और फोर्थ वाला, ये सिग्मा मेथड में ये बहुत ज्यादा फेमस है। तो जब भी r इंटू एन सी आर होगा ना, उसको करने का एक ही तरीका है, देखो ध्यान से देखना, सिग्मा और r इंटू एन सी आर। तो अब कुछ भी करके आप r को कैंसिल करो। कैंसिल करने के लिए हम क्या करेंगे, ऊपर वाला ऊपर, नीचे वाला नीचे, और दोनों में एक एक कम, ये वाला फॉर्मूला यूज कर लिया। अब जैसे ही ये फॉर्मूला यूज किया तो उसका फायदा ये है कि ये कैंसिल हो जाएगा। लेकिन अगर आपने एक टर्म कैंसिल किया तो अब r का वैल्यू जीरो से नहीं, r का वैल्यू वन से चालू होगा ना। वैसे भी आप r का वैल्यू जीरो पुट करोगे तो ये नेगेटिव आ जाएगा, तो जीरो तो वैसे ही पुट नहीं कर सकते r का वैल्यू, क्योंकि एक टर्म आपने कैंसिल कर दिया, तो अब r का वैल्यू वन से लेके n तक जाएगा, ठीक है, ये आ गया। अब ये जो n है वो तो कांस्टेंट है, उसको तो आप बाहर निकाल सकते हो, तो इसको हम सिग्मा से बाहर निकाल लेंगे। ये देखो ये आ जाएगा n, सिग्मा से बाहर निकल गया ये n, r का वैल्यू जा रहा है फ्रॉम वन टू n, और यहां पे लिखा है n minus one C r minus one. अब ये क्या है, अगर आप इस चीज को ध्यान से देखोगे, so this is nothing but this is two की पावर n माइनस वन। ये sum of the binomial coefficient ही तो है। आप इसमें r का वैल्यू पुट करो ना वन, इसको ओपन करो, इसको ओपन करेंगे तो n minus one C, r का वैल्यू वन पुट करेंगे तो जीरो, फिर r का वैल्यू टू पुट करो, r का वैल्यू थ्री पुट करो, है ना, ऐसे करते करते लास्ट में r का वैल्यू n पुट करो। तो this is nothing but this is the sum of the binomial coefficient, n की बजाय n माइनस वन है, तो इसका आंसर क्या आएगा, इसका answer two raise to n होता है और एन की वैल्यू एन माइनस वन है, तो यही तो आएगा, ठीक है। तो ये आंसर आ गया, ये क्लियर है कि नहीं? तो ये बेसिकली कुछ नहीं, sum of the binomial coefficient है, तो बस ये आंसर आ जाएगा ना, n into two raise to n minus one. ये क्लियर है? अगर इसका आंसर बताओ, चलो ये भी, ये भी क्या है, ये भी टू रेस टू एन आएगा। ये जो थर्ड वाला है वो भी क्या है, वो भी सम ऑफ द बाइनो, ये देखो ना एन सी जीरो, फिर N C one, N C two, N C three, N C N तक जाएगा, तो इसका answer two raise to n. और एक ये फेमस है, ये आपको मेथड समझ में आया? आप ऊपर वाला ऊपर, नीचे वाला नीचे, दोनों में एक एक कम, तो एक आर कैंसिल होना चाहिए। तो सेम यहां पे भी करना है, इधर भी आपको सेम करना है, sigma where r is going from, लेकिन अब यहां पे देखो R square N C R, ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, दोनों में एक एक कम। अब यहां पे आप करोगे तो एक ही आर कैंसिल होगा, राइट, एक आर एक आर कैंसिल, बट फिर भी अभी भी एक बचेगा। और अगर आपने एक टर्म कैंसिल किया तो अब ये वन से लेके एन माइनस वन तक, वन से लेके एन तक जाएगा बेसिकली, ठीक है। जीरो से स्टार्ट हो रहा था ना, अब वन से स्टार्ट होगा, इतना ही डिफरेंस है। अगेन ये जो एन है वो तो कांस्टेंट है, उसको बाहर निकाल लो, तो एन को बाहर निकाल लेंगे, एन यहाँ पे आ गया, ओके, यहाँ पे लिखा हुआ है आर इक्वल टू वन से लेके एन। अब यहाँ पे बचा आर और बचा ये। अब इसको कैसे करेंगे आगे? इसको आगे करने के लिए हमेशा एक चालाकी होती है, बहुत स्टैंडर्ड अप्रोच है, वो ध्यान रखना, माइनस वन और प्लस वन करेंगे, ठीक है, बहुत ही ज्यादा स्टैंडर्ड है ये, ये आपको पता होना चाहिए, बचपन से ही ये सब पढ़ लो, <laughs> ठीक है, बचपन से पता होना चाहिए। तो अब इसका फायदा क्या है, माइनस वन प्लस वन करने का फायदा यह है कि आर माइनस वन के साथ एक बार ये आ जाएगा और एक बार वन के साथ ये आ जाएगा, तो ये जो सिग्मा है वो बेसिकली स्प्लिट हो जाएगा। तो सिग्मा को स्प्लिट करोगे ना, इधर एन है, एक बार सिग्मा के अंदर आएगा r minus one into n minus one C r minus one, और एक बार सिग्मा के अंदर आएगा खाली n minus one C r minus one. ये आ गया, देखो सिग्मा को स्प्लिट कर दिया दो अलग अलग। अब इस वाले का आंसर कितना होगा, this is nothing but this is the sum of the binomial coefficient, ये तो two raise to n minus one आ जाएगा, है ना। दिस इज, ये तो वही आ गया ना जो ऊपर आया था, ये ये और ये तो सेम ही है, n minus one C r minus one, तो ये वही है टू की पावर एन माइनस वन। तो इसका तो आंसर आ गया। इसको कैसे सॉल्व करेंगे, इसको सॉल्व करने का मेथड बताओ। इस वाले को सॉल्व करने का मेथड वही है जो आपने इधर किया था, इधर r से r कैंसिल किया था ना, तो इधर r minus one r minus one cancel हो जाएगा। मतलब इसको आगे सॉल्व करने के लिए आप ऐसे कर लेना, ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे और दोनों में एक एक कम, तो ये कैंसिल हो जाएगा और ये तो सिग्मा के बाहर निकल जाएगा, तो खाली इसके ऊपर सिग्मा लगेगा। तो जब इसके ऊपर सिग्मा लगेगा तो इसका आंसर आ जाएगा टू की पावर एन माइनस टू।
तो ये समझ में आ गया, ठीक है। तो अगेन एक बार फिर से कर देंगे यहाँ पे। तो बेसिकली फाइनल आंसर क्या आएगा, एन, आप देखो ये एन माइनस वन बाहर निकलेगा, मल्टीप्लाइड बाई टू की पावर एन माइनस टू, और ये होगा टू की पावर एन माइनस वन। समझ गए। अब यहाँ से आप चाहो तो कॉमन ले सकते हो टू की पावर एन माइनस टू, तो एन टू की power n minus two common ले लो पूरे में से, तो n minus one plus two आ जाएगा ना। मतलब basically this is n n plus one two की पावर एन माइनस टू, ये आएगा फाइनल सिंप्लीफाई करने के बाद, ठीक है। तो ये क्वेश्चन बहुत फेमस है, ये क्वेश्चन बहुत फेमस है, और ये तो सम ऑफ बाइनोमियल कोएफिशिएंट है, है ना। तो सिग्मा मेथड में ये दो सवाल बहुत फ्रीक्वेंटली पूछे जाते हैं, ठीक है, एडवांस में भी और मेन में भी। ओके, अब क्वेश्चन पे आते हैं। तो ये क्वेश्चन ट्राई करो, चलो ये सवाल एक बार ट्राई करो, कैसे करेंगे ये, कैसे करेंगे बताओ। इसको सिग्मा में कन्वर्ट करो पहले तो, एक सीरीज है ना, तो जब भी सीरीज वाले क्वेश्चन आएंगे क्या करेंगे, जब भी ये सीरीज वाले सवाल आएंगे तो पहले इसको आप सिग्मा फॉर्म में कन्वर्ट करो, फिर हमने जो भी अभी अभी पढ़ा वो सब लगा देंगे, ठीक है। तो सिग्मा फॉर्म में कैसे कन्वर्ट करेंगे, ये जो लेफ्ट हैंड साइड है इसी को सिग्मा फॉर्मेट में लिखना है। तो आप अगर ध्यान से देखोगे तो थर्टी, ट्वेंटी नाइन, ट्वेंटी एट, अच्छा चलो उसकी छोड़ो, यहाँ पे देखो थर्टी सी जीरो, फिर thirty C one, thirty C two, तो ये आपको चमक गया थर्टी सी आर आएगा, thirty C R sigma, R का वैल्यू चालू होगा जीरो से, है ना, थर्टी सी जीरो है ना, फिर thirty C one, thirty C two, R का वैल्यू लास्ट में कहां तक जाएगा, ट्वेंटी नाइन तक जाएगा। ये क्लियर है, लास्ट में ट्वेंटी नाइन, हाँ ब्रेक अभी करते हैं, इसके बाद करते हैं, ठीक है। तो ये ट्वेंटी नाइन तक जाएगा, और आगे अगर आप ध्यान से देखोगे तो थर्टी, ट्वेंटी नाइन ये डिक्रीजिंग है, तो आगे आएगा थर्टी माइनस आर, ये आएगा ना थर्टी माइनस आर आएगा। मतलब बेसिकली इसको थोड़ा अच्छे से लिख देते हैं, इसका जो जनरल टर्म आएगा वो ये आएगा thirty minus R multiplied by thirty C R, ये आ रहा है देखो। जैसे ही आप आर का वैल्यू जीरो पुट करोगे तो फर्स्ट टर्म बन गया, आर का वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो thirty into thirty C zero, फिर आर का वैल्यू वन पुट करो, आर का वैल्यू वन पुट करेंगे तो ये हो गया ट्वेंटी नाइन, सेकेंड टर्म बन गया। आर का वैल्यू टू पुट करोगे तो थर्ड वाला टर्म बन गया, आर का वैल्यू थ्री पुट करो, लास्ट में ट्वेंटी नाइन पुट करेंगे तो ट्वेंटी नाइन पुट करेंगे तो लास्ट वाला टर्म बन गया।
तो ये सिग्मा में कन्वर्ट कर लिया, अब सिग्मा में कन्वर्ट कर लिया तो अब इसको स्प्लिट कर दो, तो एक बार आएगा thirty into thirty C R और minus R into thirty C R. अब आपको पता है कि इन दोनों को इंडिविजुअली सॉल्व कैसे करते हैं, इंडिविजुअली कैसे सॉल्व करते हैं। यहाँ पे तो ये जो थर्टी है वो बाहर निकाल, तो कांस्टेंट है तो थर्टी बाहर, सिग्मा थर्टी सी आर, और आर का जो वैल्यू है वो जीरो से लेके ट्वेंटी नाइन तक जाएगा। क्लियर, ट्वेंटी नाइन तक जाएगा। एक्चुअली ट्वेंटी नाइन नहीं, आप थर्टी भी कर सकते हो। ये ट्वेंटी नाइन की जगह एक चीज और बताओ, अगर मैं यहाँ पे थर्टी लिख दूं तो किसी को कोई दिक्कत? क्योंकि इसका जो अगला वाला टर्म है वो आप जीरो ले लेना, अगला वाला टर्म ले लो जीरो इंटू थर्टी सी जीरो ले सकते हैं, है ना। आप इसमें आर का वैल्यू थर्टी पुट करो तो जीरो ही तो आएगा। तो लास्ट वाला जो टर्म है ये लास्ट नहीं है, आप इसको लास्ट ले लो, लास्ट वाला जो टर्म है उसको जीरो ले लो। ऐसा इसलिए क्या, ताकि सिमेट्री बनी रहे, है ना। तो इसीलिए मैंने आर इक्वल टू जीरो से आप सीधा थर्टी तक ही जाने दो, लास्ट वाला जो टर्म है वो तो वैसे ही जीरो है, तो ये भी कर सकते हैं, ठीक है। तो आर का वैल्यू जीरो से लेके सीधा सीधा थर्टी तक जाने दो, दो और माइनस, अब इधर क्या करेंगे, इधर आपको पता ही है आर है तो ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, twenty nine C R minus one, ये कैंसिल हो जाएगा, ये बाहर निकल जाएगा। कितना आंसर आ रहा है, ये थर्टी है, ये पूरा कितना बनेगा, this is the sum of the binomial coefficient, तो टू की पावर थर्टी आएगा ये, माइनस ये थर्टी कॉमन निकालो और जो बचेगा है ना इसका सिग्मा वो आएगा टू की पावर ट्वेंटी नाइन ना, again sum of the binomial coefficient है। तो अल्टीमेटली क्या क्या कॉमन निकलेगा, है ना, थर्टी इंटू टू की पावर ट्वेंटी नाइन आप ले लो कॉमन, तो बचेगा टू माइनस वन, वन ही हो जाएगा, ये आ रहा है। अब इसको कंपेयर करना था इसके साथ, है ना, इसको कंपेयर करना था n इंटू टू की पावर m के साथ। तो यहाँ पे काफी लोगों ने ये गलती करी थी एग्जाम में, मुझे याद है, है ना, कि n का वैल्यू थर्टी आ गया, ऐसा काफी लोगों ने किया था। अभी मैं चैट में भी देख रहा था कि काफी लोगों ने इसका आंसर फिफ्टी नाइन बता रखा है, बट क्या इसका आंसर फिफ्टी नाइन आएगा? ये गलत है। ये गलत क्यों है? गलत इसलिए क्योंकि आपको ये भी तो बोला है कि जो जीसीडी, जीसीडी मतलब एचसीएफ, ग्रेटेस्ट कॉमन डिवाइजर, जीसीडी मतलब एचसीएफ ऑफ टू कॉमा एन। अगर आप एन का वैल्यू थर्टी ले रहे हो, अगर आप एन का वैल्यू थर्टी ले रहे हो तो एचसीएफ तो टू आ जाएगा ना, बट क्वेश्चन में गिवन है कि एचसीएफ वन आना चाहिए, मतलब आप कुछ ना कुछ तो गलत कर रहे हो। <laughs> ठीक है, तो एक्चुअली ये जो है इसको फर्दर ऐसे लिखना था, यहां से एक टू निकाल के इसमें मल्टीप्लाई कर दो, मतलब ये है फिफ्टीन इंटू टू की पावर थर्टी। अब सही है, अब आप कंपेयर कर लो, समझ में आया? ये गलती नहीं करनी थी। <laughs> ये थर्टी में भी तो एक टू होता है ना, तो वो टू आप इधर पावर में ले जाओ, तो फिफ्टीन इंटू टू की पावर थर्टी करना था। तो एन का वैल्यू फिफ्टीन है, एम का वैल्यू थर्टी है, और एम प्लस एन जो आएगा वो फोर्टी फाइव आएगा। ये काफी लोगों ने कर दिया था, मुझे पता है, मतलब मुझे याद है ट्वेंटी ट्वेंटी वन में बहुत लोग यही गलती करके आए थे, है ना। यहाँ पे मतलब JEE वाले खेल गए, तो ये ध्यान रखना, मतलब छोटी मोटी बातें है। देखो आप एन का वैल्यू फिफ्टीन लोगे तभी तो एच सी एफ वन आएगा ना, H C F of two comma fifteen, अभी ये वन है तो ये ठीक है, this is okay, this is correct. तो ये छोटी मोटी बातों का ध्यान रखो बस, फोर्टी फाइव आएगा आंसर, ठीक है, ठीक है। चलो आगे बढ़ते हैं, ये वाला क्वेश्चन और इसके बाद हाँ तो ये एक और कर लेते हैं, उसके बाद ब्रेक करते हैं, ठीक है। तो एक लास्ट क्वेश्चन, इसको ट्राई कर लो। इसमें जनरल टर्म बताओ, ये ये गिवन है आपको, ठीक है, दिस इज गिवन। इसको सिग्मा में कन्वर्ट करो, सिग्मा में कन्वर्ट करेंगे तो बेसिकली जो सी आर है वो ट्वेंटी फाइव सी आर है, मतलब this is twenty five C zero, ये हर जगह ट्वेंटी फाइव है, वो ऑटोमेटिकली आपको समझना है, ठीक है। ट्वेंटी फाइव सी आर आ जाएगा ना, आर का वैल्यू अगेन ट्वेंटी फाइव सी जीरो, फिर twenty five C one, twenty five C two, last में ट्वेंटी फाइव सी ट्वेंटी फाइव तक जाना है, तो आर का वैल्यू पच्चीस तक जाएगा। अब ये जो आगे वाले नंबर, जैसे इसके आगे वन है, राइट, वन फाइव नाइन, ये क्या है? अगर इसके कोएफिशिएंट्स देखोगे ना तो वन है, फिर फाइव है, फिर नाइन है, ऐसे करते करते लास्ट में वन जीरो वन तक ये जा रहा है। तो इसको अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये एपी है, है ना, जिसका कॉमन डिफरेंस फोर है। तो एपी का जनरल टर्म लिख लो ना आप, तो एपी का जनरल टर्म कैसे लिखेंगे? इसका फॉर्मेट बेसिकली अगर आप ध्यान से देखोगे तो फोर, फोर आर प्लस वन है, ये दिखा कि नहीं? It is nothing but this is four R plus one, ये फॉर्मेट है। यस, फोर आर प्लस वन है ना, आप ऐसे लिख लो फोर आर प्लस वन, ये है फोर आर प्लस वन। इसका एक्चुअली कलर चेंज कर दो, फोर आर प्लस वन। तो आप देखो आर का वैल्यू जीरो पुट करेंगे ऑटोमेटिकली वन आएगा।
फिर आर का वैल्यू वन पुट करेंगे, आर को वन पुट करोगे तो four plus one automatically five आएगा। आर का वैल्यू टू पुट करेंगे तो ऑटोमेटिकली नाइन आएगा। लास्ट में आर का वैल्यू ट्वेंटी फाइव पुट करेंगे तो ऑटोमेटिकली वन जीरो वन आएगा। तो समझ गए ना, general term four R plus one है, ये एपी है। एपी से आप इसका जो जनरल टर्म है वो भी निकाल सकते हो। तो actually four R plus one आएगा। अब इसको स्प्लिट कर लो, है ना, एक बार इसके साथ एक बार इसके साथ, तो ये ultimately four into R into twenty five C R, और यहाँ पे है खाली ट्वेंटी फाइव सी आर, इसका सिग्मा और इसका सिग्मा। तो ये फोर को तो बाहर निकाल लो आप सिग्मा से, ओके, फोर को थोड़ा दूर कर लो, इसका सिग्मा ये आ गया देखो, ठीक है। तो फोर सिग्मा, अब इधर करेंगे आर, ऊपर वाला ऊपर, नीचे वाला नीचे, एक एक कम, और इधर है सिग्मा ट्वेंटी फाइव सी आर, ठीक है। तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा, ये भी बाहर निकलेगा, तो फोर इंटू ट्वेंटी फाइव ये हो गया हंड्रेड, और सिग्मा के अंदर क्या बचेगा twenty four C R minus one. अब सिंस एक टर्म आपने कैंसिल किया तो आर का वैल्यू जीरो से नहीं अब वन से चालू होगा और ट्वेंटी फाइव तक जाएगा। और इधर इधर हमने कुछ भी कैंसिल नहीं किया है तो अभी भी आर का वैल्यू जीरो से ट्वेंटी फाइव और ट्वेंटी फाइव सी आर। अब ये क्या है देखो, ये है टू की पावर ट्वेंटी फोर और ये है टू की power twenty five, sum of the binomial coefficient है ना। तो आगे अगर आप देखोगे तो hundred, this is nothing but this is two की power twenty four and this is nothing but two की पावर ट्वेंटी फाइव। तो आप टू की पावर ट्वेंटी फाइव कॉमन ले लो, है ना, टू की पावर ट्वेंटी फाइव, यहां से भी एक टू ले लो, तो बचेगा fifty plus one, fifty one आएगा, ठीक है। टू की पावर ट्वेंटी फाइव इंटू कितना, तो के का वैल्यू है फिफ्टी वन इज द आंसर. ये समझ में आया? फाइनली इसका आंसर है फिफ्टी वन। तो ये भी आसान है यार, सिग्मा मेथड में यही होगा, मतलब बार बार आपको यही क्वेश्चन में देंगे, R into N C R. ये जितनी जल्दी मैंने आपको स्टार्टिंग में बता दिया ना, R into N C R, ये आर इंटू एन सी आर है तो ये करेंगे, और ये भी बता दिया, आ, ये एडवांस में आया था एक बार, ओके, ये थोड़ा एडवांस है, R square into N C R. आप चाहो तो इसका डायरेक्ट जो रिजल्ट है वो भी याद कर सकते हो, ताकि बार बार करना ना पड़े एग्जाम में। तो इफ यू आर इंटेलिजेंट याद कर लो, याद कर सकते हो तो <laughs> ठीक है। बाकी मेथड आपको पता ही है। इसका आंसर होता है एन इंटू टू की पावर एन माइनस वन अगर R into N C R है तो, और R square into N C R है तो एन एन प्लस वन into two की पावर एन माइनस टू। तो सीधा सीधा यूज़ भी कर सकते हो, ठीक है, अगर आपको रिजल्ट पता है तो। जैसे यहाँ पे वही तो हुआ ना, आप अगर इसका रिजल्ट पता है, देखो फोर है, ये डायरेक्ट फॉर्मूला यूज करोगे तो फोर, और इसका डायरेक्ट रिजल्ट क्या है, इसका डायरेक्ट रिजल्ट है एन एन इंटू टू की पावर एन माइनस वन, ये है। तो सीधा सीधा फॉर्मूला लगा दोगे वही आ गया ना, twenty five into four hundred और ये टू की पावर ट्वेंटी फोर। तो सीधा सीधा फॉर्मूला याद है तो यूज कर सकते हैं एग्जाम में, अदरवाइज वही रिपीट आपको करना पड़ेगा बार बार, वही प्रोसेस बार बार रिपीट। तो कुछ भी कर सकते हो, या तो प्रोसेस रिपीट करो या फिर फॉर्मूला याद करो, ठीक है, दोनों में से कोई भी एक, बट प्रोसेस ही रिपीट कर लेना आप तो, है ना, क्योंकि कभी कभी ये वैल्यूज में गड़बड़ कर देते हैं, कभी जीरो से ट्वेंटी फाइव, कभी वन से ट्वेंटी फाइव, तो अगर एक आधा टर्म मिसिंग है तो आपको ऐड सब्ट्रैक्ट करना पड़ सकता है। हालांकि ऐसे क्वेश्चन कम आते हैं, बट फिर भी एक बार चेक कर लिया करो, ठीक है। हाँ, पूजा करने वाली ब्रेक चाहिए अभी, ठीक है, चलो तो तुम पूजा करो, किसकी पूजा करोगे हैं? तो, तो ब्रेक में आराम से थोड़ा सा मतलब रेस्ट कर लो और फिर मिलेंगे, है ना, एक छोटी सी ब्रेक के बाद। मल्टीप्लाइंग देखो, देख लेते हैं एक बार क्या क्या बचा है। मल्टीप्लाइंग इसका एक शॉर्टकट ही होता है सीधा सीधा, तो वो मैं बता दूंगा। और हाँ, तो ये सब वही शॉर्टकट वाले सवाल है। फिर एक एडवांस का सवाल है, एक और एडवांस का सवाल है, फिर डिफरेंशिएशन बचा है, ठीक है, इंटीग्रेशन बचा है, ये काफ़ी अच्छा सवाल है जो हम करेंगे, ओके। और फिर डबल सिग्मा, डबल सिग्मा के बाद बाइनोमियल फॉर एनी इंडेक्स, ये सब बचा है बस, ठीक है। तो ये हम करेंगे सब कुछ अभी यहाँ से चालू करेंगे, ठीक है। एक ब्रेक आप ले लो, मिलेंगे ब्रेक के बाद, वही स्टैंडर्ड ब्रेक है ट्वेंटी टू, ओके। हाँ, तो ब्रेक के बाद मिलते हैं। आप फटाफट एक बार, है ना, ब्रेक जैसे ही खत्म होगा ये जो हूटर बजेगा, हूटर बजेगा तो वापस आ जाना <laughs> ठीक है। यस, तो let's take a small break, okay.
हेलो हेलो हेलो, यस आ गई क्या सब लोग, है ना? ये ब्रेक का टाइम बहुत जल्दी ख़त्म हो जाता है। <laughs> हाँ यार ये बात तो सच है, है ना, कितना भी टाइम हम ले ले लेकिन ब्रेक का टाइम हमेशा कम पड़ जाता है। <laughs> बट एनीवेज आई थिंक अब ज़्यादा बचा नहीं है, है ना, तीन चार टॉपिक है छोटे मोटे जो अपने बचे हैं, बट अगेन मतलब वो भी इंपॉर्टेंट टॉपिक है। और मैंने मैंने आपको दिखाया था ना बीच बीच में बहुत सारे एडवांस के जो क्वेश्चंस है वो भी हम करेंगे, तो काफ़ी अच्छे क्वेश्चंस हम प्रैक्टिस करने वाले। बट उससे पहले एक नया टॉपिक पढ़ लेते हैं, मल्टीप्लाइंग बाइनोमियल कोएफिशिएंट, है ना। जब भी दो बाइनोमियल कोएफिशिएंट मल्टीप्लाइड होते हैं ना, जैसे मान लो अगर आपको ऐसा कुछ दिखे कि भाई एम सी आर और दूसरा एन सी, इसमें लेट से एन माइनस आर या समथिंग लाइक दैट, है ना। अगर इस तरह का कभी भी दो बाइनोमियल कोएफिशिएंट मल्टीप्लाइड है, ऐसी कोई आपको सीरीज दिख जाए, तो मतलब आपके दिमाग में ये आना चाहिए कि भाई हाँ यार इसमें ये वाला कॉन्सेप्ट लगाएं। अब इसमें कॉन्सेप्ट होता क्या है, देखो इसमें एक डायरेक्ट शॉर्टकट होता है बेसिकली, है ना। तो एनवी स्टाइल एकदम एक्सक्लूसिव शॉर्टकट, मजा आ जाएगा आपका, सीधा आंसर आएगा, ठीक है। तो हमेशा देखो आप पहले तो ये समझ लो कि शॉर्टकट कब लगा सकते हैं। तो ये शॉर्टकट तो है, लेकिन पहले समझो कि इसको कब लगा सकते हैं, है ना। शॉर्टकट कब लगा सकते हैं, तो शॉर्टकट तभी लगा सकते हैं सबसे पहली टर्म्स एंड कंडीशंस तो ये है कि दो बाइनोमियल कोएफिशिएंट मल्टीप्लाइड होने चाहिए, है ना। यहाँ पे देखो something C R something C R multiplied है, इधर भी दो बाइनोमियल कोएफिशिएंट मल्टीप्लाइड है, दो दो बाइनोमियल कोएफिशिएंट मल्टीप्लाइड होने चाहिए, ठीक है। तो मतलब बेसिकली जो टॉपिक का नाम है वही है ना, multiplying binomial coefficients. Binomial coefficients multiplied होने चाहिए, बाइनोमियल कोएफिशिएंट्स क्या होने चाहिए, मल्टीप्लाइड होने चाहिए। पहली चीज तो यह है। दूसरी चीज यह है कि जो इन दोनों के जो सबस्क्रिप्ट है ना, जो नीचे वाले नंबर्स है, उनका सम कांस्टेंट होना चाहिए। यहां पे अगर आप देखोगे तो इन दोनों का सम कितना है, आर प्लस जीरो है ना। तो जो नीचे वाले सबस्क्रिप्ट्स है, बेसिकली इसको क्या बोलते हैं, सबस्क्रिप्ट, ओके, इनका जो सम होता है वो क्या होना चाहिए, वो कांस्टेंट होना चाहिए, तभी आप शॉर्टकट लगा सकते हो, ठीक है। इन दोनों का सम कितना है, आर प्लस जीरो, तो वो आर आएगा। इन दोनों का सम करोगे तो भी कितना आएगा, तो भी आर आएगा। अगर आप इन दोनों का सम करोगे तो भी कितना आएगा, तो भी आर आएगा। अगर आप लास्ट में ये जो लिखा हुआ है इन दोनों का सम करोगे तो भी कितना आएगा, तो भी आर आएगा। तो सबका सम सेम है, सबका आर ही तो आ रहा है, है ना। जो नीचे वाले नंबर है उनका सम कांस्टेंट होना चाहिए, then you can apply the shortcut. और तीसरा पॉइंट, तीसरा पॉइंट यह है कि सारे के सारे टर्म्स कवर्ड होने चाहिए। आप जैसे यहाँ पे चालू करो, एन सी जीरो से चालू हो रहा है, तो जीरो से लेके एन तक सारे के सारे टर्म्स कवर्ड होने चाहिए। आप इसमें देखोगे तो एन सी जीरो, फिर एन सी वन, यस आपको सारे टर्म्स दिख रहे हैं क्या? आप इधर ध्यान से देखो, ये है एन सी जीरो, फिर एन सी वन, फिर एन सी टू, लास्ट में एन सी आर तक जा रहे है ना। इसमें भी अगर आप देखोगे तो एम सी जीरो से चालू हो रहा है, M C zero, M C one, M C two, last में ये एम सी आर तक जा रहा है। मतलब जीरो से स्टार्ट होके आर तक सारे, आप जीरो टू एन नहीं, जीरो टू are कर लो, जीरो से लेके आर तक सारे के सारे जो टर्म्स है वो कवर होने चाहिए। Then you can apply the shortcut. अगर सारे टर्म्स कवर्ड नहीं है तो फिर बेसिकली जो भी टर्म मिसिंग है वो आपको ऐड और सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा, समझ गए ना। तो पहली चीज बाइनोमियल कोएफिशिएंट जब भी मल्टीप्लाइड है आप लगा सकते हो, जो नीचे वालों का सम होता है वो कांस्टेंट आना चाहिए, और जीरो से लेके जो भी मैक्सिमम है वहां तक सारे टर्म्स कवर्ड होने चाहिए। अब शॉर्टकट लगाएंगे कैसे, तो देखो अगर ऐसा कोई भी सवाल आ जाए ना तो शॉर्टकट लगाएंगे कैसे। शॉर्टकट बहुत सिंपल है, आप बस ऊपर वालों का सम कर लो, ऊपर वालों का सम कितना आएगा, m प्लस एन, और नीचे वालों का सम कर लो, नीचे वालों का सम कितना है वो है आर। तो बस this will be the answer, यही अपना आंसर होगा, m प्लस एन, ऊपर वालों का सम, नीचे वालों का सम, और बीच में सी आ जाएगा, तो चिपका दो बस, ये आपका डायरेक्ट आंसर होगा, डायरेक्ट रिजल्ट है, डायरेक्टली यही आएगा हमेशा।
ठीक है। तो ये इस इसके ऊपर क्वेश्चन करते हैं, आपको थोड़ी और फील आएगी, ठीक है। जैसे फॉर एग्जांपल ये हो गया, अब ये लिखा सी जीरो, सी जीरो मतलब एन सी जीरो का स्क्वायर, एन सी जीरो का स्क्वायर, एन सी वन का स्क्वायर, एन सी टू का स्क्वायर, इसी तरह से करते करते लास्ट में मान लो आपके पास है एन सी एन का स्क्वायर, ठीक है। तो इसका वैल्यू आपको निकालना है। मान लो कि ये वैल्यू आपको पता नहीं है, हम खुद ही निकालेंगे। तो कैसे निकालेंगे देखो, अब ये दो बाइनोमियल कोएफिशिएंट मल्टीप्लाइड ही तो है, this is N C zero into N C zero. तो आप इसको ऐसे लिख लो, देखो ऐसे लिख लो एन सी जीरो, और जो दूसरा वाला एन सी जीरो है उसको आप लिख दो एन सी एन, मतलब उसमें आप यूज कर लो N C R is equal to N C N minus R लिख सकते हैं। सिमिलरली इसमें आप क्या करो एन सी वन और जो दूसरा वाला है उसको लिख दो N C N minus one. Similarly जो अगला टर्म है उसमें एन सी टू और एन सी एन माइनस टू, ऐसे चलते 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 लास्ट में आ जाएगा एन सी एन और जो दूसरा वाला है वो एन सी जीरो। अब आपको मेरे ख्याल से क्लियरली दिख गया होगा कि नीचे वालों का सम कांस्टेंट है, यस और नो। इन सबको ऐड करेंगे तो कितना आएगा, नीचे वालों का सम अगर कांस्टेंट आ गया ना तो आंखों में चमक, शॉर्टकट लगा सकते हैं। इधर देखो इन दोनों का सम आएगा एन, इधर भी आएगा एन, इधर भी आएगा एन, लास्ट में भी आएगा एन, है ना। तो नीचे वालों का सम कितना है, नीचे वालों का सम है एन हर जगह, और ऊपर वालों का सम कितना है N plus N two N, इधर भी N plus N two N, तो ऊपर वाले का सम आएगा टू एन। तो ये आपका आंसर आ गया टू एन सी एन। बस, तो ये मतलब फाइनल आंसर ये है, राइट, टू एन का फैक्टोरियल अपॉन एन का फैक्टोरियल और इन दोनों का डिफरेंस, तो एन का फैक्टोरियल, तो यही आएगा, मतलब यही आएगा, ठीक है। तो हेंस प्रूव्ड, समझ में आया। अगर कभी भी दो बाइनोमियल कोएफिशिएंट मल्टीप्लाइड है तो आप ये जुगाड़ लगा लो कि नीचे वालों का सम कांस्टेंट आ जाए, अगर वो हो गया ना तो फिर आप शॉर्टकट लगा सकते हो, सिंपल। अब जैसे एक और क्वेश्चन करते हैं, चलो ये लिखा हुआ है, ठीक है, यहाँ पे लिखा हुआ है N C zero into N C one, फिर N C one into N C two, फिर N C two into N C three, है ना, और इसी तरह से ये जा रहा है, लास्ट में एन सी एन माइनस वन और एन सी एन। अब इसमें अगर आप ध्यान से देखोगे तो अभी इन दोनों का सम कांस्टेंट नहीं है ना, जैसे इनका सम आ रहा है वन, इनका सम आएगा थ्री, तो अलग अलग आ रहा है। तो अगर अलग अलग आ रहा है तो अभी तो आप शॉर्टकट नहीं लगा सकते, अभी तो इट इज नॉट पॉसिबल, आपको कुछ और अरेंजमेंट करना पड़ेगा जिससे कि नीचे वालों का सम कांस्टेंट आ जाए। तो इसको एन सी जीरो रहने दो, इसको आप लिख दो N C N minus one लिख दो, ठीक है। सिमिलरली इस वाले टर्म को रहने दो, इसको आप लिख दो N C N minus two. Similarly इसको आप रहने दो, इसको आप लिख दो एन सी एन माइनस थ्री, और इसी तरह से करते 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 लास्ट में आ जाएगा, इसको सेम रहने दो, इसको लिख दो एन सी जीरो।
कर सकते हैं। अब देखो आप, अब जो जादूगर था वो हो गया <laughs> मतलब नीचे वालों का जो सम है वो एन माइनस वन आ गया। हर जगह, हर जगह जो नीचे वाले हैं उनका सम है एन माइनस वन और ऊपर वालों का सम है टू एन। तो बस दिस इज द आंसर, ये अपना आंसर आ गया two n C n minus one. Clear? तो डायरेक्टली आप ये निकाल सकते हो, ठीक है, two n C n minus one आएगा इसका आंसर। इसका आंसर बताओ, यहां पे भी वही करना है, ये एन सी जीरो, इसको आप लिख देना n C n minus two लिख देना। सिमिलरली जो अगला टर्म है वो एन सी वन और ये n C n minus three, similarly n C two n C n minus four, है ना। तो मेरे ख्याल से आपको चमक गया होगा, लास्ट में एन सी एन माइनस टू और ये बन जाएगा एन सी जीरो। क्लियर? तो नीचे वालों का सम कांस्टेंट आ गया, इन दोनों को ऐड करो, इन, इन दोनों को ऐड करो, तो ऐड करेंगे तो नीचे वालों का जो सम है वो कांस्टेंट आ गया और ऊपर वालों का जो सम है वो है टू एन, तो इसका आंसर ये आ जाएगा, है ना, two n C n minus two. Clear? तो इस तरह से कर लोगे ना, multiplying binomial coefficient, that is easy. अब जैसे ये क्वेश्चन आया था, ठीक है, ये क्वेश्चन मैं यहाँ पे लिख देता हूँ, ये क्लियर नहीं है, है ना। ये क्वेश्चन था सिक्स सी आर और six C six minus R और सिग्मा आर इक्वल टू जीरो से लेके सिक्स, है ना। तो ये सब भूल जाओ, दिस इज द क्वेश्चन। ये कैसे करेंगे? तो आप देखो जो नीचे वालों का सम है वो तो कांस्टेंट है ना, अगर आप इन दोनों को ऐड करोगे तो r plus six minus R, ये तो कैंसिल ही हो रहा है, नीचे फिक्स आ रहा है, है ना। नीचे वालों का सम कितना आ रहा है, फिक्स आ रहा है ना, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, सीधा सीधा डायरेक्ट शॉर्टकट लगा लो, नीचे आ जाएगा सिक्स और ऊपर आ जाएगा ट्वेल्व, तो twelve C six will be the answer. Twelve C six का वैल्यू कितना होता है, ये आएगा नाइन ट्वेंटी फोर आएगा, आप कैलकुलेट करके देखना, option D is the answer. समझ में आया या नहीं? तो कुछ नहीं, डायरेक्ट शॉर्टकट लगा सकते हैं, क्योंकि नीचे वालों का जो सम है वो आर पे डिपेंड नहीं करता है ना, इट इज फिक्स, वो सिक्स ही आएगा। आर का वैल्यू चाहे आप कुछ भी लो जीरो से, इसको आप चाहो तो ओपन करके भी देख सकते हो, है ना। इसको ओपन करेंगे तो ये बनेगा ना सिक्स सी जीरो, आर का वैल्यू जीरो पुट करो, फिर आर का वैल्यू वन पुट करो, फिर आर का वैल्यू टू पुट करो, समझ रहे हो, टू पुट करेंगे तो ये आ जाएगा। और इसी तरह से लास्ट में आर का वैल्यू सिक्स पुट करो तो ये आ गया। तो नीचे वालों का सम कांस्टेंट है ना, नीचे कितना आएगा, सिक्स ही आएगा, और ऊपर सिक्स प्लस सिक्स ट्वेल्व आएगा, तो twelve C six is the answer, है ना। आंसर क्या है, ट्वेल्व सी सिक्स आ जाएगा सिंपली। तो ये तो मतलब थर्टी सेकेंड्स का भी नहीं, पाँच सेकेंड, ऊपर का सम नीचे का सम करना था। तो कभी कभी ऐसे शॉर्टकट वाले क्वेश्चन भी आ जाते हैं। अब ये भी दो हज़ार बाईस में भी वही है, देखो ये निकालना है, ये निकालना है, दोनों को माइनस कर देना। यहाँ पे ये जो सिग्मा में लिखा हुआ है वो है थर्टी वन सी के, अब यहाँ पे इन दोनों को ऐड करोगे तो के पे डिपेंड कर रहा है ना, इसीलिए इसको आप चेंज कर दो, इसको आप लगा दो थर्टी वन सी और इन दोनों का डिफरेंस, तो वो कितना आएगा, तो ये बेसिकली आ जाएगा थर्टी टू माइनस के आ जाएगा ना, ये समझ रहे हो, थर्टी टू माइनस के आ गया, यस और नो। ये इसको मैंने ट्रांसफॉर्म कर दिया एन सी आर, तो N C N minus R, N minus R में कन्वर्ट कर दिया। और सिमिलरली इधर भी कर लो, इधर भी सिग्मा के अंदर क्या है थर्टी सी के, और इसको चेंज कर लो, इसको कर लो थर्टी सी और है ना दोनों का डिफरेंस, तो डिफरेंस आएगा थर्टी वन माइनस के, ये आ गया। अभी अगर आप नीचे वालों का सम देखोगे तो वो कांस्टेंट है, है ना, नीचे कितना आएगा थर्टी टू और ऊपर आएगा सिक्सटी टू, तो ये आ गया, शॉर्टकट लगा दो। और सिमिलरली यहाँ पे लगाएंगे तो सिक्सटी और नीचे थर्टी वन, तो ये आ रहा है देखो, ठीक है। अब इसको सिंप्लीफाई करके अपने को इस फॉर्मेट में लाना है, तो आप सिंप्लीफाई कर लो ना, ये बेसिकली आएगा सिक्सटी टू फैक्टोरियल, है ना, sixty two factorial upon thirty two factorial, दोनों का डिफरेंस आ जाएगा थर्टी फैक्टोरियल का ना। सिमिलरली इधर सिक्सटी फैक्टोरियल, थर्टी वन फैक्टोरियल और ट्वेंटी नाइन फैक्टोरियल, तो ये आ रहा है, ठीक है। अपने को सिक्सटी फैक्टोरियल कॉमन चाहिए, तो एक काम करो सिक्सटी टू फैक्टोरियल को आप ऐसे लिख लो, ठीक है, ताकि सिक्सटी फैक्टोरियल कॉमन आ जाए। नीचे अपने को थर्टी और थर्टी वन चाहिए, तो थर्टी टू को लिख दो thirty two into thirty one factorial और मल्टीप्लाइड बाय थर्टी फैक्टोरियल, सही बात है। और यहां पे एक काम करो, थर्टी से मल्टीप्लाई कर लो, थर्टी से डिवाइड कर लो, इसका फायदा ये होगा कि ये थर्टी फैक्टोरियल बन जाएगा, राइट, नीचे वाला बन जाएगा थर्टी फैक्टोरियल ना, तो minus thirty into sixty factorial divided by नीचे आ गया थर्टी वन और थर्टी आ गया ना, thirty one factorial thirty factorial. तो अब कॉमन ले लो, है ना, तो क्या क्या कॉमन आएगा, sixty factorial common, thirty one factorial common, thirty factorial common, तो क्या बचा, तो बचेगा सिक्सटी टू इंटू सिक्सटी वन, ये कॉमन लिया ना आपने, divided by thirty two minus thirty, ये आ गया देखो, सही बात है। तो यही अपना अल्फा है बस, है ना। तो इसको कंपेयर करेंगे जब, तो alpha into sixty factorial, thirty one factorial, thirty factorial, तो ये सब तो कैंसिल ही हो जाएगा ना, ठीक है, ये ये और ये कैंसिल हो गया, तो अल्फा का वैल्यू ये आप सिंप्लीफाई करना पड़ेगा ये, तो ये कितना आएगा, यहाँ से अगर आप कैंसिलेशन कर लोगे तो ये टू से कैंसिल हो जाएगा थर्टी वन और सिक्सटीन, तो बेसिकली अल्फा का वैल्यू आ रहा है thirty one into sixty one minus thirty into sixteen divided by sixteen, this is alpha. और शायद अपने को सिक्सटीन अल्फा ही तो पूछा है, देखो तो सिक्सटीन को इधर शिफ्ट कर देना ना, तो thirty one into sixty one minus thirty into sixteen, ये आएगा सिक्सटीन अल्फा। तो बस अब ये निकाल लो, this will be the answer. ये कितना आ रहा है, ये माइनस करके बताओ, माइनस करेंगे तो कितना आएगा, सिंपल। ये समझ में आ गया कि नहीं, कॉन्सेप्ट क्लियर है कि नहीं? पहले तो बस ये शॉर्टकट लगाया हमने, बाकी सब तो कैलकुलेशन ही है। हमने कॉमन लिया, कॉमन लेके अल्फा आ गया, अल्फा आ गया तो आपको सिक्सटीन अल्फा बताना है, तो यहाँ से आ जाएगा आंसर। ठीक है, ये आप कैलकुलेट कर लेना, तो जो भी आएगा, मतलब अभी के लिए आगे बढ़ते हैं, यस कुछ ना कुछ आ जाएगा, तो आप निकाल लेना जो भी है, दैट इज द आंसर। अच्छा ये वाला बताओ, चलो नेक्स्ट क्वेश्चन, ये इसमें वही है आर स्क्वायर और एन सी आर, तो हमने कैसे सीखा था, सिग्मा मेथड वाला सवाल हो गया ना ये तो। के का वैल्यू वन से लेके टेन तक जा रहा है, इधर के स्क्वायर है, ये टेन सी के टेन सी के दो बार है ना, टेन सी के का स्क्वायर, तो आप ऐसे कर लो, ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, दोनों में एक एक कम, और जो दूसरा वाला टेन सी के उसमें भी वही है ना, ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, दोनों में एक एक कम। इससे फायदा ये होगा कि के स्क्वायर और के स्क्वायर कैंसिल हो गया, ये टेन और टेन हंड्रेड बाहर निकल जाएगा। ओके, तो हंड्रेड को निकालो बाहर, सिग्मा के इक्वल टू वन से लेके टेन, एक ये बचेगा नाइन सी के, एक ये बचेगा, और दूसरा वाला जो बचेगा उसको आप लिख देना नाइन सी और इन दोनों का डिफरेंस। तो डिफरेंस कितना आएगा, तो डिफरेंस आएगा टेन माइनस के का ना, ये आ गया, ऐसे लिख दो। अब इसका फायदा ये है कि शॉर्टकट लग जाएगा ना, इसका फायदा क्या है देखो, now this is independent of k, है ना, के से इंडिपेंडेंट हो गया, तो के पे डिपेंड करता नहीं है ये हंड्रेड, और इसका आंसर आ जाएगा नीचे बेसिकली नाइन आ रहा है और ऊपर एटीन आ जाएगा, तो ये आ गया डायरेक्टली आंसर, है ना, hundred into eighteen C nine आएगा। और इसका वैल्यू आपको क्वेश्चन में गिवन है कि two two zero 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 L, तो बस ये दो जीरो कैंसिल कर लो, तो फाइनली आपका आएगा one upon two two zero multiplied by eighteen C nine, ये आएगा एल का वैल्यू। ठीक है, अब अगेन कैलकुलेशन आप संभाल लोगे, इसको पूरा सॉल्व करके न्यूमेरिकल वैल्यू आपको बताना है। ठीक है, कैलकुलेशन हो जाएगा क्या? कैलकुलेशन तो हो ही जाएगा, सिंपल, ये मतलब कैलकुलेट करना पड़ेगा, वो जो भी सिंपल है कॉम्प्लेक्स है जो भी है <laughs> बट ये करना पड़ेगा। ठीक है, तो वो हो जाएगा, बट कॉन्सेप्ट समझ में आएगा। अगर आप इन दोनों को ऐड करोगे तो सम ऑफ द सबस्क्रिप्ट जो होता है ना उसका सम, वो कांस्टेंट आना चाहिए। तो के के कैंसिल हो रहा है ना, तो हमारा काम बन गया। ये नाइन आएगा हमेशा, अब के का वैल्यू चाहे कुछ भी हो, this will always be nine. Okay, nine आएगा। क्लियर? और आगे बढ़ते हैं, अगला सवाल, इसको ट्राई करो, ये वाला क्वेश्चन। इसमें देखो x का वैल्यू आपको गिवन है ये, और x का वैल्यू निकालने के बाद आपको ये बताना है। You just need to find out x upon one four three zero, ये निकालना है। ऊपर वाला गिवन है, नीचे वाला निकालना है, बस इतना ही है सवाल, है ना। तो बेसिकली एक काम करो, इसमें भी सिग्मा मेथड यूज करते हैं, इसको सिग्मा फॉर्मेट में लिखो। सिग्मा फॉर्मेट में कैसे लिखेंगे, ये देखो टेन सी वन का स्क्वायर, टेन सी टू का स्क्वायर, तो बेसिकली टेन सी आर का स्क्वायर ये आएगा, और आगे आएगा आर, आगे आर आएगा। ये समझ में आया? Where r is going from, r is going from, आप या तो वन से चालू, जीरो से भी चालू कर सकते हो, क्योंकि पहला टर्म तो जीरो ही आएगा। If you want you can start from zero also. पहला टर्म इसके पहले वाला जो होगा ना वो जीरो ले लो ना आप, ठीक है। तो जीरो से लेके टेन तक ये आ गया, ठीक है, जीरो से लेके टेन तक कर लो तो ये आ गया। ये समझ में आएगी नहीं? आप देखो ना, आर का वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो जीरो आएगा, आर का वैल्यू वन पुट करेंगे तो ये आ जाएगा ना, one into ten C one का स्क्वायर। फिर आर का वैल्यू टू पुट करेंगे तो ये बन जाएगा, आर का वैल्यू थ्री और लास्ट में आर का वैल्यू टेन। तो ये जनरल टर्म है, ठीक है, ये जनरल टर्म है। अगर ये जनरल टर्म है, अब इसको फर्दर कैसे करें, आर इक्वल टू जीरो से लेके टेन, इधर आर है और इसमें आप कर लो ऊपर वाला ऊपर, नीचे वाला नीचे, दोनों में एक एक कम, और दूसरा जो टेन सी आर है उसको सेम टू सेम रहने दो, है ना। दूसरा वाला जो टेन सी आर है, भाई दो है ना, ten C R into ten C R, तो एक टेन सी आर को ऐसे लिख दिया और दूसरे टेन सी आर को ऐसे कर दिया, तो आर से आर कैंसिल हो जाएगा, ये वाला जो टेन है वो बाहर निकल जाएगा, है ना। टेन निकला बाहर, अब बचा, और आपने कैंसिल किया तो अब आर का वैल्यू वन से चालू होगा, है ना, टेन तक जाएगा। ये है nine C R minus one और ये है ten C ten minus R कर दो। अब ऐसा करने से फायदा ये हो गया कि भाई इन दोनों का जो सम है तो शॉर्टकट लग जाएगा। इसके बाद तो बहुत ही सिंपल है, शॉर्टकट लगा दो बस। ये टेन है, है ना, ये वाला टेन शॉर्टकट लगाएंगे तो नीचे आ रहा है नाइन और ऊपर आ रहा है नाइनटीन आ जाएगा। तो ये आंसर आ गया, this is the value of x. अगर ये एक्स है तो आपको ये निकालना है, तो इसमें सब्सटीट्यूट कर दो, है ना। So ten into nineteen C nine divided by one four three zero. तो बस अभी आपको कैलकुलेशन करना पड़ेगा।
इस वाले में चलो थोड़ी हिम्मत करके कैलकुलेशन कर ही लेते हैं। 19 फैक्टोरियल मतलब 19 into eighteen into seventeen into sixteen into fifteen into fourteen into thirteen into twelve into eleven, और 10 फैक्टोरियल कैंसिल हो जाएगा, ठीक है। 10 फैक्टोरियल विल गेट कैंसिल, नीचे आएगा 9 फैक्टोरियल, तो 9 8 7 6 5 4 3 2 1, ठीक है, 2 1 वाला लिखने की जरूरत नहीं है। और ये है 1 4, ये जो 1430 है ना, 1430 is actually 11 into 13 into 10 ना, 1430 यही होता है। यस, 1430 को फैक्टराइज कर लो ना तो ये आएगा। अब इससे फायदा ये हो गया कि देखो 11 11 कैंसिल, ओके, 13 13 कैंसिल, 10 से 10 कैंसिल, और क्या क्या कैंसिल है, 9 इंटू टू एटीन होता है, वो भी कैंसिल, फिर 7 इंटू टू फोर्टीन हो गया, ठीक है, ये 4 इंटू थ्री ट्वेल्व हो गया, फिर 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 और क्या, फिर 8 इंटू टू सिक्सटीन हो गया, फिर 5 इंटू थ्री कर लो यहाँ पे, ठीक है, फिर 3 इंटू टू सिक्स हो गया, और नीचे कुछ बचा ही नहीं, खत्म ही कर दिया हमने। तो आंसर आपका आएगा क्या, सब कुछ कैंसिल करने के बाद क्या बचा, एक 19 बच गया, एक 17 बच गया, और एक और कुछ बचा गया, और एक 2 बच गया। तो ये आएगा, ये कैलकुलेट कर लो, ये कितना आ रहा है <coughs> तो ये कितना आ रहा है, <coughs> एक सेकेंड, ठीक है, तो ये कितना आ रहा है, 646 आ रहा है क्या, तो देख लेना, मतलब जो भी आ रहा है दैट्स द आंसर, ठीक है। तो कुछ ना कुछ आ जाएगा, ये आप चेक कर लेना, terms and conditions apply, calculation you must check, बाकी अपना ये कैलकुलेट कर लो, ठीक है। 646 आई थिंक काफी लोगों का आ रहा है, तो मान लेते हैं सही जवाब <laughs> ठीक है, ओके, समझ गया ना यार, मतलब simple calculation we can do, but ये ये कॉन्सेप्ट ये बार बार देखो एडवांस में भी लग जाता है, ये शॉर्टकट हर जगह एप्लीकेबल है, मेन हो चाहे एडवांस, ये भी उसी शॉर्टकट के ऊपर ही है, एडवांस के तो मैक्सिमम सवाल उसी के ऊपर आ रहे हैं। अब ये देखने में ऐसा आपको भयंकर लग रहा होगा, बट ये एक्चुअली बहुत सिंपल क्वेश्चन है, है ना। इसमें देखो अपने को बेसिकली पहले ऑप्शन देखा करो, मल्टी करेक्ट है, ऑप्शन देखोगे तो जी के बारे में बातचीत हो रही है, इधर भी G G G G G, everywhere it is G, और जी मतलब ये वाला फंक्शन, तो इस फंक्शन के बारे में अपने को कमेंट करना है, लेकिन ये फंक्शन निकालने के लिए f चाहिए कि f का वैल्यू आएगा तो ही हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर पाएंगे, है ना। तो f वाला फंक्शन आपको यहाँ पे गिवन है, f is given as a function of m n p, जैसे हम लिखते हैं ना f ऑफ x, तो f is a function of x, लेकिन यहाँ पे f is a function of m n p, तीनों का फंक्शन है। तो f का वैल्यू निकालो यहां से और यहां पे सब्सटीट्यूट कर देना, इतना ही करना है आपको। यहां से जो f वाला फंक्शन है वो निकाल लो, जो भी आएगा वो यहां पे सब्सटीट्यूट कर देना, तो g आ जाएगा, ठीक है। तो बस इसको यूज करो, इसको यूज करो। ये वाला जो है ये तो एनसीआर का बेसिक डेफिनेशन गिवन है, आप देखो ना एस आर तो ऊपर वाले का फैक्टोरियल, ये एनसीआर को ऐसे भी रिप्रेजेंट करता है, ये एनसीआर को ऐसे ही तो रिप्रेजेंट करता है, बुक्स में ऐसा लिखा रहता है, एनसीआर का रिप्रेजेंटेशन है ये। तो ये तो एनसीआर का फॉर्मूला गिवन है, तो इससे अपने को ज्यादा मतलब नहीं है, खाली इन दोनों से मतलब है। तो यहां से आप फंक्शन निकालो और यहां पे सब्सटीट्यूट कर दो, दैट्स इट, सवाल हो जाएगा खत्म। तो पहले तो इस फंक्शन के बारे में बातचीत करते हैं, ये जो एफ वाला फंक्शन अपने को गिवन है उसकी बात करते हैं। दिस इज सिग्मा, और सिग्मा के अंदर है i इक्वल टू जीरो से लेके p तक, ठीक है। इधर लिखा है एम सी आई, फिर अगला वाला जो है वो है n plus i C P, ये लिखा हुआ है, और अगला वाला जो है वो है p plus n C P minus i, ठीक है। तो ये अपने को गिवन है। अब इसका सिग्मा लेना है तो अगेन वही वाला शॉर्टकट हम यूज करेंगे, लेकिन डायरेक्टली नहीं कर पाएंगे। कैसे करेंगे देखो, i इक्वल टू जीरो से p, इसको पहले सिंप्लीफाई करने की कोशिश करता है ना, तो सिंप्लीफाई करने के लिए इस इसको क्या लिखेंगे, ऊपर वाले का फैक्टोरियल है ना, नीचे वाले i का फैक्टोरियल, और फिर दोनों का डिफरेंस, तो ये आएगा, ठीक है। सिमिलरली इसको क्या लिखेंगे, अगले वाले को, ऊपर वाले का फैक्टोरियल ऊपर n प्लस आई का फैक्टोरियल, फिर p का फैक्टोरियल, और फिर दोनों का डिफरेंस, ठीक है। तो ये आ गया। और सिमिलरली इसको भी ओपन कर दो, इसको ओपन करेंगे तो p प्लस एन का फैक्टोरियल, नीचे है p माइनस आई का फैक्टोरियल, और फिर दोनों का डिफरेंस कितना आएगा, इनका डिफरेंस आ जाएगा n प्लस आई, ये आएगा, है ना, दोनों का डिफरेंस। अब ये हमने सबको ओपन कर दिया है, इसमें फायदा ये होगा कि ये और ये कैंसिल हो जाएगा, ठीक है, n प्लस आई का फैक्टोरियल कैंसिल हो गया ऊपर नीचे। अब देखो, अब आगे i इक्वल, अब इसमें वेरिएबल है i, है ना, i is going from zero to p, जो i का वैल्यू है वो वो वेरी कर रहा है, तो i वेरिएबल है, तो खाली i वेरिएबल है, जि, जिसमें i नहीं है वो सब कांस्टेंट है, वो सब आप सिग्मा से बाहर निकाल सकते हो। तो जिस जिसमें i नहीं है उन उनको आप बाहर निकाल सकते हो सिग्मा से, क्योंकि वो वेरिएबल है ही नहीं।
इसमें एक और काम करो, ये जो p फैक्टोरियल है ना, एक काम करो, देखो यहाँ पे लिखा हुआ है m factorial upon i factorial और m माइनस, इसको तो इनफैक्ट आप एम सी आई लिख दो, ठीक है, इसको आपको ओपन करने की भी जरूरत नहीं है। इसको ये था ना, इसका वैल्यू है एम सी आई, तो इसको वापस आप लिख दो एम सी आई, इसका कोई ज्यादा काम नहीं है। अब देखो इन दोनों को ध्यान से देखो, एक टर्म तो कैंसिल हो गया, n plus i factorial cancel हो गया, बचा क्या, तो बचा p प्लस एन का फैक्टोरियल बचा, ठीक है। थोड़ा रीअरेंज करना पड़ेगा, यहाँ पे अपने पास p फैक्टोरियल भी है, तो इसमें आप क्या करो, n फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लो, n फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई डिवाइड कर लो। उसका फायदा क्या होगा, फायदा ये होगा कि अब ये टर्म बचा है ना, ये n plus i minus p का फैक्टोरियल बचा है, और एक आपको ये बचा है p माइनस आई का फैक्टोरियल, ठीक है। अब अगर आप इस चीज को ध्यान से देखोगे तो ये क्या बन गया अगले स्टेप में, sigma i equal to zero से लेके p तक, ये तो है एम सी आई, इसको ध्यान से देखोगे तो ये बन गया p प्लस एन सी पी बन गया ना, ऊपर वाले का फैक्टोरियल नीचे वाले का फैक्टोरियल, दोनों का डिफरेंस, तो ये बन गया। और इसको अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये लिखा हुआ है एन सी पी माइनस आई, ये भी समझ में आ रहा है, ऊपर वाले का फैक्टोरियल ऊपर है, नीचे वाले का नीचे है, और यही आएगा जो इन दोनों का डिफरेंस आएगा, इन दोनों का डिफरेंस ये लिखा हुआ है। अब देखो इसमें तो कोई आई है नहीं, तो ये क्या हो गया, ये कांस्टेंट है, ये सिग्मा से बाहर निकलेगा, तो इसको आप जैसे ही सिग्मा से बाहर निकालोगे p प्लस एन सी पी, ये तो बाहर निकल जाएगा। अब सिग्मा के अंदर क्या बचा, सिग्मा के अंदर बचा एम सी आई और यहां पे है एन सी पी माइनस आई। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो नीचे वालों का सम कांस्टेंट हो गया ना, क्योंकि यहाँ पे वेरिएबल तो आई था ना, I is the variable, तो i plus p minus i, तो कितना आ जाएगा फर्दर अगले स्टेप में देखो ये वाला टर्म तो है ही, p प्लस एन सी पी ये तो है ही, ठीक है, ये तो बाहर है, और इसका वैल्यू कितना हो जाएगा, तो नीचे आएगा p और ऊपर आएगा m प्लस एन ना, शॉर्टकट लगा दो, ऊपर आ गया m प्लस एन, तो ये हमारा f वाला जो फंक्शन था वो सिंप्लीफाई हो गया। क्लियर, इसमें शॉर्टकट लगा दिया ना, i से i कैंसिल हो रहा है, नीचे वालों का सम कांस्टेंट है, i is the variable, तो वेरिएबल हट रहा है, अच्छी बात है ना, शॉर्टकट लगा दिया। अब ये जो ये फंक्शन f का वैल्यू आ गया, तो ये वैल्यू हम यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर देंगे। अब आप निकालो जी एम एन, ठीक है, तो ये f का वैल्यू, अच्छा पहले तो सिग्मा है, तो सिग्मा p इक्वल टू जीरो से लेके m प्लस एन तक अपने को जाना है, और ये जो f वाला फंक्शन है उसका वैल्यू हमने यहाँ पे निकाला, तो सब्सटीट्यूट कर दो p प्लस एन सी पी, और m plus n C P, यही है, ठीक है, यही वैल्यू है। और नीचे क्या है देखो, डिवाइडेड बाय नीचे है n plus C, n plus P C P, तो ये और ये तो कैंसिल हो गया ना, सेम टू सेम है, अगर सेम टू सेम है तो कैंसिल हो गया। अब जैसे ही कैंसिल हो गया तो p इक्वल टू जीरो से लेके m प्लस एन और ये आ गया m plus n C P। अब इसमें आप p का वैल्यू जीरो पुट करोगे तो क्या आएगा, m plus n C zero, फिर m plus n C one, m plus n C two, तो ये this is nothing but sum of the binomial coefficient ना, तो इसका आंसर आएगा टू की power m plus n, two raise to n होता है। Sum of the binomial coefficient क्या होता है, sum of the binomial coefficient होता है टू रेस टू एन। यहाँ पे एन जो है वो बेसिकली एम प्लस एन है भाई, ये वही है, उसको आप कैपिटल एन मान लो, तो N C P, capital N C P, तो N C zero, N C one, N C two, N C three, N C N तक जाएगा वो, ठीक है ना। तो टू की पावर, तो ये वाला फंक्शन भी आ गया, ठीक है। ये फंक्शन अपना क्या आ गया, जी एम एन वाला जो फंक्शन है that is nothing but that is two की पावर एम प्लस एन, ये फंक्शन है। अभी आप इसमें ऑप्शन चेकिंग कर लो, ठीक है। तो अगर ये जी एम एन है तो जी एन एम बताओ, अगर मैं दोनों को इंटरचेंज कर दूं, इंटरचेंज करेंगे तो ये आ जाएगा, क्या ये दोनों सेम है? अगर ये दोनों सेम है तो पहला ऑप्शन करेक्ट है, एम एन करो या एन एम करो, आंसर विल बी सेम, तो पहला ऑप्शन सही है। दूसरा ऑप्शन चेक करो, दूसरे ऑप्शन में एक अपने को ये निकालना है, ठीक है, और एक अपने को एम प्लस वन और एन निकालना है, ठीक है, एम प्लस वन और एन, और अपने पास जो बेसिकली फंक्शन है वो क्या है, वो है टू की पावर एम प्लस एन, ठीक है। तो अगर आपको ये चाहिए तो आप एन को रिप्लेस कर दो एन प्लस वन के साथ, इसका वैल्यू कितना आएगा, इसका वैल्यू आएगा एम प्लस, और जो एन है उसको रिप्लेस कर देंगे एन प्लस वन के साथ, और इसका वैल्यू निकालेंगे तो ये टू की पावर एम को रिप्लेस कर दो एम प्लस वन के साथ, तो ये आएगा। क्या दोनों सेम आ रहे हैं? तो ये देखो, ये देखो, सेम ही है। अगर ये सेम है मतलब दूसरा वाला ऑप्शन भी करेक्ट। तीसरा वाला ऑप्शन निकालो, टू एम टू एन है ना, तो जी ऑफ टू एम और टू एन, इसका वैल्यू निकालेंगे तो टू की पावर है ना, एम को रिप्लेस करेंगे टू एम से, तो एम की जगह टू एम और एन की जगह टू एन। तो अगर आप ध्यान से देखोगे तो ये टू की पावर एम प्लस एन का होल स्क्वायर है ना, ये पावर की पावर मल्टीप्लाई होती है, और ये बेसिकली मतलब g of m comma n का होल स्क्वायर आएगा, ठीक है। तो कौन सा ऑप्शन सही है? ये सही है, होल स्क्वायर आएगा, डबल नहीं आएगा, दिस इज रॉन्ग. तो आंसर इसका है ए बी और डी, समझ गए, डबल नहीं आएगा, होल स्क्वायर आएगा।
तो कौन सा करेक्ट है? <laughs> A B D, multi correct. Simple ही तो था, मतलब इसमें ज़्यादा कुछ है नहीं, बस ये वाला अगर आपने फिगर आउट कर लिया ना कि भाई एन फैक्टोरियल से मल्टीप्लाई डिवाइड करके ये पूरा कांस्टेंट बाहर निकाल लो, वेरिएबल आई है तो आई के रिस्पेक्ट में शॉर्टकट लग जाएगा, तो वो आ गया, एफ का वैल्यू पुट कर दिया, जी आ गया, जी आ गया, तो ऑप्शन चेक कर लिया, A B D is the answer. वो बहुत बड़ी बात नहीं है, ठीक है। इनफैक्ट शॉर्टकट से हो रहा है तो ये तो छोटी बात है उल्टा, <laughs> ठीक है। चलो अब अगला है ना, अब देखो बहुत सारे क्वेश्चन ऐसे आते हैं जिसमें आपको डिफरेंशिएशन को यूज करना पड़ेगा, स्पेशली जब इस टाइप के क्वेश्चन आएंगे जब बेसिकली बाइनोमियल के आगे कोई नंबर मल्टीप्लाइड है। अगर बाइनोमियल के आगे कोई नंबर मल्टीप्लाइड है इसका मतलब डिफरेंशिएशन आप यूज कर सकते हो। और एक होता है इंटीग्रेशन वाले सवाल भी आते हैं इसमें कभी कभी, है ना। तो इंटीग्रेशन में क्या, अगर बाइनोमियल कोएफिशिएंट के नीचे कोई नंबर है, मतलब इसमें आपको इंटीग्रेशन यूज करना पड़ेगा, ठीक है। इसको बोथ साइड इंटीग्रेट करना पड़ेगा, एक्सपेंशन लिख के दोनों तरफ इंटीग्रेट करो तो इसका वैल्यू आएगा। और अगर यही जो नंबर्स है वो आगे मल्टीप्लाइड है, आप देखो एन सी टू, ये एन सी टू है ना, बार बार लिखेंगे नहीं, आप समझ जाना। सी वन मतलब एन सी वन, ये एन सी टू, ये एन सी थ्री, लास्ट वाला एन सी एन, ठीक है। तो ये अपने को निकालना है, we need to find out this, इसको प्रूव करना है कि इसके बराबर आएगा। तो कैसे करेंगे, सिंपल है, आप इसका एक्सपेंशन लिख लो, ये जो एक्सपेंशन है उसको डिफरेंशिएट कर दो। तो डिफरेंशिएट करेंगे तो n into one plus x की पावर एन माइनस वन, ठीक है। इसका डिफरेंशिएशन, ये तो कांस्टेंट है तो जीरो हो जाएगा। इसका डिफरेंशिएशन, x का डिफरेंशिएशन वन होता है ना, फिर सी टू, अब ये सी टू मतलब एन सी टू आपको समझना है, ठीक है। वो हर जगह एन एन बार बार लिखेंगे नहीं। इसका डिफरेंशिएशन आएगा टू एक्स, सिमिलरली अगला वाला होगा सी थ्री और एक्स क्यूब होगा ना, एक्स क्यूब का डिफरेंशिएशन ये, और इसी तरह से लास्ट वाला जो है इसमें है सी एन और एन इंटू एक्स की पावर एन माइनस वन, ये आ गया। हमने डिफरेंशिएट कर दिया पूरा बाइनोमियल एक्सपेंशन। अब इसमें आप पुट कर दो एक्स का वैल्यू वन, तो जैसे ही हम x का वैल्यू वन पुट करेंगे तो n इंटू टू की पावर एन माइनस वन ये आ गया। और इधर आप देखोगे तो this is nothing but this is one into C one, ठीक है। अगला वाला जो है x का वैल्यू तो वन पुट कर दिया ना, तो टू इंटू सी टू, फिर थ्री इंटू सी थ्री, और ऐसे करते करते लास्ट वाला जो होगा वो आएगा एन इंटू सी एन, ये आ गया, ठीक है। तो हैंस प्रूव्ड, ये कितने लोगों को समझ में आ गया? बस आप डिफरेंशिएट कर दिया करो, डिफरेंशिएट कर देंगे तो आंसर आ जाएगा। मतलब बाइनोमियल के आगे नंबर आ जाएंगे ना, जैसे सी टू के आगे टू आ गया, सी थ्री के आगे थ्री आ गया, ठीक है। बट अगर लेट से ये क्वेश्चन है, अब इसमें आप देखो c2 के आगे मुझे थ्री चाहिए, तो ये कैसे लेके आएंगे? ये c2 है, इसको आप डिफरेंशिएट करोगे तो इसका डिफरेंशिएशन आएगा टू एक्स स्क्वायर, तो टू आएगा ना, मुझे टू नहीं चाहिए, मुझे थ्री चाहिए, मुझे टू चाहिए नहीं, मुझे थ्री चाहिए। तो अगर ऐसी सिचुएशन आ जाए तो आप क्या करा करो, पहले इस बाइनोमियल एक्सपेंशन को मल्टीप्लाई करना पड़ेगा x के साथ। तो पहले इसमें multiply both sides by x, है ना, x के साथ मल्टीप्लाई कर लो, इधर भी मल्टीप्लाई करेंगे तो c zero x c one x square हो जाएगा अभी ये, और अभी ये हो जाएगा एक्स क्यूब। तो पहले x के साथ मल्टीप्लाई कर लिया करो और फिर डिफरेंशिएट किया करो, समझ गए? अब डिफरेंशिएट करो और x का वैल्यू वन पुट कर दो। इसको डिफरेंशिएट करने के लिए प्रोडक्ट रूल लगाना पड़ेगा, तो फर्स्ट फंक्शन सेकंड फंक्शन है ना, तो फर्स्ट फंक्शन इंटू इसका डिफरेंशिएशन, इसका डिफरेंशिएशन ये plus second function into x का डिफरेंशिएशन तो वन होता है, इसका डिफरेंशिएशन सी जीरो, इसका आएगा c one into two x, इसका आएगा c two into three x square, और ऐसे करते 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 लास्ट में सी एन, इधर एन प्लस वन एक्स की पावर एन, ठीक है, डिफरेंशिएट कर दिया। अब डिफरेंशिएट करके x का वैल्यू वन पुट कर दो, तो put x equal to one. जैसे ही हम x का वैल्यू वन पुट करेंगे तो ये क्या बन जाएगा, ये बन जाएगा n इंटू टू की power n minus one plus two की power n, this is equal to c naught plus c one into two, ठीक है, सी टू के साथ आएगा थ्री, और तो बस वही आ गया ना अपना रिक्वायर्ड क्वांटिटी आ गया, n plus one into c n, यही तो आ गया। देखो ये पूरा बन गया, ये पूरा आ गया। So this is nothing but this is our required quantity, इसी का आंसर अपने को चाहिए। और इसको सिंप्लीफाई कर लो, इसको सिंप्लीफाई करने के लिए ऐसा कर लो, यहाँ पे माइनस वन कर दो और मल्टीप्लाइड बाई टू कर दो ना, टू की पावर वन, ताकि एटलीस्ट ये कॉमन आ जाए, टू की power n minus one common आ जाएगा, इधर भी है इधर भी है, तो बचेगा क्या, बचेगा एन प्लस टू आ जाएगा, सही है। तो यही आ गया अपने को जो चाहिए वही आ गया, हेंस प्रूव्ड। ये चमका। अब जैसे ही कॉमन ले लोगे टू की पावर एन माइनस वन, तो इधर बचेगा एन और इधर बचेगा टू, तो n plus two. Clear? Simple है यार, ये सब डिफरेंशिएट ही तो करना है। और अगर नीचे है तो, अगर ये सब नंबर नीचे है तो इंटीग्रेट कर देंगे। इंटीग्रेट लेकिन जब करोगे तो एक चीज का ध्यान रखना, इंटीग्रेशन कांस्टेंट भी आएगा, ठीक है। तो इंटीग्रेट कर सकते हैं। अब जैसे इसको दोनों तरफ इंटीग्रेट कर लूं, अगर इसको इंटीग्रेट करेंगे तो क्या आ जाएगा, इसका इंटीग्रेशन होता है वन प्लस एक्स की power n plus one divided by n plus one, ठीक है। इसका इंटीग्रेशन आएगा सी जीरो इंटू एक्स, ये कांस्टेंट है, इधर आएगा एक्स स्क्वायर बाई टू आ जाएगा, इसका integration x cube by three, इसी तरह से लास्ट वाले का, इसका इंटीग्रेशन सी एन एक्स की power n plus one upon n plus one plus एक इंटीग्रेशन कांस्टेंट, तो उसको भूल मत जाना, वो जो इंटीग्रेशन कांस्टेंट है। अब ये इंटीग्रेशन कांस्टेंट का वैल्यू कैसे निकालेंगे, तो हमेशा ध्यान रखो इंटीग्रेशन कांस्टेंट का वैल्यू निकालने के लिए सबसे पहले आप x को जीरो पुट कर दिया करो, वन नहीं, पहले x को जीरो पुट करो। X को जीरो पुट करने से इंटीग्रेशन कांस्टेंट आ जाएगा। कैसे, देखो x को जीरो पुट किया तो ये हो गया one upon n plus one आ गया, और ये सब जीरो हो जाएगा ना, ये जीरो जीरो जीरो, ये पूरा जीरो, यहां से लेके यहां तक पूरा जीरो है ना, तो बस ये जीरो प्लस सी, तो इंटीग्रेशन कांस्टेंट का वैल्यू आ गया ना। अरे चमका, इंटीग्रेशन कांस्टेंट का वैल्यू आ गया है ना, x को जीरो पुट करके निकाला जाता है, तो ये इंटीग्रेशन कांस्टेंट आ गया। तो जैसे ही आ गया आप यहाँ पे सब्सटीट्यूट कर दो, ये वैल्यू आ रहा है right, one upon n plus one. अब आप इसमें पुट करो x इक्वल टू वन, ठीक है, अभी आप सब्सटीट्यूट कर दो put x equal to one, तो रिक्वायर्ड क्वांटिटी, ये अपना रिक्वायर्ड है ना, ये अपने को चाहिए, तो ये आ जाएगा। जैसे ही हम x का वैल्यू वन पुट करेंगे तो टू की power n plus one upon n plus one, ये वाला जो है इसको इधर भेज दो, है ना, तो minus one upon n plus one, इसको इधर शिफ्ट कर दिया, और यहाँ पे क्या आ जाएगा, इधर रिक्वायर्ड आ जाएगा ना, x का वैल्यू वन पुट करो बस, तो x का वैल्यू वन पुट करेंगे तो यही तो बन रहा है। देखो जैसे ही मैंने x का वैल्यू वन पुट किया तो वही रिक्वायर्ड क्वांटिटी आ गया, हैंस प्रूव्ड, चमक गया, ये वही तो आ गया, यही तो है, सेम टू सेम। ध्यान से देखो आप दोनों में एलसीएम लेके आ जाएगा ना, ये क्लियर। <laughs> ये भी सिंपल ही है, बस इसमें ध्यान रखो कि इंटीग्रेशन कांस्टेंट को भूल मत जाना, और उसका वैल्यू निकालने के लिए x को जीरो पुट कर दिया करो, तो वो कांस्टेंट भी आ जाएगा, ठीक है, यस। अच्छा, अगर आपको ऑल्टरनेट प्लस माइनस चाहिए तो आप लास्ट में वन की जगह माइनस वन पुट कर दिया करो, इतना ही डिफरेंस है। जैसे इसमें ऑल्टरनेट प्लस माइनस है ना, माइनस प्लस, अगला फिर माइनस आएगा, ठीक है। तो अगर ऑल्टरनेट प्लस माइनस आपको चाहिए तो x का वैल्यू माइनस वन पुट कर दिया करो हमेशा, x का वैल्यू माइनस वन पुट कर दोगे तो ऑल्टरनेट प्लस माइनस आ जाएगा ना। इसी में देख लो आप, x का वैल्यू माइनस वन पुट करोगे तो ये नेगेटिव आएगा, ये पॉजिटिव आएगा, फिर नेगेटिव आएगा, फिर पॉजिटिव आएगा। तो अगर आपको ऑल्टरनेट चाहिए तो आप x का value instead of putting one you can substitute minus one, तो ऑल्टरनेट प्लस माइनस भी आ जाएगा, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, ठीक है। चलो अभी ये क्वेश्चन ट्राई करो आप, ये काफ़ी अच्छा क्वेश्चन है, इसमें आपको प्रॉपर पाँच मिनट देना पड़ेगा, काफ़ी लेंदी सवाल है और काफ़ी अच्छा क्वेश्चन भी है, है ना। तो इसको आप ट्राई करो आराम से। अभी हमने काफ़ी कुछ पढ़ लिया है, तो मैं चाहता हूँ कि आप थोड़ा टाइम लगाओ और इसको खुद से सॉल्व करने की कोशिश करो। ये एक एक आपको निकालना पड़ेगा, ये एक सवाल में चार सवाल है। One question of JEE advance is same as four question of JEE main, तो सबका वैल्यू अलग अलग आपको निकालना पड़ेगा। सिंपल सी बात है, इसका वैल्यू निकालो आप, ठीक है, फिर इसका वैल्यू निकालो आप, फिर इसका वैल्यू निकालो आप, और इसका वैल्यू निकालो। चारों का वैल्यू आ गया तो फिर उसका डिटर्मिनेंट जीरो कर दो, समथिंग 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 आ जाएगा, फिर डिटर्मिनेंट जीरो कर दो। जैसे ही डिटर्मिनेंट जीरो करोगे वहां से आपको एन का वैल्यू मिलेगा, और फिर एन का वैल्यू आने के बाद भी आपको ये निकालना है, ठीक है। तो एक बार ट्राई करो, थोड़ा सा टाइम मैं आपको यहाँ पे देता हूँ, ठीक है, मतलब आराम से करो, कोई टेंशन वाली बात नहीं है, you can do it and मेरे ख्याल से हो जाना चाहिए। इसको एक बार ट्राई करो, मैं आता हूँ, ठीक है, just give me two minutes. जी हुआ है ना, इसको ट्राई किया गया, ज़्यादा डिफिकल्ट नहीं है, सिंपल ही है। आप देखो ना, एक एक करके निकालो आप। सबसे पहला वाला जो है उसका आंसर कितना आएगा, फर्स्ट वाला जो सिग्मा है, ये चार अलग अलग सवाल है, ठीक है। तो पहला वाला जो सिग्मा है वो है सिग्मा के इक्वल टू ज़ीरो से लेके एन तक और के, तो आप इसमें के का वैल्यू ज़ीरो पुट करो, फिर वन, फिर टू, फिर थ्री, ऐसे करते करते लास्ट में के का वैल्यू आपको पुट करना है एन। तो ये आ गया, ये तो बेसिकली वन से लेके एन आ गया, और वन से लेके एन का वैल्यू कितना होता है, ये होता है n into n plus one by two, है ना। तो पहला सिग्मा जो है उसका वैल्यू आ गया। अब दूसरा सिग्मा, दूसरा सिग्मा ये ले लो आप पहले नीचे वाला, ठीक है, ये नीचे वाला k इक्वल टू ज़ीरो से लेके एन, और यहाँ पे है k इंटू एन सी के ना, k इंटू एन सी के, तो एन सी के को क्या करेंगे, ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, दोनों में एक एक कम, तो ये और ये कैंसिल हो जाएगा। ये बेसिकली ये तो हम कर चुके हैं ना पहले भी, तो एन, एन को बाहर निकालोगे आप, ये जो एन है वो निकल जाएगा बाहर, तो जैसे ही आप एन को बाहर निकालोगे जो बचेगा that is nothing but two की पावर एन माइनस वन, ये आएगा, है ना, टू की पावर, क्योंकि वो sum of the binomial coefficient बन जाएगा। फिर तीसरा वाला जो सिग्मा है उसको करो, तीसरा वाला भी हम कर चुके हैं ना, k इक्वल टू ज़ीरो से लेके एन, इधर k square into n C k, तो ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, दोनों में एक एक कम, तो k से k कैंसिल हो जाएगा, एक कैंसिल होगा लेकिन अभी भी एक बचेगा, तो वो जो बचेगा उसमें फिर प्लस माइनस वन करना पड़ेगा। याद आया? ये n को बाहर निकालो, ये वाला जो n है वो तो बाहर निकलेगा, तो बचेगा क्या सिग्मा के अंदर, सिग्मा के अंदर बचेगा k और n minus one C k minus one. अब इसको फर्दर करने के लिए मैंने आपको बताया था ना, माइनस वन करो प्लस वन करो, यही उसका स्टैंडर्ड मेथड है, ठीक है। तो जैसे ही माइनस वन प्लस वन करोगे, ये k माइनस वन के साथ एक बार ये ले लो और एक बार वन के साथ ले लो, तो ये सिग्मा स्प्लिट हो जाएगा ना बेसिकली। तो अब देखो ये आगे आएगा n इंटू सिग्मा, एक बार तो आएगा k minus one into n minus one C k minus one, और जो दूसरा सिग्मा आएगा वो, वो आएगा खाली n minus one C k minus one. ये है दोनों सिग्मा। अब इधर फिर से आप वही कर दो, ऊपर वाला ऊपर नीचे वाला नीचे, और दोनों में एक एक n minus two C k minus two, ठीक है। तो ये कैंसिल हो गया, n n minus one into two की पावर एन माइनस टू, और ये है टू की पावर एन माइनस वन, ठीक है, ये आ गया।
अब इसमें से आप ले लो कॉमन, ठीक है, टू की power n minus two common ले लो, तो टू की power n minus two common ले लेंगे तो क्या बचेगा, ये कॉमन ले लो तो बचेगा n minus one plus two बचेगा ना। तो ये बेसिकली आ गया n n plus one और टू की पावर n minus two, ये आएगा तीसरा वाला सिग्मा। और फिर चौथा वाला सिग्मा ये वाला फोर्थ वाला, ये जो चौथा वाला सिग्मा है वो है सिग्मा के इक्वल टू जीरो से लेके एन तक और एन सी के इंटू थ्री की पावर के। अब ये जो है ये तो वन प्लस थ्री की पावर एन का एक्सपेंशन है, देखो ध्यान से भाई, ये तो वही है ना एन सी आर एक्स की पावर are, ये तो हमने स्टार्टिंग में पढ़ा था एकदम, है ना। So this is nothing but this is four की पावर एन, फोर की पावर एन मतलब टू की पावर टू एन है ये। तो सबका वैल्यू आ गया वन टू थ्री फोर। अभी आप सबका वैल्यू पुट कर दो इसमें डिटर्मिनेंट में, है ना। तो पहले वाले का वैल्यू है n into n plus one divided by two, दूसरे वाले का वैल्यू कितना है n into two की पावर n minus one, तीसरे वाले का वैल्यू कितना है n n plus one, n n plus one two raise to n minus two, और इसका वैल्यू है टू की पावर टू एन। इसका डिटर्मिनेंट जीरो करना है आपको, तो डिटर्मिनेंट कैसे निकालते हैं, डिटर्मिनेंट देखो ये आ जाएगा into two raise to two n minus फिर इन दोनों का मल्टीप्लिकेशन, तो वो आएगा n square n plus one और टू की पावर टू की power basically two n, two की power two n minus three, ये आएगा, this is equal to zero. अब आप एन एन प्लस वन तो कैंसिल कर लो, देखो एक एन कैंसिल हो रहा है, एक एन प्लस वन कैंसिल हो रहा है, और टू की पावर टू एन भी कैंसिल ही हो जाएगा, है ना। टू की power two n will also get cancelled, बचेगा क्या फिर, बचेगा वन बाई टू और इधर बचेगा एन बाई एट बचेगा, तो एन का वैल्यू फोर आ रहा है, यस और नो, एन का वैल्यू फोर आ गया, ठीक है। तो फाइनली हाँ बिल्कुल सही है, एन इक्वल टू नाइन नहीं है, फोर है, फोर वाले करेक्ट है। अब एन का वैल्यू फोर आ गया तो ये निकालना है, इसमें आप एन का वैल्यू पुट कर दो, है ना। तो अपने को निकालना क्या है, what is to find, to find sigma k का वैल्यू जीरो से एन का वैल्यू फोर है, राइट, तो k का वैल्यू जीरो से फोर तक, ओके, इसमें आप n का वैल्यू पुट कर दो फोर, तो four C k upon k plus one, four C k upon k plus one, तो ये निकालना है, ये हमारा रिक्वायर्ड है। तो ये कैसे निकालेंगे, k का वैल्यू जीरो पुट करेंगे तो four C zero upon one आएगा, फिर four C one upon two आएगा, four C two upon three आएगा, four C three अपॉन फोर आएगा और four C four upon five आएगा। तो ये निकालना है। तो ये कैसे निकालेंगे, आपको वैल्यू पता ही है, इसका value one four six four one होता है, वैल्यू आपको पता ही है, नीचे one two three four five है, तो डायरेक्टली वैल्यूज ही पुट कर दो। इंटीग्रेशन और ये सब करने जाओगे तो लेंदी पड़ेगा। बेटर क्या है, वैसे तो आप इसको इंटीग्रेशन से भी कर सकते हो, लेकिन मत सोचो ना आप इतना कॉम्प्लिकेटेड, सब सबका वैल्यू पता ही है, पास्कल ट्रायंगल्स है। तो ये वन है, ये टू है, ये भी टू है, ये वन है और प्लस ये है जीरो पॉइंट टू। तो अल्टीमेटली आपका जो आंसर आएगा वो आएगा सिक्स पॉइंट टू आएगा। This is the final answer. अच्छा क्वेश्चन था ना ये, ये मेरे ख्याल से one of the best question है ये। ये समझ में आया? Six point two is the final answer. N का वैल्यू आ गया, उसके बाद तो सिंपल है, वैल्यूज ही तो पुट करना है। हमने ओपन कर लिया और सबका वैल्यू पुट कर दिया, one four six four one, one four six four one होता है, सब्सटीट्यूट करके सॉल्व कर लो, है ना। यस, सिंपल सिंपल तो है बट ठीक है, मतलब अच्छा क्वेश्चन है। चलो और आगे बढ़ेंगे, अब बात करेंगे डबल सिग्मा के बारे में। डबल सिग्मा भी आसान होता है, देखो मैं आपको समझा देता हूँ और बेसिकली क्या क्वेश्चन आएगा और क्या आंसर देना है वो दोनों ही मैं आपको समझा देता हूँ। जब भी डबल सिग्मा वाले क्वेश्चन आएंगे, ऐसा सिग्मा सिग्मा है ना, तो काफी लोगों को ये डिफिकल्ट लगता है। Sigma sigma N C I N C J ऐसा लिखा रहता है, है ना। यहाँ पे लेट से आई का वैल्यू जीरो से लेके एन तक जा रहा है, जे का वैल्यू जीरो से लेके एन तक जा रहा है। कभी कभी तो ऐसे क्वेश्चन आते हैं, कभी कभी आपने ऐसे क्वेश्चन भी देखे होंगे सिग्मा सिग्मा और ऐसे लिख देते हैं कि भाई zero less than equal to I less than J less than equal to N, और फिर इधर लिख देंगे N C I N C J. ठीक है, तो ये वाले क्वेश्चन भी आपसे हो जाएंगे, ये वाले भी हो जाएंगे, ये वाले भी हो जाएंगे, सब हो जाएंगे। बस आप एक बार मेथड समझ लो, ये जितने भी क्वेश्चन आते हैं ना एग्जाम में वो सब आपसे हो जाएगा। जब भी बेसिकली डबल सिग्मा वाले क्वेश्चन आएंगे, आप सिंपल ये समझ लो कि इसमें जो आई का वैल्यू है, है ना, पहले तो एक काम करते हैं सारे के सारे टर्म्स लिख देते हैं, है ना। तो N C zero N C zero सारे टर्म्स लिख दो आप, फिर N C zero N C one, वो जैसे डाइस में करते हैं ना प्रोबेबिलिटी, अगर आपने पढ़ा होगा डाइस में क्या होता है, छत्तीस केस आते हैं, थर्टी सिक्स केसेस आते हैं डबल डाइस में। तो वैसे ही आप क्या करो, सिमिलरली यहाँ पे भी आप सारे लिख दो। एन सी जीरो के साथ क्या क्या, एन सी जीरो के साथ N C zero, N C one, N C two, ऐसे करते करते लास्ट में N C zero N C N, ये पहली लाइन हो गई। फिर एन सी वन के साथ क्या क्या आएगा, एन सी वन के साथ एन सी जीरो आएगा, N C one N C one, फिर N C one N C two, और ऐसे करते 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 लास्ट में N C one N C N. ठीक है, आप सारे केसेस लिख दो। फिर एन सी टू की बारी, N C two N C zero, N C two N C one, फिर N C two N C two, और ऐसे करते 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 लास्ट में N C two N C N, और इसमें लास्ट में आएगा N C N N C zero, N C N N C one, N C N N C two, और ऐसे करते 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 लास्ट में N C N N C N. तो हमने देखो आई का वैल्यू जीरो से एन और जे का वैल्यू भी जीरो से एन सब लिख दिया। आई का वैल्यू जीरो से एन जा रहा है, जे का वैल्यू भी जीरो से एन जा रहा है, तो लेंथ और ब्रेथ सब हमने कवर कर लिया। अब इसमें देखो ध्यान से देखना, ये जो डायगोनल है, ये डायगोनल का समेशन क्या आएगा? ये डायगोनल का, अच्छा पहले डायगोनल को छोड़ो, पहले आप इन सब का समय, इन सबको ऐड करना है मान लो, तो अगर मुझे ये सारे जितने भी लिखे हैं सबको ऐड करना है तो उसका वैल्यू कितना आएगा? अगर मैं आपसे पूछूंगा कि tell me the sum of all everything which is written, सबका सम निकालो, टोटल समेशन निकालो, है ना। तो टोटल समेशन कैसे निकालेंगे? ये देखो, ये जो पहला वाला कॉलम है इसको अगर आप ऐड करोगे तो एन सी जीरो कॉमन आ जाएगा ना, एन सी जीरो कॉमन आ जाएगा और ये इन सबका सम हो जाएगा two raise to N. Similarly जो दूसरा वाला कॉलम है उसको ऐड करो तो एन सी वन कॉमन आ जाएगा और इन सबका सम हो जाएगा टू रेस टू एन। इसी तरह से ये चलता जाएगा, यहाँ पे basically N C two common आएगा टू रेस टू एन, और ऐसे करते करते लास्ट में एन सी एन कॉमन आएगा टू रेस टू एन। फिर two raise to N common ले लो, है ना, two raise to N common ले लोगे तो N C zero N C one N C, तो ये एक और टू रेस टू एन आ जाएगा ना। मतलब basically two raise to two N होता है। इन सब का समेशन कितना होता है, समझ गए? इन सबको अगर आप ऐड करोगे, अब ये सब हटा रहा हूं मैं, अगर यहाँ पे जितना भी लिखा हुआ है सबको ऐड करोगे, इन सब का जो टोटल होता है वो होता है two raise to two N. तो अब ये डायरेक्टली याद रखना, इन सब का टोटल कितना होता है, ये जितने भी है सबको ऐड करोगे तो two raise to two N होता है। अब ये जो डायगोनल वाले हैं इनका समेशन आपको ऑलरेडी पता है, ये हमने एक क्वेश्चन किया था बीच में। जो डायगोनल वाले एलिमेंट्स है उसमें लिखा है एन सी जीरो का स्क्वायर, देखो डायगोनल को देखो, एन सी जीरो का स्क्वायर, एन सी वन का स्क्वायर, एन सी टू का स्क्वायर, ये क्वेश्चन हमने किया था ना बीच में, एन सी एन का स्क्वायर, तो ये आता है टू एन सी एन आता है, सही बात है, ये हमने किया था। तो ये जो डायगोनल का सम है, डायगोनल का सम है two N C N, two N C N, ये डायगोनल वाले जो एलिमेंट्स है उनका सम है बेसिकली, तो ये भी आपको पता होना चाहिए। ओके, अब डायगोनल के ऊपर वाले जो एलिमेंट्स है, डायगोनल के ऊपर वाले जो एलिमेंट्स है वो ये सारे हैं। डायगोनल के ऊपर वाले एलिमेंट्स का जो भी सम आएगा उसको एस बोल देते हैं। तो और नीचे वाले का समेशन सेम ही होगा ना, यस और नो? क्या आपको ये समझ में आ रहा है? डायगोनल के ऊपर जो है, यहाँ पे देखो N C zero N C one, तो इधर भी N C zero N C one है ना, यहाँ पे N C two N C zero, तो N C two N C zero, तो यहाँ पे जो एलिमेंट्स है वही एलिमेंट्स तो यहाँ पे है। तो इस ट्राइंगल का जो सम होगा और इस ट्राइंगल का जो सम होगा वो सेम ही होगा। अगर मैंने इसका सम एस बोला है तो इसका सम भी एस ही होगा, है ना। तो इसका सम है एस, वो जो ऊपर वाला ट्राइंगल है उसका सम भी है एस, जो डायगोनल वाले एलिमेंट्स है उनका सम है टू एन सी एन, और जो टोटल समेशन है वो two raise to two N है। तो यहां से एस का वैल्यू आ जाएगा। एस का वैल्यू कितना आएगा, इसको पहले तो इधर भेजो, तो two raise to two N minus two N C N और डिवाइडेड बाई टू, ये एस का वैल्यू आ गया। तो आपको तीन टाइप के ही सवाल पूछे जाएंगे डबल सिग्मा में, या तो ये ट्राइंगल का सम पूछेंगे तो ये आंसर है, ठीक है, या तो डायगोनल का सम पूछेंगे तो ये आंसर है, या टोटल सम पूछेंगे तो फिर ये आंसर है। तो सब कुछ समझ में आ गया, चाहे क्वेश्चन जो भी हो, ये तीन में से ही तो पूछेगा। तो या तो ये ट्राइंगल का सम आता है या वो ट्राइंगल का सम आता है, दोनों का सेम ही होता है, ये और ये सेम ही है अगर आप देखोगे तो। डायगोनल वाला टू एन सी एन है और टोटल होता है two raise to two N. तो टोटल में से डायगोनल एलिमेंट्स को माइनस करके बाई टू कर दोगे तो ऊपर वाला ट्राइंगल आ जाएगा और नीचे वाला भी उतना ही होगा, ठीक है। तो अब मेरे ख्याल से आप समझ गए। अब मान लो कि जैसे ये क्वेश्चन आ गया एग्जाम में, तो इसका अब अब ये जो लिखा हुआ है ना, जब भी एग्जाम में ऐसे लिखते हैं कि भाई N C R N C S लिखा हुआ है, फिर इधर लिखा हुआ है कि zero less than equal to R less than S less than equal to, तो जब भी ऐसा क्वेश्चन आता है ना तो ये वही है। ये क्या है, इसको अगर आप ओपन करोगे तो यही आएगा, है ना। जब भी ये क्वेश्चन आता है मतलब they are asking you the value of S. Actually इसको आर और एस की जगह आई और जे कर लो, थोड़ी और फील आएगी, ठीक है। Instead of R S make it I J, ये आई है और ये जे है। तो अगर ऐसा कोई क्वेश्चन आता है मतलब वो आपसे क्या पूछना चाह रहे, मतलब दिस इज नथिंग बट वो डायगोनल के ऊपर वाले एलिमेंट्स का सम पूछना चाह रहे हैं। तो ये एस का वैल्यू वो पूछना चाह रहे हैं, तो कौन सा ऑप्शन होगा इस क्वेश्चन का आंसर बताओ। इस क्वेश्चन का आंसर अपने को पहले से ही पता है कि जो टोटल होता है उसमें से डायगोनल वाले को माइनस करके बाई टू कर दो आप, ठीक है। तो ये कौन से ऑप्शन में है, ये ऑप्शन ए आएगा इसका आंसर, ठीक है। और ये क्वेश्चन आया था JEE मेन 2022 में, इसमें लिखा हुआ है sigma I comma J equal to zero से स्टार्ट हो रहा है, एन तक जा रहा है, मतलब दोनों का वैल्यू जीरो से एन तक जा रहा है, लेकिन ये भी लिखा है कि I is not equal to J.
इसका मतलब डायगोनल एलिमेंट्स नहीं आएंगे। देखो ना यहाँ पे ही तो होता है आई और जे का वैल्यू इक्वल, आई और जे का वैल्यू इक्वल कहाँ पे होता है, डायगोनल में, बाकी तो अलग अलग ही होता है ना। मतलब इस क्वेश्चन में वो क्या पूछना चाह रहे, इस क्वेश्चन में वो पूछना चाह रहे हैं कि भाई total summation except the diagonal elements, है ना। तो ये पूछना चाह रहे, मतलब ऊपर वाला ट्राइंगल भी चाहिए उनको और नीचे वाला ट्राइंगल भी चाहिए। जो आई और जे का वैल्यू है वो जीरो से एन सब कुछ है, जीरो से एन जीरो से एन, बस दोनों बराबर नहीं होने चाहिए आई और जे। तो बराबर कब होता है, डायगोनल वाले को हटा दो। तो इसका आंसर क्या है, इसका आंसर ए। तो बस अगर आपको ये डायग्राम पता है ना, चाहे कुछ भी आ जाए आप बता दोगे, बस आपको ये फिगर आउट करना होगा कि पूछा क्या है, ये पूछा है या ये प्लस ये पूछा है या ये प्लस डायगोनल पूछा है या सब कुछ पूछा है, क्या पूछा है, जो भी पूछा है उसके अकॉर्डिंग बता दोगे बस। तो खाली आइडेंटिफाई करना हो गया अभी। जैसे अगर ऐसा क्वेश्चन आया मतलब ये ट्राइंगल पूछा है, ऐसा क्वेश्चन आ गया तो मतलब ऊपर नीचे दोनों ट्राइंगल का सम पूछा है, खाली डायगोनल को हटा दो। कभी खाली डायगोनल वाले पूछेंगे, कभी डायगोनल प्लस ट्राइंगल पूछेंगे, तो अलग अलग परमुटेशन कॉम्बिनेशन उसी में वो खेलते रहेंगे। ठीक है, तो समझ में आ गया मेरे ख्याल से। डबल सिग्मा अपना सॉर्टेड है, इसमें ऐसे ही क्वेश्चन बनते हैं। ठीक है, चलो अब अगला टॉपिक। अगला टॉपिक जो है ये भी, इसके ऊपर भी कभी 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 क्वेश्चन आ जाते हैं, मतलब बहुत ज़्यादा फ्रीक्वेंट नहीं है बट फिर भी क्वेश्चंस आपके बनने चाहिए, है ना। स्पेशली मतलब एडवांस में क्वेश्चन आया तो फिर किधर भी मिक्स करके वो बना सकते हैं। तो this is binomial for any index. अभी देखो, अभी तक हमने जो बाइनोमियल पढ़ा उसमें जो एन का वैल्यू होता था वो बहुत सुंदर होता था, राइट। एक्स प्लस वाई की पावर फाइव, एक्स प्लस वाई की पावर टेन, तो मतलब हमेशा जो पावर थी वो एक पॉजिटिव इंटीजर हुआ करता है या नेचुरल नंबर आप बोल सकते हो, power is natural number. But अगर x प्लस वाई की पावर कुछ फ्रैक्शन हो गया या x प्लस वाई की पावर नेगेटिव आ गया तो उसमें हम बाइनोमियल एक्सपेंशन कैसे लिखेंगे? अगर मान लो मुझे इसका एक्सपेंशन चाहिए या मुझे इसका एक्सपेंशन चाहिए, है ना, one by three something like this, तो इसका एक्सपेंशन पॉसिबल है क्या? पहली बात तो ये है ना, क्या इसका एक्सपेंशन हम बना सकते हैं क्या? तो पॉसिबल है, लेकिन कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है, है ना। एग्जैक्टली इसका बाइनोमियल आप नहीं लिख सकते, बट हाँ मतलब पॉसिबल तो है बट कुछ टर्म्स एंड कंडीशंस है, तो उसको देख लेते हैं। तो ये है बाइनोमियल फॉर एनी इंडेक्स, मतलब पावर चाहे कुछ भी आ जाए, पावर अगर नेगेटिव, इंडेक्स मतलब पावर, तो अगर पावर नेगेटिव आ जाए या पावर फ्रैक्शन आ जाए तो उसमें कौन सा बाइनोमियल थ्योरम लगाएंगे? वो नॉर्मल वाला नहीं लगा सकते, बट जो होता है वो भी सिमिलर ही होता है, मतलब it is almost the same. But पहले ये समझ लो कि कब लगा सकते हैं, है ना, कैसे लगाएंगे वो तो बात का सवाल है, बट कब लगा सकते हैं। तो अगर आपकी जो पावर है वो नेगेटिव इंटीजर है या फिर फ्रैक्शन है, तो आप लगा सकते हो, लेकिन तभी लगा सकते हैं जब फर्स्ट टर्म वन होना चाहिए। जो पहला टर्म है ना वो वन ही होना चाहिए। अगर ऐसा कुछ है x प्लस वाई की पावर माइनस टू, तो इसमें हम लगा सकते हैं क्या? नहीं लगा सकते। पहला टर्म आपका वन ही होना चाहिए, वन के अलावा कुछ भी अगर फिफ्टीन भी हो गया तो नहीं लगा सकते, है ना। पहला टर्म क्या होना चाहिए? One, one, one and only one, nothing else. पहला वाला टर्म आपका होना चाहिए वन, ये कंपलसरी है, तभी हम ये बाइनोमियल फॉर एनी इंडेक्स को यूज कर पाएंगे, अदरवाइज यूज ही नहीं कर पाएंगे। और जो सेकंड टर्म होता है उसका न्यूमेरिकल वैल्यू लेस देन वन होना चाहिए, पॉजिटिव नेगेटिव चलेगा बट उसका न्यूमेरिकल वैल्यू मतलब उसका मॉड वो हमेशा लेस देन वन होना चाहिए। तो दूसरी कंडीशन ये है, ठीक है। और पहली कंडीशन ये है कि पहला वाला जो टर्म है वो होना चाहिए वन। तो ये टर्म्स एंड कंडीशंस क्लियर है क्या कि कब लगा सकते हैं? तो दो ही है। पहला कंडीशन ये है कि भाई आपका जो फर्स्ट टर्म है, <clears throat> राइट, फर्स्ट टर्म जो पहला टर्म है वो होना चाहिए वन, और दूसरी कंडीशन ये है कि जो सेकंड टर्म का मॉड है वो लेस देन वन होना चाहिए। अगर ये दोनों चीजें हैं तो आप बाइनोमियल फॉर एनी इंडेक्स लगा सकते हो, बट ये होना चाहिए तभी लगा सकते हैं। अब लगाएंगे कैसे, उसका स्टेटमेंट क्या होता है? तो उसका स्टेटमेंट ये होता है, ये वैसा ही है जैसा हमने पढ़ा है, है ना। जैसे हमने जो बाइनोमियल एक्सपेंशन पढ़ा है वो ये पढ़ा है ना, वन प्लस एक्स की पावर अगर एन होता है तो हम क्या करते हैं, N C zero N C one into x N C two into x square, ऐसे ही तो लिखते हैं, ठीक है। लास्ट में आता है N C N into x की पावर एन। तो अगर आप इसको और इसको ध्यान से देखोगे ना तो दोनों सिमिलर ही है, बस यहाँ पे बेसिकली आपको वैल्यू पुट कर देना। जैसे एन सी जीरो का वैल्यू क्या होता है, एन सी जीरो का वैल्यू वन होता है, एन सी वन का वैल्यू एन होता है, एन सी टू का वैल्यू ये होता है n into n minus one divided by two factorial. अगला आएगा एन सी थ्री, तो ये एन सी थ्री का वैल्यू ही तो लिखा हुआ है, आप देखो ना, n factorial three factorial n minus three factorial. तो ये ऊपर वाले को आप लिखोगे n n minus one n minus two n minus three cancel हो जाएगा, नीचे थ्री फैक्टोरियल, ये यही तो लिखा हुआ है, ध्यान से देखो। तो बेसिकली सेम ही है, बस हम एनसीआर डिफाइन नहीं कर सकते ना क्योंकि एन नेगेटिव है। तो अगर आपने एनसीआर वाले फॉर्मेट में लिख दिया तो गड़बड़ हो जाएगा क्योंकि एन का वैल्यू तो माइनस टू समथिंग है, ठीक है, तो उसमें फिर डिफाइन नहीं हो पाएगा, इसीलिए हमने एनसीआर वर्ड यूज ही नहीं किया, हमने सीधा उसका वैल्यू यूज कर लिया। Instead of writing nc2, now you will write n into n minus 1 divided by 2 factor. अब ये तो डिफाइंड ही होता है ना, इसमें आप n का वैल्यू नेगेटिव पुट करो, कोई दिक्कत नहीं है। और एक और डिफरेंस जो है यहाँ पे नंबर ऑफ टर्म्स ये फिक्स होता है ना, ये कहीं पे खत्म हो जाता है, बट जो बाइनोमियल फॉर एनी इंडेक्स है वो इंफिनिटी तक जाता है, ये कभी खत्म नहीं होता है, infinite terms will be there. जो बाइनोमियल फॉर एनी इंडेक्स है, नेगेटिव पावर रहा या फ्रैक्शनल पावर रहा, तो नंबर ऑफ टर्म्स आएंगे इनफाइनाइट।
इसमें जो नंबर ऑफ टर्म्स होता है वो एन प्लस वन होता है, बट उसमें इनफाइनाइट होता है। तो ये समझ में आ गया, ये एक्सपेंशन आप याद कर लो बस, और कुछ नहीं करना है। बाकी ये सिमिलर सा ही है तो याद करना भी कोई बहुत बड़ी बात नहीं है, राइट। अगर जैसे फॉर एग्जांपल आपको याद ही करना है वन प्लस एक्स की पावर एन, तो कैसे करेंगे, एन सी जीरो का वैल्यू वन होता है, फिर एन इंटू एक्स आएगा, अगला आएगा n n minus one by two factorial into x square, फिर अगला आएगा n n minus one n minus two upon three factorial, फिर एक्स क्यूब, और ऐसे ही ये चलता जाएगा, infinite number of terms will be there. तो ये है बाइनोमियल एक्सपेंशन। अगर एन नेगेटिव है या एन फ्रैक्शन है तो ये वाला यूज करेंगे। और again terms and conditions apply, पहला वाला टर्म होना चाहिए वन और जो दूसरा टर्म है उसका numerical value less than one, ठीक है, ये दोनों चीजें होनी चाहिए, then only we can apply. अब जैसे फॉर एग्जांपल इसका एक्सपेंशन लिख के बताओ, वन प्लस एक्स की पावर एन का एक्सपेंशन होता है one plus n x plus n n minus one by two factorial ना, एक्स स्क्वायर, और ऐसे चलता जाएगा। इसमें बस आपको एन का वैल्यू माइनस वन पुट कर दो, तो जैसे ही एन का वैल्यू माइनस वन पुट करेंगे तो वन प्लस एन का वैल्यू माइनस वन पुट करो, है ना, इधर आ जाएगा minus one minus two divided by two factorial into x square, और इसी तरह से ही चलता जाएगा ना इनफाइनाइट टर्म्स। आप इसको सिंप्लीफाई करके लिखोगे तो वन माइनस एक्स, ये बेसिकली सब कैंसिल हो जाएगा, प्लस एक्स स्क्वायर आ जाएगा, फिर अगला माइनस एक्स क्यूब आएगा, फिर एक्स की पावर फोर आएगा, ये बनेगा बेसिकली, ठीक है, ये चलता जाएगा इनफाइनाइट, तो ये आएगा इसका एक्सपेंशन। समझ में आ गया, this is the expansion of one plus x की पावर माइनस वन, क्लियर। तो अगर आपको वन प्लस एक्स की पावर माइनस वन का चाहिए तो आप एन का वैल्यू पुट कर दो माइनस वन। सिमिलरली अगर आपको इसका चाहिए तो यह है वन माइनस एक्स, तो अगेन देखो इसका एक्सपेंशन लिखा करो आप शांति से, इसका एक्सपेंशन होता है ये, सही बात है, तो इसको लिख लो पहले, तो ये होता है एक्स स्क्वायर और टिल इन्फिनिटी। अब इसमें दो चीजें करनी पड़ेगी, एक तो ये जो x है उसको रिप्लेस करना पड़ेगा माइनस एक्स के साथ, क्योंकि x की जगह माइनस एक्स आ गया, और n को रिप्लेस कर दो माइनस वन से, तो x को रिप्लेस कर दो माइनस एक्स के साथ और n को पुट कर दो माइनस वन, तो इसका एक्सपेंशन आ जाएगा। तो वन माइनस एक्स की पावर माइनस वन, ये आएगा वन प्लस एन का वैल्यू माइनस वन है और इसका वैल्यू माइनस एक्स है, एन का वैल्यू माइनस वन और x का वैल्यू माइनस एक्स का होल स्क्वायर, और ये चलता जाएगा टिल इन्फिनिटी। तो अगर आप इसको सिंप्लीफाई करोगे तो one plus x plus x square plus ये आ जाएगा, ठीक है, ये बनेगा एक्सपेंशन। तो निकाल लोगे ना, मतलब बेसिकली आप ये फॉर्मूला आपको पता होना चाहिए, फॉर्मूला पता है तो उसमें n और x का जो भी वैल्यू है वो पुट कर दिया करो बस। आपको जो भी चाहिए, अगर आपको माइनस टू चाहिए तो आप माइनस टू पुट कर दो, ये आएगा, है ना, प्लस टू ये ये करोगे माइनस माइनस। इसमें भी एक शॉर्टकट होता है, अगर अंदर वाला भी माइनस है बाहर वाला भी माइनस है तो ये सारे प्लस आएंगे, माइनस माइनस प्लस। और अगर अंदर वाला प्लस है ऊपर वाला माइनस है तो प्लस माइनस माइनस, तो इसीलिए ऑल्टरनेट प्लस माइनस आएगा। <laughs> ठीक है, आप इसमें भी देख लो ना, जैसे इधर नेगेटिव नेगेटिव तो सारे पॉजिटिव है, और इसका एक्सपेंशन देखोगे तो प्लस माइनस माइनस होता है ना, तो इसीलिए ऑल्टरनेट प्लस माइनस आ रहा है। तो अगर एक प्लस है दूसरा माइनस है तो ऑल्टरनेट प्लस माइनस आएगा। अगर दोनों नेगेटिव नेगेटिव है तो माइनस माइनस प्लस, सारे प्लस आएंगे। ठीक है, इसमें भी आप देख लो, जैसे इसका एक्सपेंशन ये आएगा, इसका ये आएगा, ये सारे आप निकाल सकते हो एन का वैल्यू पुट कर करके। अब जैसे ये क्वेश्चन ट्राई करो, इसमें फोर्थ टर्म आपको बताना है, है ना। फोर्थ टर्म क्या होता है, आप यहीं से देख लो, ये वाला जो टर्म है ये फर्स्ट टर्म, ये सेकंड टर्म, ये थर्ड वाला टर्म, ये फोर्थ वाला टर्म। तो फोर्थ वाला टर्म ये होता है, राइट। फोर्थ टर्म क्या होता है, फोर्थ टर्म होता है n n minus one n minus two divided by three factorial और x की पावर थ्री। अब इसमें n का वैल्यू आपको पुट करना है one by two, one by two, one by two minus one, ये आ गया, नीचे है सिक्स, है ना, थ्री फैक्टोरियल कितना होता है सिक्स, और x का वैल्यू ये है, है ना, तो x को रिप्लेस करना पड़ेगा थ्री एक्स बाई टू का होल क्यूब। तो बस इसको सिंप्लीफाई कर लो, इसको सिंप्लीफाई करेंगे तो कितना आएगा, तो ये बेसिकली आएगा, कितना आएगा, one by two, one by two, three by two, तो ये three by eight into six forty eight हो गया, और इधर थ्री का क्यूब है, नीचे टू का क्यूब है, ठीक है, और एक्स क्यूब है। तो बेसिकली इसको अगर मैं कैंसिल करूँ, ओके, थ्री तो सिक्सटीन हो जाएगा ना ये, तो ये बेसिकली आ रहा है twenty seven upon something, twenty seven upon ये सिक्सटीन है तो टू की power four five six seven, two की पावर सेवन, वन ट्वेंटी एट आएगा एक्स क्यूब। तो ये आएगा, देखो, है ना, सॉल्व करने के बाद ऑप्शन ए।
Option A is the answer. सही बात निकाल लोगे ना, अगर फोर्थ टर्म पूछा है तो easily you can find out the fourth, कोई भी टर्म पूछा है मतलब बेसिकली यहाँ से देख लिया करो ना, ये फर्स्ट टर्म, सेकेंड टर्म, ये थर्ड टर्म, फोर्थ टर्म है ना, इसका अगला जो होगा फिफ्थ टर्म, तो आप इस तरह से देख सकते हो, ठीक है। अच्छा एक और चीज, अगर डायरेक्टली अगर आपको ये पता करना है, जैसे अगर आपके पास कभी भी इसका एक्सपेंशन है, ओके, इसका एक्सपेंशन है, इसमें आपको चाहिए कोएफिशिएंट, ये डायरेक्ट फॉर्मूला है, इसमें आपको चाहिए कोएफिशिएंट ऑफ एक्स की पावर are, तो डायरेक्टली यू कैन रिमेंबर ये होता है n plus r minus one C R, ये डायरेक्ट फॉर्मूला है, इसको भी आप यूज कर सकते हो, है ना। जैसे फॉर एग्जाम्पल है ना, ये थोड़ा डायरेक्ट हो जाएगा ताकि आप सीधा सीधा इसको यूज कर पाओ। अगेन इसके डेरिवेशन में नहीं जाएंगे, बट आप डायरेक्टली इसको याद रखो। अगर लेट से आपके पास इसका एक्सपेंशन है, ठीक है, माइनस टेन, और इसमें से आपको पूछा गया है कि tell me the coefficient of x की पावर फाइव, फाइव या थ्री ले लो चलो, है ना, इसमें से एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट बताओ, तो कैसे निकालोगे? इसमें से एक्स क्यूब वाला निकालो, एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट क्या आएगा, तो एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट आएगा, तो एन का वैल्यू कितना है, एन का वैल्यू है टेन, ध्यान रखना टेन, माइनस टेन नहीं, ओके, क्योंकि minus n minus ten compare करोगे तो एन का वैल्यू टेन, आर का वैल्यू कितना है, आर का वैल्यू है three, minus one C three, तो जो कोएफिशिएंट आएगा वो कितना आएगा, ट्वेल्व सी थ्री आएगा बेसिकली, समझ गया ना। तो एक्स क्यूब का कोएफिशिएंट निकाल सकते हो, क्लियर या नहीं? एक और एग्जांपल कर लो, जैसे फॉर एग्जांपल आपको बोला है कि x की पावर फोर निकालो, वन माइनस एक्स की पावर वन माइनस एक्स की पावर माइनस सेवन, इसमें बताओ x की पावर फोर निकालना आपको, कैसे निकालेंगे? X की पावर, तो n का वैल्यू सेवन है, seven plus four minus one C four, तो बस ये आएगा सीधा सीधा, ओके, तो सात और तीन टेन सी फोर आएगा इसका आंसर, ठीक है। X की पावर फोर का कोएफिशिएंट निकाल सकते हैं ना यार, ये सिंपल है, डन। यस, तो ये डायरेक्ट फॉर्मूला होता है, उसको भी आप ध्यान रखो सो दैट फास्ट हो जाए डायरेक्टली, है ना, you can do it fast. अब जैसे ये क्वेश्चन आ गया, इसको कैसे करेंगे? You need to find coefficient of x की पावर फोर निकालना है, किसमें से? इसमें से निकालना है, one plus x plus x square plus x cube की पावर सिक्स, ठीक है। तो ये जीपी है, देखो ध्यान से, this is nothing but GP. तो जीपी का फॉर्मूला यूज कर लो पहले तो। जीपी का फर्स्ट टर्म वन है और जीपी का one minus common ratio power number of terms, नीचे आएगा वन माइनस आर, और इस पूरे की पावर है सिक्स, ठीक है, पूरे की पावर सिक्स है। तो x की पावर फोर का कोएफिशिएंट आपको निकालना है वन माइनस एक्स की पावर फोर की पावर सिक्स और वन माइनस एक्स की पावर माइनस सिक्स ना, इसको ऊपर ले आओ, ये जो वन माइनस एक्स है उसको ऊपर लेके आ जाओ तो पावर माइनस सिक्स। अब बताओ कि इसमें से x की पावर फोर कैसे आएगा, अपने को चाहिए x की पावर फोर, तो इसमें आपका नॉर्मल वाला बाइनोमियल लगेगा क्योंकि इसकी पावर सिक्स है, तो इधर आपका लगेगा नॉर्मल वाला बाइनोमियल और इधर आपका लगेगा बाइनोमियल फॉर नेगेटिव इंडेक्स, है ना। तो ये दूसरा, ये दोनों अलग अलग बाइनोमियल लगेंगे, इसमें नंबर ऑफ टर्म सेवन आएंगे, इसमें नंबर ऑफ टर्म्स इनफाइनाइट आएंगे, ठीक है। आपको चाहिए x की पावर फोर, तो एक काम करो, पहले तो इसका एक्सपेंशन बता दो, एक काम करते हैं अगले पेज पे ही करते हैं अगर जगह है तो। हाँ, तो इसका एक्सपेंशन बताओ, x की पावर फोर, इसका जो एक्सपेंशन आएगा वो ऐसा आएगा ना, सिक्स सी जीरो और बीच में माइनस है तो ऑल्टरनेट प्लस माइनस आएगा, सिक्स सी वन एक्स की पावर फोर, ठीक है। अगला वाला जो टर्म आएगा वो आएगा सिक्स सी टू एक्स की पावर एट ना, है ना, क्योंकि x की पावर फोर का स्क्वायर आएगा, तो अपने को पावर एट तक तो जाना ही नहीं है ना। ये टर्म कुछ काम का है क्या, ये लिखने की जरूरत ही नहीं है, और भी बहुत सारे टर्म्स इसमें आएंगे बट क्या मुझे वो लिखने चाहिए, अपने को तो पावर फोर चाहिए, तो पावर एट से कोई मतलब ही नहीं है। और इसका एक्सपेंशन क्या आएगा, इसका एक्सपेंशन ऐसा आएगा ना, one plus six x plus, और भी बहुत सारे टर्म्स आएंगे इसमें, ठीक है, one plus n x plus n n minus one divided by two factorial, वो सारे आप निकाल सकते हो, बट अभी हम सारे नहीं निकालेंगे। अब अब ये बताओ कि कौन सा टर्म किसके साथ मल्टीप्लाई होगा तो x की पावर फोर बनेगा। तो x की पावर फोर बनाने के लिए ये वाला जो टर्म है यहां से आप कांस्टेंट टर्म ले लो, इसको मल्टीप्लाई कर दो, या इस ब्रैकेट में से आपको निकालना पड़ेगा x की पावर फोर, राइट। भाई आपको x की पावर फोर चाहिए। एक पॉसिबिलिटी ये है कि इसका जो कांस्टेंट टर्म है जब ये मल्टीप्लाई होगा यहाँ पे कहीं पे x की पावर फोर वाला टर्म आ रहा होगा ना, तो x की पावर फोर के साथ जब ये मल्टीप्लाई होगा तब बनेगा x की पावर फोर। तो इस ब्रैकेट में से इसको बेसिकली ये वाला जो ब्रैकेट है वो ये है, इसमें से आप x की पावर फोर का कोएफिशिएंट बता दो। तो अभी अभी मैंने आपको डायरेक्ट फॉर्मूला बताया ना, क्या आएगा सिक्स प्लस फोर, ये आएगा six plus four minus one C four, ये आ गया, ठीक है। तो एक तो ये बनेगा और फिर इसको जब मल्टीप्लाई करेंगे कांस्टेंट के साथ, ओके, तो माइनस सिक्स सी वन और यहाँ पे जो कांस्टेंट टर्म है वो तो वन ही है, तो ये बनेगा x की पावर फोर का कोएफिशिएंट। तो अब इसको सॉल्व कर लो, ये वन है, ये कितना आ जाएगा, ये आ जाएगा nine C four, nine C four कितना होगा, nine into seven, nine into eight into seven into six divided by four three two, और माइनस सिक्स, ठीक है। तो ये सॉल्व करेंगे तो, तो ये कैंसिल, थ्री इंटू थ्री, ठीक है। तो बेसिकली कितना आ रहा है, ये सॉल्व करो, seven into forty two, forty two into three minus six, तो वन ट्वेंटी आ गया ये फाइनली, ठीक है। We are getting one twenty as the final answer. ये समझ में आया कि नहीं भाई? सिंपल है, यहाँ से कांस्टेंट लोगे तो वहां से आपको x की पावर फोर लेना पड़ेगा, तो ये x की पावर फोर का कोएफिशिएंट, और यहाँ से x की पावर फोर लोगे तो वहां से कांस्टेंट लेना पड़ेगा, और कांस्टेंट वाला वन ही है, ठीक है। यस एनवी सर ओपी, अरे क्या बात है, फैक्टराइज भी तो कर सकते थे, हाँ वो भी कर सकते हो, है ना, बट वो करेंगे तो फिर ये मेथड आपको समझ ही नहीं आएगा। तो सेकंड मेथड भी हो सकता है, बिल्कुल सही बात है। इसका सेकंड मेथड बताऊं क्या? सेकंड मेथड ये हो सकता है कि ये फैक्टराइज हो जाएगा, है ना। फैक्टराइज करोगे तो वन प्लस एक्स और दूसरा फैक्टर आ जाएगा वन प्लस एक्स स्क्वायर, तो दोनों की पावर सिक्स सिक्स हो जाएगा, ठीक है। ये फैक्टराइज हो गया, ये भाई ये वाला जो है ना उसको फैक्टराइज कर लो अंदर वाले को, तो ये आ गया। अब इसका एक्सपेंशन और इसका एक्सपेंशन, और आपको चाहिए x की पावर फोर चाहिए ना, तो कितने केसेस बनेंगे इसमें, बहुत सारे केसेस बनाने पड़ेंगे। ये फर्स्ट वाला ब्रैकेट, ये सेकंड वाला ब्रैकेट, तो फर्स्ट वाले ब्रैकेट में से आप x की पावर, इसमें से आप x की पावर जीरो ले लो और इसमें से आप x की पावर फोर ले लो, एक ये पॉसिबिलिटी है। इसमें से आप x की पावर टू ले लो तो इसमें से x की पावर टू ले लो, इसमें से x की पावर फोर ले लो तो इसमें से x की पावर जीरो, ये तीन केसेस बनेंगे। भाई देखो यहाँ पे x स्क्वायर है तो इधर जो भी x की पावर आएगी वो इवन ही आएगी, ऑड वाली तो आएगी नहीं, है ना। ओनली x की पावर जीरो, x की पावर टू, x की पावर फोर, तीन केस आएंगे। अब मुझे बताओ कि इस वाले ब्रैकेट में से x की पावर फोर का कोएफिशिएंट क्या होगा, है ना। इन दोनों को, इसका कोएफिशिएंट, इसका कोएफिशिएंट, तो x की पावर फोर का कोएफिशिएंट होगा सिक्स सी फोर, और यहाँ पे, यहाँ पे x की पावर जीरो, सिक्स सी जीरो होगा, ठीक है। x स्क्वायर, x स्क्वायर का कोएफिशिएंट होगा सिक्स सी टू और इधर होगा सिक्स सी वन। इसमें x की power zero in the first bracket, तो सिक्स सी जीरो और x ये होगा सिक्स सी टू। तो इनको भी ऐड करके देखो वन ट्वेंटी आएगा। ऐसे कर लो। अगर आपको नेगेटिव वाला है ना, ये इसमें बेसिकली नीचे जाएगा, नीचे जाएगा तो नेगेटिव में फंसेगा, तो ये वाला मेथड भी कर सकते हो। ये नहीं करना तो फैक्टराइज करके कर लो, उससे भी आंसर वही आएगा। अंडरस्टूड? सर केमिस्ट्री का क्या करे? केमिस्ट्री का साक्षी मैम से पढ़े, <laughs> ठीक है, साक्षी मैम के वन शॉट देखे तो सब क्लियर हो जाएगा। चलो इसी के साथ फाइनली हमारा चैप्टर होता है ख़त्म, ठीक है। काफ़ी कुछ मतलब आ, हमने पढ़ लिया बाइनोमियल थ्योरम। अभी आप एक बार फिर से रिवाइज कर लेना, शॉर्ट नोट्स बना लेना, अच्छे से पढ़ लेना सब कुछ, और एंड में मतलब जितने भी प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है वो भी आप एक एक बार खुद से प्रैक्टिस करके देखना, है ना। वैसे तो I think mostly हमने सब कवर कर लिया है, सारे क्वेश्चंस भी कवर कर लिए, बट इनफैक्ट अगर एक दो तीन चार क्वेश्चन बीच बीच में छूट गए होंगे तो वो भी आप खुद से लगा लेना। पीवाईक्यू की बात कर रहा हूँ, ठीक है। डीपीपी आप सॉल्व कर सकते हो। यहाँ पे आपको और भी Special Classes मिल जाएगी जहाँ पे प्रैक्टिस सेशंस है, है ना। तो प्रैक्टिस के लिए इस लिंक को यूज कर लो, ये कंप्लीटली फ्री है, tinyurl dot com slash special class N V ten, उसको यूज कर सकते हो। बाकी आप मेरी प्रोफाइल को फॉलो कर लेना, सो that जितनी भी Special Classes होती है उसका नोटिफिकेशन आ जाएगा। Again it is completely free. Telegram join कर लेना, पीडीएफ नोट्स आपको अभी वहां पे मिलेगा। बाकी Unacademy का Subscription लेना है तो उसमें आपको ये सारे फीचर्स मिलते हैं, लाइव क्लासेस होती है, रिकॉर्डिंग्स होती है, है ना, आवर्स ऑफ लाइक, है ना, lakhs of hours of recorded content आपको मिल जाएगा, है ना। लाइव पोल लीडर बोर्ड है, डाउट सॉल्विंग क्लासेस है, लाइव इंटरेक्शन है, हैंड रेस का फीचर है, अपनी आवाज़ में बातचीत कर सकते हो, टेस्ट सीरीज है, डीपीपीज है, क्विजेज है, मल्टीपल एजुकेटर्स का एक्सेस मिलता है, क्रैश कोर्सेज है, सब कुछ है मतलब बेसिकली, ठीक है। तो बाकी आप प्लान कर लो। अभी अपना ऑल स्टार बैच भी आया है, जो 2024 वाले हैं उनके लिए नर्चर बैच है, जो 25 वाले हैं उनके लिए अर्ली बर्ड वाला एक जो बैच है वो भी अभी चल रहा है, ठीक है। तो नाइन टेंथ वाले स्टूडेंट्स भी आ सकते हैं, इलेवन ट्वेल्थ ड्रॉपर्स भी यहाँ पे प्लान कर सकते हैं। ऑफर भी अभी चल रहा है, है ना, तीन महीने, छः महीने, नौ महीने, अट्ठारह महीने, चौबीस महीने, आप अपने हिसाब से जितना भी ड्यूरेशन बचा है उतना Subscription ले सकते हो। बाकी NVLIVE यूज़ कर लेना, है ना। जब भी आप Unacademy पे आते हो या बाकी लोग आते हैं उनको रिकमेंड कर देना, NVLIVE is the code, इसको यूज़ करके आप आओगे तो आपको हमारे जितने भी बैचेज है उसका एक्सेस मिल जाएगा, ठीक है। You will get access to all the batches and definitely वहाँ पे डिटेल में मैंने काफ़ी सारे, जैसे इवॉल्व बैच है तो ट्वेल्थ पूरा डिटेल में पढ़ाया है, है ना। जो मंजिल बैच है उसमें इलेवेंथ का रिवीजन है, इमर्ज बैच है उसमें इलेवेंथ डिटेल में है, रैंक बूस्टर कोर्सेज मैंने लिए काफ़ी सारे कैलकुलस के और अलजेब्रा के, ठीक है, तो वो आप देख सकते हो। एक JEE एडवांस का क्रैश कोर्स है वो भी आप कर सकते हो। तो ये सारी चीज़ें आपको मिल जाएगी Unacademy में, ठीक है। बाकी और कौन कौन से फीचर्स हैं, है ना, तो टॉप एजुकेटर्स का एक्सेस, लाइव क्लासेस होती है बहुत सारी, test series, practice sessions, one on one mentorship आपको मिल जाएगी आइकॉनिक में, प्रिंटेड नोट्स भी अगेन आइकॉनिक में, Compete और रिकॉर्डेड क्लासेस बहुत सारी, डाउट एंड उनके वीडियो सॉल्यूशंस, ठीक है, ये सारी चीज़ें हैं। बाकी आप NVLIVE कोड यूज़ करोगे तो ऑटोमेटिकली आपके जो प्राइजेज है वो भी कम हो जाएंगे, ठीक है। प्लस का, आइकॉनिक का, इवन अब तो ऑफलाइन एडमिशन भी चालू हो गया, तो अगर कोई ऑफलाइन में भी एडमिशन लेना चाहता है वहाँ पे भी आप NVLIVE यूज़ करके जो अपने Unacademy के सेंटर्स है वहाँ पे भी आप जा सकते हो, ठीक है। चलो बाकी मिलेंगे अगली क्लास में। आई होप कि मतलब binomial is completely done and dusted, ठीक है। मिलेंगे अगली क्लास में और पीएनसी को भी खत्म करेंगे। Okay then, bye bye, take care, see you in the next class.